हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 9th biology का last chapter improvement in food resources. Previous video में हमने अपना चैप्टर नेचुरल रिसोर्सेज कंप्लीट किया है। अब इस वीडियो में एक और नया चैप्टर हम पढ़ेंगे। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक जो कि है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन भाई किस चीज़ का? बेसिकली यह है एक इंट्रोडक्टरी वीडियो जहां हम देखेंगे कि हमारा जो न्यू चैप्टर है ना improvement in food resources, इसमें हमें कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो नीड ऑफ इम्प्रूवमेंट। तो देखो इम्प्रूवमेंट का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो ये जानना पड़ेगा। इम्प्रूवमेंट का मतलब होता है किसी भी चीज़ को बेटर बनाना, यानी कि उसका betterment. Food resources, food resources क्या होते हैं भाई? हमने कई बार फूड चेन देखी है। फूड चेन मतलब कि जैसे ये एक प्लांट है, प्लांट को खाया किसने? एक हर्बीवोर ने, ठीक है, हर्बीवोर मतलब कि डियर। फिर इस हर्बीवोर को फर्दर किसने खाया? तो हमने बोला एक कार्निवोर ने खा लिया। अब क्या होगा, इस जो हमारे पास प्लांट है या ट्री है, इससे मिलने वाले जो प्रोडक्ट्स है उस पर कौन डिपेंडेंट हो सकता है? तो हमने बोला भाई ह्यूमन बींग्स भी डिपेंडेंट हो सकते हैं। ह्यूमन बींग्स और कहाँ से अपना खाना डिराइव कर सकते हैं? तो हमने बोला हर्बीवोर से भी वो अपना खाना डिराइव कर सकते हैं। यानी कि इन सब ने मतलब बायोटिक कंपोनेंट्स ने जो हमारे बायोस्फीयर में प्रेजेंट होते हैं उन सब ने एक फूड चेन बना रखी है। तो भाई मेजर food resources कौन होते हैं सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए? तो एक हमने बोला हुआ प्लांट और एक हमने बात करी एनिमल्स की, ठीक है। बेसिकली इस चैप्टर में हम फोकस करेंगे ह्यूमन बींग्स के ऊपर, ठीक है। ह्यूमन बींग्स के लिए दो मेजर food resources कौन-कौन से होते हैं? प्लांट्स और एनिमल्स। प्लांट से उनको मिलेंगे प्लांट बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स जैसे कि सीरियल्स, पल्सेस वगैरह, और एनिमल्स से उनको मिलेंगे एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स। तो सभी ह्यूमन बींग्स के लिए दो एनिमल, दो food resources हैं मेजर। अब सवाल ये आता है कि इन food resources में इम्प्रूवमेंट की जरूरत क्यों है? तो इसके लिए एक क्वेश्चन आएगा हमारे पास कि क्या ये food resources एडिक्वेट नहीं है या क्या ये सफिशिएंट नहीं है? किस चीज के लिए एडिक्वेट और किस चीज के लिए सफिशिएंट? ह्यूमन बॉडी की जो भी बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं या जो हम बोलते हैं कि न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स हैं, उनको फुलफिल करने के लिए क्या ये food resources एडिक्वेट नहीं है या ये सफिशिएंट नहीं है? आखिर हम food resources में इम्प्रूवमेंट क्यों कर रहे हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हम फाइंड आउट करेंगे हमारे फर्स्ट टॉपिक में, नीड ऑफ इम्प्रूवमेंट। हम इसमें देखेंगे कि food resources में प्लांट्स हो चाहे एनिमल्स हो, उसमें इम्प्रूवमेंट की, उनके बेटरमेंट की जरूरत क्यों पड़ रही है। फर्स्ट टॉपिक हमने कवर कर लिया। फिर इसके बाद में हम पढ़ते हैं कि ये तो हमने सबसे पहले हम आंसर फाइंड आउट करेंगे कि इंप्रूवमेंट क्यों हो रहा है, बेटरमेंट क्यों हो रहा है। फिर नेक्स्ट टॉपिक में हम बोलेंगे कि इंप्रूवमेंट हो कैसे रहा है। तो भाई इंप्रूवमेंट के जो है ना तीन तरीके होते हैं। एक क्या है, क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट। जितनी ज़्यादा वैरायटीज हमारे लिए प्रेजेंट होती है उतना ज़्यादा अच्छा होता है हमारे लिए। क्यों? क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि एक पर्टिकुलर फूड सभी न्यूट्रिएंट्स में रिच ना हो, तो उसको कंज्यूम करके हम ये नहीं बोल सकते कि हमारे बॉडी की सभी न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स फुलफिल हो गई है। इसीलिए वैरायटीज डेवलप करना इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि हो सकता है कि वैरायटी ए में कोई एक पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट एब्सेंट हो और क्या हुआ, हमने इसकी वैरायटी प्रोड्यूस करी, हमने बी वैरायटी लेके आई, तो हो सकता है कि इस बी वैरायटी में वो न्यूट्रिएंट जो कि ए में एब्सेंट था वो बी में प्रेजेंट है, तो हमने क्या किया, ए और बी दोनों को खा लिया और इससे हमारी बॉडी की न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट हो गई फुलफिल। तो फर्स्ट क्या है, क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट, या तो क्रॉप की वैरायटी में हमें इंप्रूवमेंट चाहिए है। नेक्स्ट क्या है, क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट। अब प्रोडक्शन को आप कैसे मैनेज करोगे, तीन तरीके से। एक क्या है, न्यूट्रिएंट को मैनेज करना है, उसमें इरिगेशन एंड cropping patterns, किस तरह से आप क्रॉपिंग कर रहे हो उनके अलग-अलग पैटर्न्स। फिर इरिगेशन यानी कि पानी सप्लाई कैसे हो रहा है। फिर इसके बाद में हम बोलेंगे कि भाई न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट कैसे हो रहा है। पहले तो आपने वैरायटीज पे फोकस किया, फिर इसके बाद में आपने प्रोडक्शन पे फोकस किया। प्रोडक्शन में इरिगेशन भी आएगा, cropping pattern भी आएगा कि किस तरह से आप क्रॉपिंग कर रहे हो। इसके अलावा क्या आप न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट कर रहे हो प्रॉपरली कि नहीं कर रहे हो, यानी कि आप जो भी चीज़ प्रोड्यूस कर रहे हो, जो भी क्रॉप प्रोड्यूस कर रहे हो वो न्यूट्रिशनली एडिक्वेट है या नहीं हम ह्यूमन बींग्स के लिए। इसके बाद में आता है क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट। आपने वैरायटी इंप्रूव कर ली, आपने प्रोडक्शन को भी मैनेज कर लिया, लेकिन अगर आपने उन क्रॉप्स को प्रोटेक्ट नहीं किया है तो फिर इन चीज़ों को करने का क्या मतलब रहा, क्योंकि हमें पता है कि डिफरेंट टाइप के माइक्रोस्कोपिक लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जैसे कि वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई, ये सब तो बैठे ही होते हैं किसी न किसी चीज़ को डिस्ट्रॉय करने के लिए। जहां इनको थोड़ा सा मॉइस्चर मिला, वार्मथ मिली, वहां पे फट से ये ग्रो कर जाएंगे और चीज़ को डिस्ट्रॉय कर देंगे, डैमेज कर देंगे। तो क्या करा हमने, वैरायटी तो इम्प्रूव कर ली, प्रोडक्शन को भी जो है ना हमने मैनेज कर लिया, लेकिन इसके साथ ही साथ हमें उनको प्रोटेक्ट भी करना होता है different type of different type of pest से या लिविंग ऑर्गेनिज्म से, पैथोजेनिक लिविंग ऑर्गेनिज्म से, वरना क्या होगा, क्रॉप डिस्ट्रॉय हो जाएगी, फिर हम ह्यूमन बींग्स खाएंगे क्या।
तो सबसे पहले टॉप फर्स्ट टॉपिक क्या था हमारा, नीड ऑफ इंप्रूवमेंट। इंप्रूवमेंट क्यों हो रही है, इसका क्वेश्चन हम फाइंड आउट करेंगे इस टॉपिक में। नेक्स्ट हम बोलेंगे कि इंप्रूवमेंट तो हो रही है, इंप्रूवमेंट कैसे हो रही है, तीन तरह से। एक हमने बोला वैरायटी इंप्रूव करी, एक हमने प्रोडक्शन को मैनेज किया, और फिर जो हमने प्रोडक्शन जो हमने प्रोड्यूस किया है उसको हम प्रोटेक्ट भी करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक क्या होगा भाई, एनिमल हस्बेंड्री। एनिमल हस्बेंड्री क्या होता है, ये होता है एक तरह का साइंटिफिक मैनेजमेंट। किस चीज़ का साइंटिफिक मैनेजमेंट, तो हम बोलते हैं कि एनिमल लाइव स्टॉक का। अब जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि सभी ह्यूमन बींग्स के लिए दो उनके मेजर food resources होते हैं, एक प्लांट्स और एक एनिमल्स। भाई प्लांट्स के लिए तो हमने बात करी कि प्रोडक्शन किया है, ठीक है, और इसके बाद में वैरायटी भी इंप्रूव करी है, प्रोटेक्ट भी कर लिया है, लेकिन एनिमल्स का क्या, क्या एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स में किसी भी तरह की इम्प्रूवमेंट नहीं चाहिए है? तो भाई चाहिए है। क्यों? क्योंकि अब काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स पे भी डिपेंडेंट है अपने फूड के लिए, ठीक है। तो क्या है, जब पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, डिमांड बढ़ती जा रही है, तो जो एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स हैं उनकी भी आ, उनको भी इम्प्रूवमेंट की और बेटरमेंट की रिक्वायरमेंट है। और ये कहाँ किया जाता है, तो ये हम बोलते हैं कि एनिमल हस्बेंड्री में किया जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, एक साइंटिफिक मैनेजमेंट होता है एनिमल लाइव स्टॉक का। इसमें चार चीज़ें आती हैं, एक होता है कैटल फार्मिंग, एक होती है poultry farming, fish production and bee keeping. Bee keeping क्यों कर रहे हैं भाई? क्योंकि हमें हनी बीज से शहद मिलता है, जो कि क्या है, एक तरह का न्यूट्रिटिव फूड है। इसके अलावा बहुत सारी यूजफुल चीज़ें हमें हनी बीज से ऑब्टेन होती हैं। वो क्या होगा वो सब हम पढ़ेंगे बी कीपिंग में। इसके पहले फिश प्रोडक्शन पढ़ेंगे। जैसे कि हमने बोला है कोस्टल रीजन्स में फिश पे बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन डिपेंड करती है। क्यों? क्योंकि उनके लिए जो फिश है वो एक होता है इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ फूड। तो कोस्टल एरियाज में हम देखते हैं कि किस तरह से फिश पे डिपेंडेंट होते हैं, कोस्टल फूड्स पे डिपेंडेंट होते हैं वहाँ के लोग। तो ऑब्वियस सी बात है फिश प्रोडक्शन को भी हमें देखना पड़ेगा कि भाई कैसे फिश प्रोडक्शन होता है और क्या-क्या इंप्रूवमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है उसमें। इसके बाद में पोल्ट्री फार्मिंग। पोल्ट्री फार्मिंग में हम क्या प्रोड्यूस करते हैं भाई, एक तो हम करते हैं एग्स और दूसरे मीट, ठीक है, चिकन मीट। तो पोल्ट्री फार्मिंग में क्या होता है, जो डोमेस्टिक फाउल्स होते हैं उनको रेज किया जाता है किस चीज़ के लिए, एग्स और मीट के लिए। इसके अलावा कैटल फार्मिंग, तो भाई कैटल्स को वहाँ पे रेज किया जाता है, क्यों? क्योंकि कैटल से हमें मिल्क मिलता है, प्लस एग्रीकल्चर पर्पस के लिए। इन सभी एनिमल हस्बेंड्री की प्रोसेसेस को हम डिटेल में देखेंगे, देखेंगे कि क्या-क्या होता है वहाँ पे और किस तरह से इन सभी फील्ड्स में इम्प्रूवमेंट करी जा रही है। तो इस चैप्टर में हमें ये तीन पॉइंट्स, सबसे पहले इम्प्रूवमेंट कैसे क्यों किया जा रहा है, फिर इम्प्रूवमेंट कैसे किया जा रहा है और एनिमल हस्बेंड्री, ये तीन टॉपिक्स हमें कवर करने हैं। अब नेक्स्ट वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे हमारे फर्स्ट टॉपिक के साथ कि इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत क्यों है, और हम फाइंड आउट करेंगे आंसर को कि भाई फूड रिसोर्सेज में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत क्यों आ गई है। ठीक है, तो इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक में हम स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट टॉपिक के, नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे हमारा फर्स्ट टॉपिक। करना क्या है आपको, कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में अपग्रेड करना है और सभी टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं Improvement in Food Resources का फर्स्ट टॉपिक, जो कि है need of improvement. Previous video में हमने देखा था कि हमें बेसिकली हमने एक इंट्रोडक्टरी वीडियो देखा था और उसमें हमने देखा था कि जो हमारा लास्ट चैप्टर है Improvement in Food Resources का, उसमें हमें कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं। तो आज हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट टॉपिक के साथ, जो कि है need of improvement. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक नीड ऑफ इम्प्रूवमेंट के साथ। जैसे कि हमने पढ़ा था कि ह्यूमन बीइंग्स हो चाहे कोई और एनिमल्स हो, हम सब डिपेंडेंट होते हैं किस पे, प्लांट्स पे या फिर दूसरे हर्बीवोर्स पे अपने खाने के लिए, है ना। तभी तो हम एक फूड चेन बना पाते हैं। मतलब कि कुछ ह्यूमन बींग्स क्या होते हैं, जो प्लांट बेस्ड फूड्स खाते हैं, या फिर वो होते हैं एनिमल बेस्ड फूड, यानी कि वो होंगे नॉन वेजिटेरियंस। इसके अलावा जो कार्निवोर्स एनिमल्स होते हैं वो क्या करेंगे, हर्बीवोर्स को खाएंगे। हर्बीवोर्स किसको खाएंगे, प्लांट्स को खाएंगे। तो इस तरह से एक फूड चेन हमारी बन जाती है। फूड रिसोर्सेज इस चैप्टर में बेसिकली हम फोकस करने वाले हैं ह्यूमन बींग्स पे, ठीक है। ह्यूमन बींग्स के दो मेजर फूड रिसोर्सेज कौन से हैं, तो एक हमने बोला है प्लांट्स और एक हमने बोला एनिमल्स, राइट। ह्यूमन बींग्स पे हम इस चैप्टर में फोकस करेंगे और हम ह्यूमन बींग्स के दो मेजर फूड रिसोर्सेज कौन-कौन से हैं भाई, एक हो गए हमारे प्लांट्स और एक हो गए एनिमल्स। इतना क्लियर है आपको। फिर इसके बाद में हमने बोला कि भाई इन फूड रिसोर्सेज में इम्प्रूवमेंट करने की ज़रूरत है। तो हमने एक क्वेश्चन पूछा था प्रीवियस वीडियो में कि भाई क्या ये फूड रिसोर्सेज एडिक्वेट नहीं है, क्या ये सफिशिएंट नहीं है, क्यों क्यों इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, क्यों हम इन फूड रिसोर्सेज को बेटर बनाना चाहते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हम फाइंड आउट करते हैं इस वीडियो में। One of the basic necessity of living organism is food. सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को चाहिए है, प्लांट्स को भी चाहिए हो, चाहे वो ऑटोट्रोप्स हो चाहे वो हेटेरोट्रोप्स हो, सबको फूड चाहिए है।
Food provides carbohydrates, protein, fats, vitamins and minerals. क्यों चाहिए होता है फूड? क्योंकि फूड में प्रेजेंट होते हैं ये मेजर कंपोनेंट्स। कौन कौन से? Carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals. और इन सभी कंपोनेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बॉडी में। और ये हमें कहाँ से मिलते हैं? फूड से मिलता है। इसीलिए हम इतने ज़्यादा डिपेंडेंट होते हैं फूड पे, यानी कि सब लिविंग ऑर्गेनिजम्स। ये कंपोनेंट्स करते क्या है हमारी बॉडी में? हमारी बॉडी की ग्रोथ करते हैं, बॉडी की डेवलपमेंट करते हैं और साथ में हेल्थ को भी मेंटेन करेंगे। ये सभी कंपोनेंट्स हमारी बॉडी में रिक्वायर्ड क्यों होते हैं? ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए और एक हेल्थ को मेंटेन करने के लिए भी ये सभी चीज़ें चाहिए होती हैं। जैसे कि हमने प्रीवियस चैप्टर्स में भी बात करी है कि इसीलिए हम बैलेंस्ड डाइट लेते हैं। बैलेंस्ड डाइट क्या होती है? जो कि इन सभी कंपोनेंट्स में रिच होती है, प्लस एडिक्वेट क्वांटिटीज में प्रेजेंट होती है, ना बहुत ज़्यादा होती है ना बहुत कम होती है, जिस वजह से हमें ये सभी चीज़ों में जो सभी प्रोसेसेस चल रही हैं हमारी बॉडी के अंदर उसमें हेल्प मिल जाती है। इतना क्लियर है? फूड ये मेजर कंपोनेंट्स प्रोवाइड करते हैं। ये मेजर कंपोनेंट्स हमारी बॉडी में क्यों रिक्वायरमेंट होते हैं? इन तीन चीज़ों के लिए होते हैं, इसीलिए हमारी डिपेंडेंस फूड पे काफ़ी ज़्यादा है। अब सोर्स ऑफ फूड कहाँ से मिलता है, क्या क्या है? एक हो गया एग्रीकल्चर और एक हो गया एनिमल हस्बेंड्री। एग्रीकल्चर वर्ड तो सबने सुना होगा। एग्रीकल्चर में जहाँ पे हम, जहाँ से हमें basically plant based, plant based food मिलता है, है ना। अगर एग्रीकल्चर नहीं होगा, जैसे कि कई तरह की खेती होती है, गेहूं की खेती होती है, ठीक है, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स वगैरह भी हम कल्टीवेट करते हैं। तो एग्रीकल्चर क्या है? एग्रीकल्चर एक ऐसा यू नो फील्ड है जहां से हमको प्लांट बेस्ड फूड ऑब्टेन होता है। अब ये एनिमल हस्बेंड्री क्या है? बेसिकली ये होता है एक scientific management of animal livestock, यानी कि एनिमल लाइवस्टॉक मतलब क्या? एनिमल फूड सोर्स। जैसे कि हमने बोला था कि सभी ह्यूमन बींग्स के दो मेजर फूड रिसोर्सेज होते हैं, प्लांट्स और एनिमल्स। प्लांट्स मतलब कि प्लांट्स को हमने कहाँ कल्टीवेट किया, तो जो प्रोसेस होती है कल्टीवेशन की उसको हमने नाम दिया एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर से प्लांट बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स हमें मिल जाते हैं। वहीं अगर हमने बात करी किसकी, एनिमल फूड की, तो एनिमल फूड हमें कहाँ से मिलेगा? हमें मिलेगा इसी एनिमल हस्बेंड्री से। एनिमल हस्बेंड्री क्या होती है? एनिमल लाइव स्टॉक का एक साइंटिफिक मैनेजमेंट होता है। इतना क्लियर है आपको? एनिमल हस्बेंड्री को हम और डिटेल में पढ़ेंगे हमारे अपकमिंग वीडियोस में। इस स्टेज पे आपको ये पता होना चाहिए कि एनिमल हस्बेंड्री क्या होती है। तो एनिमल लाइव स्टॉक से जो कि एनिमल फूड रिसोर्स होता है उसका एक साइंटिफिक मैनेजमेंट को कहते हैं हम एनिमल हस्बेंड्री। इतना क्लियर है आपको? With ever growing population of country, demand for food is increasing. सही बात है। आए दिन हम अपने न्यूज़पेपर्स में, न्यूज़ चैनल्स पे देखते रहते हैं कि भाई पॉपुलेशन काफ़ी इंक्रीज हो रही है, पूरे वर्ल्ड की ही पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है। लेकिन अगर हम बात करें अपनी ही कंट्री की तो आज हमारा नंबर बिलियंस में है।
अब इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है, एक छोटे से बच्चे से लेकर के एक बूढ़ा इंसान तक सब क्या करते हैं, खाना खाते हैं। तो ज़रा आप सोचिए, इतने सारे लोग हैं तो उन सबकी खाने की रिक्वायरमेंट कितनी ज़्यादा होगी, सबको खाना चाहिए, तो पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, जिसकी वजह से फूड की जो डिमांड है वो भी इंक्रीज होती जा रही है। अब पहले के ज़माने में क्या होता था कि एग्रीकल्चर लैंड फॉर एग्जाम्पल हमने बोला कि एक गार्डन जितना है, ठीक है। फिर इसके बाद में हमने बोला कि अब पॉपुलेशन बढ़ रही है तो डिमांड ज़्यादा आने लगी, लोग ज़्यादा आकर के जो है ना फूड ग्रेन्स की जो ग्रेन्स होते हैं पल्सेस वगैरह उनकी डिमांड कर रहे थे कि पहले वो लेते थे पाँच किलो, अब वो ले रहे हैं कितना, दस किलो। तो भाई फार्मर्स ने क्या करा कि ठीक है डिमांड ज़्यादा हो रही है, अब एक काम करते हैं, हमारे गार्डन के बगल में जो पेड़ लगे हैं ना या जो फॉरेस्ट है उसको थोड़ा सा काट देते हैं, पेड़ काट देते हैं और अपना जो एग्रीकल्चर लैंड है उसको बढ़ा लेंगे। बढ़ाने से क्या होगा, ज़्यादा क्रॉप्स कल्टीवेट हो पाएंगी, ज़्यादा क्रॉप्स कल्टीवेट होंगी तो प्रोडक्शन भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। प्रोडक्शन इंक्रीज होगा तो बढ़ती हुई डिमांड भी फुलफिल हो जाएगी। यही होता था पहले के टाइम पे कि जैसे ही पॉपुलेशन बढ़ी, डिमांड बढ़ी फूड की, तो फटाक से क्या करता करा जाता था, फॉरेस्ट यानी कि डिफॉरेस्टेशन करते थे, पेड़ों को काट देते थे और वहां पे खेत बना लेते थे, एग्रीकल्चर करते थे। प्रोडक्शन करेंगे, ज़्यादा बड़ी जगह होगी तो प्रोडक्शन ज़्यादा होगा और बढ़ती हुई डिमांड फुलफिल हो जाएगी। लेकिन अब क्या हो रहा है, अब भैया इतनी ज़्यादा पोल्यूशन होता जा रहा है कि अब हम डिफॉरेस्टेशन अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। ऑलरेडी इतने सारे पेड़ कट चुके हैं, डिफॉरेस्टेशन हो चुका है, जंगल बर्बाद हो चुके हैं। अब जो कि इतनी पोल्यूशन बढ़ता जा रहा है, हम अब अपने पेड़ों को डिस्ट्रॉय फर्दर नहीं कर सकते हैं। तो अब ये हो गई प्रॉब्लम। पहले तो हमने कल्टीवेशन का एरिया बढ़ा लिया था फॉरेस्ट को काट के, पेड़ों को काट के। अब क्या करें, अब हमारे पास क्या होगा, लिमिटेड लैंड है, हमारे पास लिमिटेड लैंड है या एरिया है कल्टीवेशन के लिए, उसी में हमें कुछ ऐसी जुगाड़ करनी है कि किसी तरह से प्रोडक्शन बढ़ जाए, जिससे कि जो इंक्रीजिंग डिमांड है वो फुलफिल हो जाए। तो ये जो हमने बात करी है ना एक जुगाड़ की, कि किसी तरह से लिमिटेड लैंड में कल्टीवेशन हम करें जिससे कि प्रोडक्शन ज़्यादा हो। लैंड लिमिटेड है लेकिन प्रोडक्शन हमें बढ़ा बढ़ाना है। ये कैसे हो पाएगा? ये हो पाएगा इन्हीं इम्प्रूवमेंट से। food resources में जो इम्प्रूवमेंट होते हैं उसका बेसिक रीजन यही होता है कि हमें क्या करना है, लिमिटेड लैंड में प्रोडक्शन बढ़ाना है। क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है, पॉपुलेशन के कारण फूड की डिमांड भी बढ़ रही है। जो हम पूछ रहे थे ना कि क्या खाना सफिशिएंट नहीं है, यानी कि जो food resources हैं प्लांट्स और एनिमल्स, क्या वो सफिशिएंट नहीं है, क्या वो एडिक्वेट नहीं है, तो आंसर है नो, दे आर इनसफिशिएंट, वो सफिशिएंट नहीं है क्योंकि हमारी डिमांड बढ़ती जा रही है।
तो ये जो जुगाड़ है ना कि हमें लिमिटेड लैंड में ज़्यादा प्रोडक्शन करवाना है, ये कहाँ से मिलेगी? हमें इम्प्रूवमेंट से ही मिलेगी। इतना क्लियर है? तो हमने इस वीडियो में अभी हमने क्या पढ़ लिया कि इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत क्यों हो रही है, क्योंकि डिमांड बढ़ रही है और जो हमारे पास food resources हैं वो उस बढ़ती हुई डिमांड को फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। ज़रूरत क्या है अब? ज़्यादा प्रोडक्शन की। कहाँ पे? लिमिटेड लैंड में, क्योंकि फर्दर हम एरिया ऑफ कल्टीवेशन बढ़ा नहीं सकते हैं। क्यों? क्योंकि पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो रहा है, अब और डिफॉरेस्टेशन हम अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। तो देखो, India is already intensely cultivated, obvious सी बात है। फिर there is no scope for increasing area of land for cultivation, therefore production efficiency should be increased for both crops and livestock. चाहे वो हम क्रॉप्स की बात कर रहे हो यानी कि प्लांट बेस्ड फूड्स की बात कर रहे हो, या फिर वो लाइवस्टॉक की बात कर रहे हो यानी कि एनिमल बेस्ड फूड की बात कर रहे हो, सभी में प्रोडक्शन एफिशिएंसी बढ़ाने की ज़रूरत हो गई है। और वो कहाँ से बढ़ेगी? इम्प्रूवमेंट से बढ़ेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? अब एफिशिएंसी, प्रोडक्शन एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए काफ़ी सारे इम्प्रूवमेंट्स किए गए। तो ऐसा नहीं है कि ये जो इम्प्रूवमेंट का कंसेप्ट जो है वो अभी अभी हमने जो है ना फाइंड आउट किया है, ये इम्प्रूवमेंट का कंसेप्ट काफ़ी पुराना है। इसीलिए ग्रीन रिवॉल्यूशन आया और वाइट रिवॉल्यूशन आया। ग्रीन और वाइट रिवॉल्यूशन को हम सब ने काफ़ी डिटेल में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है हमारे जीके सिलेबस में। ठीक है, ग्रीन रिवॉल्यूशन से क्या हुआ था कि फूड ग्रेन प्रोडक्शन इंक्रीज हो गया था। मिल्क रिवॉल्यूशन से यानी कि वाइट रिवॉल्यूशन से क्या हुआ था, अवेलेबिलिटी ऑफ मिल्क जो है बढ़ गई थी। यानी कि ये जो इम्प्रूवमेंट का कंसेप्ट है ये एक्चुअली काफ़ी पहले ही आ चुका है। ठीक है, और इसी के अंडर दो रिवॉल्यूशंस लाए गए थे, ग्रीन और वाइट। ग्रीन में ग्रेन्स का प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ था और वाइट रिवॉल्यूशन में क्या हुआ था, मिल्क की अवेलेबिलिटी बढ़ गई थी। ये क्या है, ग्रीन रिवॉल्यूशन और वाइट रिवॉल्यूशन। इतना क्लियर है। लेकिन क्या हुआ, इन दोनों ही रिवॉल्यूशंस के कुछ ड्रॉबैक्स थे। ड्रॉबैक क्या था, इंटेंसिव यूज हो रहा था नेचुरल रिसोर्सेज का। हमने नेचुरल रिसोर्सेज के भाई टाइप्स पढ़े हैं कि एक होते हैं एग्जॉस्टेबल और एक होते हैं इनएग्जॉस्टेबल। एग्जॉस्टेबल मतलब कि जो बहुत जल्दी एग्जॉस्ट हो जाएंगे, डिप्लीट होने के चांसेस उनके काफ़ी ज़्यादा हाई रहते हैं। फिर ये जो नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं, जो दो टाइप के हमने रिवोल्यूशन देखे थे, ग्रीन और वाइट, उनका मेजर ड्रॉबैक क्या था कि उन इम्प्रूवमेंट से क्या हो रहा था, नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा यूज हो रहे थे, जिसकी वजह से हमारे नेचुरल रिसोर्सेज डैमेज होते जा रहे थे। तो अब हमें क्या करना है, ऐसा तो है नहीं कि कोई बात नहीं नेचुरल रिसोर्सेज डैमेज हो रहे हो तो हम इम्प्रूवमेंट करना ही छोड़ दें, नहीं, इम्प्रूवमेंट तो हमें करना पड़ेगा। क्या करेंगे हम इम्प्रूवमेंट के साथ, इंप्रूवमेंट ऐसा होना चाहिए जहां पे प्रोडक्शन एफिशिएंसी तो बढ़े ही बढ़े, लेकिन उस इंप्रूवमेंट से हमारा एनवायरनमेंट, हमारे नेचुरल रिसोर्सेज डिस्ट्रॉय नहीं हो पाए। Therefore there is a need to increase food production without degrading environment. इतना क्लियर है? Sustainable practices are required. Sustainable practice की अब रिक्वायरमेंट आ गई है। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि इम्प्रूवमेंट्स जैसे कि पहले हुए थे वाइट और ग्रीन रिवॉल्यूशन, उसमें नेचुरल रिसोर्सेज को डैमेज हो रहे थे, डिस्ट्रॉय हो रहे थे, है ना। लेकिन अब हमें कैसे करने हैं इम्प्रूवमेंट्स? प्रोडक्शन एफिशिएंसी तो बढ़ानी है, प्रोडक्शन बढ़ाना है, चाहे वो लाइफ स्टॉक का हो चाहे वो क्रॉप्स का हो, लेकिन उससे हमारे एनवायरनमेंट को कोई डिग्रेशन, किसी भी तरह का डैमेज नहीं होना चाहिए। इतना क्लियर है आप सबको? अब आगे की बात, तो देखो हमारी एनसीईआरटी में कुछ डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्रॉप्स दिए गए हैं और वो क्या प्रोवाइड करें, करते हैं वो हमें बताया गया है। सबसे पहले इन्होंने सीरियल्स की कैटेगरी लिया है। सीरियल्स की देखो कितनी वैरायटी होती है, wheat, rice, maize, millets, sorghum, ठीक है। और ये हमें क्या प्रोवाइड करते हैं? कार्बोहाइड्रेट्स। बेसिकली सीरियल्स जो होते हैं वो हमें कार्बोहाइड्रेट्स प्रोवाइड करते हैं और कार्बोहाइड्रेट्स हमें क्या प्रोवाइड करेंगे? एनर्जी प्रोवाइड करेंगे, राइट। इसके बाद में सेकेंड क्या है? सेकंड इन्होंने ऑयल सीड्स लिए हैं। ऑयल सीड्स में कौन कौन से आते हैं? सोयाबीन, ग्राउंडनट, सेसमे, कैस्टर है ये, ठीक है, कैस्टर। इसके बाद में मस्टर्ड, लाइन सीड, सनफ्लावर, ये सब क्या है? ऑयल सीड है। और ये क्यों ज़रूरी होता है हमारी बॉडी में? क्योंकि ये फैट्स प्रोवाइड करते हैं। ऑब्वियसली बात है, आपने देखा होगा कि तिल, सोयाबीन, ग्राउंडनट, इन सब के तेल भी बनते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें फैट्स प्रेजेंट होते हैं, असेंशियल फैट्स प्रेजेंट होते हैं जो कि हमारी बॉडी में असेंशियली रिक्वायर्ड होते हैं, ठीक है। इन सब की खेती की जाती है। जो हम बात कर रहे थे एग्रीकल्चर की कि किन किन चीज़ों की खेती की जाती है, तो देखो इतने सारे सीरियल्स हैं और इतने सारे ऑयल सीड्स हैं। ये सब हमें कहाँ से मिलते हैं? क्रॉप से मिलते हैं, प्लांट से मिलते हैं और इनका कल्टीवेशन किया जाता है। इसके अलावा पल्सेस, अलग-अलग तरह की पल्सेस होती हैं। ग्राम, जिसको हम चना कहते हैं, पी, मटर, black gram, green gram, pigeon gram, lentil, ठीक है, ये सब अलग-अलग तरह की पल्सेस हैं। इसके अलावा vegetable, spices and fruits. Veget-, cereals, pulses, oil seeds के अलावा हम और क्या-क्या ग्रो करते हैं? वेजिटेबल्स भी, फ्रूट्स भी और स्पाइसेस भी। जो हमारे मसाले होते हैं वो भी कहाँ हम, अ, बेसिकली वो हमें क्रॉप्स से ही मिलते हैं, उन्हें भी हमें कल्टीवेट करना पड़ता है। तो इतनी सारी चीज़ों का हमें कल्टीवेशन करना है, तो ऑब्वियस सी बात है कितना सारा हमें एग्रीकल्चरल लैंड चाहिए है, लैंड कल्टीवेशन के लिए चाहिए है, ठीक है। अ, लैंड कैसा है? लिमिटेड है। हमें क्या करना पड़ेगा? इंप्रूवमेंट करनी पड़ेगी। ऐसा इंप्रूवमेंट जिससे कि प्रोडक्शन एफिशिएंसी बढ़ जाए, प्लस हम बोलते हैं कि, अ, हमारे नेचुरल रिसोर्सेज भी डैमेज ना हो। इतना क्लियर है आप सबको?
अब आगे की बात देखो, जो हम अभी तक हमने जो भी पढ़ा है वो हम एक बार क्विक रिकैप कर लेते हैं। हमने इस वीडियो में फर्स्ट टॉपिक जो था हमारे चैप्टर का कि इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत क्यों है, उसको हमने समझा कि क्या रिसोर्सेज एडिक्वेट नहीं है, चाहे वो प्लांट रिसोर्सेज हो चाहे वो एनिमल रिसोर्सेज हो, क्या वो एडिक्वेट नहीं है, क्या वो सफिशिएंट नहीं है। तो आंसर हमने देखा था कि भाई नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है, डिमांड बढ़ रही है, डिमांड को फुलफिल करने के लिए जितने रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं, जितना प्रोडक्शन हो रहा है प्लांट से एनिमल से, वो सफिशिएंट नहीं हो रहा है, इसीलिए इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। एक और चीज़ है, इम्प्रूवमेंट हमें क्वांटिटी के लिए तो चाहिए है, प्लस हम बोलते हैं कि क्वालिटी के लिए भी चाहिए है और वैरायटी के लिए भी चाहिए है। क्यों? क्योंकि भाई हमारी बॉडी की जो रिक्वायरमेंट है वो भी अलग-अलग तरह की होती है। क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, हम हमेशा अच्छी क्वालिटी का खाना ही खा पाते हैं। इम्प्रूवमेंट से क्या होगा, ना सिर्फ क्वांटिटी बढ़ेगी, क्वालिटी भी बढ़ेगी। और अगर हम बात करें वैरायटी की, तो वैरायटी भी भाई बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि जितने ज़्यादा वैरायटी उतनी ज़्यादा न्यूट्रिशियस चीज़ें, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि सभी न्यूट्रिटिव, अ, सब्सटेंसेस जो हैं वो एक फूड में प्रेजेंट हो। फॉर एग्जाम्पल मिल्क, ठीक है, मिल्क बहुत हेल्दी होता है, हम सबको पता है, लेकिन इसमें आयरन और विटामिन सी नहीं होगा। हमने सोचा कि दूध पी लेते हैं, दूध एक कंप्लीट फूड माना जाता है, ऑलमोस्ट कंप्लीट फूड माना जाता है, लेकिन क्या हुआ, इसमें आयरन और विटामिन सी तो है ही नहीं। अब क्या करें, तो हमें कुछ और मिल्क के साथ लेना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, विटामिन सी के लिए हमने सिट्रस फ्रूट्स खा लिए, यानी कि संतरा वगैरह खा लिया, और आयरन के लिए हमने बीट रूट खा ली, यानी कि चुकंदर खा ली। तो जितनी ज़्यादा वैरायटी होगी, न्यूट्रिटिव कंटेंट उन सबका अलग-अलग होगा और हमारे लिए वो चीज़ बेनिफिशियल होगी। क्यों? क्योंकि एक पर्टिकुलर फूड प्रोडक्ट में ज़रूरी नहीं है कि, अ, सभी न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हो और वो हमारी बॉडी की जो न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल कर पाए। तो इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत कहाँ कहाँ आ रही है? क्वांटिटी के लिए आ रही है, क्वालिटी के लिए आ रही है और वैरायटी के लिए भी आ रही है। इस पॉइंट को कर लीजिए आप स्टार मार्क कि अब आपसे अगर कोई पूछेगा कि भाई इंप्रूवमेंट क्यों करी गई है food resources में, तो आपको बताओगे कि क्वांटिटी के लिए, क्वालिटी के लिए और वैरायटी के लिए। इतना क्लियर है आपको? ये सब हमने अच्छे से पढ़ लिया है कि फूड पे डिपेंडेंस क्यों है हमारी, क्योंकि मेजर फूड कंपोनेंट्स देते हैं और ये मेजर फूड कंपोनेंट्स हमारी ग्रोथ, डेवलपमेंट और हेल्थ को मेंटेन करने के लिए रिक्वायर्ड होते हैं। फिर इसके बाद में ह्यूमन बींग्स के लिए दो मेजर food resources क्या हैं, प्लांट्स एंड एनिमल्स, ठीक है। एनिमल हस्बेंड्री और एग्रीकल्चर से हमें ये फूड, प्लांट और एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद में इंप्रूवमेंट का कंसेप्ट पुराना नहीं, पुराना है, अभी नया नहीं है। इसमें ग्रीन रेवोल्यूशन आ चुका है, वाइट आ चुका है, लेकिन इनका एक मेजर ड्रॉबैक था कि इन दोनों रेवोल्यूशंस ने काफ़ी ज़्यादा हमारे नेचुरल रिसोर्सेज को डिस्ट्रॉय कर दिया था, डैमेज कर दिया था। तो अब इम्प्रूवमेंट हमें कैसा करना है, क्वांटिटी, क्वालिटी और वैरायटी को इम्प्रूव बेटर बनाने के लिए, प्लस ऐसा कि इससे हमारे नेचुरल रिसोर्सेज डैमेज ना हो। इतना क्लियर है? तो इसी के साथ हमने ये फर्स्ट जो टॉपिक था हमारे चैप्टर का कि इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत क्यों है, वो हमने पढ़ लिया है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि ये इम्प्रूवमेंट हो कैसे रहा है। इम्प्रूवमेंट तो ज़रूरी है, 110% ज़रूरी है, लेकिन ये इम्प्रूवमेंट कैसे हो रहा है ये हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के सभी नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्रॉप इंप्रूवमेंट। प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी कि food resources में या क्रॉप में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत क्यों है। आज हम बात करेंगे कि इम्प्रूवमेंट करनी है लेकिन किस तरह से करनी है। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक क्रॉप इंप्रूवमेंट के साथ। देखो, हमने प्रीवियस वीडियो में बहुत अच्छे से पढ़ा था कि हमें इम्प्रूवमेंट की रिक्वायरमेंट क्यों है, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, उनसे food resources की जो डिमांड है वो भी बढ़ती जा रही है। तो उसको फुलफिल करने के लिए हमें कुछ ऐसा करना है, क्योंकि हम ऑब्वियसली बात है जो कल्टीवेशन का एरिया है लैंड का वो हम इंक्रीज नहीं कर सकते। तो अब हमें कुछ ऐसा करना है कि प्रोडक्शन बढ़े। इसके लिए जो क्रॉप प्लांट्स होंगे उनकी हमें एफिशिएंसी बढ़ानी है, ना सिर्फ क्वांटिटी बल्कि क्वालिटी और न्यूट्रिटिव वैल्यू भी इंक्रीज करनी है, क्योंकि क्वालिटी और न्यूट्रिटिव वैल्यू भी किसी भी क्रॉप की उतनी ही इम्पॉर्टेंट है जितनी की क्वांटिटी है। ऑब्वियस सी बात है, सिर्फ क्वांटिटी बढ़ा देने से प्रोडक्शन, प्रोडक्शन तो इंक्रीज होगा, लेकिन जो इकोनॉमी होगी वो इम्प्रूव नहीं हो पाएगी। अच्छी क्वालिटी का खाना आज सब लोग खाना चाहते हैं, इसीलिए क्वांटिटी के साथ अगर क्वालिटी भी बढ़ रही है तो विन विन सिचुएशन हो जाएगी ये सबके लिए। तो क्वांटिटी के साथ क्वालिटी प्लस न्यूट्रिटिव वैल्यू, क्योंकि आज अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है, लोगों को पता है कि न्यूट्रिटिव खाना खाने से आ, हम हेल्दी रह सकते हैं, एक अच्छी हेल्थ एक्वायर कर सकते हैं। इसलिए क्वांटिटी, क्वालिटी और न्यूट्रिटिव वैल्यू तीनों ही चीज़ इंक्रीज होनी चाहिए क्रॉप में, कोई भी आप जो भी आप क्रॉप कल्टीवेट करोगे उसमें, ठीक है। अब सवाल ये आता है कि सबसे पहले तो इम्प्रूवमेंट करी कैसे जाए। देखो, जब भी हम कोई, सपोज मैंने आपको एक बुक दी और मैंने आपको बोला कि इसमें नाइन्थ का सिलेबस है पूरा, Biology, फिजिक्स, केमिस्ट्री, और आप ये बुक पढ़ लो, आपको किसी भी और रिफ्रेशर को फिर रेफर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
तो आप क्या बोलोगे, ठीक है मैं इसको देखूंगा। आप क्या करोगे, उसको पहले घर लेके आओगे, इसके बाद में आपकी जो एनसीईआरटी बुक है उसके साथ आप टैली करोगे। सबसे पहले आप देखोगे उसका इंडेक्स की एनसीईआरटी में जो चैप्टर्स हैं, हमारे सिलेबस में जो चैप्टर्स हैं, वही चैप्टर्स इस बुक में कवर किए गए हैं या नहीं किए गए हैं। फिर इसके बाद में आप फर्स्ट चैप्टर निकालोगे, फर्स्ट चैप्टर में भी आप देखोगे कि एनसीईआरटी में जो टॉपिक्स हैं वही टॉपिक्स जो मैंने आपको बुक दी है उसमें है कि नहीं। ऐसा ना हो कि सिलेबस से बहुत ज़्यादा हो या ऐसा ना हो कि सिलेबस से काफ़ी कम टॉपिक्स जो मैंने आपको बुक दी है वो उसमें प्रेजेंट हो। यानी आपने क्या किया, मैंने आपको कोई भी बुक दी तो आपने उसको रैंडमली पढ़ना शुरू नहीं कर दिया। आपने सबसे पहले देखा कि उस बुक में कौन-कौन से आपके सिलेबस के चैप्टर्स हैं, सारे हैं या नहीं हैं, प्लस उसमें कोई ज़्यादा टॉपिक्स तो नहीं है, आपके सिलेबस से आउट ऑफ सिलेबस तो चीज़ें नहीं जा रही हैं। तो आपने सबसे पहले क्या किया, आपने इंडेक्स देखा, सब टॉपिक्स देखे कि भाई कौन-कौन से सब टॉपिक्स इसके इस पर्टिकुलर चैप्टर के अंदर इंक्लूड किए गए हैं जो आपके सिलेबस के अंदर हैं या नहीं। इसी तरह से किसी भी क्रॉप को कल्टीवेट करने के पहले ज़रूरत होती है ये समझने की कि उस क्रॉप की रिक्वायरमेंट क्या है, यानी कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिसके बिना वो कल्टीवेट नहीं करी जाती। तो सबसे पहले जब भी हम क्रॉप इम्प्रूवमेंट की बात कर रहे हैं, सबसे पहले हमें पता ये होना चाहिए कि जो हम आगे जाकर के क्रॉप कल्टीवेट करना चाहते हैं उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है। अब अगर मैंने आपसे पूछा कि किसी भी क्रॉप प्लांट की बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, तो आप बोलोगे सनलाइट। बिल्कुल सही है। अगर सनलाइट नहीं मिलेगी प्लांट्स को तो फिर वो फोटोसिंथेसिस कैसे करेंगे। नेक्स्ट रिक्वायरमेंट अगर मैंने आपसे पूछी तो आप बोलोगे वाटर। बिल्कुल सही है। अगर वाटर नहीं होगा फोटोसिंथेसिस कैसे होगा, प्लांट्स अपना खाना कैसे बनाएंगे, कैसे वो सर्वाइव करेंगे। नेक्स्ट रिक्वायरमेंट अगर मैंने आपसे पूछी तो आप बोलोगे एयर। सही बात है, एयर में भाई कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होती है और उनको कार्बन डाइऑक्साइड ही तो लेनी होती है फोटोसिंथेसिस के लिए। इसके अलावा अगर मैंने आपसे पूछा कि और क्या बेसिक रिक्वायरमेंट है तो आप बोलोगे न्यूट्रिएंट्स। बिल्कुल सही है। जिस तरह से हम ह्यूमन बींग्स को डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है प्रॉपर ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए, उसी तरह से प्लांट्स को भी न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। यानी कि बेसिक रिक्वायरमेंट अगर मैंने आपसे पूछी तो आप बोलोगे sunlight, water, air and nutrients. लेकिन तीन और बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं इनके अलावा, कौन-कौन सी? तो देखो, सबसे पहले आता है क्लाइमेटिक कंडीशंस, फिर आएगा टेम्परेचर और फिर आएगा फोटो पीरियड्स। क्लाइमेटिक कंडीशन सुना हुआ है, टेम्परेचर सुना हुआ है, फोटो पीरियड हो सकता है कि आपके लिए एक नया वर्ड हो, एक नया टर्म हो, कोई बात नहीं, हम उसको भी कवर करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं क्लाइमेटिक कंडीशंस की और टेम्परेचर की। भाई इंडिया में इतना डाइवर्स टेम्परेचर मिलता है। एग्जाम्पल के लिए नॉर्थ से साउथ में जाओगे आप, ईस्ट से वेस्ट में जाओगे, अलग अलग टेम्परेचर मिलेगा। नॉर्थ में जहाँ ठंड बहुत पड़ती है, टेम्परेचर काफ़ी कम होता है, स्नोफॉल वगैरह देखने को मिलती है। वहीं अगर आप साउथ इंडिया की तरफ जाओगे तो टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होता है। तो ऑब्वियस सी बात है, साउथ इंडिया में ग्रो करने वाली जो क्रॉप्स हैं इंटेंसिवली जो कि साउथ एरिया में इंडिया के ग्रो की जाती हैं, उनको आप नॉर्थ रीजन में इंडिया के हो सकता है कि आप ग्रो ना कर पाओ। क्यों? क्योंकि साउथ रीजन में जो कंडीशंस होती हैं, जो क्लाइमेटिक कंडीशंस होती हैं, जो वहाँ का रेनफॉल, जैसे कि हमें पता है कि साउथ में रेनफॉल बहुत ज़्यादा होती है, वहाँ पे ग्रो करने वाली जो क्रॉप्स होते हैं वो वहाँ के लिए एडप्ट कर चुके रहते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि अगर आप उनको शिफ्ट करके नॉर्थ रीजन में लेके जाओगे तो वहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस में वो एडप्ट कर जाएं और वहाँ पे भी उतने ही सक्सेस के साथ ग्रो करें जितने की वो साउथ रीजन में ग्रो करते हैं, है ना। अब जैसे रेनफॉल है, अगर मैं आपसे पूछूं कि सबसे ज़्यादा रेनफॉल कहाँ होती है इंडिया में, तो आप बोलोगे मेघालय में। और अगर मैं ऐसे रीजन्स की बात करूं जहाँ पे मिनिमम रेनफॉल रिसीव की जाती है, तो आपने बोला जैसे कि राजस्थान का जैसलमेर। अब इतना डिफरेंस आ रहा है कि कहाँ तो इतनी ज़्यादा बारिश और राजस्थान जैसलमेर में देखेंगे तो बिल्कुल बारिश नहीं होगी। तो क्या होगा, क्या उन दोनों जगह पे जो क्रॉप्स इंटेंसिवली कल्टीवेट किए जाते हैं, क्या वो उनकी अगर हम पोजीशंस शिफ्ट कर देंगे तो वहाँ पे वो सक्सेसफुली ग्रो कर पाएंगी? ज़रूरी नहीं है, है ना। तो क्लाइमेटिक कंडीशंस भी इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि अलग-अलग प्लांट्स अलग-अलग तरह से एडेप्टेबिलिटी शो करते हैं। एक पर्टिकुलर रीजन में जहां उनको इंटेंसिवली कल्टीवेट किया जाता है, उस रीजन की क्लाइमेटिक कंडीशंस में वो एडेप्ट हो जाते हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि अगर आपने उनको किसी और जगह शिफ्ट किया, वहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस में भी वो अडेप्ट कर जाएँ और सक्सेसफुली वहाँ पे ग्रो करें और सर्वाइव करें, ठीक है। तो क्लाइमेटिक कंडीशंस, टेम्परेचर भी हमने देख लिया कि भाई टेम्परेचर कहाँ तो बहुत ज़्यादा हो रहा है जैसे कि साउथ रीजन में, और कहाँ बहुत कम हो रहा है जैसे कि नॉर्थ रीजन में। अब इसके बाद में क्या आता है, photo periods. Photo periods basically एक रिस्पॉन्स होता है प्लांट्स का towards the duration of sunlight. जैसे कि हमने बेसिक रिक्वायरमेंट में पढ़ा कि हाँ सभी प्लांट्स के लिए सनलाइट इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि हमने फोटोसिंथेसिस पढ़ी हुई है। लेकिन ये जो सनलाइट की जो ड्यूरेशन है ना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और जो रिस्पॉन्स होता है प्लांट्स का towards the duration of sunlight, उसी को हम कहते हैं पीरियोडिज्म, फोटोपीरियोडिज्म, ठीक है।
जैसे कि यहाँ पे आप डायग्राम देख रहे हैं, ठीक है, ये जो येलो पार्ट है ये इंडिकेट कर रहा है सनलाइट और ये जो ब्लू पार्ट है ये इंडिकेट कर रहा है डार्कनेस। तो जहां आप देख रहे होगे डार्कनेस ज्यादा है वहां पे प्लांट्स में वेजिटेटिव ग्रोथ ज्यादा हो रही है, और जहां पे सनलाइट ज्यादा है वहां पे प्लांट्स फ्लावर कर रहे हैं। तो बेसिकली जो फोटोपीरियोडिज्म होता है वो प्लांट की फ्लावरिंग को और उसकी वेजिटेटिव ग्रोथ को अफेक्ट करता है। जहां पे सनलाइट ज़्यादा होगी वहां पे प्लांट्स फ्लावरिंग करने लगेंगे, उनमें फूल खिलने लगेंगे, और जहां पे सनलाइट कम होगी, डार्कनेस होगी ज़्यादा, वहां पे प्लांट्स की वेजिटेटिव ग्रोथ ज़्यादा होने लगेगी। इतना क्लियर है आपको? तो सनलाइट जो बेसिक रिक्वायरमेंट अभी तक जो हमने पढ़ी है, सनलाइट, एयर, वाटर, न्यूट्रिएंट्स, इनके अलावा तीन और बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती है प्लांट्स की। कौन कौन सी? Climatic conditions, temperature and photo periods. इतना क्लियर है आप सबको? अब क्या है, जैसे कि यहाँ पे हमने देखा है photo periods are related to the duration of sunlight. Growth of plants and flowering are dependent on sunlight. Plants manufacture their food in the sunlight by the process of photosynthesis. Sunlight की भाई क्या सिग्निफिकेंस है ये हम ऑलरेडी कई बार डिस्कस कर चुके हैं कि अगर सनलाइट नहीं मिलेगी तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस नहीं हो पाएगी। अब ये जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती है ना क्रॉप प्लांट्स की, उसके बेसिस पे इनको दो ब्रॉड कैटेगरीज में कैटेगराइज किया गया है। कौन कौन सी? Kharif crops and rabi crops. Kharif and rabi. अब देखो खरीफ क्रॉप्स का एग्जाम्पल क्या क्या है? Rice, corn, soybean, sugar. Rabi के एग्जाम्पल कौन से हैं? Wheat, gram, potato, oats, coriander, mustard. सवाल ये आता है कि ये खरीफ और राबी क्रॉप्स होती कौन से? There are some crops which are grown in rainy season, यानी कि इंडिया में जो रेनी सीजन होता है कब से लेके कब तक, तो हम बोलेंगे मंथ जून से लेकर के अक्टूबर मंथ तक। ऐसी क्रॉप्स जिनको रेनी सीजन में ही हम ग्रो कर सकते हैं उन्हें हम कहते हैं खरीफ क्रॉप्स, ठीक है, इन्हें हम कहते हैं खरीफ क्रॉप्स। कौन से कौन मंथ से लेकर के कौन से मंथ तक? जून से लेकर के अक्टूबर तक। इसके एग्जाम्पल्स हमने क्या पढ़े? Rice, corn, soybean and sugar cane, right. इसके अलावा दूसरी कौन सी होती है? राबी। राबी के लिए हम बोलते हैं कि इनको कौन सा सीजन चाहिए होता है भाई? इनको चाहिए होता है winter season. Winter season India में कब से लेके कब तक होता है? तो हम बोलते हैं कि मंथ ऑफ नवंबर से लेकर के अप्रैल तक, है ना। तो राबी क्रॉप्स को क्या चाहिए? विंटर सीजन चाहिए नवंबर से अप्रैल तक। और खरीफ क्रॉप्स को क्या चाहिए है? तो हमने बोला रेनी सीजन चाहिए है जून से लेकर के अक्टूबर तक, ठीक है। राबी क्रॉप्स के एग्जाम्पल कौन कौन से देखे थे हमने? Wheat, gram, potato, oats, corianders and mustard. आपकी एनसीईआरटी पे भी कई सारे डायग्राम्स दिए गए हैं। आप बेसिकली इन क्रॉप्स के अवेलेबिलिटी पे भी फोकस करके आप पता कर सकते हो कि इन क्रॉप्स को कल्टीवेट किस कंडीशन में या किस सीजन में किया जा सकता है। अब ये होगा आपके लिए होमवर्क कि इतने सारे जैसे कि शुगर केन है, अब आपको पता करना होगा कि शुगर केन हमें कौन से आ, साल के मंथ में मिलता है, तो उनकी अवेलेबिलिटी पे आप you know examine करके आप पता लगा सकते हो कि अच्छा हमें कब अवेलेबल हो रहा है, तो इसको कल्टीवेट कितने महीने पहले किया गया होगा, ठीक है। इसी तरह से कॉर्न, कॉर्न कब हमें मिलता है और इसको कल्टीवेट कौन से मंथ में किया जा सकता है। तो ये आपके लिए हो गया एक बेसिक होमवर्क कि आपको पता करना है कि फॉलोइंग डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप्स होते हैं तो उनकी अवेलेबिलिटी पे डिपेंड करता है कि कौन से मंथ में उनको कल्टीवेट किया जा रहा होगा, ठीक है। तो जितने भी क्रॉप प्लांट्स होते हैं उनकी अवेलेबिलिटी पे हमने उनको दो मेजर कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। एक हो गया आपका खरीफ क्रॉप्स और एक हो गया आपका राबी क्रॉप्स, ठीक है। अब बात करते हैं आगे की। In India, there has been a four times increase in the production of food grains from 1952 to 2010, with only 25% increase in the cultivation cultivable land area. यानी कि 1952 से लेकर के 2010 के बीच में जो क्रॉप प्रोडक्शन है वो भाई इंक्रीज हो गया है कितना, तो हम बोलते हैं कि फोर टाइम्स, ठीक है, फोर टाइम्स मतलब कि चार गुना ज्यादा प्रोडक्शन हो गया 1952 से लेकर के 2010 तक। और जो कल्टीवेशन का लैंड एरिया है वो कितना बढ़ा, सिर्फ 25%, यानी कि 25% लैंड कल्टीवेट कल्टीवेशन का जो लैंड एरिया है उसको बढ़ा करके चार गुना ज्यादा प्रोडक्शन हो गया, ठीक है। और इसका क्रेडिट किसको जाता है, तो हम बोलेंगे क्रॉप इंप्रूवमेंट को ही जाता है। क्रॉप इंप्रूवमेंट के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट क्या हो सकती है कि सबसे पहले तो फार्मर ने गुड क्वालिटी सीड्स लिए होंगे किसी भी क्रॉप प्लांट के। इसके बाद में जब उसको प्लांट किया होगा तो बहुत अच्छे से उसकी टेक केयर करी होगी, और इसके बाद में हार्वेस्टिंग के दौरान या उसके बाद में जो भी क्रॉप आई है उसको बहुत अच्छे से उनने प्रोटेक्ट भी किया होगा, बहुत अच्छे से रखा होगा। तो ये तीन बेसिक स्टेप्स हो गई। गुड क्वालिटी ऑफ सीड्स चुने गए, इसके बाद में जब उनको प्लांट किया तो बहुत अच्छे से उनकी टेक केयर करी, इसके बाद में हार्वेस्टिंग जब की, हार्वेस्टिंग के बाद में जो क्रॉप्स मिली फार्मर्स को उनका भी फार्मर्स ने बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखा, उसको प्रोटेक्ट करके रखा। तो ये तीन बेसिक एक्टिविटीज हैं जो हम जो फार्मर्स प्रैक्टिस करते हैं क्रॉप को इम्प्रूव करने के लिए, यानी कि प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, यील्ड बढ़ाने के लिए, है ना। अब इन्हीं तीन एक्टिविटीज को फर्दर जो है डिवाइड कर दिया गया है इन तीन प्रैक्टिसेस में, मतलब कि बहुत सारी प्रैक्टिसेस परफॉर्म की जाती हैं क्रॉप इंप्रूवमेंट के दौरान, और उन प्रैक्टिसेस को, उन एक्टिविटीज़ को हमने तीन ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड किया है, crop variety improvement, crop production improvement and third one is crop protection management. पहले तो हम वैरायटी को भी इंप्रूव करेंगे, जैसे कि हमने बात करी है कि वैरायटी भी इक्वली इंपॉर्टेंट होती है, जितनी ज़्यादा वैरायटी होगी हमारे लिए उतना ही अच्छा होगा। इसके अलावा प्रोडक्शन, प्रोडक्शन बढ़ेगा मतलब कि यील्ड बढ़ेगी। फिर प्रोटेक्शन, सिर्फ वैरायटी और प्रोडक्शन से ही फर्क नहीं पड़ता है, अगर आपने उनको डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बचा करके नहीं रखा, प्रोटेक्ट नहीं किया, तो ऊपर जो आपने दो एक्टिविटीज प्रैक्टिस करी है उनका भी कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो आज हमने क्या क्या बात कर ली? आज हमने बात करी कि सबसे पहले बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होती है। किसी भी क्रॉप को कल्टीवेट करने के पहले ज़रूरी होता है उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट्स को पता करना कि भाई उनको किस तरह का क्लाइमेटिक कंडीशन चाहिए है ग्रो करने के लिए, किस तरह का टेम्परेचर चाहिए है। फोटो पीरियोडिज्म के को भी हमने पढ़ा कि कित, आ, कितनी ड्यूरेशन की उनको सनलाइट की रिक्वायरमेंट है या नहीं है, है ना। जैसे कि हमने एग्जाम्पल लिया था कि किसी भी चैप्टर को स्टार्ट करने के पहले जैसे कि हम भी एक इंट्रोडक्टरी वीडियो देते हैं कि कौन-कौन से टॉपिक्स हमको इस वीडियो, इस चैप्टर के अंदर कवर करने हैं, उसी तरह से किसी भी क्रॉप के कल्टीवेशन के पहले उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट जानना है ज़रूरी, ठीक है। तो, अ, सनलाइट, एयर, वाटर के अलावा तीन बेसिक रिक्वायरमेंट और कौन सी थी क्रॉप प्लांट्स की? Temperature, climatic conditions and photoperiodism, right. इसके बाद में जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स होती हैं क्रॉप प्लांट्स की, उसके बेसिस पे उनको दो ब्रॉड कैटेगरीज में हमने कैटेगराइज किया था, खरीफ एंड राबी। खरीफ मतलब क्या? जिनको कि रेनी सीजन चाहिए है, और राबी मतलब क्या? जिनको चाहिए है विंटर सीजन, नवंबर से लेकर के अप्रैल तक। फिर हमने बोला कि भाई इंडिया में 1952 से लेकर के 2010 तक जो क्रॉप प्रोडक्शन है वो 4 टाइम्स हो गया, यानी कि 4 गुना बढ़ गया, और एरिया ऑफ कल्टीवेशन कितना बढ़ाया था? सिर्फ 25%। तो इसका क्रेडिट किसको जाता है? क्रॉप इंप्रूवमेंट को जाता है, कि क्योंकि क्रॉप में कुछ इंप्रूवमेंट करी गई है जिससे कि प्रोडक्शन बढ़ गया है। कल्टीवेशन का लैंड एरिया उतना नहीं बढ़ा लेकिन प्रोडक्शन बढ़ गया। जब भी हम बात करते हैं इंप्रूवमेंट की तो तीन बेसिक, अ, एक्टिविटीज हम दिमाग, हमारे दिमाग में आती हैं। कौन-कौन सी? सबसे पहले अच्छी क्वालिटी के सीड्स लिए होंगे, इसके अलावा बहुत अच्छे से टेक केयर करी गई होगी जब वो ग्रो कर रहे होंगे क्रॉप प्लांट्स, और फिर हार्वेस्टिंग के बाद में उनको उस क्रॉप को अच्छे से हार्वेस्ट भी किया गया होगा। तो हम वेरियस एक्टिविटीज परफॉर्म करते हैं, फार्मर्स वेरियस एक्टिविटीज प्रैक्टिस करते हैं। उन सभी प्रैक्टिसेस को, उन सभी एक्टिविटीज़ को तीन ब्रॉड कैटेगरीज में हमने डिवाइड किया है भाई, crop variety improvement, crop crop production improvement और इसके बाद में क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करते हैं क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट के साथ कि किस तरह से वैरायटी, क्रॉप्स की वैरायटी को इम्प्रूव किया जाता है, कौन-कौन सी प्रैक्टिसेस उसमें इन्वॉल्व होती हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे क्रॉप वैरायटी मैनेजमेंट के साथ। अब आपको क्या करना है, कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में अपग्रेड करना है और इस टॉपिक के सभी नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे crop variety improvement. Previous video में हमने बात करी थी क्रॉप इंप्रूवमेंट की, कि इंप्रूवमेंट की सबसे पहले तो हमने देखा था कि इंप्रूवमेंट किया कैसे जाता है। बेसिक रिक्वायरमेंट्स जो होती हैं किसी भी क्रॉप प्लांट की, उसको समझना ज़रूरी है इससे पहले कि हम उन्हें कल्टीवेट करें। इसके बाद में जो डिफरेंट एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं फार्मर्स, उन एक्टिविटीज़ को हमने तीन ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड किया था। फर्स्ट जो कैटेगरी थी वो है क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट, जिसको आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट के साथ। सबसे पहले तो this approach depends on finding a crop variety that can give a good yield. जो क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट है उसकी, उसका अप्रोच क्या है? अप्रोच ये है कि एक ऐसी क्रॉप वैरायटी फाइंड करना जो कि एक अच्छी यील्ड दे सके। अच्छी यील्ड क्यों चाहिए है? क्योंकि भैया पॉपुलेशन की डिमांड को फुलफिल करना है। जब भी हम क्रॉप इंप्रूवमेंट की बात कर रहे हैं, हमेशा दिमाग में आप अपने एम याद रखिएगा कि क्रॉप इंप्रूवमेंट का क्या है। इंप्रूवमेंट का एम कि जो पब्लिक से, जो पॉपुलेशन से डिमांड आ रही है उसको फुलफिल करना है। तो क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट की भी अप्रोच क्या है? क्रॉप की एक ऐसी वैरायटी फाइंड आउट करना जो कि एक अच्छी यील्ड दे सके। अच्छी यील्ड होगी मतलब क्या? पॉपुलेशन की डिमांड फुलफिल होगी, राइट। नेक्स्ट पॉइंट, varieties और strains of crops can be selected by breeding for various useful characteristics such as. अब देखो सवाल ये उठता है कि वैरायटी को हम इंप्रूव करें कैसे। एग्जाम्पल हम लेते हैं, कोई एक प्लांट है, ठीक है, अब वो टेम्परेचर को टॉलरेट नहीं कर पा रहा, यानी कि हाई टेम्परेचर को वो टॉलरेट नहीं कर पा रहा। एग्जाम्पल हम लेते हैं कि 20 डिग्री सेल्सियस तक ये प्लांट टेम्परेचर टॉलरेट करता है, वहीं अगर टेम्परेचर हो गया 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर, तो भाई ये प्लांट उस टेम्परेचर को टॉलरेट नहीं कर पा रहा है। अब ये तो मुसीबत हो गई कि हमने इतना सारा इस प्लांट की, इस क्रॉप प्लांट की कल्टीवेशन कर रखा है, लेकिन जैसे ही टेम्परेचर बढ़ा, क्योंकि हमें पता है कि टेम्परेचर काफ़ी अनप्रिडिक्टेबल होता है, है ना, हम उसको प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। कभी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा जा रहा है, कभी बहुत कम जा रहा है। कई बार ऐसा होता है कि ठंड के टाइम पे भी अचानक से गर्मी गर्मी बहुत बढ़ जाती है, टेम्परेचर बहुत बढ़ जाता है, तो हमें लगता है कि अरे अब तो लगता है कि गर्मी का मौसम आ रहा है, है ना। मिड फरवरी और मार्च के मंथ्स में ये हमें यूजुअली देखने को मिलता है। अब टेम्परेचर क्या है, एक अनप्रिडिक्टेबल क्वांटिटी है, तो क्या होगा, हम टेम्परेचर को तो कंट्रोल कर नहीं सकते हैं और ना ही हमें पता होने वाला है कि आगे जाकर के टेम्परेचर क्या होने वाला है। हमने क्या किया, बेसिक रिक्वायरमेंट पता कर ली थी प्लांट की और इसके बाद में हमने उस क्रॉप की, उसके बाद में हमने कल्टीवेशन स्टार्ट कर दिया था। अब क्या हुआ, अचानक से टेम्परेचर बढ़ने लगा। अब क्या हुआ, इस क्रॉप प्लांट ने उस टेम्परेचर को टॉलरेट नहीं किया और फिर होने लगा क्या, प्रोडक्शन कम होने लगा। ये हो गई मुसीबत। अब क्या होगा, फार्मर्स अब ऐसी वैरायटी चाहेंगे इस क्रॉप की जो कि जो टेम्परेचर फ्लक्चुएशंस होते हैं, अगर 20 से 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पहुंच भी गया तो भी जो प्लांट क्रॉप है, जो क्रॉप प्लांट है, वो उस टेम्परेचर को टॉलरेट कर जाए। मतलब कि थोड़े बहुत फ्लक्चुएशंस, 5 डिग्री अगर ऊपर टेम्परेचर जा रहा है, 5 डिग्री अगर नीचे जा रहा है, तो उस टेम्परेचर को, उस टेम्परेचर फ्लक्चुएशन को क्रॉप प्लांट टॉलरेट कर जाए, उनको अब ऐसी वैरायटी चाहिए है, है ना। तो ये क्या हुआ, फार्मर्स को चाहिए है एक टेम्परेचर रेजिस्टेंस या टेम्परेचर टॉलरेट करने वाली वैरायटी, इसीलिए वैरायटी को इम्प्रूव किया जाता है। कौन कौन से डिजायरेबल ट्रेट्स के लिए, फैक्टर्स के लिए, कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए क्रॉप वैरायटी को इम्प्रूव किया जाता है? तो सबसे पहले हमने बोला डिसीज रेजिस्टेंस। सही बात है, अगर प्लांट में जल्दी जल्दी डिसीज होने लगेंगे तो प्रोडक्शन ज़्यादा कैसे होगा, कैसे ज़्यादा यील्ड होगी और कैसे हमारी पॉपुलेशन की डिमांड फुलफिल होगी। तो इसलिए क्या बोला जाता है, एक ऐसी वैरायटी चूज करो जो कि बहुत जल्दी जल्दी बीमार ना पड़े, डिसीज रेजिस्टेंट हो। प्लस बहुत ज़्यादा पैसे भी इन्वेस्ट करने पड़ते हैं अगर किसी क्रॉप में किसी भी तरह का इन्फेक्शन या डिसीज देखने को मिलता है, है ना, तो वहाँ पे भी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा हो रहा है, प्लस हम बोल रहे हैं कि प्रोडक्शन भी कम हो रहा है, तो ये तो लॉस में चले जाएंगे ना सभी फार्मर्स, इसलिए डिसीज रेजिस्टेंट वैरायटी चाहिए है। नेक्स्ट क्या है, रिस्पॉन्स टू फर्टिलाइजर्स। अब हमें पता है कि फर्टिलाइजर्स का काम क्या होता है, ग्रोथ को एनहेंस करना। जो भी न्यूट्रिएंट्स क्रॉप प्लांट को चाहिए है, अगर उसको सॉइल से नहीं मिल पा रहे हैं प्रॉपर क्वांटिटी में, तो फर्टिलाइजर्स क्या करते हैं, वो रिक्वायर्ड न्यूट्रिएंट्स भी क्रॉप प्लांट को जाकर के दे देते हैं। फर्टिलाइजर्स ने तो अपना काम कर दिया है ना, ग्रोथ को एनहेंस करा, कैसे करा, ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करके। लेकिन क्या हो कि क्रॉप प्लांट उन न्यूट्रिएंट्स को जो फर्टिलाइजर्स दे रहा है उसके लिए रिस्पॉन्स ही ना करें। फर्टिलाइजर्स भाई आपने फार्मर्स ने डाल करके फर्टिलाइजर्स डाल करके अपना काम खत्म कर लिया कि हाँ फर्टिलाइजर्स क्यों डाले जाते हैं, ग्रोथ को एनहेंस करने के लिए। फर्टिलाइजर भी वहां पे जाकर के न्यूट्रिएंट्स उसने दे दिया, लेकिन क्या हो गया अगर क्रॉप प्लांट उन न्यूट्रिएंट्स को अब्जॉर्ब ही ना कर रहा हो, रिस्पॉन्ड ही ना कर रहा हो, है ना, तो कोई मतलब ही नहीं रह जाएगा फर्टिलाइजर्स डालने का। तो हमको क्रॉप वेराइटी, एक ऐसी वेराइटी चाहिए क्रॉप प्लांट की जो कि प्रॉपरली फर्टिलाइजर्स को रिस्पॉन्ड कर सके कि हाँ भाई फार्मर्स ने फर्टिलाइजर्स डाले हैं तो उतने ही अच्छे से हमारी क्रॉप प्लांट भी उन फर्टिलाइजर्स को अब्जॉर्ब करे, जो न्यूट्रिएंट्स हमारे फर्टिलाइजर्स दे रहे हैं उनको अब्जॉर्ब करे और ग्रोथ उनकी एनहेंस हो। क्यों? क्योंकि हम फर्टिलाइजर्स डाल ही इसलिए रहे हैं क्योंकि ग्रोथ एनहेंस हो, प्रोडक्शन हो, अच्छी यील्ड हो। क्या हो, जितना भी फर्टिलाइजर डाला है लेकिन क्रॉप प्लांट पे कोई असर नहीं, वो जिस स्पीड के साथ, जिस पेस के साथ ग्रो कर रहा था उसी स्पीड के साथ ग्रो कर रहा हो, तो ऐसी क्रॉप वैरायटी तो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए है जो कि फर्टिलाइजर्स पे रिस्पॉन्ड ही ना करता हो। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, next quality, product quality. Obvious सी बात है, अगर आपने जो भी आप क्रॉप प्लांट ग्रो कर रहे हो, कल्टीवेट कर रहे हो, उसकी क्वालिटी अगर अच्छी नहीं होगी तो क्या मतलब है ये सब चीज़ें करने का। कितनी भी वो डिसीज रेजिस्टेंट कितनी क्यों ना हो, कितने भी अच्छी तरह से वो फर्टिलाइजर्स को रिस्पॉन्ड ना कर रही, कर रही हो, लेकिन अगर उसकी क्वालिटी ही अच्छी नहीं होगी तो क्या कंज्यूमर्स यानी कि ह्यूमन बींग्स उनको कंज्यूम करना चाहेंगे? कितने भी कम रेट्स पे क्यों ना वो हमें अवेलेबल हो, लेकिन फिर भी क्योंकि हमें पता है कि हम हमें अच्छी क्वालिटी का खाना खाना चाहिए, अच्छी जिसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू होती है उन सीरियल्स को, उन पल्सेस को हमें लेना चाहिए। क्वालिटी अच्छी नहीं होगी तो कंजम्पशन भी उनका हो जाएगा कम, तो प्रोडक्शन करने का भी कोई मतलब नहीं रह जाएगा, है ना। नेक्स्ट रेट क्या है, हाई यील्ड्स, यही तो हमें चाहिए है। इन सब के साथ डिसीज रेसिस्टेंट होना चाहिए, फर्टिलाइजर्स को भी अच्छी तरह से रिस्पॉन्ड करना चाहिए, क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए और यील्ड तो हमें चाहिए ही है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जब भी हम किसी भी तरह की इम्प्रूवमेंट की बात कर रहे हो, चाहे वो वैरायटी में हो, चाहे वो प्रोडक्शन में हो, चाहे हम प्रोटेक्शन में किसी भी तरह का मैनेजमेंट कर रहे हो, हमेशा अपने दिमाग में एम हमें याद होना चाहिए कि हमारा एम क्या है, हाई यील्ड। तभी तो पॉपुलेशन की जो इंक्रीजिंग, एवर इंक्रीजिंग डिमांड है वो हम फुलफिल कर पाएंगे। इतना क्लियर है। Next, one way of incorporating desirable characters into crop varieties is by hybridization. Hybridization को कर लो भाई स्टार मार्क, कई बार एग्जाम्स में डायरेक्ट डेफिनेशन पूछी जाती है कि हाइब्रिडाइजेशन क्या है। तो हाइब्रिडाइजेशन एक ऐसी टेक्निक्स है, टेक्निक है जहां पे हम क्रॉप वेराइटीज में जो डिजायरेबल कैरेक्टर्स हैं, वो हम इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। जैसे कि हमने एग्जाम्पल लिया था कि एक हमारे पास प्लांट है, वो सिर्फ 20 डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर जो है वो टॉलरेट कर पाता है। जैसे ही 5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ गया उसने टॉलरेट नहीं किया, प्रोडक्शन हो गया कम। अब हम क्या चाहते हैं इस क्रॉप प्लांट से कि भाई ये हाई टेम्परेचर्स को थोड़े बहुत जो फ्लक्चुएशंस होते हैं, 5 डिग्री ज़्यादा हो जाना, 5 डिग्री कम हो जाना, उन टेम्परेचर फ्लक्चुएशंस को टॉलरेट कर पाए और प्रोडक्शन पे कोई अफेक्ट ना पड़े। तो ये क्या हुआ, टेम्परेचर रेजिस्टेंट हुआ एक डिजायरेबल क्वालिटी या ट्रेट जो कि मैं डालना चाहती हूँ इस क्रॉप प्लांट में। ये कैसे जाएगी यहाँ पे, तो हम बोलते हैं कि हाइब्रिडाइजेशन से। Hybridization refers to crossing between genetically dissimilar plants. Hybridization में क्या होता है, दो ऐसे प्लांट्स जो कि जेनेटिकली डिसिमिलर होते हैं, अलग-अलग होते हैं, उनके बीच में क्रॉसिंग होती है। ठीक है, एग्जाम्पल है यहाँ पे आप देख रहे होगे, यहाँ पे एक प्लांट है जो कि है डिसीज रेजिस्टेंट और वहाँ पे दूसरा प्लांट है जिसका है बेटर फ्लेवर, ठीक है, जिसके फ्लेवर्स काफ़ी अच्छे हैं। अब मुझे एक ऐसी वैरायटी चाहिए क्योंकि मेरे लिए डिसीज रेजिस्टेंट भी एक अच्छा, अ, ट्रेट है, डिजायरेबल ट्रेट है। मैं भी चाहती हूँ कि मेरा जो, जो नई वैरायटी होगी क्रॉप प्लांट की वो कैसी हो, डिजीज रेजिस्टेंट हो, ताकि मुझे बहुत ज़्यादा पैसा ना इन्वेस्ट करना पड़े। अगर किसी प्लांट को डिसीज हो जाता है तो काफ़ी इन्वेस्ट करना पड़ता है। फिर इसके बाद में मैं चाहती हूँ कि जो वैरायटी हो क्रॉप प्लांट की उसका फ्लेवर भी अच्छा हो, तभी तो जब मार्केट में वो जाएगा तो लोग उसे पसंद करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा खरीदेंगे, है ना। तो डिसीज रेजिस्टेंट भी चाहिए है और बेटर फ्लेवर भी चाहिए है। अब मैं चाहती हूँ कि इन दोनों क्रॉप प्लांट की एक ऐसी वैरायटी आए जिसमें कि ये दोनों ट्रेट्स प्रेजेंट हो। तो हम क्या करते हैं, इनकी क्रॉसिंग कर देते हैं। क्रॉसिंग से क्या होगा, जो थर्ड वैरायटी आएगी ना उसमें वो डिजीज रेजिस्टेंट भी होगी और उसका फ्लेवर भी बेटर होगा। ये एक वैरायटी थी वैरायटी 1 और ये है वैरायटी 2। वैरायटी 1 के पास क्या, क्या ट्रेट था, डिजायरेबल ट्रेट, कि वो डिसीज रेजिस्टेंट थी। वैरायटी 2 के पास क्या डिजायरेबल ट्रेट था कि वो उसका, उसके जो फ्रूट्स के जो फ्लेवर था वो बेटर था। और अब मैं चाहती हूँ कि मेरे पास एक वैरायटी आए, यानी कि थर्ड वैरायटी जिसमें इन दोनों वैरायटीज के ट्रेट्स हो। तो क्या किया हमने, क्रॉसिंग कर दिया। इसी क्रॉसिंग के प्रोसीजर को हम क्या कहते हैं, हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं। जेनेटिकली डिसिमिलर प्लांट्स के बीच में क्रॉसिंग की जाती है ताकि जो न्यू वैरायटी फॉर्म हो हाइब्रिडाइजेशन से, क्रॉसिंग से, उसमें डिजायरेबल ट्रेट्स आए। इतना क्लियर है। इसी टॉपिक पे, इसी पॉइंट के बेसिस पे हम बोलते हैं कि हाइब्रिडाइजेशन जो होता है वो होता है तीन टाइप का। कौन कौन सा, inter varietal, inter specific and inter genetic, generic sorry.
इंटरवेराइटल का मतलब ही समझ में आ रहा है कि दो अलग अलग वेराइटीज के बीच में होगी क्रॉसिंग। एग्जाम्पल क्या हो सकता है? वीट हो सकता है, राई हो सकता है, या वीट की जगह वीट के साथ में आप और क्या ले सकते हो? राइस ले सकते हो, ठीक है। वीट के साथ में आप राइस भी ले सकते हो। तो अलग अलग वैरायटीज के बीच में जब क्रॉसिंग ओवर होती है तो उसे हम कहते हैं इंटर वेराइटल। अब इसके बाद में आता है इंटर स्पेसिफिक। इंटर स्पेसिफिक क्या होगा? नाम से समझ में आ रहा है, दो अलग अलग स्पीशीज के बीच में क्रॉसिंग ओवर होना। क्या इसका एग्जाम्पल हम you know guess कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। भाई गर्मियों का मौसम आने वाला है, एक ऐसा फ्रूट जो हमें बड़ा पसंद होता है और हम वो सिर्फ गर्मियों के मौसम में ही आता है और हमें उसको खाना बहुत अच्छा लगता है। एग्जाम्पल क्या है उसका भाई, कौन है वो फ्रूट? तो वो है मैंगो। मैंगो की हमें कितनी सारी वैरायटीज देखने को मिलती हैं। सभी वैरायटीज तो नहीं हमको अवेलेबल होती हैं, हाँ दो तीन वैरायटीज हमें अवेलेबल होती हैं और उन वैरायटीज को हम बहुत अच्छे से एंजॉय करते हैं पूरे समर सीजन, है ना। तो ये जो डिफरेंट स्पीशीज मिलती हैं मैंगो की, जो हम वैरायटीज की बात कर रहे हैं वो एक्चुअली क्या है, मैंगो की स्पीशीज हैं, है ना। अलग अलग जो हमें स्पीशीज देखने को मिलती हैं मैंगो की, उनके बीच में अगर क्रॉसिंग ओवर होगी तो वो कहलाई जाएगी इंटरस्पेसिफिक, यानी कि जीनस एक ही है, मैंगो ही रहेगा, लेकिन उसकी जो स्पीशीज है वो अलग अलग हो जाएंगी, इसलिए उसको हमने बोला इंटरस्पेसिफिक। और फिर इसके बाद में हम बात कर रहे हैं इंटरजेनेरिक की, तो यहाँ पे अलग अलग जीनस के के बीच में दो दो ऐसे क्रॉप प्लांट जिन जो कि अलग अलग जीनस को बिलोंग करते हैं, उनके बीच में जब क्रॉसिंग ओवर होगी तो उसे हम कहेंगे इंटरजेनेरिक। यानी कि हाइब्रिडाइजेशन क्या हुआ, एक ऐसी प्रोसेस हुई जहाँ पे दो dissimilar, genetically dissimilar crop plants के बीच में क्रॉसिंग ओवर कराई जाती है। क्यों कराई जाती है? ताकि जो प्रोजेनी मिले, जो नेक्स्ट जनरेशन मिले, उसमें डिजायरेबल ट्रेट्स हों, कैरेक्टर्स हों। उसके बेसिस पे जो क्रॉसिंग है वो तीन टाइप की होती है। कौन कौन सी? Intervarietal, interspecific and intergeneric. Intervarietal में हमने बोला दो अलग अलग वैरायटीज के बीच में, जैसे कि वीट राइस के बीच में, वीट राई के बीच में। इसके अलावा इंटरस्पेसिफिक जीनस एक ही होगा लेकिन स्पीशीज अलग अलग होंगी। एग्जाम्पल मैंगो की जो अलग अलग स्पीशीज देखने को मिलती है उनके बीच में अगर क्रॉसिंग कराई जाएगी तो एक और वैरायटी हमें मिल जाएगी, एक और स्पीशीज हमें मिल जाएगी। और इंटरजेनेरिक क्या है भाई, ऐसे दो क्रॉप प्लांट्स जो कि अलग अलग जीनस को बिलोंग करते हो। इंटरस्पेसिफिक में जैसे हमने बोला कि स्पीशीज अलग थी लेकिन जीनस सेम था, इंटरजेनेरिक में हम बोल रहे हैं कि जीनस भी अलग अलग होगा। इतना क्लियर है आपको? अब Another way of improving the crop is by introducing a gene that would provide the desirable characteristic. मतलब कि या तो आप क्रॉसिंग करा दो अलग अलग वेराइटीज, अलग अलग जीनस, अलग अलग स्पीशीज के क्रॉप प्लांट्स के बीच में, या फिर क्या है, एक ही क्रॉप प्लांट आपने लिया है और उसमें आपने एक ऐसा जीन डाला जो कि हमें पता है, हम प्रीवियस चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि सेल uh, के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर होते हैं क्रोमोसोम्स, क्रोमोसोम्स के पास होते हैं जीन्स। यही जीन्स पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में ट्रांसफर किए जाते हैं और ये जीन्स कैसे होंगे ट्रांसफर, तो अपने साथ जेनेटिक इंफॉर्मेशन को भी कैरी करते हैं। जेनेटिक इंफॉर्मेशन ही रिस्पॉन्सिबल होती हैं कि जो कैरेक्टर्स पेरेंट्स में देखने को मिलते हैं वही कैरेक्टर्स नेक्स्ट जनरेशन में भी देखने को मिल जाते हैं, है ना। तो यहाँ पे दूसरा मेथड है, फर्स्ट मेथड तो हमने देख लिया हाइब्रिडाइजेशन की क्रॉसिंग ओवर करा दी। दूसरा मेथड क्या है, दूसरे मेथड में हमने बोला कि एक जीन को इंट्रोड्यूस करा दो, या हम बोल सकते हैं कि एक जीन को क्या कर दो, ऑल्टर कर दो। क्यों ऑल्टर कर दो? क्योंकि हमें पता है, क्योंकि हमारे जो हमारे जीन्स होते हैं किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के, चाहे वो ह्यूमन बींग्स हो, एनिमल हो या प्लांट्स हो, कोई भी जीन्स कैरेक्टरिस्टिक के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। हमें क्या चाहिए है, एक डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक चाहिए है। फॉर एग्जाम्पल डिसीज रेजिस्टेंस का हमें एक uh, वो चाहिए, क्वालिटी चाहिए है, ट्रेट चाहिए है। तो हम क्या करेंगे, एक ऐसा जीन डाल देंगे प्लांट में जो कर, जो कि उस प्लांट को बना देगा डिसीज रेजिस्टेंट। इतना क्लियर है आपको? इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, इस, इस प्रोसेस से जो हमें प्लांट्स देखने को मिलते हैं, क्रॉप प्लांट्स, उसको हम कहते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, यानी कि इनको हम जी एम सी भी कह सकते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स, ठीक है। और ये जो मॉडिफिकेशन है, इस तरह की मॉडिफिकेशन ये बाकी लिविंग ऑर्गेनिजम्स में भी परफॉर्म करते हैं, तो इसलिए जीएमसी को हम कभी-कभी जीएमओ भी कहते हैं अगर ये एनिमल्स में परफॉर्म की गई है तो, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। अभी हम बात कर रहे हैं क्रॉप प्लांट्स की, इसलिए हमने क्या बोला, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप। क्यों? क्योंकि जीन्स में वेरिएशन किए गए हैं, जीन्स में ऑल्टर किया गया है या एक नया जीन डाला गया है जो कि डिजायरेबल ट्रेट देगा एक पर्टिकुलर क्रॉप प्लांट को, है ना। तो इसे इस ये क्या हमने बोला, इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, जेनेटिकल मॉडिफिकेशन। जीन्स में मॉडिफाई मॉडिफिकेशन हमने किया है। तो हमने क्या बोला भाई, डिजायरेबल ट्रेट को लाने के लिए किसी भी क्रॉप प्लांट में दो तरीके हो सकते हैं, एक हमने बोला हाइब्रिडाइजेशन और एक हमने बोला क्या, जेनेटिकल मॉडिफिकेशन। इतना क्लियर है आपको? अब next point, for new varieties of crops to be accepted, it is necessary that the variety produces high yields under different conditions that are found in different areas. अब देखो, हाइब्रिडाइजेशन कर लिया आपने, है ना, मॉडिफिकेशन कर लिया, जेनेटिक मॉडिफिकेशन कर लिया, न्यू वैरायटी तो आपके पास आ गई। अब ये न्यू वैरायटी तभी एक्सेप्ट की जाएगी जब डिफरेंट एरियाज की डिफरेंट क्लाइमेटिक कंडीशंस में वो हाई यील्ड दे।
अगर यील्ड नहीं देगी ज़्यादा तो कोई मतलब नहीं है न्यू वैरायटी को प्रोड्यूस करने का, है ना। हमने न्यू वैरायटी क्यों प्रोड्यूस करी है, क्यों? क्योंकि उसमें हमें डिजायरेबल ट्रेट चाहिए थे, वो कैरेक्टरिस्टिक्स, वो ट्रेट चाहिए थे जो कि बाकी किसी वैरायटी में प्रेजेंट नहीं थे। थे भी तो एक वैरायटी में एक डिजायरेबल ट्रेट, दूसरी वैरायटी में दूसरा डिजायरेबल ट्रेट। तो हमने क्रॉसिंग ओवर करके या जेनेटिक मॉडिफिकेशन करके हम न्यू वैरायटी लाए ही इसलिए हैं ताकि हमें नए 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 बहुत सारे डिजायरेबल ट्रेट एक ही वैरायटी में हमें देखने को मिल जाए। लेकिन अगर वो वैरायटी अलग अलग एरियाज की अलग अलग कंडीशंस में हाई यील्ड नहीं देगी तो वो एक्सेप्टेबल नहीं होगी, हम उसे एक्सेप्ट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। फिर farmers would need to be provided with good quality seeds of a particular variety. सही बात है, फार्मर्स को अच्छी क्वालिटी के सीड्स देने चाहिए। जो भी आपने वैरायटी इम्प्रूव करी है, प्रोड्यूस करी है न्यू वैरायटी जिसमें कि डिजायरेबल ट्रेट्स हैं, उसके अच्छे क्वालिटी के सीड्स देना ज़रूरी है फार्मर्स को। Cultivation practices and crop yield are related to weather, soil quality and availability of water. हमने बेसिक रिक्वायरमेंट्स की जो बात करी थी प्रीवियस Video में, उसमें हमने देखा था कि किस तरह से क्लाइमेटिक कंडीशंस यानी कि वेदर, सॉइल क्वालिटी और availability of water depend you know important factors होते हैं किसी भी कल्टीवेशन प्रैक्टिस के लिए। Next point, weather conditions such as drought and flood situations are unpredictable. Varieties can be grown in diverse climatic conditions are useful. सही बात है, कुछ नेचुरल कैलामिटीज होती हैं, है ना, uh, इसके अलावा हम बोलते हैं कि ड्रॉट और फ्लड जैसी सिचुएशंस जो होती हैं ये भी नेचुरल कैलामिटीज़ हैं, इनको हम प्रिडिक्ट तो नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते। तो क्या होगा, हमने न्यू वैरायटी तो प्रोड्यूस कर ली, लेकिन क्या होगा अगर वो इस तरह की नेचुरल कैलामिटीज़ में ग्रो नहीं कर पाएंगी तो क्या कोई मतलब रह जाएगा इस तरह के इम्प्रूवमेंट करने का? बिल्कुल नहीं रह जाएगा। तो जो भी न्यू वैरायटी इम्प्रूवमेंट करी गई है या जो बनाई है न्यू वैरायटी किसी भी क्रॉप प्लांट की, वो इस तरह की जो कंडीशंस होती हैं अनप्रिडिक्टेबल नेचुरल कंडीशंस, जैसे कि ड्रॉट हो गया, फ्लड्स हो गया, है ना, उसमें भी वो सक्सेसफुली ग्रो करे, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कई बार हमें सुनने को मिलता है कि भाई अच्छा खासा कल्टीवेशन हो रहा था, अचानक से सूखा पड़ गया और पूरे पूरी जो फसल थी वो बर्बाद हो गई। क्यों बर्बाद हो गई? क्योंकि ड्रॉट जो कि एक नेचुरल कैलामिटी है उसको किसी ने प्रिडिक्ट नहीं किया था कि भाई सूखा पड़ने वाला है, अचानक से क्या हुआ, पड़ा और सारी जो फसल थी वो बर्बाद हो गई। इस तरह की सिचुएशन नहीं आनी चाहिए, वरना मतलब ही क्या है इम्प्रूवमेंट करने का, है ना। तो जो न्यू वैरायटी लेकर आएंगे हम, जो इम्प्रूवमेंट करेंगे वैरायटी में, वो कैसा होना चाहिए, वो कुछ इस तरह का होना चाहिए कि नेचुरल कैलामिटीज़ में भी वो न्यू वैरायटी विथस्टैंड कर पाए, है ना, डिस्ट्रॉय ना हो, डैमेज ना हो पूरा क्रॉप। इसलिए बहुत ज़रूरी है सबसे पहले तो जो न्यू वैरायटी आई है वो डिफरेंट एरियाज़ के डिफरेंट कंडीशंस में ग्रो करे और नेचुरल कैलामिटीज जैसे कि ड्रॉट और फ्लड्स को भी विथस्टैंड करे, फसल बर्बाद ना हो। सॉइल और वाटर की अवेलेबिलिटी और वेदर कंडीशंस भी कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस को जो है इन्फ्लुएंस करती है, क्रॉप फील्ड यील्ड को भी इन्फ्लुएंस करती है। इसके अलावा फार्मर्स को गुड क्वालिटी के सीड्स देने चाहिए एक पर्टिकुलर वैरायटी के। सीड्स की क्वालिटी अच्छी होगी तो उनसे निकलने वाले जो क्रॉप प्लांट्स होंगे उनकी क्वालिटी भी अच्छी हो जाएगी, राइट। तो इस वीडियो में हमने क्या-क्या पढ़ लिया है, करते हैं क्विक रिकैप। सबसे पहले हमने बोला कि क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट का जो एम है, जो अप्रोच है वो क्या है। तो हम बोलते हैं कि ऐसी क्रॉप वैरायटी को फाइंड आउट करना जिसकी यील्ड अच्छी हो। यील्ड अच्छी क्यों हो? क्योंकि हमें एवर इंक्रीजिंग पॉपुलेशन की डिमांड को फुलफिल करना है। नेक्स्ट, अब कौन-कौन से डिजायरेबल ट्रेट्स थे जिनके लिए वैरायटी में इंप्रूवमेंट किया जा रहा था? तो हमने बोला disease resistance, response to fertilizers, fertilizers ने अपना काम कर दिया, ग्रोथ एनहेंस, अ, करने के लिए न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड कर दिए, लेकिन अगर प्लांट्स ने उन न्यूट्रिएंट्स को अब्जॉर्ब ही नहीं किया तो क्या एनहेंस हो पाएंगे प्लांट्स? बिल्कुल नहीं हो पाएंगे। वो जिस स्पीड से, जिस पेस से गो-, अ, ग्रो कर रहे थे उसी से करते जाएंगे। तो इस तरह की वैरायटी की हमें रिक्वायरमेंट नहीं है। ऐसी वैरायटी चाहिए है जो कि फर्टिलाइजर्स को प्रॉपरली रिस्पॉन्ड करे। नेक्स्ट, प्रोडक्ट क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए और यील्ड भी अच्छी होनी चाहिए। को-, ये आप, ये कुछ डिजायरेबल ट्रेट्स हैं जो कि आपकी एनसीईआरटी में मेंशन है कि इम्प्रूवमेंट, वैरायटी में इम्प्रूवमेंट करा ही क्यों जा रहा है, तो इन, अ, डिजायरेबल ट्रेट्स के लिए। Next, one way of incorporating desirable characters into, uh, crop varieties is by hybridization. अब हमने फिर दो मेथड्स पढ़े थे जिसकी हेल्प से हम क्रॉप वैरायटी कर सक-, इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। एक था हाइब्रिडाइजेशन और एक था, अ, जेनेटिकल मॉडिफिकेशन। हाइब्रिडाइजेशन में हमने क्या पढ़ा था कि दो अलग-अलग जेनेटिकली डिसिमिलर क्रॉप प्लांट्स के बीच में क्रॉसिंग ओवर की जा रही थी। क्रॉसिंग ओवर भी फर्दर हमने तीन टाइप की देखी थी, कौन-कौन सी? इंटरवेराइटल, इंटरस्पेसिफिक और इंटरजेनेरिक। इंटरवेराइटल क्या थी? दो अलग-अलग वेराइटीज के बीच में क्रॉसिंग ओवर थी, example wheat and rye. Inter specific कौन सी थी? अलग-अलग स्पीशीज के बीच में। फॉर एग्जांपल मैंगो की बहुत सारी स्पीशीज होती हैं, उनके बीच में अगर किसी दो पर्टिकुलर स्पीशीज के बीच में क्रॉसिंग ओवर की गई है तो एक थर्ड वेराइटी और मिल जाएगी हमें। जीनस एक ही है, स्पीशीज अलग है। और इंटरजेनेरिक मतलब क्या कि जीनस ही अलग-अलग है। फिर अनदर वे क्या हमने पढ़ा था, तो हमने पढ़ा था जेनेटिकल मॉडिफिकेशन। एक जीन एक पर्टिकुलर क्रॉप प्लांट में क्रॉसिंग ओवर नहीं कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर जीन, क्योंकि हमें पता है जीन किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, और एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रैवल करते हैं, ट्रांसफर होता है उनका पेरेंट से ऑफस्प्रिंग में। तो बहुत अच्छा है ना कि अगर पेरेंट प्लांट में ही पेरेंट प्लांट में ही किसी तरह का जीन डाल दिया जाए, फॉर एग्जांपल डिसीज रेजिस्टेंस का जीन डाल दिया जाए, तो इनसे मिलने वाली जो नेक्स्ट जनरेशन होगी G one G two, G two में जो नया प्लांट आएगा, क्रॉप प्लांट आएगा, उसके पास भी क्या होगा, डिसीज रेजिस्टेंस की एबिलिटी होगी, है ना। तो सबसे अच्छा क्या है कि जीन इनकॉर्पोरेट कर दो या जीन को ऑल्टर कर दो जो कि डिजायरेबल ट्रेट दे देगा उस पर्टिकुलर क्रॉप प्लांट को, और यही ट्रेट नेक्स्ट जनरेशन में भी आ जाएगा। विन विन सिचुएशन हो गई कि फर्स्ट जनरेशन में हमें बस काम करना पड़ा था, डिजायरेबल ट्रेट डालना पड़ा था, नेक्स्ट जनरेशन में ऑटोमेटिकली वो ट्रेट आ गया, ठीक है। और इस तरह की क्रॉप्स को हम क्या कहते हैं, genetically modified crops, GMC. Next point क्या है, ये कुछ पॉइंट्स थे हमारी एनसीईआरटी ने मेंशन करे थे कि न्यू वैरायटी तभी हम उसको एक्सेप्ट करी जाएगी जब वो डिफरेंट रीजन्स की डिफरेंट कंडीशंस में सक्सेसफुली ग्रो करेगी, इतने अच्छे से ग्रो करेगी कि उसकी यील्ड कैसी हो, ज़्यादा है, ज़्यादा हो, ठीक है। इसके अलावा जो नेचुरल कैलेमिटीज़ होती हैं जैसे कि ड्रॉट्स वगैरह और फ्लड्स वगैरह, उनको हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, तो ऐसी सिचुएशन ना आए कि सूखा पड़ने से पूरी फसल बर्बाद हो जाए। इसके लिए क्या ज़रूरी है, ऐसी वैरायटीज़ वहाँ पे ग्रो करी जाएं जो कि इस तरह की नेचुरल कैलेमिटीज़ को विथस्टैंड कर पाए। इसके अलावा फार्मर्स को अच्छी क्वालिटी के सीड्स देने चाहिए पर्टिकुलर वैरायटी के, और कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस और क्रॉप यील्ड को और कौन इन्फ्लुएंस करता है, weather, soil quality and availability of water. अब नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ फैक्टर्स पढ़ने वाले हैं जो कि क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट को इन्फ्लुएंस करते हैं या उसके अंदर आते हैं। इस वीडियो के लिए इतना ही। अब क्या करना है आपको, कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में अपग्रेड करना है और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं factors of crop variety improvement. Previous video में हमने बात करी थी कि भाई क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट होती क्या है, तो हमने देखा था कि अलग-अलग मेथड से, हाइब्रिडाइजेशन से और जेनेटिकल मॉडिफिकेशन से हम क्रॉप की वैरायटीज़ में इंप्रूवमेंट ला सकते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं कुछ ऐसे फैक्टर्स जो कि इस वैरायटी इंप्रूवमेंट के को इन्फ्लुएंस करते हैं या इसके अंडर आते हैं। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic factors of crop variety improvement के साथ। सबसे पहला फैक्टर कौन सा है भाई? सबसे पहला फैक्टर है हायर यील्ड, जिसके पीछे हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, इम्प्रूवमेंट कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं अलग-अलग तरीके का? क्योंकि हमें हायर यील्ड चाहिए है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि जब भी क्रॉप इम्प्रूवमेंट आप पढ़ो तो हमेशा अपने दिमाग में एक एम, एक प्रिंसिपल, बेसिक प्रिंसिपल याद रखो कि हम इम्प्रूवमेंट कर क्यों रहे हैं, क्योंकि हमें यील्ड ज़्यादा चाहिए है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, उनकी डिमांड्स बढ़ रही हैं, तो उस डिमांड को फुलफिल करने के लिए हमें यील्ड बढ़ानी है। अलग-अलग तरीके से हम यील्ड बढ़ा सकते हैं। फर्स्ट हमने मेथड क्या पढ़ा था, क्रॉप वेराइटी इंप्रूवमेंट का, ठीक है।
To increase the productivity of the crop per acre. Next factor क्या है भाई? इम्प्रूव्ड क्वालिटी। अब क्वालिटी को भी इम्प्रूव, इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। Quality considerations of crop products vary from crop to crop. देखो हमने क्वालिटी में इम्प्रूवमेंट कैसे करना है ये हमने पढ़ा था हाइब्रिडाइजेशन से, जेनेटिकल मॉडिफिकेशन से, कि क्या करो कि अलग-अलग, अ, दो आपके पास सपोज वेराइटीज़ हैं और उन दोनों में अलग-अलग डिजायरेबल क्वालिटीज़ हैं या ट्रेड्स हैं। एक हो गया डिजीज रेजिस्टेंट और एक हमने बोला अच्छे फ्लेवर वाला फ्रूट है। तो आपने क्या किया, दोनों को आपने क्रॉसिंग ओवर करा दी, तो आपके पास जो न्यू वेराइटी आई उसमें वो दोनों डिजायरेबल क्वालिटीज़ या ट्रेड्स आ गए। या फिर आपने क्या किया, एक जीन, अ, इनकॉर्पोरेट कर दिया, यानी या फिर एक जीन को ऑल्टर कर दिया जिसके कारण डिजायरेबल क्वालिटी आपको मिल गई। लेकिन एक पॉइंट है कि अलग-अलग क्रॉप्स की अलग-अलग क्वालिटी को कंसिडर करना चाहिए जब भी आप उसकी वैरायटी को इम्प्रूव कर रहे हो। एग्जाम्पल देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो हमारे पास एक जगह हमने ली है पल्सेस और दूसरी जगह हमने ली है ऑयल सीड्स। अब देखो हमें पता है कि जो पल्सेस होती हैं वो हमें क्या प्रोवाइड करती हैं, प्रोटीन प्रोवाइड करती हैं। बोला जाता है ना कि दाल खाओ, दाल पियो, क्यों? क्योंकि बहुत अच्छा सोर्स होता है पल्सेस, वेजिटेरियन सोर्स होता है प्रोटीन का। प्रोटीन किसके बने होते हैं भाई? अमीनो एसिड्स के बने होते हैं। वहीं दूसरी तरफ है क्या, ऑयल सीड्स। ऑयल सीड्स से हमें क्या मिलता है? ऑयल मिलता है। और ये ऑयल किसका बना होता है भाई? फैटी एसिड्स का बना होता है। हमने प्रीवियस वीडियो में बात करी है कि हमारी एनसीईआरटी ने कई सारे सीरियल्स के नाम, पल्सेस के नाम दिए हैं, हमने उनको एक टेब्यूलर फॉर्म में देखा था और उनसे हमें क्या प्रोवाइड होता है वो भी हमने देखा था। तो देखो ऑयल सीड्स से हमें मिलता है ऑयल और इसी को हम एक्सट्रैक्ट करते हैं। जो डिफरेंट टाइप के हम ऑयल्स खाते हैं ना, soybean oil, ground nut oil है ना, सेसमे ऑयल, ये सब कहाँ से आ रहा है? इन्हीं ऑयल सीड से आ रहा है। प्रीवियस वीडियोस में हमने बात करी थी कि ऑयल सीड्स भी बहुत टाइप के होते हैं, ठीक है, जैसे हमने बोला ग्राउंड नट, सेसमे सीड्स, बहुत सारे, है ना। तो इन सीड्स से हमें क्या मिलता है? ऑयल मिलता है, इसीलिए तो हम इनको कहते हैं ऑयल सीड्स। ऑयल एक्सट्रैक्ट करते हैं, ground nut oil, sesame oil, तिल का तेल, है ना, सरसों का तेल, वो कहाँ से आ रहा है? ऑयल सीड से आ रहा है। ऑयल किसका बना होता है? फैटी एसिड्स के, ठीक है। पल्सेस ने हमें दे दिया प्रोटीन, ऑयल सीड्स ने हमें दे दिया ऑयल। प्रोटीन बना है अमीनो एसिड्स का और ऑयल बने हैं फैटी एसिड्स के, ठीक है। अब क्या होता है कि कुछ, अ, पल्सेस ऐसी होती हैं जिनमें कि सभी अमीनो एसिड प्रेजेंट नहीं होते हैं। हमें पता है कि पल्सेस से मिल रहा है हमें प्रोटीन, तो अब जब हम पल्सेस की वैरायटी में इम्प्रूवमेंट लाएँगे तो हम कौन सी क्वालिटी पे फोकस करेंगे? उसकी प्रोटीन क्वालिटी पे फोकस करेंगे।
कि हम कुछ ऐसा इम्प्रूवमेंट करें पल्सेस की वैरायटी में कि जो दो तीन अमीनो एसिड्स पल्सेस में एब्सेंट थे वो भी अब प्रेजेंट हो जाएं, वो भी इस पल्सेस के अंदर आ जाएं, जिससे क्या होगा कि सभी असेंशियल अमीनो एसिड्स इन पल्सेस में प्रेजेंट हो जाएंगे। यानी कि बहुत, वैसे भी पल्सेस अच्छी सोर्स होती हैं प्रोटीन के, और अच्छा सोर्स हो जाएगा, है ना। तो हमने क्या बोला, पल्सेस से मिला प्रोटीन, प्रोटीन पल्सेस की वैरायटी में जब हम अब इम्प्रूवमेंट करेंगे तो इम्प्रूवमेंट कौन सी क्वालिटी को लेकर के को कंसिडर करेंगे, तो हमने बोलेंगे कि प्रोटीन क्वालिटी को लेकर के हम फोकस करेंगे, प्रोटीन क्वालिटी को ही कंसिडर करेंगे। वहीं अगर हम बात करते हैं ऑयल सीड्स की, ऑयल सीड्स की वैरायटी में अगर हम इम्प्रूवमेंट करना चाह रहे हैं तो किस पे फोकस करेंगे भाई, फैटी एसिड्स पे। फैटी एसिड्स भी हमारी बॉडी के लिए बहुत असेंशियल होते हैं, असेंशियल फैटी एसिड्स होते हैं, नॉन असेंशियल फैटी एसिड्स होते हैं। अब बहुत सारे ऑयल्स ऐसे होते हैं जिनमें कि सभी असेंशियल फैटी एसिड्स नहीं है, तो अब हम क्या करेंगे, जब भी इंप्रूवमेंट करेंगे ऑयल सीड्स में, हमारा फोकस क्या होगा, हम किसे कंसिडर करेंगे, एक ऐसी वैरायटी पे जिसपे सभी असेंशियल फैटी एसिड्स प्रेजेंट हो। तो यहाँ पे हमने देखा कि अलग अलग क्रॉप है और उन दोनों क्रॉप की जो क्वालिटी है जिसको हमें कंसिडर करना है इम्प्रूवमेंट के दौरान, दोनों अलग अलग हैं। हम पल्सेस के केस में जब हम पल्सेस के इम्प्रूवमेंट की बात करेंगे तो हम कभी ये नहीं बोलेंगे कि भाई पल्सेस ऐसी होनी चाहिए जिसमें कि असेंशियल फैटी एसिड्स भी हों, नहीं, क्योंकि हमें पता है कि पल्सेस में फैटी एसिड्स नहीं मिलने वाले हैं उतनी ज़्यादा क्वांटिटी में, बहुत ही माइन्यूट क्वांटिटी में जो है fatty acids, essential fatty acids pulses में प्रेजेंट होते हैं। तो जो चीज़ ऑलरेडी इतनी कम है उसको बढ़ाने का क्या मतलब है, जो ज़्यादा है उसी को हम और बढ़ा देते हैं ना, वो ज़्यादा इजी हो जाएगा, ज़्यादा फिजिएबल होगा, ना कि एक ऐसी नई क्वालिटी को लेके आना जो कि अभी तक उसमें प्रेजेंट थी ही नहीं, है ना। तो अलग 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 क्रॉप और उनकी अलग अलग क्वालिटी को कंसिडर किया जाता है उनके इम्प्रूवमेंट के दौरान। सेकेंड पॉइंट आपको क्लियर हो गया। थर्ड पॉइंट हमने क्या बोला, Factor biotic and abiotic resistance. Crop production can go down due to biotic factors जैसे कि डिसीजेस जो कि होते हैं इंसेक्ट से, नेमेटोड्स वगैरह। इसके बाद में कुछ एबायोटिक फैक्टर्स भी होते हैं जैसे कि drought, salinity, water logging, heat, cold and frost. ये सारे जो स्ट्रेसेस होते हैं बायोटिक एंड एबायोटिक स्ट्रेसेस, ठीक है, डिफरेंट सिचुएशंस में ये भी क्रॉप प्रोडक्शन को इन्फ्लुएंस करते हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि हमारी एनसीईआरटी ने कुछ पॉइंट्स जो उन्हें दिए हैं वो हमने मेंशन करे थे, डिस्कस करे थे कि भाई जो नेचुरल कैलामिटीज होती हैं वो अनप्लान्ड होती हैं, उनको हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं। तो ऐसी स्टेज ना आए कि अचानक से सूखा पड़ गया और फसल पूरी बर्बाद हो गई। इससे बेहतर क्या है कि एक ऐसी वैरायटी लेकर के आए जो इस तरह की नेचुरल कैलामिटीज़ को अगर 100% ना हो सके तो एटलीस्ट कुछ परसेंटेज तक उसे टॉलरेट कर पाए, ताकि एटलीस्ट पूरी फसल बर्बाद ना हो, है ना। तो बायोटिक और एबायोटिक रेजिस्टेंस कुछ फैक्टर्स होते हैं जो कि क्रॉप प्रोडक्शन को इन्फ्लुएंस करते हैं, ठीक है। इनकी हेल्प से जो डिफरेंट प्रोडक्शन होता है क्रॉप्स का वो अप एंड डाउन जा सकता है। अलग अलग इंसेक्ट्स प्रेजेंट होते हैं, पेस्ट प्रेजेंट होते हैं, नेमेटोड्स वगैरह जो कि डिसीज कॉज करते हैं प्लांट्स में भी। तो ऑब्वियसली बात है अगर प्लांट होगा हमारा अनहेल्दी तो फिर प्रोडक्शन कैसे बढ़ेगा, है ना। ये हो गया थर्ड फैक्टर। अब चेंज इन मैच्योरिटी ड्यूरेशन, ये है नेक्स्ट फैक्टर जिसमें हम बोल रहे हैं कि the shorter the duration of the crop from sowing to harvesting the more economical is the variety. Maturation period क्या होता है, यानी कि एक होती है बुआई, हिंदी में जिसे हम कहते हैं सोइंग, है ना, इंग्लिश वर्ड है सोइंग और इसे हिंदी में कहते हैं बुआई, जिसमें कि हम सीड्स को सॉइल के अंदर डालते हैं, है ना। फिर एक स्टेज आती है कि धीरे धीरे से वो सीड जर्मिनेट होता है, है ना, उसमें रूट्स आने लगती हैं और फिर इसके बाद में उसमें शूट भी आती है, शूट के बाद उसमें क्या होंगी, लीव्स भी आएंगी और इसके बाद में एक ऐसा पॉइंट आएगा, एक ऐसी स्टेज आएगी जहां पे हमारी क्रॉप हो जाएगी मैच्योर, यानी कि एक डेफिनेट लेंथ तक हाइट जाएगी, है ना, उस उस पे हम बोलते हैं कि हमारी क्रॉप हो जाएगी मैच्योर। एक डेफिनेट एज तक, एक डेफिनेट हाइट तक हमारी क्रॉप ग्रो करेगी। जब वो ग्रोथ कंप्लीट हो जाएगी तो स्टेज आती है मैच्योरेशन की, यानी कि ग्रोथ स्टेज के बाद हमने सीड डाला था, सोइंग करी थी, इसके बाद में जर्मिनेशन हुआ, जर्मिनेशन के बाद में भाई रूट और शूट आई, एक डेफिनेट हाइट तक हमारे क्रॉप ने जो है ना ग्रो किया, वो हो गई क्या उसकी ग्रोथ स्टेज। ग्रोथ स्टेज के बाद क्या आती है, मैच्योरेशन आती है। तो मैच्योरेशन के बाद उसको क्या किया जाता है, हार्वेस्ट किया जाता है, यानी कि इस क्रॉप को हम हटा देते हैं, इसके सॉइल से हटा देते हैं, ठीक है। फिर फर्दर इस क्रॉप से जो भी हमें, फॉर एग्जांपल अगर ये गेहूं की क्रॉप है तो इससे गेहूं जो है ना निकाल लिए जाते हैं। तो इस ये कब होता है, मैच्योरेशन के बाद में। प्रोसेस क्या बोली जाती है, हार्वेस्टिंग बोली जाती है। अब अगर क्या हो कि हम मैच्योरेशन का पीरियड अगर कम कर दें, मैच्योरेशन मतलब क्या, सोइंग से लेकर के हार्वेस्टिंग तक का जो पीरियड कहलाता है उसे हम क्या कहते हैं, मैच्योरेशन पीरियड कहते हैं। तो अगर मैच्योरेशन पीरियड को हम कम कर दें तो क्या होगा, प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। कैसे बढ़ेगा, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास कोई क्रॉप है और उसको हम हार्वेस्ट करते हैं साल में दो बार, छः छः महीने के इंटरवल से, गैप से, ठीक है। फर्स्ट सपोज आपने जनवरी से लेकर के आपने उसको मई तक ग्रो किया, मिड मई तक आपने उसको ग्रो किया और फिर जैसे ही जून आया, जून के सीजन में आपने उसको कर लिया हार्वेस्ट। फिर इसके बाद में यह हो गया फर्स्ट सिक्स मंथ्स की स्टोरी। अब आपने क्या किया, जून में ही फिर से जो है ना ग्रोथ स्टेज उसकी आने दी। ग्रोथ स्टेज होगी, ऑब्वियसली बात है जो क्रॉप्स होती है उनको जड़ों से नहीं निकाला जाता है, है ना। क्या किया जाता है, जो चीज़ें पक गई हैं, मैच्योर हो गई हैं क्रॉप, जो उसके जो डिफरेंट लीव्स होती हैं, ठीक है, स्टेम्स है, उसको हटा लिया जाता है और फिर इसके बाद में रूट्स उनकी वहीं इंटैक्ट रहती हैं। या कुछ क्रॉप्स ऐसी भी होती हैं जहाँ पे रूट से उनको ले लिया जाता है। फिर क्या किया जाता है, फिर से हम बोलते हैं कि सीड्स डाले जाते हैं और सीड्स डाल दिए, फिर से हम बोलते हैं कि हम, हमारा जो प्लांट है वो ग्रो करेगा, क्रॉप प्लांट, रूट आएगी, शूट आएगी, है ना, ग्रोथ फेज होगी, फिर मैच्योरेशन फेज होगा। अब जैसे जून की बात आई, जून के बाद से मिड जून से फिर से जो है ना शुरू हुआ ग्रोथ पीरियड, फिर हुआ मैच्योरेशन। मैच्योरेशन के बाद में हमने बोला कि दिसंबर मिड तक फिर से हम बोलते हैं कि मैच्योरेशन हुआ और दिसंबर एंड में क्रॉप को हार्वेस्ट कर लिया गया। यानी कि एक साल में दो बार हार्वेस्टिंग कर रहे हैं हम और दो बार हमें क्रॉप्स मिल रही हैं। अगर हम मैच्योरेशन पीरियड, जैसे कि हम बोल रहे हैं जनवरी से लेकर के मई, पाँच महीने लग रहे हैं क्रॉप को मैच्योर होने में, क्या हो अगर मैं इस मैच्योरेशन पीरियड को कम कर दूं? जो मैच्योरेशन पीरियड पाँच महीने ले रहा था वही मैच्योरेशन पीरियड अगर मैं दो महीने का कर दूं तो, यानी कि जनवरी, फरवरी और मार्च। अब मैंने, ठीक है, यहाँ पे हमने लिया फरवरी या मार्च, ठीक है, मार्च में अगर हमने हार्वेस्टिंग कर ली तो क्या होगा, मैच्योरेशन पीरियड कम हो गया, जल्दी पक गई हमारी फसल, जल्दी से उसको हार्वेस्ट कर लिया और हमें मार्च में एक क्रॉप मिल जाएगी। अप्रैल से हम फिर से जो है ना ग्रोथ करा सकेंगे। अप्रैल से फिर इसके बाद में मई जून दो महीने फिर से हमने जो है ना मैच्योरेशन पीरियड उसको दिया और जून में फिर से हमने हार्वेस्टिंग कर ली। इस तरह से अब हमें साल में दो से ज़्यादा बार क्रॉप्स मिलेंगी, प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि जब मैच्योरेशन पीरियड था पाँच या छः महीने का तो साल में सिर्फ दो बार हमें क्रॉप्स मिल रही थी, और वहीं अगर हमने मैच्योरेशन पीरियड को कर दिया सिर्फ पाँच महीने से दो महीना, तो फिर क्या होगा, क्रॉप्स हमें अब ज़्यादा मिलेंगी। साल में हमें तीन से चार बार, चार से पाँच बार हमें क्रॉप्स मिल जाएंगी, है ना। तो इस केस में हमने क्या किया था भाई कि मैच्योरेशन पीरियड कम कर दिया। ये वही बोल रहे हैं कि जितना ड्यूरेशन क्रॉप का छोटा होगा सोइंग से हार्वेस्टिंग तक, सोइंग से हार्वेस्टिंग तक के पीरियड को हम कहते हैं मैच्योरेशन पीरियड, उतना ही ज़्यादा इकोनॉमिकल हो जाएगी हमारी वेराइटी।
Such short durations allow farmers to grow multiple rounds of crops in a year. का एक साल में कई बार जो है ना आप क्रॉप्स को ग्रो कर सकते हैं फार्मर फार्मर्स। इसके बाद में short duration also reduces the cost of cost crop production. Uniform maturity makes the harvesting process easy and reduces loss losses during the harvesting. सही बात है, हार्वेस्टिंग इजी कब होगी? जब एक साथ पूरी फसल पके, एक साथ उसको हम कट कर सकते हैं, इजी हो जाएगा, लॉसेस कम होंगे। अब क्या होगा, जैसे कि आपने इस खेत में आपने अलग क्रॉप्स लगाई हैं और ये तीन सेक्शंस में डिवाइडेड है, A B and C. A section की क्रॉप जो है मैच्योर हो गई, उनको हार्वेस्ट करना पड़ा पहले, बी सेक्शन की बाद में हुई, उनको बाद में करना पड़ा, सी की सबसे आखिरी में हुई तो फिर सी सेक्शन की क्रॉप्स को अलग से हार्वेस्ट करना पड़ा। बेटर क्या है कि सभी सेक्शंस की क्रॉप एक साथ मैच्योर हो तो एक साथ उनको हार्वेस्ट कर लें, ठीक है, इजी भी हो जाएगा और हम बोलते हैं कि जो लॉस होते हैं ड्यूरिंग हार्वेस्टिंग वो भी मिनिमाइज हो जाएंगे। तो आपको इस फैक्टर का मतलब समझ में आया, अगर मैच्योरेशन पीरियड हमने कम कर दिया, यानी कि सोइंग से लेकर के हार्वेस्टिंग तक का पीरियड अगर हमने कर दिया कम, तो एक साल में कई राउंड्स ऑफ फार्मर्स को क्रॉप के मिल जाएंगे, है ना। ये फैक्टर हो गया हमारा कंप्लीट। नेक्स्ट फैक्टर क्या है? Wider adaptability. Developing varieties for wider adaptability will help in stabilizing the crop production under different environmental conditions. ये तो हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं, एग्जाम्पल भी हमने देखा है कि एडेप्टेबल प्लांट जितना ज़्यादा एडेप्टेबल होगा उतनी अलग-अलग डिफरेंट रीजन्स में अलग-अलग उन रीजन्स की जो कंडीशंस होती हैं, क्लाइमेटिक कंडीशंस होती हैं, वहाँ पे वो सर्वाइव कर पाएगा, ग्रो कर पाएगा, प्रोडक्शन अच्छा होगा, है ना। तो जितना ज़्यादा एडेप्टेबिलिटी है क्रॉप प्लांट की उतनी अच्छी हो जाएगी प्रोडक्शन। तो जो भी आप वैरायटी में इंप्रूवमेंट कर रहे हो, चाहे हाइब्रिडाइजेशन से चाहे जेनेटिक मॉडिफिकेशन से, मेक श्योर कि वो कैसी हो, एडेप्टेबिलिटी की पावर उसमें हो ज़्यादा। नेक्स्ट फैक्टर क्या है? Desirable ergonomic characteristics. Tallness and profuse branching are desirable character for fodder crops. अब देखो, उस प्लांट, एक क्रॉप, एक पर्टिकुलर क्रॉप प्लांट का यूज क्या होने वाला है, किस चीज़ में उसको यूटिलाइज किए जाने वाला है, उस पर डिपेंड करता है कि उनमें डिजायरेबल कैरेक्टर कौन से चाहिए हैं। For example fodder crops, fodder crops मतलब क्या, जिससे एनिमल फीड बनाया जाता है, है ना। तो फोडर क्रॉप्स में बोला जाता है कि क्रॉप प्लांट कैसा होना चाहिए, टॉल होना चाहिए, लंबा होना चाहिए, और हम बोलते हैं कि ब्रांचिंग भी प्रोफ्यूज होनी चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा उसकी ब्रांचेस नहीं होनी चाहिए।
क्योंकि हम बात कर रहे हैं फोडर क्रॉप्स की, जिसमें जो कि फोडर क्रॉप से बनता है एनिमल फीड, तो उसमें बहुत ज़्यादा ब्रांचिंग की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए हमें एक ऐसा क्रॉप प्लांट की वैरायटी चाहिए जो कि लंबा हो, बहुत ज़्यादा उसमें ब्रांचेस ना निकली हो। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली उससे हमें क्या बनाना है, एनिमल फीड बनाना है। वहीं अगर हम बात करें सीरियल्स की, ठीक है, सीरियल्स के लिए हम बोलते हैं कि ड्वार्फनेस यानी कि बौना, अगर प्लांट ड्वार्फ मतलब होता है बौना, सीरियल क्रॉप प्लांट्स के लिए बोला जाता है कि वो ड्वार्फ हो यानी कि वो बौने हो, so that less nutrients are consumed by these crops. Obvious सी बात है, जितनी ज़्यादा हाइट बढ़ेगी, ग्रोथ होगी, उतने ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होगी। हमें क्या करना है, हमें चीज़ों को इकोनॉमिकल भी बनाना है, बहुत ज़्यादा पैसा हम इन्वेस्ट नहीं कर सकते, तो डिज़ायरेबल ट्रेट्स हमें चेंज, हम उन डिज़ायरेबल ट्रेट्स पर फोकस करेंगे जो कि प्रोडक्शन को इकोनॉमिकल बना दें, फिजिएबल बना दें, है ना। तो हमने बोला कि भाई सीरियल्स हैं, सीरियल से हमें क्या मिलते हैं, ग्रेन्स मिलते हैं, तो बहुत ज़्यादा हाइट की तो ज़रूरत है नहीं सीरियल के क्रॉप प्लांट को। तो सीरियल क्रॉप प्लांट कैसा हो, बौना हो, ड्वार्फ हो, ठीक है, क्यों? ताकि लेस न्यूट्रिएंट्स वो अब्जॉर्ब करे, क्योंकि जितना लंबा वो बढ़ेगा उतने ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स अब्जॉर्ब करेगा। कितना कोई फर्टिलाइजर डालेगा, बार बार अगर न्यूट्रिएंट सॉइल से लेते गए तो फिर सॉइल की फर्टिलिटी हो जाएगी कम, है ना, फिर उस पर फर्दर क्रॉप्स नहीं ग्रो कर पाएंगी। इसलिए क्या है, ज़्यादा हाइट बढ़े ही ना, ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स अब्जॉर्ब हो ही ना, क्या होगा, हार्वेस्ट मैच्योरेशन होगा, हार्वेस्टिंग होगी, क्रॉप्स को हटा लिया जाएगा, फिर वहाँ पे न्यू क्रॉप्स ग्रो कर पाएंगे। तो इसीलिए अलग-अलग क्रॉप की जो भी उसका यूजेज है, यूटिलाइजेशन है, उसके बेसिस पे उनकी जो डिजायरेबल क्वालिटीज़ हैं, ट्रेट्स हैं, वो चेंज होते जाते हैं। जैसे कि हमने बोला कि जो फोडर क्रॉप्स होती है जिससे कि एनिमल फीड बनता है, उसमें हमने बोला टॉलनेस और प्रोफ्यूज ब्रांचिंग चाहिए है। वहीं अगर हमने बात करी सीरियल्स की, तो उनसे हमें मिलने वाले हैं ग्रेन्स, उनको बहुत ज़्यादा लंबा होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जितने लंबे होंगे न्यूट्रिएंट्स उतना ही ज़्यादा वो अब्जॉर्ब करेंगे। Thus developing varieties of desired agronomic characters help give higher productivity. Productivity तो improve होगी ही होगी, है ना। यहाँ पे एक आप इमेज देख रहे हो, ये है गेहूं के फसल की दो इमेज है। यहाँ पे आप देख रहे हो कि क्रॉप्स काफ़ी लंबी हैं, क्रॉप प्लांट काफ़ी लंबे हैं, लेकिन हमें ये नहीं, इस तरह की वैरायटी चाहिए है जिसकी हाइट बहुत ज़्यादा ना हो, है ना। तो इसके साथ ही हमने सारे फैक्टर्स कर लिए हैं कवर। कौन-कौन से? सबसे पहले हमने स्टार्ट किया था हायर यील्ड के साथ, हायर यील्ड पे ही हम फोकस कर रहे हैं पॉपुलेशन की डिमांड को फुलफिल करने के लिए। क्वालिटी इंप्रूव होनी चाहिए। भाई हमने देखा था कि अलग-अलग क्रॉप प्लांट की जो क्वालिटी, डिजायरेबल क्वालिटी होती है वो अलग होती है। पल्सेस में हमने देखा था कि पल्सेस प्रोटीन प्रोवाइड करती है, तो जब हम प्रोटीन की वैरायटी में इंप्रूवमेंट करेंगे तो हम सिर्फ प्रोटीन क्वालिटी पल्सेस की वैरायटी में जब हम इम्प्रूव करेंगे, इम्प्रूवमेंट करेंगे तो प्रोटीन, पल्सेस हमें क्या देती है, प्रोटीन मिलेंगे देती है। तो उस प्रोटीन क्वालिटी को ही हम कंसिडर करेंगे, यानी कि उस प्रोटीन क्वालिटी को ही हम इम्प्रूवमेंट उसमें लेके आएंगे, ना कि जैसे हमने दूसरा एग्जांपल लिया था ऑयल सीड। ऑयल सीड हमें क्या देते हैं, ऑयल्स देते हैं। ऑयल्स किसके बने होते हैं, फैटी एसिड्स के। हमें पता है कि पल्सेस में ऑलरेडी प्रोटीन ज़्यादा है, तो और उसको एनहेंस करने के लिए हम उसमें इंप्रूवमेंट करेंगे, ना कि कुछ ऐसी चीज़ें जैसे कि fatty acid, essential fatty acids जो कि पल्सेस में होती नहीं है, होंगी भी तो बहुत ट्रेस क्वांटिटीज में होंगी, तो ऐसी चीज़ें उसमें है ही नहीं, तो उसको इंक्रीज करने का क्या मतलब है, जो ऑलरेडी प्रेजेंट है उसी को एनहेंस करते हैं, है ना। तो अलग अलग क्रॉप प्लांट्स और उनकी अलग अलग डिजायरेबल क्वालिटीज पे को कंसिडर किया जाता है इंप्रूवमेंट के दौरान। बायोटिक और एबायोटिक रेजिस्टेंस भी, बहुत सारे बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स होते हैं जो कि प्लांट के ग्रोथ को, प्रोडक्शन को हेल्प को इन्फ्लुएंस करते हैं, ठीक है। बायोटिक में निमेटोड्स वगैरह, हेलमिन्थ्स वगैरह आ जाएंगे, इंसेक्ट्स वगैरह, और एबायोटिक में जो एनवायरमेंटल स्ट्रेस होते हैं, है ना, जैसे कि ड्रॉट्स, फ्लड्स, नेचुरल कैलामिटीज वगैरह। इसके अलावा मेजोरिटी ड्यूरेशन को अगर कम कर देंगे तो साल में कई बार क्रॉप प्रोडक्शन हो सकेगा, तो ऑब्वियसली बात है प्रोडक्शन इंक्रीज होगा तो यील्ड भी बढ़ जाएगी। इसके अलावा प्लांट, क्रॉप प्लांट अगर होगा, वाइड वाइडर एडेप्टेबिलिटी होगी उसके पास, डिफरेंट कंडीशंस में, डिफरेंट एरियाज की डिफरेंट कंडीशंस में उसको हम ग्रो कर पाएंगे। नेक्स्ट क्या है, अलग अलग क्रॉप प्लांट का यूज क्या होने वाला है उसके बेसिस पे उसकी क्वालिटी, डिजायरेबल क्वालिटीज चेंज होती हैं। अगर वो होगा सीरियल तो उसके लिए हम बोलेंगे कि उसको बहुत लंबा होने की ज़रूरत नहीं है, जितना लंबा होगा उतने न्यूट्रिएंट्स अब्जॉर्ब करेगा, इसलिए dwarf cereal plant are required. फिर इसके बाद में टॉलनेस और प्रोफ्यूज ब्रांचिंग होनी चाहिए किसमें, फोडर क्रॉप्स में। क्यों? क्योंकि उनका बनना है एनिमल फीड, है ना। तो अलग अलग क्रॉप प्लांट और उनकी अलग अलग यूजेज पे डिपेंड करती है उनमें कौन सी डिजायरेबल क्वालिटी हमें चाहिए है वेरिएशन के, वैरायटी में इंप्रूवमेंट के दौरान, ठीक है। इतना क्लियर है आपको? तो इसी के साथ हमने जो क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट स्टार्ट किया था वो होता है कंप्लीट। हमने सबसे पहले देखा कि क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट होता क्या है और करा कैसे जाता है, हाइब्रिडाइजेशन से और जेनेटिक मॉडिफिकेशन से। इसके बाद में आज हमने उन फैक्टर्स को पढ़ा है जो कि वैरायटी इंप्रूवमेंट के दौरान फोकस किए जाते हैं। असेंशियली इन्हीं फैक्टर्स को कंसिडर करके वैरायटी में इंप्रूवमेंट लाया जाता है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कि सेकंड मेथड क्या होता है क्रॉप इंप्रूवमेंट का। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं crop production management. Previous videos में हमने बात करी थी कि किस तरह से क्रॉप इंप्रूवमेंट किया जाए और उसका फर्स्ट एक्टिविटी या फर्स्ट मेथड क्या हो सकता है? तो हमने बोला कि हम वैरायटी को इम्प्रूव कर देते हैं। तो इसी के अंदर हमने पढ़ा था क्रॉप वैरायटी इम्प्रूवमेंट। अब एक बार आपने वैरायटी इम्प्रूव कर दी, अब वैरायटी को इम्प्रूव करने के बाद जब आपने उस वैरायटी को प्लांट किया, उस प्लांटिंग के बाद आपको क्या मिलेंगी? क्रॉप्स मिलेगी, यानी कि प्रोडक्शन मिलेगा। अब उस प्रोडक्शन को कैसे मैनेज करना है ये हम पढ़ेंगे आज के इस वीडियो में। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट के साथ। सबसे पहले तो एनसीईआरटी ने कुछ बातें हमसे बोली हैं, उन बातों को हम करेंगे discuss. In India, as in many other agricultural based countries, farming ranges from small to very large farms. India भी एक एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री है, बाकी कंट्रीज के समान इंडिया में भी काफ़ी सारा एग्रीकल्चर होता है। और अगर मैं ये बोलूँ कि majority population agricultural based activities में इंगेज्ड हैं तो मैं बिल्कुल गलत नहीं बोलूँगी। बहुत मेजर पॉपुलेशन ऐसी है जो कि एग्रीकल्चर पे ही डिपेंड करती है अपने सर्वाइवल के लिए। जो मेन सोर्स है उनका इनकम का, वो क्या है? एग्रीकल्चर ही है। अब एग्रीकल्चर जो है इंडिया में वेरी करता है, बाकी और भी कंट्रीज की तरह इंडिया में भी एग्रीकल्चर रेंज करता है स्मॉल फार्म से लेकर के लार्ज फार्म्स तक। कुछ फार्मर्स के पास आप ऐसा देखोगे कि बहुत छोटे फार्म्स होते हैं, कुछ के पास आप देखोगे कि काफ़ी ज़्यादा बड़े-बड़े फार्म्स होते हैं। मनी और financial conditions that allow farmers to take up different farming practices and agricultural technologies. बिल्कुल सही है भाई। आज अगर हम शॉपिंग पे जाते हैं और मम्मा हमको पैसे देंगी, जितने पैसे हमें देंगी उतनी ही हम शॉपिंग कर सकते हैं। कम पैसे दिए तो ज़्यादा, कम शॉपिंग हो पाएगी, ज़्यादा पैसे दिए हैं तो ज़्यादा शॉपिंग हो पाएगी। सिमिलरली फार्मर्स की भी जो उनकी फाइनेंशियल कंडीशंस होती हैं, ठीक है, जो भी आ, उनका फाइनेंशियल स्टेटस होता है उसके बेसिस पर ही आ, जो भी वो एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस परफॉर्म करते हैं वो उस पर डिपेंड करेगा। जो हम लार्ज और स्मॉल फार्म की हम बात कर रहे थे, तो वो फार्मर्स जिनका फाइनेंशियल कंडीशंस उतनी अच्छी नहीं होती हैं उनके फार्म्स कैसे होंगे? छोटे होंगे। और वो फार्मर्स जिनकी फाइनेंशियल कंडीशंस अच्छी होंगी उनके पास होंगे लार्ज फार्म्स। इसीलिए क्या हो रहा है, इतनी वैरायटीज, वाइड वैरायटीज देखने को हमें मिलती हैं फार्म्स की, डिफरेंट टाइप के फार्म्स की। मनी और फाइनेंशियल कंडीशंस अलाउ करती हैं फार्मर्स को डिफरेंट फार्मिंग प्रैक्टिसेस यूज़ करने की और साथ ही साथ एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजीज यूज़ करने की। ऑब्वियस सी बात है, आज के टाइम पे 2020 में इतनी सारी मॉडर्न टेक्नोलॉजीज आ गई हैं, है ना, तरह तरह की मशीनरीज आ गई हैं जिनने क्या किया है, आ, जो लेबर है, मैन लेबर है, उसे कम कर दिया, यानी कि अब ह्यूमन बींग्स को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है, मशीन्स ही उनका ज़्यादा काम कर देती हैं। ऑब्वियस सी बात है, अगर किसी फार्मर की फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं होगी, उनके पास ज़्यादा पैसे नहीं होंगे, तो क्या आज के टाइम पे जो डिफरेंट एग्रीकल्चरल फील्ड में जो अलग-अलग मशीनरीज आ गई हैं उनको यूज़ कर पाएंगे, उनको खरीद पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं। जो उनका स्टेटस होगा उसके अकॉर्डिंग ही वो क्या करेंगे, एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस को परफॉर्म करेंगे और एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजीज भी वो उसी बेसिस पे अक्वायर कर पाएंगे। Next point, there is a correlation between higher inputs and yields. Of course इसको कर सकते हो आप स्टार मार्क, बिल्कुल सही बात है। इनपुट जितना आप दोगे आउटपुट उतना बढ़ेगा, इनपुट आउटपुट वाली बात है, है ना। पौधे को आपने जितने अच्छे से उसका ध्यान रखा, उसको प्रॉपर सनलाइट में रखा, उसको जितना पानी दिया, उतना क्या होगा, उसमें फ्लावर्स आएंगे, फ्रूट्स आएंगे। और अगर आपने उसको ध्यान ही नहीं रखा, ज़्यादा आपने उसको अपना पानी दिया है, बिल्कुल सूखा पड़ा है तीन चार दिन तक, प्रॉपर सनलाइट में भी नहीं रखा, शेडी प्लेसेस में रख दिया, वो ग्रो नहीं कर पाएगा, उसमें फूल नहीं आ पाएंगे, फल नहीं आ पाएंगे। तो इनपुट जितना अच्छा होगा आउटपुट भी उतना अच्छा होगा, है ना। यही तो बोल रहे हैं कि फार्मर ने जितना इनपुट अच्छा लगाया होगा, यील्ड जो क्रॉप प्रोडक्शन की होगी वो उतनी ही ज़्यादा होगी। Thus, farmers purchasing capacity for inputs decides cropping system and production practices. Obviously बात है, फार्मर की जो परचेजिंग कैपेसिटी होगी, खरीदने की जितनी क्षमता होगी फार्मर की, क्या खरीदने की, इनपुट्स खरीदने की, अच्छी क्वालिटी के सीड्स वगैरह, ये सब इनपुट्स में आते हैं, है ना। तो फार्मर की जो भी खरीदने की क्षमता होगी इनपुट्स को, वो डिसाइड करेगी क्रॉपिंग सिस्टम क्या होने वाला है और प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस क्या होने वाली हैं। Therefore production practices can be at different levels, जैसे कि नो कॉस्ट, लो कॉस्ट और high cost production practices. High cost से आपको क्या समझ में आ रहा है, लो कॉस्ट से या लो कॉस्ट से क्या समझ में आ रहा है? हाई कॉस्ट में हम बोल सकते हैं कि अलग अलग तरह की अच्छी क्वालिटी की अच्छी वैरायटी की क्रॉप सीड्स, अलग अलग जो एग्रीकल्चरल मशीनरीज आ गई हैं, टेक्नोलॉजीज आ गई हैं, उनका यूजेज, ये सब किस में आएगा, हाई कॉस्ट प्रोडक्शन एक्टिविटीज में आएगा। क्यों? क्योंकि हाई कॉस्ट प्रोडक्शन एक्टिविटीज में, प्रैक्टिसेस में हम बोल रहे हैं कि फार्मर की जो परचेजिंग कैपेसिटी होगी ना इनपुट्स को खरीदने की, वो क्या होगी, ज्यादा होगी। फाइनेंशियल स्टेटस जितना होगा फार्मर का ज्यादा, इनपुट्स वो खरीदने के लिए ज़्यादा क्षमता रखता होगा, और अगर इनपुट वो अच्छे लगाएगा तो प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस कैसी होंगी, हाई कॉस्ट होगी। अच्छी क्वालिटी के सीड्स लेके आएगा, अच्छी डिफरेंट वैरायटीज़ के सीड्स लेके आएगा, मॉडर्न टेक्नोलॉजीज और मशीनरीज जो आ गई हैं एग्रीकल्चर के लिए उसको यूज़ करेगा। तो उस तरह की प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस किस में आएंगी, हाई कॉस्ट में आएंगी। अब आप नो या लो कॉस्ट प्रैक्टिस जो प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस हैं उसको आप गेस कर सकते हो कि भाई नो कॉस्ट में हम बोल रहे हैं कि बहुत ही पुअर कंडीशन है, फाइनेंशियल कंडीशन है फार्मर की, इनपुट्स खरीदने के लिए वो ज़्यादा उसके पास पैसे हैं ही नहीं इन्वेस्ट करने के लिए, तो प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस भी क्या होंगी, बहुत वीक होंगी, नो कॉस्ट होंगी। और वहीं अगर हम बात करें लो कॉस्ट की तो मीडियोकर लेवल रहेगा, यानी कि बहुत ज़्यादा उसने इन्वेस्टमेंट भी नहीं किया है इनपुट्स में, और जिसकी वजह से जो प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस होंगी वो भी कैसा होगी, मीडियम होगी, ठीक है, मीडियम लेवल का, ये लो, मीडियम और ये हाई लेवल का, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स थे एनसीईआरटी में जो हमें डिस्कस करना ज़रूरी थे, ये सब प्रोडक्शन मैनेजमेंट में आते हैं, राइट। अब आगे की बात, अब देखो जो हम क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट की हम बात कर रहे हैं, इंप्रूवमेंट की बात कर रहे हैं, उसके तीन बेसिक कंस्टिट्यूएंट है। सबसे पहले क्या है, न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट है कि आप न्यूट्रिएंट को मैनेज कैसे कर सकते हो। भाई न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट में आता क्या है, फर्स्ट कंस्टिट्यूएंट है ये किसका, क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट का। इस वीडियो में हम न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट की बात करेंगे। न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट क्या होता है, देखो हम लिविंग बीइंग्स की तरह, हम ह्यूमन बीइंग्स की तरह प्लांट्स को भी, क्योंकि प्लांट्स भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं, तो इनको भी, प्लांट्स को भी इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए, बॉडी बनाने के लिए, उसमें रिपेयर परफॉर्म करने के लिए, अदर एक्टिविटीज़ परफॉर्म करने के लिए। तो जिस तरह से हम ह्यूमन बीइंग्स को इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है, उसी तरह से प्लांट्स को भी इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। और इन्हीं इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स को हम क्या कहते हैं, इन्हें हम कहते हैं हमारे न्यूट्रिएंट्स, यानी कि प्लांट्स को भी न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। हमें बोल हमें बोला जाता है कि बैलेंस्ड डाइट लो, क्यों? क्योंकि बैलेंस्ड डाइट रिच होती है सभी न्यूट्रिएंट्स में जो कि हमारी बॉडी के लिए रिक्वायर्ड होते हैं। सिमिलरली प्लांट्स में भी न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट क्या करता है, न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट ये मैनेज करता है कि कौन सा न्यूट्रिएंट कितने टाइम पे और कितने अमाउंट में सप्लाई किया जाना चाहिए प्लांट्स को। आई रिपीट, न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट का क्या काम होता है, ये मैनेज करना कि कौन सा न्यूट्रिएंट, सबसे पहले तो सिलेक्शन ऑफ न्यूट्रिएंट, कितने क्वांटिटी में और कौन से टाइम पे क्रॉप प्लांट को या प्लांट को दिया जाना चाहिए। ये किसका काम होता है, न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट का। Plants also require nutrients for growth. Nutrients are supplied to plants by air, water and soil. अब देखो न्यूट्रिएंट जो हमने बात करी थी इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स की, जिनको हमने न्यूट्रिएंट्स नाम दिया था, एक्चुअली 16 मेजर एलिमेंट्स हैं, 16 मेजर एलिमेंट्स हैं जिनकी रिक्वायरमेंट प्लांट्स को होती है। इनमें से कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये इनको मिल जाता है कहाँ से? एयर से और वाटर से। ऑफ कोर्स ऑब्वियसली कार्बन और ऑक्सीजन जैसे कि हमने पढ़ा है कि एयर में प्रेजेंट होती है, तो कार्बन और ऑक्सीजन मिल गई एयर से, और हाइड्रोजन कहाँ से मिल जाएगा? हाइड्रोजन मिल जाएगा वाटर से, है ना, ऑक्सीजन भी मिल जाएगी वाटर से। तो out of 16 important major elements plants को कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगा? एयर से मिल जाएगा और वाटर से मिलेगा। बाकी एलिमेंट्स कहाँ से आएंगे? तो बाकी एलिमेंट्स भैया सप्लाई करता है कौन? सॉइल। इसीलिए तो बोलते हैं कि सॉइल का फर्टाइल होना बहुत ज़रूरी है। डिफरेंट बैक्टीरिया, जैसे कि हमने डिफरेंट साइकिल्स पढ़ी थी, नाइट्रोजन साइकिल वगैरह, उसमें हमने देखा था कि as it is plant nitrogen को अब्जॉर्ब, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को उसके एलिमेंटल फॉर्म में अब्जॉर्ब नहीं कर सकता। ज़रूरी है नाइट्रोजन को उसके ऑक्साइड में कन्वर्ट करने की, इसलिए बहुत सारे बैक्टीरिया प्रेजेंट थे, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया वगैरह प्रेजेंट थे। उसी तरह से सॉइल में न्यूट्रिएंट्स भी होने चाहिए। क्यों? क्योंकि प्लांट्स को अपनी ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए न्यूट्रिएंट्स रिक्वायर्ड हैं। तीन एलिमेंट्स जो थे वो तो एयर और वाटर से मिल गए, बाकी के कहाँ से मिलेंगे? तो बाकी के सॉइल से ही मिलेंगे। Air supplies carbon and oxygen, hydrogen comes from water and soil supplies the other 13 nutrients to the plant. हमने बात करी थी 16 की, 16 में से हमने बोला आउट ऑफ 16 3 एलिमेंट्स जो थे, 3 न्यूट्रिएंट्स जो थे वो तो एयर ने और वाटर ने दे दिए, बचे कितने? 13। 13 कौन देगा? सॉइल देगा, right. Some are required in large quantities and therefore are called macronutrients. Macro मतलब क्या होता है? मैक्रो मतलब होता है बड़ा, लार्ज। तो वो न्यूट्रिएंट्स जिनकी रिक्वायरमेंट प्लांट बॉडीज में काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटीज में होती है उन्हें हम कहते हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट्स। और वो न्यूट्रिएंट्स जो कि प्लांट बॉडीज में कम क्वांटिटीज में, स्मॉल क्वांटिटीज में रिक्वायर्ड होती हैं उन्हें हम कहते हैं कौन से? माइक्रो। माइक्रो का मतलब क्या होता है? स्मॉल। तो वो एलिमेंट्स जिनकी क्वांटिटी, जिनकी रिक्वायरमेंट प्लांट बॉडी में ज़्यादा क्वांटिटी में होती है उन्हें हमने बोला मैक्रो, और जिनकी कम क्वांटिटी में होती है उनको हमने बोला माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। अब यहाँ पे एक डायग्राम है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मैक्रो न्यूट्रिएंट्स लिखा है और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स लिखे हैं। कौन कौन से हैं जरा वो देख लो। N nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium and sulphur. ये क्या है? मैक्रोन्यूट्रिएंट्स है, यानी कि इन न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट प्लांट बॉडी में ज़्यादा क्वांटिटीज में होती है, राइट। अब देखो इसको याद करने की एक निमोनिक है, N P K R three, other nutrients are called mega कॉल्ड मेगा सुपर। उन्हें हम क्या कहते हैं? एनपीके को हम क्या कहते हैं? मेगा सुपर कहते हैं, कॉल्ड मेगा सुपर। एनपीके क्या है भाई? एन से आया नाइट्रोजन, पी से आया फॉस्फोरस और के से आया अपना पोटेशियम। और कॉल्ड मेगा सुपर से कौन आया भाई? कॉल्ड से आया कैल्शियम, मेगा से आया मैग्नीशियम और सुपर से आया सल्फर। इसी तरह के निमोनिक्स आप भी बना सकते हो जो भी आपको इजी पड़े, ठीक है। ये क्या हुए? मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हुए। इसके अलावा इसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन भी आ रहे हैं जो कि नॉन मिनरल एलिमेंट्स होते हैं। नेक्स्ट माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। माइक्रोन्यूट्रिएंट्स में कौन कौन, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स मतलब कौन जो कि स्मॉल क्वांटिटीज में रिक्वायर्ड होते हैं। Iron, boron, molybdenum, copper, manganese, nickel, zinc and chlorine. अब इसको कैसे याद रखें? It's fab morning, fab morning, come on Nick, join class. अब देखो इट्स को थोड़ा सा हटा दो, इट्स है यहाँ पे फैब, फैब मतलब कि F E B, F E मतलब क्या होता है भाई? आयरन होता है। बी से क्या निकला? बोरॉन निकला। फिर मॉर्निंग, मॉर्निंग से क्या निकला भाई? मॉलिब्डेनम निकला। फिर कम ऑन, कम ऑन में हम बोलते हैं कि स्पेलिंग थोड़ी सी अलग हो जाएगी, सी यू एम एन कर देंगे। सी यू मतलब क्या होता है भाई? कॉपर होता है। एम एन मतलब क्या हो जाएगा? मैग्नीज हो जाएगा। तो कम ऑन की स्पेलिंग अलग कर दी हमने थोड़ी, सी यू एम एन कर दी। निक, निक से क्या आ जाएगा भाई? निकल आ जाएंगे। अब जो हमने बात करी थी जॉइन की, अब उसको जॉइन ही, आप उसको पढ़ो जॉइन। जॉइन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि जॉइन के साथ आ रहा है हमारा जिंक। जिंक क्या होता है? जेड एन। तो जॉइन, जॉइन को आप पढ़ोगे जॉइन, तो जॉइन से आपको समझ में आ जाएगा कि भाई जिंक आ रहा है, जेड एन आ रहा है। इसके अलावा क्लास, क्लास से आ गया क्लोरीन। तो it's fab morning, come on Nick, join class. ये हो गया क्या एक तरीका माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को याद करने का, और मैक्रोन्यूट्रिएंट्स के बारे में भी मैंने आपको बताया। इतनी चीज़ें क्लियर हुई आपको कि सबसे पहले अब जो भी चीज़ें हमने पढ़ी हैं इस वीडियो में उसको हम करते हैं क्विक रिकैप। सबसे पहले हमने बात करी थी कि भाई इंडिया और बाकी अदर कंट्रीज़ में के जैसे इंडिया भी एग्रीकल्चरल बेस्ड कंट्री है, है ना। बहुत सारे मेजर पॉपुलेशन ऐसी है जो कि एग्रीकल्चर पे डिपेंड करती है अपने सर्वाइवल के लिए। Major source of income population का क्या है? एग्रीकल्चर ही है। इसके अलावा वेराइटीज़ ऑफ हमें फार्म्स देखने को मिलते हैं, कई होते हैं स्मॉल फार्म, कई होते हैं लार्ज फार्म। इसके बाद में मनी और फाइनेंशियल कंडीशन एक्चुअली फार्मर्स की डिपेंड, ऑब्वियसली बात है वो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं, फाइनेंशियल कंडीशन ऐसी चीज़ होती है जो कि फार्मर्स को अलाउ करती है कि किस तरीके का उनका फार्म होने वाला है। पैसे कम होंगे तो फार्म उनका छोटा होगा, और साथ ही साथ क्या इन्फ्लुएंस करती है फाइनेंशियल कंडीशंस, जो डिफरेंट फार्मिंग प्रैक्टिसेस होती हैं और एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजीज होती हैं उनके पास। There is a correlation between higher inputs and yields. जितनी ज़्यादा इनपुट होगा, अच्छा इनपुट होगा, आउटपुट भी किसी चीज़ की उतनी ही अच्छी निकलेगी। एग्जाम्पल में हमने लिया था प्लांट की कि आप टेक केयर करोगे, अच्छे से करोगे तो फ्लावर्स भी उसमें उतने अच्छे आएंगे और फ्रूट्स भी अच्छे आएंगे। अगर आपने उस पर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया तो उस पर ना फ्लावर्स आएंगे ना फ्रूट्स आएंगे। तो इनपुट जितनी अच्छी, यील्ड उतनी अच्छी। Thus, farmers' purchasing capacity for inputs decides cropping system and production practices. Financial conditions जितनी अच्छी होगी, इनपुट्स खरीदने की क्षमता फार्मर्स की उतनी ज़्यादा होगी और क्रॉपिंग सिस्टम और प्रोडक्शन एक्टिविटीज़ भी उन पे डिपेंड करेंगी। प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस हमने तीन टाइप की देखी थी, no cost, low cost and high cost. High cost के लिए हमने देखा था कि अच्छी वैरायटी के सीड्स, अच्छी क्वालिटी के सीड्स, हाई जो जितनी भी एग्रीकल्चरल मशीनरीज आ गई हैं, एडवांस टेक्नोलॉजी, उन सब का यूज़ आएगा किसमें, हाई कॉस्ट प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस में। और वहीं नो कॉस्ट और लो कॉस्ट में, नो कॉस्ट में हम बोलेंगे कि फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं है फार्मर्स की, तो ज़्यादा उन्होंने इनपुट पे इन्वेस्ट नहीं किया है, बहुत कम किया है, इसलिए प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस कैसी होंगी, नो कॉस्ट। और लो कॉस्ट में हमने बोला था कि मीडियम रेंज की आ, उनकी कैपेसिटी होगी इनपुट्स को खरीदने की, इसलिए प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस भी कैसी होंगी, लो कॉस्ट होंगी। इतना क्लियर है आप सबको। फिर इसके बाद में क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट के कुछ कंस्टिट्यूएंट्स होते हैं, तीन कंस्टिट्यूएंट्स होते हैं। एक होता है न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट, एक होता है cropping pattern और एक होता है इरिगेशन। इस वीडियो में हमने बात करी है न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट की। न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट क्या होता है, ये डिसाइड करता है कि भाई क्रॉप को कौन से न्यूट्रिएंट की सबसे पहले सिलेक्शन करेगा न्यूट्रिएंट की, कौन से टाइम पे और कितनी क्वांटिटी में रिक्वायरमेंट है। लिविंग बींग्स की तरह, ह्यूमन बींग्स की तरह प्लांट्स में भी इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स जिसको हम कहते हैं न्यूट्रिएंट्स, उनकी रिक्वायरमेंट होती है ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए, रिपेयर के लिए और वेरियस एक्टिविटीज जो उनकी बॉडी में परफॉर्म होती हैं। इसीलिए हमने बोला कि न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट क्या करेगा कि प्लांट में कौन सा न्यूट्रिएंट चाहिए है उनको, कितनी क्वांटिटी में चाहिए है और कौन से टाइम पे चाहिए है, वो ये डिसाइड करेगा, मैनेज करेगा। न्यूट्रिएंट्स देखो 16 मेजर एलिमेंट्स होते हैं जिन, जो जिनकी रिक्वायरमेंट होती है प्लांट्स को। Out of 16, 13 elements are supplied by air and water. Carbon, hydrogen, oxygen ये कहाँ से मिलेगा, एयर और वाटर से मिलेगा। बचे 13, 13 कौन देगा, सॉइल देगा। इसमें भी दो टाइप के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, मेजर एंड माइक्रो। मैक्रो में हम बोलते हैं कि जिनकी लार्ज क्वांटिटीज में रिक्वायरमेंट होती है और उसका एग्जाम्पल हमने देखा nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium and sulphur. और इसके बाद में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जिनकी रिक्वायरमेंट ट्रेस क्वांटिटीज में, कम क्वांटिटीज में होती है प्लांट बॉडी में। कौन कौन से, iron, boron, molybdenum, copper, manganese, nickel, zinc and chlorine. इसको याद करने के भी तरीके हमने देख लिए हैं।
और इस तरह के आप कोई निमोनिक्स बनाना चाहें जो आपको ईजी लगते हो वो आप बना सकते हैं। हायर स्टैंडर्ड्स में आ, इनको याद करना हो जाएगा कंपलसरी, तो क्यों ना हम अभी से कर लें, तो इस तरह से आप इनको याद कर सकते हैं। तो इस Video में हमने क्या पढ़ा है कि क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट क्या होता है और उसका हमने फर्स्ट कंस्टिट्यूएंट भी देखा। फर्स्ट जो कंस्टिट्यूएंट है उसका ही कंटिन्यू करेंगे हम नेक्स्ट Video में और देखेंगे कि कैसे प्लांट्स में हम और ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स एडिक्वेट क्वांटिटीज़ में सप्लाई कर सकते हैं, राइट। तो इस Video के लिए इतना ही। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस Video में हम पढ़ने वाले हैं मैन्योर्स के बारे में। प्रीवियस Video में हमने बात करी थी क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट की, जिसमें हमने उसका फर्स्ट कंस्टिट्यूएंट देखा था न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट। देखा था कि कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स प्लांट ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए, डिफरेंट एक्टिविटीज़ के लिए रिक्वायर्ड होते हैं। अब सवाल ये आता है कि सॉइल में ये सारे न्यूट्रिएंट्स आएंगे कहाँ से? आज इस Video में हम कवर करते हैं फर्स्ट मेथड जहां से सॉइल होती है nutrient rich. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक मैन्योर्स के साथ। भाई हम कई बार प्रीवियस वीडियोस में, प्रीवियस चैप्टर्स में हम पढ़ चुके हैं फर्टिलाइजर्स, ठीक है, ये कुछ केमिकल्स होते हैं जो कि प्लांट ग्रोथ को एनहेंस करते हैं। फर्टिलाइजर्स की ये बेसिक डेफिनेशन तो हमें पता है, लेकिन अब ये मैन्योर्स क्या हैं? मैन्योर्स कुछ नहीं, एक्चुअली नेचुरल फर्टिलाइजर्स होते हैं, ठीक है। मैन्योर्स क्या है? नेचुरल फर्टिलाइजर्स हैं। अब ये नेचुरल फर्टिलाइजर्स क्यों, क्या होते हैं और इनको डाला क्यों जाता है? हमने बात करी थी कि भाई सभी प्लांट्स को, क्रॉप प्लांट्स को न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। 16 एलिमेंट्स देखे थे मेजर जो कि रिक्वायर्ड होते हैं प्लांट्स को उनकी ग्रोथ के लिए। आउट ऑफ 16 तीन हमने देखे थे एयर और वाटर से मिल गए थे, बाकी बचे 13 तो वो हमने बोला कि सॉइल से मिलेंगे। कई बार ऐसा होता है कि सॉइल इनफर्टाइल हो जाती है। बार बार हम बात कर रहे थे प्रीवियस चैप्टर में कि भाई सॉइल पोल्यूशन से क्या होगा, सॉइल की फर्टिलिटी कम हो जाएगी। फर्टिलिटी मतलब कि यही जो 13 न्यूट्रिएंट्स थे वो अनअवेलेबल हो जाएंगे, इनका अमाउंट कम हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, उन पे कोई भी आप क्रॉप कल्टीवेट करना चाहोगे तो वो नहीं हो पाएगी। तो हम बोलेंगे कि सॉइल हमारी इनफर्टाइल हो गई। क्यों? क्योंकि जो भी क्रॉप या प्लांट आप इसमें लगा रहे हो, कल्टीवेट कर रहे हो, उनको असेंशियल न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड नहीं कर पा रही है और इसीलिए ग्रोथ नहीं हो पाएगी। तो हमने बोला कि सॉइल हो गई इनफर्टाइल।
कभी कभी क्या होता है, कुछ नेचुरल कैलामिटीज आ जाती हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा बारिश हो गई, फ्लड्स आ गए, तो क्या हुआ, सॉइल की जो टॉप मोस्ट लेयर होती है, जैसे हमने बोला था ह्यूमस, ह्यूमस बहुत फर्टाइल बनाती है सॉइल को, बारिश वही अपने साथ बहा करके ले गई, तो क्या हुआ, फिर से हम बोलते हैं कि सॉइल की जो न्यूट्रिएंट क्वालिटी थी, जो न्यूट्रिएंट अमाउंट उसमें प्रेजेंट थे, वो सब बह के चले गए, सॉइल फिर से क्या हो गई, इनफर्टाइल हो गई। कई बार क्या होता है, बार बार सॉइल के ऊपर आप क्रॉप की कल्टीवेशन करोगे तो क्या होगा, जितने बार क्रॉप आपने कल्टीवेट करी उतने बार जो है न्यूट्रिएंट्स जो है प्लांट्स ने, क्रॉप ने जो है अब्जॉर्ब कर लिए और सॉइल में न्यूट्रिएंट की क्वांटिटी कम होने लगी। एक ऐसी स्टेज आएगी कि फर्दर क्रॉप प्लांट को वो प्रोवाइड नहीं कर पाएगी सॉइल। फिर से हमने क्या बोला कि सॉइल हो गई इनफर्टाइल। अभी जो इनफर्टिलिटी है सॉइल की, इसे हटाया कैसे जाए, कैसे ट्रीट किया जाए, तो आते हैं हमारे मैन्योर्स। मैन्योर क्या होते हैं, नेचुरल फर्टिलाइजर्स होते हैं। फर्टिलाइजर्स हमें पता है क्या होते हैं, सभी न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं प्लांट को, क्रॉप प्लांट्स को, जिससे कि प्लांट की ग्रोथ पॉसिबल हो पाती है, डेवलपमेंट हो पाती है। तो नेचुरल फर्टिलाइजर्स को हम कहते हैं manure. Manure contains large quantities of organic matter. Manure में क्या प्रेजेंट होते हैं, बहुत सारा ऑर्गेनिक मैटर। मैन्योर्स बनते किससे हैं, तो हम बोलते हैं कि by the decomposition of animal excreta and plant waste. Animal excreta बहुत तरीके होते हैं और प्लांट वेस्ट भी बहुत तरीके के होते हैं और बहुत सारे होते हैं। तो क्या करते हैं, इन सबको डिकम्पोज करते हैं, एनिमल एक्सक्रीटा को भी और प्लांट वेस्ट को भी डिकम्पोज करते हैं। डिकम्पोज मतलब कि छोटी छोटी स्मॉल मॉलिक्यूल्स में जो वेस्ट निकल के आ रहा है एनिमल्स के पास से और प्लांट्स के पास से, उनको तोड़ते हैं। ये स्मॉल मॉलिक्यूल्स क्या काम करते हैं, एक फर्टिलाइजर की तरह काम करते हैं और नेचुरल फर्टिलाइजर की तरह काम करते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे किसी भी तरह का केमिकल का यूज नहीं हुआ है। हमने पोल्यूशन पर जब पढ़ा था सॉइल पोल्यूशन, तो हम बार बार देख रहे थे कि वाटर पोल्यूशन, सॉइल पोल्यूशन क्यों हो रहा था, बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज में फर्टिलाइजर्स यूज़ किए जा रहे थे, केमिकल्स यूज़ किए जा रहे थे। लेकिन यहाँ तो हम आ, सारी चीज़ें ऑर्गेनिक मेथड से बना रहे हैं, सारी ऑर्गेनिक मेथड चीज़ें ही हैं, है ना। एनिमल और ह्यूमन और प्लांट एक्सक्रीटा है, उसी को हम डिकम्पोज कर रहे हैं, किसी तरह का केमिकल तो हम यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो ये क्या होता है, काफ़ी सेफ होता है। इसके अलावा ये large quantities of organic matter से बना होता है, supplies small quantities of nutrient to the soil. अब ये तो गड़बड़ हो गई, ऑर्गेनिक मैटर तो बहुत अच्छे से दे रहा है सॉइल को, लेकिन न्यूट्रिएंट्स की भी तो रिक्वायरमेंट है सॉइल को। अब उसके लिए तो बोल रहे हैं कि काफ़ी स्मॉल क्वांटिटीज में न्यूट्रिएंट्स दे रहा है, तो क्या करें, एक काम कर सकते हैं, क्यों ना मैन्योर की क्वांटिटी हम ज़्यादा डाल दें।
ज़्यादा डालेंगे तो क्या होगा, ऑर्गेनिक मैटर भी ज़्यादा हो जाएगा और जो ये कम न्यूट्रिएंट वाली प्रॉब्लम थी ना ये भी सॉल्व हो जाएगी। क्वांटिटी बढ़ा देंगे तो न्यूट्रिएंट्स की क्वांटिटी भी बढ़ जाएगी, है ना। तो मैन्योर्स क्या होते हैं, नेचुरल फर्टिलाइजर्स होते हैं, एनिमल और प्लांट वेस्ट एक्सक्रीटा से फॉर्म होते हैं रिस्पेक्टिवली। एंड हम बोलते हैं कि इसमें ऑर्गेनिक मैटर बहुत सारा होता है, ऑर्गेनिक मैटर का ही बना होता है, लेकिन न्यूट्रिएंट सप्लाई थोड़ी कम होती है। इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए हम क्या करते हैं, ज़्यादा क्वांटिटी में मैन्योर डाल देते हैं सॉइल में। एक्चुअली मैन्योर जो होता है वो ह्यूमस प्रोवाइड करता है। हमने बात करी थी सॉइल की डिफरेंट लेयर्स की, सॉइल स्ट्रक्चर की, कि किस तरह से ह्यूमस जो है सॉइल को फर्टाइल बनाता है, पानी को भी पकड़ के रखता है, ऑक्सीजन भी सप्लाई करता है, है ना, बहुत सारी चीज़ें उसमें प्रेजेंट होती है। तो बेसिकली मैन्योर क्या करता है, मैन्योर हम बोलते हैं कि सॉइल में ह्यूमस प्रोवाइड करता है, और हमें पता है कि ह्यूमस की क्या सिग्निफिकेंस है, क्या उसकी इंपॉर्टेंस है। तो manure helps in enriching soil with nutrients and organic matter and increasing soil fertility. Next, the bulk of organic matter in manure helps in improving the soil structure. ये जो मैन्योर है ना ये काफ़ी भारी होता है, काफ़ी बल्की होता है, तो ये क्या करेगा, सॉइल स्ट्रक्चर को भी इंप्रूव करने में हेल्प करेगा। This involves increasing the water holding capacity in sandy soils. In clay soils, the large quantities of organic matter helps in drainage and in avoiding water lodging. क्या होता है कि जो कि मैन्योर के पास ये एबिलिटी होती है, ये एक बल्कि ऑर्गेनिक मैटर होता है, काफ़ी भारी ऑर्गेनिक मैटर होता है, तो ये क्या करेगा, सॉइल स्ट्रक्चर को भी इंप्रूव करता है। फॉर एग्जांपल जो सैंडी सॉइल थी जिसमें कि एक ड्रॉबैक था कि वो बहुत जल्दी पानी को और न्यूट्रिएंट्स को अपने आप से जो है ना ड्रेन आउट कर देता है, इसीलिए सैंडी सॉइल पे क्रॉप्स कल्टीवेशन पॉसिबल नहीं था। अब एक पर्टिकुलर रीजन है जहाँ पे सिर्फ सैंडी सॉइल अवेलेबल है, लेकिन वहाँ पे हमें क्रॉप्स का कल्टीवेशन करना भी ज़रूरी है क्योंकि डिमांड आ रही है। अब क्या करें, सैंडी सॉइल है लेकिन कल्टी सॉइल तो है लेकिन सैंडी सॉइल है लेकिन कल्टीवेशन नहीं हो पा रहा है, तो क्या होता है, मैन्योर्स ऐड करे जाते हैं। मैन्योर्स क्या करते हैं, सैंडी सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ा देते हैं। सैंड के साथ में जब हम मैन्योर ऐड करते हैं तो वाटर काफ़ी देर तक सैंड में रिटेन रहता है, जिसके कारण क्या होगा, यही तो उसकी मेन प्रॉब्लम थी सैंडी सॉइल की कि पानी रिटेन नहीं कर पा रहा तो जल्दी से ड्रेन आउट हो जाता है पानी और न्यूट्रिएंट्स। तो क्या बोला जाता है कि हम कोई एक ऐसी चीज़ ऐड कर दें सैंडी सॉइल में जो कि उसके वाटर रिटेंशन पावर को बढ़ा दे, ज़्यादा देर तक सैंड सॉइल जो है ना वाटर अब्जॉर्ब रिटेन करके रखेगी तो उस पर ग्रो करने वाले जो प्लांट्स होंगे वो भी धीरे धीरे जो है वाटर अब्जॉर्ब कर लेंगे, न्यूट्रिएंट्स अब्जॉर्ब कर लेंगे, तो सैंडी सॉइल में भी कल्टीवेशन हो जाएगी पॉसिबल। तो क्या हुआ, जो ह्यूमर जो हमारे पास मैन्योर था उसने क्या किया, सैंडी सॉइल्स की जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है, रिटेनिंग कैपेसिटी है, वो बढ़ा दी। क्ले सॉइल, क्ले सॉइल के लिए हमने बोला था कि भैया बहुत जल्दी आ, ये जो है जमने लगते हैं, इनके पास जमने की टेंडेंसी होती है कि पानी डाला नहीं और तुरंत जो है ना जम जाएंगे, जिससे क्या होगा, प्लांट्स की जो डेलिकेट रूट्स होती है ना वो इस जमे हुए मास को, सॉलिड मास को पेनिट्रेट नहीं कर पाती हैं। तो हमारे मैन्योर ने क्या किया, large quantities of organic matter helps in the drainage, जो इसकी जो ड्रेनेज प्रॉब्लम थी, ठीक है, वो हेल्प करता है और वाटर लॉजिंग को भी क्या करता है, प्रिवेंट करता है। तो भाई ना सिर्फ हमारे मैन्योर ने ऑर्गेनिक मैटर प्रोवाइड किया है, न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड किए हैं सॉइल को, बल्कि उसका सॉइल स्ट्रक्चर भी इम्प्रूव किया है। कैसे इम्प्रूव किया है, सैंडी सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ा दी और क्ले सॉइल की जो वाटर लॉजिंग की जो प्रॉब्लम थी उसको भी सॉल्व कर दी। अब next point, we use biological waste materials which is dis, uh, which is advantageous in protecting our environment from excessive use of fertilizers. बार बार हम पोल्यूशन के टाइम पे बोल रहे थे कि इतने अलग अलग वेराइटीज़ के हम केमिकल यूज़ कर रहे हैं कि वो एटमॉस्फेयर में जाके, वाटर में जाके, सॉइल में जाकर के पोल्यूशन कॉज कर रहे हैं। मैन्योर्स के यू, के यूज़ से क्या होता है कि केमिकल्स पे जो हमारी डिपेंडेंस है प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, क्रॉप प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए, वो कम हो जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हम बायोलॉजिकल वेस्ट मटेरियल यूज़ कर रहे हैं, एनिमल एक्सक्रीटा और प्लांट वेस्ट को हम यूज़ कर रहे हैं एक फर्टिलाइजर बनाने के लिए, है ना। तो यहाँ पे किसी भी तरह का नुकसान नहीं है, पोल्यूशन बिल्कुल कॉज नहीं होती है। Using biological waste materials is, is also a way of recycling farm waste. Obvious सी बात है, इतना सारा फार्म वेस्ट निकलता है, अगर उनसे मैन्योर ना बनाया गया तो अल्टीमेटली वो वेस्ट कहाँ जाने वाला है, फार्म वेस्ट फिर से जाने वाला है वाटर रिजर्वायर्स में, वाटर बॉडीज में, और अल्टीमेटली जाकर के वो करेगा वाटर पोल्यूशन कॉज। सबसे बढ़िया क्या है, जहां पे वो वेस्ट प्रोड्यूस हुआ है उसको रिसाइकिल कर दो, यानी कि उससे एक ऐसी चीज बना लो जो कि फार्म में ही यूटिलाइज हो जाए, बेनिफिट प्रोवाइड करे। तो सिमिलरली फार्म में जो डिफरेंट एनिमल्स होते हैं उनका एक्सक्रीटा, प्लांट वेस्ट जो निकलता है उसको डिकम्पोज करते हैं, पिट्स में डाल देते हैं और धीरे धीरे वो डिकम्पोज होते जाएंगे बैक्टीरियल एक्शन से और क्या बना लेंगे, मैन्योर बना लेंगे। तो ये क्या हुआ, बायोलॉजिकल वेस्ट का यूज किया गया है फर्टिलाइजर बनाने के लिए और इसमें किसी तरह का नुकसान नहीं है। क्यों? क्योंकि वेस्ट की रिसाइकलिंग हो रही है। Based on the kind of biological material used, manure can be classified as. अब कौन सा बायोलॉजिकल वेस्ट यूज हुआ है उसके बेसिस में मैन्योर दो टाइप के होते हैं भाई। कौन कौन से होंगे?
एक होता है कंपोस्ट, या इसको हम एंड वर्मी कंपोस्ट भी कहते हैं। सबसे पहले कंपोस्ट क्या होता है? The process in which farm waste materials like livestock excreta, cow dung etcetera, vegetable waste, animal refuse, domestic waste, जो हमारे घरों से गंदा पानी सेवेज निकलता है, ठीक है, फीकल मैटर निकलता है, वो स्ट्रॉ, इरेडिकेटेड वीड्स, वीड्स क्या होती हैं? वो पौधे खेतों में जो कि हमें किसी काम के नहीं होते हैं, जिसको हम घास फूस कहते हैं, बेवजह उग जाते हैं बारिश के मौसम में। देखा होगा छोटी छोटे आपके जो गार्डन है वहाँ पे छोटी छोटी अनवांटेड प्लांट्स उग जाते हैं। फिर क्या करता है गार्डनर आकर के उसको हटा देता है। क्यों? क्योंकि वो वीड्स जो हैं वो अनवांटेड प्लांट्स जो आपने प्लांट्स लगाए हैं उनके साथ compete करते हैं न्यूट्रिएंट्स के लिए और वाटर के लिए। हमें तो वो चाहिए ही नहीं है, तो उसको हम हटा देते हैं। और उन वीड्स का कहाँ यूज़ किया जाता है? कंपोस्ट बनाने के लिए। पिट्स में डाल देते हैं। इतने सारे जो अलग अलग तरह के वेस्ट निकले हैं, डोमेस्टिक वेस्ट निकले हैं टाउन वगैरह से, उन सबको पिट्स में डाल देते हैं और उनको अलाउ कर देते हैं डिकम्पोज होने के लिए। कौन कौन सा? The process in which farm waste material, जैसे कि लाइव स्टॉक एक्सक्रीटा, एनिमल से जो निकलता है वेस्ट, काउ डंग वगैरह, वेजिटेबल वेस्ट, घरों में हम सब्जियां वगैरह काटते हैं उसमें कितना सारा छिलका निकलता है, वो vegetable waste, animal refuse, domestic waste जो भी हमारे घरों से कचरा निकलता है, ठीक है, सीवेज वगैरह जो होता है, straw, eradicated weeds is decomposed in pits is known as composting. और उनको बड़े बड़े गड्ढों में डाल दिया जाता है आ, मिट्टी में और वो डिकम्पोज होने लगते हैं। और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? कंपोस्टिंग कहते हैं। Rich in organic matter and nutrients, इनसे जो आ, बनेगा मैन्योर वो कैसा होगा? न्यूट्रिएंट रिच होगा और ऑर्गेनिक मैटर तो उसमें होगा ही। Prepared by using earthworms to hasten the process of decomposition of plant and animal refuse, this is called vermicomposting. और जब इसमें हम अर्थवॉर्म का यूज करते हैं मैन्योर बनाने के लिए, कंपोस्ट बनाने के लिए, तो उसको हम कहते हैं वर्मी कंपोस्ट। तो कंपोस्टिंग क्या है? एक ऐसा प्रोसीजर है जिसमें कि फार्म से और टाउन से निकलने वाला जो वेस्ट मटेरियल होता है, फार्म से क्या निकलेगा? लाइव स्टॉक वेस्ट निकलेगा, जैसे कि काउ डंग वगैरह, है ना, और प्लांट वेस्ट निकलेगा, एनिमल रिफ्यूज निकलेगा फार्म से। इसके बाद में टाउन से क्या क्या निकलेगा? सीवेज निकलेगा, एनिमल जो ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है, फीकल मैटर, वो निकलेगा, उन वेजिटेबल वेस्ट वगैरह निकलेगा। इन सबको क्या किया जाता है? ज़मीन में बड़े बड़े गड्ढे बना करके उसमें डाल दिया जाता है और नेचुरली उनको डिकम्पोज होने के लिए छोड़ दिया जाता है। इससे क्या बनता है? कंपोस्ट बनता है। अब अगर यही कंपोस्ट अर्थवॉर्म बनाएंगे तो उसको हम बोलेंगे प्रोसेस को वर्मी कंपोस्टिंग। ये जो कंपोस्ट होता है वो रिच होता है ऑर्गेनिक मैटर में और न्यूट्रिएंट्स में। जैसे कि आप देख रहे हो ये एनिमल वेस्ट, ये था पूरा, ये प्लांट थे, प्लांट प्रोडक्ट थे, ठीक है, इनसे निकला वेस्ट। वेस्ट को क्या किया, बड़े बड़े गड्ढों में रख दिया और क्या बन गया इनसे, हमारा मैन्योर बन गया। मैन्योर क्या होता है भाई, ऑर्गेनिक मैटर होता है जो कि रिच होता है ऑर्गेनिक मैटर में, स्मॉल क्वांटिटीज में न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करेगा। और अगर अर्थवर्म जी आ गए, उन्होंने ये कंपोस्टिंग परफॉर्म करी है, तो उसको हम बोलते हैं वर्मी कंपोस्टिंग। तो एक टाइप का मैन्योर तो ये हो गया। दूसरा क्या है, ग्रीन मैन्योर। अब ये ग्रीन मैन्योर में क्या किया जाता है, कुछ प्लांट्स लेते हैं, उनको सॉइल में ग्रो करने के लिए छोड़ देते हैं करीब सिक्स से एट मंथ्स तक, ठीक है, सिक्स से लेकर के एट मंथ्स तक उनको ग्रो करने देते हैं। फिर क्या करेंगे, उनकी मल्चिंग करेंगे, कैसे, प्लगिंग के थ्रू, और सॉइल में ही गाड़ के रख देंगे। कितने दिन तक, करीबन सॉरी ये मंथ्स नहीं है, ये होगा वीक्स, सिक्स टू एट वीक्स तक क्या करेंगे, उन प्लांट्स को ग्रो करने देंगे, ठीक है, वीक्स तक। और जब उनकी टेंडर स्टेज आएगी, यानी कि फ्लावरिंग स्टेज जब आएगी, उस टाइम पे उनको प्लगिंग के थ्रू मल्च कर देंगे और सॉइल के अंदर ही गाड़ देंगे। कब तक, जब तक कि वो अच्छे से डिकम्पोज ना हो जाए, और उसमें लग जाते हैं करीबन एक से दो महीने तक। कुछ प्लांट्स को आपने क्या किया, ग्रो किया, कितने दिन तक, सिक्स से एट वीक्स तक। जब उनकी फ्लावरिंग स्टेज आई, जब उसमें फूल आने लगे, उनको प्लगिंग के थ्रू मल्च कर दिया और सॉइल में ही दोबारा गाड़ दिया। कब तक गड़े रहने दिया, एक से दो महीने। और इन दो महीनों में वो कंप्लीटली हो गए डिकम्पोज। डिकम्पोज हो गए। हमें पता है कि प्लांट्स किसके बने होते हैं, ऑर्गेनिक मैटर के बने होते हैं। उनका जब डिकम्पोजिशन होगा तो सॉइल में क्या होगा, ऑर्गेनिक मैटर आ जाएगा, प्लस हम बोलते हैं कि न्यूट्रिएंट्स भी आ जाएंगे। तो भाई ये भी तो बन गया ना एक तरह का मैन्योर। मैन्योर भी तो यही कर रहा था, ऑर्गेनिक मैटर प्रोवाइड कर रहा था और न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड कर रहे थे। तो कुछ प्लांट्स को हमने फ्लावरिंग स्टेज तक ग्रो किया, अर्थ में ही, सॉइल में ही जो है ना दोबारा गाड़ दिया एक से दो महीने के लिए, और नेचुरली उसको डिकम्पोज होने के लिए छोड़ दिया। डिकम्पोजिशन से क्या मिल गया, ऑर्गेनिक मैटर और न्यूट्रिएंट्स मिल गए। तो उन प्लांट्स ने भी कैसा काम किया, एक मैन्योर की तरह ही काम किया। इसीलिए इस तरह के मैन्योर को हम क्या कहते हैं, ग्रीन मैन्योर कहते हैं, क्योंकि ग्रीन प्लांट से हमको वो मिला है। Prior to the sowing of the crop seeds, अच्छा जब ये एक से दो महीने तक इन प्लांट्स को आप डिकम्पोज होने दोगे, इसके बाद में जो भी आपको क्रॉप प्लांट कल्टीवेट करना है वो आप लगा दोगे, ठीक है। Prior to the sowing of the crop seeds, some plants like sun hemp और guar are grown and then mulched by plugging them into the soil. जो भी क्रॉप कल्टीवेट करना है उसको बोने से पहले, सोइंग के पहले कुछ प्लांट्स हैं जैसे कि सन हेम्प वगैरह, उसको इस प्रोसीजर से ग्रो किया जाता है फ्लावरिंग स्टेज तक, और इसके बाद में प्लकिंग से सॉइल में मल्च कर दिया जाता है। These green plants then turn into green manure which helps in enriching the soil in nitrogen and phosphorus. Nitrogen and phosphorus provide करते हैं ये ग्रीन मैन्योर। इसको कर लो स्टार मार्क। क्वेश्चन आए कि ग्रीन मैन्योर्स कौन से न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करते हैं, तो बोलना नाइट्रोजन एंड फॉस्फोरस। इतना क्लियर है आपको? तो कौन से वेस्ट से, कौन से बायोलॉजिकल वेस्ट से मैन्योर कंपोज हुआ है, उसे उसके बेसिस पे दो टाइप के होते हैं, एक हुआ कंपोस्ट और एक हुआ ग्रीन मैन्योर। इतना क्लियर है आपको? अब इस वीडियो में हमने अभी तक जो भी पढ़ लिया है उसको हम करते हैं एक क्विक रिकैप कर लेते हैं उसका। सबसे पहले हमने बोला था कि मैन्योर्स क्या होते हैं, तो मैन्योर्स भाई होते हैं नेचुरल फर्टिलाइजर्स जो कि किसके बने होते हैं, एनिमल एक्सक्रीटा के बने होते हैं और प्लांट वेस्ट के बने होते हैं जो कि खुद फार्म पे ही जनरेट होंगे। तो ये क्या हुई, एक रिसाइकलिंग की प्रोसेस हो गई कि जो फार्म से वेस्ट निकला है, चाहे वो एनिमल वेस्ट हो चाहे वो प्लांट वेस्ट हो, उसको जो है रिसाइकिल कर देना और उससे फर्टिलाइजर बना लेना, नेचुरल फर्टिलाइजर बना लेना बिना किसी केमिकल के यूज़ के। मैन्योर बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर प्रोवाइड करता है, न्यूट्रिएंट्स की क्वांटिटी थोड़ी कम होती है, लेकिन इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, ज़्यादा क्वांटिटी में मैन्योर डाल देते हैं। ना सिर्फ सॉइल को ये फर्टाइल बनाएगा बल्कि सॉइल स्ट्रक्चर को भी आ, अच्छा बना देगा। कैसे? तो हम बोलते हैं एग्जाम्पल सैंडी सॉइल जो होती है उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ये बढ़ाता है, और जो क्ले सॉइल होती है उसमें वाटर लॉजिंग की प्रॉब्लम को ये सॉल्व करता है। इसके अलावा हम बोलते हैं कि जो केमिकल्स पे जो हमारी डिपेंडेंस थी सॉइल को फर्टाइल बनाने के लिए वो कम हो गई मैन्योर्स की वजह से, है ना। फिर using biological waste material is also way of recycling farm waste. अब कौन सा बायोलॉजिकल वेस्ट, क्योंकि हम बायोलॉजिकल वेस्ट से ही मैन्योर बनाते हैं, कौन से बायोलॉजिकल वेस्ट से बना रहे हैं डिपेंड करेगा उसके टाइप पे मैन्योर हो जाएंगे दो टाइप के, green manure and compost. Compost क्या होता है, फार्म और टाउन से निकलने वाले वेस्ट को बड़े बड़े गड्ढे बना करके पिट्स में, अर्थ में, सॉइल में डंप कर दिया जाता है और वहाँ पे उनको नेचुरली डिकम्पोज होने के लिए छोड़ दिया जाता है। ठीक है, फार्म से कौन कौन सा वेस्ट निकलेगा भाई, एनिमल वेस्ट निकलेगा जैसे कि लाइव स्टॉक, काउडंग वगैरह, प्लांट वेस्ट निकलेगा, एनिमल रिफ्यूज निकलेगा, जो वीड्स होते हैं अनवांटेड प्लांट्स जो कि खेत में उग जाते हैं और जो क्रॉप प्लांट्स हैं उनके साथ compete करते हैं वाटर और न्यूट्रिएंट्स के लिए, तो उनको भी उखाड़ के फेंका जाता है और किस में यूज किया जाता है, मैन्योर बनाने के लिए, है ना। इसके अलावा टाउन से कौन कौन सा वेस्ट निकलेगा, तो वेजिटेबल वेस्ट वगैरह निकलेगा, सीवेज निकलता है, ह्यूमन एक्सक्रीटा निकलता है, फीकल मैटर, इन सबको कंबाइन करके हम क्या बनाते हैं, कंपोस्ट बनाते हैं। रिच होता है ऑर्गेनिक मैटर और न्यूट्रिएंट्स में। इसके अलावा अर्थवॉर्म अगर कंपोस्टिंग परफॉर्म करते हैं उसे हम कहते हैं वर्मी कंपोस्टिंग। नेक्स्ट क्या है, ग्रीन मैन्योर। यहाँ पे सर्टेन प्लांट्स लेते हैं, उनको सिक्स टू एट वीक्स तक ग्रो करते हैं। जैसे उनमें फ्लावरिंग की स्टेज आती है, टेंडर स्टेज आती है, उसको प्लगिंग के थ्रू मल्च कर देते हैं और दोबारा सॉइल में गाड़ देते हैं और उसको वहाँ पे एक से दो महीने के लिए छोड़ देते हैं। इसमें क्या होगा, एक से दो महीने में वो प्लांट्स डिकम्पोज हो जाएंगे नेचुरली सॉइल में और सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर आ जाएगा, न्यूट्रिएंट्स आ जाएंगे। कौन से nutrients? Chiefly nitrogen and phosphorus आ जाएंगे, तो सॉइल ऑटोमेटिकली हो जाएगी फर्टाइल। और इसके बाद में एक से दो महीने में जब तक वो डिकम्पोज हो गए, उसके बाद में जो भी क्रॉप कल्टीवेट करना है वो हम लगा देते हैं। क्योंकि ग्रीन प्लांट से बना है ये मैन्योर, इसलिए इसका नाम होता है ग्रीन मैन्योर। मैन्योर का टॉपिक आपको आई होप अब क्लियर हो गया हो। Next Video में हम बात करेंगे फर्टिलाइजर्स की, कि फर्टिलाइजर्स किस तरह से सॉइल को फर्टाइल बनाने में हेल्प करते हैं। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस Video में हम पढ़ने वाले हैं फर्टिलाइजर्स। प्रीवियस Video में हमने बात करी थी कि मैन्योर्स की, कि किस तरह से हम बायोलॉजिकल वेस्ट को रिसाइकिल करके मैन्योर्स बना सकते हैं और सॉइल को फर्टाइल बना सकते हैं। अब इस Video में हम बात करेंगे फर्टिलाइजर्स के बारे में और देखेंगे कि ये प्लांट्स को फर्टाइल बनाने के लिए कौन से न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक फर्टिलाइजर से। सबसे पहले फर्टिलाइजर्स होते क्या हैं? तो भाई ये होते हैं chemicals. Fertilizers are commercially produced plant nutrients. Commercially इनको प्रोड्यूस किया जाता है और केमिकल्स uh, के थ्रू किया जाता है। बेसिकली सभी फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं, केमिकल्स होते हैं और कमर्शियली प्रोड्यूस कर किए जाने वाले प्लांट न्यूट्रिएंट्स होते हैं। कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं फर्टिलाइजर्स? तो नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम। और इनका है एक मेजर ड्रॉबैक कि fertilizers organic matter organic matter provide नहीं करने वाले। भाई ठीक है, प्लांट्स को न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट है, लेकिन ऑर्गेनिक मैटर की भी उतनी ही रिक्वायरमेंट है। इनका मेजर ड्रॉबैक क्या हुआ, न्यूट्रिएंट्स तो प्रोवाइड कर दिए नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, लेकिन ऑर्गेनिक मैटर किया ही नहीं। प्लस ये केमिकल से और बने हुए हैं, ठीक है। They are used to ensure good vegetative growth, leaves की, ब्रांचेस की और फ्लावर्स की। लीव्स, ब्रांचेस और फ्लावर्स की जो ग्रोथ होती है उसे हम कहते हैं वेजिटेटिव ग्रोथ। और जो फर्टिलाइजर्स हैं वो अच्छी वेजिटेटिव ग्रोथ किसी भी प्लांट की इंश्योर करते हैं, giving rise to a healthy plants.
देखो मैन्योर्स की ना एक ड्रॉबैक ये था कि उनमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं कम, तो जो हमने इम्प्रूवमेंट करके जो न्यू वेराइटीज फॉर्म करी है, हाइब्रिडाइजेशन करके, जेनेटिक मॉडिफिकेशन करके हमने जो न्यू और एडवांस्ड वेराइटी फॉर्म करी है, प्रोड्यूस करी है क्रॉप प्रोडक्शन के लिए, उनको क्या चाहिए होता है, बहुत जल्दी ग्रोथ करने के लिए बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है और बहुत स्पीड में रिक्वायरमेंट होती है। उतनी स्पीड के साथ मैन्योर्स कोप नहीं कर पाते बेचारे। उनमें क्या है, वैसे भी न्यूट्रिएंट्स की क्वांटिटी थोड़ी कम होती है, उसको फुलफिल करने के लिए हम बोलते हैं कि मैन्योर्स को ज़्यादा ऐड कर देते हैं। अब क्या होगा कि उन पे इम्प्रूव्ड वैरायटी की जैसे ही हम क्रॉप्स को कल्टीवेट करेंगे, उन क्रॉप्स को चाहिए होगा बहुत जल्दी में न्यूट्रिएंट्स और उतनी स्पीड में मैन्योर नहीं दे पाते हैं। तो मैन्योर का एक मेजर ड्रॉबैक ये हो गया कि जो इम्प्रूव्ड वैरायटी आ रही है क्रॉप्स की, उनकी जो रिक्वायरमेंट है न्यूट्रिएंट की, उनके साथ वो कोप नहीं कर पा रहा। तो भैया कौन आएंगे, फर्टिलाइजर्स आएंगे। फर्टिलाइजर्स जो कि केमिकल्स होते हैं बहुत स्पीड के साथ न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं। तो जो इम्प्रूव्ड वैरायटी आ रही है क्रॉप्स की, उनकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कौन कर सकते हैं, कोप कौन कर सकते हैं उन रिक्वायरमेंट्स के साथ, तो हमारे फर्टिलाइजर्स। इसीलिए तो फर्टिलाइजर्स को हमें यूज करना पड़ रहा है। नेक्स्ट क्या है, fertilizers are a factor in the higher yields of high cost farming. जब हमने प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस की बात करी थी तो उसमें हमने हाई कॉस्ट, लो कॉस्ट और नो कॉस्ट प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस पढ़ी थी। तो फर्टिलाइजर का यूज किस में आएगा भाई, हाई कॉस्ट प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस में आएगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि फर्टिलाइजर बेसिकली एडवांस्ड एक प्रैक्टिस है फर्टिलाइजर्स का यूज। पहले के ज़माने में फर्टिलाइजर्स नहीं होते थे, वो तो अब डिस्कवरी होती जा रही है, इम्प्रूवमेंट होता जा रहा है food resources में, तो उन इम्प्रूव्ड क्रॉप वेराइटीज़ को कोप अप कर, कोप करने के लिए उनकी जो रिक्वायरमेंट्स होती है उनको फुलफिल करने के लिए नए नए हम तरीके भी लाते जा रहे हैं, डेवलप करते जा रहे हैं, और उसी डेवलपमेंट के अंदर बने हैं फर्टिलाइजर्स। ये फर्टिलाइजर्स क्या करते हैं, तुरंत न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करेंगे स्पीड में। ठीक है, फिर fertilizer should be applied carefully in terms of proper dose, time and observing pre and post application precautions for their complete utilization. Complete utilization करना है तो फर्टिलाइजर्स को यूज करते टाइम केयरफुली यूज करना चाहिए। सबसे पहले तो उसकी डोज चेक करनी चाहिए कि भाई कितनी डोज में कितनी क्वांटिटी में रिक्वायर्ड है, कब रिक्वायर्ड है। ऐसा नहीं कि प्लांट बहुत ही जुवेनाइल स्टेज में हो और उसी में फर्टिलाइजर ऐड कर दिया। भाई जैसे जैसे ग्रोथ होती है न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट बढ़ती है। जुवेनाइल स्टेज में, छोटी एज में उतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती नहीं है, तो उस टाइम पे फर्टिलाइजर ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जब ग्रोथ ज़्यादा होने लगेगी, न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट बढ़ने लगेगी, तब फर्टिलाइजर हम डाल सकते हैं। इसके अलावा हम बोलते हैं कि pre and post application, application के पहले और बाद में कौन कौन से प्रिकॉशंस लेने चाहिए उनको भी हमें केयरफुली देखना चाहिए। Next, for example Sometimes fertilizers get washed away due to excessive irrigation and are not fully absorbed by the plants. कई बार क्या हुआ, फर्टिलाइजर्स डाले और इसके बाद में इरिगेशन हो गया, इरिगेशन के बाद ज़्यादा हो गया, ज़्यादा पानी आपने डाल दिया खेतों में और क्या हुआ, वो पानी बहेगा, बहने के साथ साथ अपने साथ फर्टिलाइजर्स को भी बहा करके ले जाएगा, तो प्लांट्स फर्टिलाइजर्स को अब्जॉर्ब ही नहीं कर पाए। फिर this excess fertilizer then leads to water pollution, और हमें पता है वाटर कहाँ जाकर के खुलता है, किसी न किसी वाटर रिजर्वायर में, वाटर बॉडी में, और पानी अपने साथ जब फर्टिलाइजर को भी लेके जा रहा है तो भाई एक्वेटिक लाइफ को फर्टिलाइजर की क्या ज़रूरत है, उनके लिए तो वो एक हो गया पोल्यूटेंट, तो क्या होगा, वाटर पोल्यूशन हो जाएगा, राइट। अब इतनी चीज़ें आपको क्लियर हुई, अब करते हैं आगे की बात। Next, continuous use of fertilizers in an area can destroy soil fertility because the organic matter in the soil is not replenished. हमें हमने पहले ही पढ़ लिया है कि जो फर्टिलाइजर्स है ना वो ऑर्गेनिक मैटर प्रोवाइड नहीं करेंगे सॉइल को, सिर्फ न्यूट्रिएंट्स ही प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या होगा, सॉइल फर्टिलिटी हो जाएगी कम। क्यों? क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर ही नहीं दिया जा रहा है सॉइल को, तो वो रिप्लेनिश नहीं हो पा रहे हैं, जिसकी वजह से सॉइल फर्टिलिटी हो जाएगी कम। हमारे मैन्योर्स तो ऑर्गेनिक मैटर भी दे रहे थे ना बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में, लेकिन फर्टिलाइजर्स के साथ ऐसा कुछ नहीं है। Next point, micro organisms in the soil are harmed by the fertilizers used. After all fertilizers क्या है, हमारे केमिकल्स हैं, तो उनमें सॉइल में रहने वाले जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो तो डिस्ट्रॉय हो ही जाएंगे ना केमिकल से। Organic farming is a farming system with minimal or no use of chemicals such as fertilizers, herbicides and pesticides. Organic farming आजकल बहुत टर्म you know trend कर रहा है। क्यों ट्रेंड कर रहा है? ऑर्गेनिक फार्मिंग में हम बोलते हैं कि केमिकल्स का मिनिमम यूज होता है या फिर यूज होता ही नहीं है। मिनिमम फर्टिलाइजर्स, बेसिकली केमिकल्स का यूज कहाँ कहाँ होगा, तो हम बोलेंगे फर्टिलाइजर्स के लिए होगा, हर्बिसाइड्स हर्ब्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए और पेस्ट को डिस्ट्रॉय करने के लिए यूज किए जाते हैं पेस्टिसाइड्स। जो हम बात कर रहे थे ना अनवांटेड प्लांट्स के, जिनको हम वीड बोल रहे थे, तो उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए केमिकल्स अवेलेबल हैं जिन्हें हम कहते हैं हर्बिसाइड्स। जो डिफरेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो पेस्ट होते हैं जो कि क्रॉप को डिस्ट्रॉय करते हैं, उन्हीं को डिस्ट्रॉय करने के लिए केमिकल्स अवेलेबल हैं जिन्हें हम कहते हैं पेस्टिसाइड्स। तो फर्टिलाइजर्स, हर्बिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स के फॉर्म में हम केमिकल्स यूज करते हैं। ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या है, एक ऐसा मेथड है फार्मिंग का जहाँ पे इन केमिकल्स का यूज बिल्कुल नहीं होता है, होता भी तो बहुत कम होता है, मिनिमम क्वांटिटीज में होता है। With the maximum input of organic manures, recycled farm waste, use of bioagents such as culture of blue green algae in the preparation of biofertilizers, uh, biofertilizers, neem leaves or turmeric specifically in grain storage as biopesticides. अब क्या हो रहा है भाई, हमें पता है कि केमिकल्स के इतना ज़्यादा यूज होने के कारण पोल्यूशन हो रहा है। वाटर पोल्यूशन को तो छोड़ दो, सॉइल भी पोल्यूट होती जा रही है, उसकी फर्टिलिटी कम होती जा रही है। तो अब क्या हो रहा है, धीरे धीरे फार्मर्स शिफ्ट करते जा रहे हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग में। ऑर्गेनिक फार्मिंग में जहां हम बोल रहे हैं कि केमिकल्स का, इन केमिकल्स का यूज़ नहीं हो रहा है। अब भाई अगर केमिकल्स को यूज़ नहीं करोगे तो फिर कैसे प्रोडक्शन को आप मैनेज कर पाओगे, कैसे फार्मर्स कर पाएंगे? तो सबसे पहले तो हमने बोला कि फर्टिलाइजर्स का बहुत अच्छा एक सब्सटीट्यूट है मैन्योर, ठीक है। तो मैन्योर डाल दिया आपने फर्टिलाइजर का सब्सटीट्यूट बना करके। बाकी हमने बोला हर्बिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स। तो अब क्या होने लगा है कि बेसिकली कुछ प्लांट्स को ही यूज़ किया जा रहा है, जैसे कि नीम लीव्स, ठीक है, नीम की पत्तियां जो होती हैं, टर्मरिक, उनको यूज़ किया जा रहा है बायो पेस्टिसाइड्स बनाने के लिए या बायो हर्बिसाइड्स बनाने के लिए इंस्टेड ऑफ यूजिंग केमिकल्स। क्यों? क्योंकि दिन पर दिन पोल्यूशन बढ़ता जा रहा है तो फार्मर्स के ऊपर भी काफ़ी प्रेशर आ रहा है कि अब इन केमिकल्स का यूज़ करना वो कर दें बंद। इसीलिए बायो हम बोलते हैं कि जो ऑर्गेनिक फार्मिंग है उस पर अब उसका एक ट्रेंड आ रहा है, ठीक है, जहाँ पे हम बोलते हैं कि बायो फर्टिलाइजर्स, जिसमें हम बोलते हैं कि ब्लू ग्रीन अलगी का यूज़ किया जाता है, हाँ, और नीम लीव्स और टर्मरिक को यूज़ किया जाता है ग्रेन स्टोरेज के लिए, जो कि एक्ट करते हैं एज बायो पेस्टिसाइड्स। इतना क्लियर है? तो इस वीडियो में हमने क्या क्या पढ़ा है जल्दी से करते हैं उसका एक क्विक रिकैप। फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं? केमिकल्स होते हैं जिनको कमर्शियली, इनको हम दूसरी तरह से बोल सकते हैं कि कमर्शियली प्रोड्यूस्ड प्लांट न्यूट्रिएंट्स होते हैं, बेसिकली केमिकल्स होते हैं। कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करेंगे? Nitrogen, phosphorus and potassium. Organic matter नहीं करेंगे प्रोवाइड, यही इनका एक मेजर ड्रॉबैक है। ये क्या करते हैं? अच्छी वेजिटेटिव ग्रोथ, यानी कि लीव्स की, ब्रांच की और फ्लावर्स की जो ग्रोथ होती है उसको इंश्योर करेंगे, जिसकी वजह से हमारा प्लांट कैसा हो जाएगा? हेल्दी हो जाएगा। फर्टिलाइजर्स अगर क्योंकि केमिकल्स होते हैं और एडवांसमेंट है धीरे धीरे ये एग्रीकल्चर फील्ड में, तो फिर ये किस कौन सी प्रोडक्शन प्रैक्टिस में आते हैं? हाई कॉस्ट प्रोडक्शन प्रैक्टिस में आएंगे। इसके अलावा इनका यूज़ बहुत केयरफुली करना चाहिए, कितनी क्वांटिटी, कितनी डोज में, कब देना चाहिए, टाइमिंग क्या होनी चाहिए। इसके अलावा pre and post application precautions भी लेने चाहिए। क्यों? आफ्टर ऑल ये है केमिकल्स, केमिकल्स डिस्ट्रक्शन तो कॉज करते ही हैं। Next for example, sometimes fertilizers जब डाल दिए उसके बाद में पानी डाला पौधों में, बहुत ज़्यादा पानी हो गया, एक्स्ट्रा पानी बहा, अपने साथ फर्टिलाइजर्स को भी बहा के ले गया, तो प्लांट जो है फर्टिलाइजर्स को अब्जॉर्ब ही नहीं कर पाए और क्या हुआ, पानी गया वाटर बॉडीज में, वाटर बॉडीज को भी पॉल्यूट कर दिया। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Continuous use of fertilizers in an area किसी भी सॉइल की फर्टिलिटी को कम करेगा। क्यों? क्योंकि वो ऑर्गेनिक मैटर प्रोवाइड नहीं कर रहा है सॉइल को, तो ऑर्गेनिक मैटर सॉइल का रिप्लेनिश ही नहीं हो पा रहा है।
माइक्रो जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो भी डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि ऑर्गेनिजम्स को केमिकल से प्रॉब्लम तो होगी ही, और हमारा फर्टिलाइजर क्या है, एक केमिकल ही है। मैन्योर का एक ड्रॉबैक देखा था हमने कि वो, अ, जो, जो इम्प्रूव्ड वेराइटीज आ रही हैं क्रॉप की उनके साथ कोप नहीं कर पाता, जिस स्पीड के साथ उनको न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है उस स्पीड में वो प्रोवाइड नहीं कर पाता। ये उनका मेजर ड्रॉबैक था, जो कि किसने हटाया है, फर्टिलाइजर ने हटाया। फर्टिलाइजर केमिकल्स होते हैं, बहुत स्पीड में इंप्रूव्ड वैरायटी को न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा क्योंकि पोल्यूशन इतना ज़्यादा हो रहा है, फार्मर्स के ऊपर प्रेशर आ रहा है कि अब इन फर्टिलाइ-, इन केमिकल्स का यूज़ जो कि हम फर्टिलाइजर्स, हर्बिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स की फॉर्म में करते हैं, उनका यूज़ कर दो मिनिमम या कम। इसीलिए ऑर्गेनिक फार्मिंग जो है अब ट्रेंड कर रही है, जहाँ पे, अ, हम फर्टिलाइजर्स को सब्सटीट्यूट करते हैं किसके साथ, मैन्योर के साथ। हर्बिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स को यूज, अ, को सब्सटीट्यूट किया जाता है किसके साथ, तो हम बोलते हैं नीम लीव्स या फिर, अ, टर्मरिक, हल्दी के साथ। बेसिकली ये बायो पेस्टिसाइड्स की तरह काम करते हैं और ग्रेन स्टोरेज में इनको यूज़ किया जाता है। कई बार आपने देखा होगा कि घरों में जब पूरे साल का गेहूं स्टोर होता है तो जो भी कंटेनर होता है, ट्रंक होता है, उसमें नीम की पत्तियां डाल दी जाती हैं। क्यों? क्योंकि नीम जो है बाकी जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं पैथोजेनिक, उनको दूर करने का काम करती हैं। इतना क्लियर है? तो फर्टिलाइजर्स के बारे में इतना ही। फर्टिलाइजर्स के साथ ही हमने जो फर्स्ट कंस्टिट्यूएंट था क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट का, जो कि था न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट, वो हमने कंप्लीट किया है। हमने देखा है कि किस तरह से हम न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट सॉइल का बढ़ा सकते हैं, जिसकी वजह से हमारी जो क्रॉप्स हैं वो भी हेल्दी हो, राइट। तो न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट कंस्टिट्यूएंट कंप्लीट हुआ है क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट का। अब नेक्स्ट वीडियो में हम एक और कंस्टिट्यूएंट की बात करेंगे। इस वीडियो के लिए इतना ही। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं इरिगेशन। हमने स्टार्ट किया था क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट के साथ और उसमें हमने देखा था कि उसके तीन बेसिक कंस्टिट्यूएंट्स होते हैं। एक था हमारा न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट, एक है हम इरिगेशन और थर्ड है cropping pattern. प्रीवियस वीडियोस में हमने बात करी थी न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट की और देखा था कि किस तरह से मैन्योर्स और फर्टिलाइजर्स मिलके न्यूट्रिएंट मैनेज करते हैं क्रॉप प्रोडक्शन में। आज हम बात करते हैं क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट की सेकेंड कंस्टिट्यूएंट की, जो कि है irrigation. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक इरिगेशन के साथ। भाई ये इरिगेशन है क्या और इसकी रिक्वायरमेंट क्यों है? देखो, सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स को वाटर की रिक्वायरमेंट होती है, ऑब्वियस सी बात है, इसीलिए तो वाटर एक बेसिक नेसेसिटी है सभी, सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स की। सिमिलरली प्लांट्स को भी, क्योंकि प्लांट्स भी एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, तो प्लांट्स को भी वाटर की रिक्वायरमेंट होती है बेसिक एक्टिविटीज परफॉर्म करने के लिए। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट किस चीज़ में होती है उसकी फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करने के लिए। फोटोसिंथेसिस से ही प्लांट्स अपना खाना बना पाते हैं, तो उनको क्या क्या चाहिए होता है फोटोसिंथेसिस के लिए, हमने कई बार उसको डिस्कस किया है। सनलाइट चाहिए है, वाटर चाहिए और कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए है। तो वाटर एक बेसिक कंस्टिट्यूएंट है सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स का, इंक्लूडिंग प्लांट्स, राइट। अब जब हम क्रॉप प्रोडक्शन की बात करते हैं तो क्रॉप प्लांट्स को वाटर की रिक्वायरमेंट्स फुलफिल कहाँ से होती है? हमारा आंसर है रेन वाटर। जब बारिश होती है वो बारिश का पानी सॉइल में आकर के अब्जॉर्ब हो जाता है और हमें पता है कि सभी प्लांट्स की रूट्स कहाँ प्रेजेंट होती हैं, सॉइल में ही होती हैं। तो प्लांट रूट्स क्या करती हैं, सॉइल से वाटर को अब्जॉर्ब कर लेती हैं, वाटर का अपटेक हो जाता है। इस तरह से प्लांट्स अपनी वाटर रिक्वायरमेंट फुलफिल कर लेते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि बारिश का पानी सफिशिएंट नहीं होता। कई बार हम न्यूज़ आर्टिकल्स में सुनते हैं, न्यूज़ चैनल्स में हमें सुनने को मिलता है कि बारिश कम हुई है इसलिए फसलें खराब हो रही हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि बारिश से ही प्लांट्स को, क्रॉप प्लांट्स को वाटर की रिक्वायरमेंट उनको फुलफिल करनी होती है। लेकिन अगर सफिशिएंट वाटर पानी बरसेगा ही नहीं, रेन नहीं होगी, तो सॉइल में अब्जॉर्ब क्या होगा? अब्जॉर्ब नहीं होगा तो प्लांट्स पानी का अपटेक कैसे करेंगे? उस समय काम आता है इरिगेशन। इरिगेशन क्या है? एक ऐसी प्रोसेस है जहां पे पानी सप्लाई किया जाता है क्रॉप प्लांट्स को वेरियस मीन से, अलग-अलग तरीकों से क्रॉप प्लांट्स को वाटर सप्लाई किया जाता है। कब होता है? जब रेन वाटर सफिशिएंट नहीं होता है क्रॉप प्लांट्स की वाटर रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए, तब आता है इरिगेशन। इरिगेशन के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। देखो, सबसे पहले तो हमने पहले भी पढ़ा है कि सीड को जर्मिनेट होने के लिए मॉइस्चर चाहिए होता है। ये मॉइस्चर कहाँ, सीड कहाँ जर्मिनेट होगा? सॉइल के अंदर होगा। तो मॉइस्चर कहाँ से मिलेगा उसको? सॉइल से ही मिलेगा। तो अगर सॉइल में वाटर कंटेंट ज़्यादा नहीं होगा या कम होगा तो मॉइस्चर कैसे मिलेगा सीड को जर्मिनेट होने के लिए? तो अगर सॉइल में सफिशिएंट मॉइस्चर प्रेजेंट होता है तो सीड्स भी जर्मिनेट होता है, होते हैं अच्छे से। फिर इसके बाद में हमने देखा है कि, अ, जो सीड है उसका जर्मिनेशन कैसे होता है। एक होता है उसमें सबसे पहले तो रूट्स आएंगी, इसके बाद में हम बोलते हैं कि शूट आएगी। रूट कहाँ प्रेजेंट होती हैं? रूट्स प्रेजेंट होती हैं सॉइल में। अगर सॉइल ड्राई होती है तो वो काफी हार्ड हो जाती है। ड्राई सॉइल के अंदर बहुत डिफिकल्ट होता है। अ, ये जो रूट्स होती हैं हायर प्लांट्स में जब आप जाओगे तो ये, ये रूट्स काफ़ी टफ हो जाती हैं। लेकिन जब हम बात करते हैं सीड जर्मिनेशन के बाद जो रूट्स निकलती हैं वो बहुत ही डेलिकेट होती हैं। उनके लिए पॉसिबल नहीं है कि वो ड्राई हार्ड सॉइल के अंदर पेनिट्रेट कर पाएँ। इसीलिए अगर सॉइल का मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा होगा तो ये जो डेलिकेट रूट्स हैं जो कि सीड से निकली हैं वो इजीली पेनिट्रेट कर पाएंगी। और इसी तरह से अच्छे, अच्छी तरीके से न्यूट्रिएंट, हमें पता है कि जो हमने प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी कि अलग-अलग टाइप के मैक्रो एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं क्रॉप प्लांट्स को, सभी प्लांट्स को। ये कहाँ से ऑब्टेन किए जाते हैं भाई? सॉइल से किए जाते हैं। अगर सॉइल का मॉइस्चर कंटेंट अच्छा है, मॉइस्चर मतलब क्या, वाटर किसका बना होता है भाई, एच टू ओ का, यानी कि दो मेजर न्यूट्रिएंट्स तो यहीं से मिल गए प्लांट्स को, कौन कौन से, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। तो अगर मॉइस्चर कंटेंट अच्छा है, सॉइल में पानी ज़्यादा है, तो न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई भी प्लांट्स को अच्छी तरीके से मिलेगी, है ना। इससे क्या होगा कि रूट का भी ग्रोथ होगा और शूट का भी ग्रोथ होगा। और हमें पता है कि क्रॉप प्लांट्स में शूट की क्या इंपॉर्टेंस है। अगर क्रॉप प्लांट्स में शूट नहीं होंगी तो हम खाना कहाँ से डिराइव करेंगे? रूट्स में तो हम जाएंगे नहीं अपना खाना डिराइव करने के लिए, है ना। शूट बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो शूट कैसे ग्रो करेगी, रूट कैसे ग्रो करेगी? अगर मॉइस्चर कंटेंट सॉइल में बहुत अच्छा होगा प्लस न्यूट्रिएंट्स वहां पे अवेलेबल होंगे। तो हमने क्या क्या देखा, सबसे पहले तो जो मॉइस्ट सॉइल होती है उसमें सीड जर्मिनेट अच्छे से कर पाएगा, रूट जो है पेनिट्रेट कर पाएंगे, जो डेलिकेट रूट्स होती हैं वो हार्ड एंड ड्राई सॉइल में पेनिट्रेट नहीं करती। अगर सॉइल मॉइस्ट होगी तो मॉइस्ट सॉइल में इजीली वो रूट्स उनकी पेनिट्रेट कर जाएंगी। इसके अलावा न्यूट्रिएंट सप्लाई भी होगा तो शूट भी अच्छे से ग्रो करेगी, शूट अच्छे से ग्रो करेगी तो हमें पता है शूट से ही तो हम अपना खाना जाके डिराइव करेंगे, तो प्रोडक्शन भी क्या होगा, बढ़ेगा, यील्ड भी बढ़ेगी। तो सबसे पहले हमने क्या देखा, सबसे पहले तो सीड जर्मिनेट करेगा अच्छी तरह से मॉइस्ट सॉइल में, रूट और शूट की ग्रोथ भी पॉसिबल होगी। अब हमने जितने भी मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स देखे हैं ना, उनमें से बहुत सारे ऐसे होते हैं जो कि वाटर सॉल्युबल होते हैं। वाटर सॉल्युबल मतलब कि वाटर में डिसॉल्व हो सकते हैं। पानी आया सॉइल के अंदर, सॉइल में पानी अब्जॉर्ब हो गया, इसी पानी में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भी क्या हो गए, डिसॉल्व हो गए, घुल गए। घुलने के कारण क्या हुआ, अब जैसे ही रूट्स ने वाटर को अब्जॉर्ब किया, ठीक है, रूट्स ने जैसे ही वाटर को अब्जॉर्ब किया, वाटर के साथ साथ न्यूट्रिएंट्स भी अब्जॉर्ब हो गए। तो हमने क्या देखा कि भाई वाटर अगर नहीं प्रेजेंट होगा तो वाटर सॉल्युबल न्यूट्रिएंट्स का अब्जॉर्प्शन या अपटेक प्लांट्स कैसे करेंगे। तो वाटर का एक और सिग्निफिकेंस क्या है कि उनमें बहुत सारे असेंशियल जो मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हमने देखे हैं वो उनमें सॉल्युबल होते हैं, उनमें जाके घुल जाएंगे। घुलेंगे तो जैसे ही प्लांट्स वाटर अब्जॉर्ब करेंगे उनके साथ में वो न्यूट्रिएंट्स भी अब्जॉर्ब हो जाएंगे। और अब ऑब्वियस सी बात है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि न्यूट्रिएंट्स प्लांट्स के लिए, क्रॉप प्लांट्स के लिए बहुत असेंशियल होते हैं, है ना। और जितना ज़्यादा वो न्यूट्रिएंट्स अब्जॉर्ब करेंगे उनकी ग्रोथ उतनी ज़्यादा अच्छी होगी। तो सीड जर्मिनेट करा दिया, रूट और शूट की ग्रोथ हमने करा दी, न्यूट्रिएंट्स का भी हमने अब्जॉर्प्शन करा दिया। और क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं इरिगेशन के? देखो कई बार क्या होता है कि रेन वाटर अपने साथ लेकर आता है बहुत सारी सिल्ट। सिल्ट कहाँ से आती है? देखो हमने बोला, हमने, हम बोल रहे हैं कि, अ, बहुत सारा जो इरिगेशन वगैरह होता है वो अलग-अलग मीन्स से होता है। अलग-अलग जगह से वाटर रिजर्व, जो नेचुरल वाटर रिजर्वायर है वहां से पानी उठा करके खेतों तक पहुंचाया जाता है। तो एक तरीका क्या होता है, नदियों से, नदियों का पानी आएगा और खेतों तक पहुंचाया जाएगा। नदी में आपको पता है थोड़ी बहुत सॉइल भी प्रेजेंट होती है, रेन वाटर ही अपने साथ जो है, अ, खेतों से सॉइल बहा करके कहाँ ले जाता है, नदी में ले जाता है। तो जब नदियों का पानी दोबारा खेतों में जाएगा उसके साथ में थोड़ी बहुत सिल्ट भी आ जाएगी। सिल्ट आ जाएगी कहाँ, खेतों में। ऑब्वियस सी बात है, सिल्ट क्या होता है, उसमें काफी सारा ह्यूमस होगा, ऑर्गेनिक मैटर होगा। तो जैसे ही जो, अ, फार्म के, अ, सॉइल में जाकर के वो सिल्ट मिक्स होगा तो सॉइल का जो ह्यूमस कंटेंट है वो इंक्रीज हो जाएगा, यानी कि सॉइल क्या हो जाएगी, फर्टाइल हो जाएगी। तो इरिगेशन का एक ये और बेनिफिट रहा क्या कि जब रि-, अ, रिवर लाइक वाटर रिजर्वायर से जब पानी को ट्रांसफर किया जाता है खेतों में, रिवर में हमें पता है कि वाटर के साथ सिल्ट भी प्रेजेंट होता है, तो पानी के साथ साथ सिल्ट भी खेतों में चला जाएगा और humus content, moisture content soil का इंक्रीज हो जाएगा सिल्ट के प्रेजेंस के कारण, और हम बोलेंगे सॉइल हो गई मॉइस्चर। इसके अलावा एक मेजर बेनिफिट है इरिगेशन का कि कई बार आपने सुना होगा जब बारिश होती है, रेनी सीजन आता है, तभी कुछ फार्मर्स जो है अपने फार्म में, अपने लैंड में कल्टीवेशन कर पाते हैं। क्यों? बाकी सीजन के टाइम पे क्या होगा कि वाटर की सप्लाई नहीं होगी, वाटर होगा अनअवेलेबल। इसके कारण जब रेनी सीजन होगा उसी टाइम पे वो कल्टीवेशन करेंगे। इरिगेशन इस चीज में सपोर्ट करेगा कि फार्मर पूरे के पूरे throughout the year 12 months cultivation कर सके। क्यों? क्योंकि रेन वाटर का क्या है, जब बारिश हुई सॉइल ने मॉइस्चर अब्जॉर्ब किया तभी जो है ना क्रॉप, क्रॉप प्लांट्स को मॉइस्चर अवेलेबल हुआ। लेकिन इरिगेशन क्या करता है, पूरे के पूरे 12 मंथ्स तक, साल में पूरे 12 मंथ्स तक क्रॉप प्लांट्स को मॉइस्चर प्रोवाइड करता है, वाटर प्रोवाइड करता है। इससे क्या होगा कि फार्मर्स पूरे 12 महीने थ्रू आउट द ईयर कल्टीवेशन कर सकते हैं। प्लस उनके पास ऑल्टरनेटिव भी, या हम बोल सकते हैं कि ऑप्शंस भी कई सारे रहेंगे क्रॉप्स को कल्टीवेट करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल कुछ क्रॉप्स ऐसी होती हैं जहाँ पे वाटर अवेलेबल नहीं है, तो उनने क्या डिसाइड किया, कोई बात नहीं, जब रेनी सीजन आएगा उसी समय हम क्रॉप कल्टीवेशन करेंगे। कौन सी क्रॉप? जिनको वाटर की रिक्वायरमेंट होगी कम। अब हमने बोला कि भाई इरिगेशन ने आपकी ये प्रॉब्लम तो, ये ड्रॉबैक तो आपका सॉल्व कर दिया कि अब आपको पूरे साल पानी अवेलेबल है। अब क्या होगा, अब आपके पास रिस्ट्रिक्शन नहीं होगी कि आप एक पर्टिकुलर टाइप की क्रॉप ही ग्रो कर पाओगे जिसमें कि मॉइस्चर कंटेंट कम रिक्वायर्ड होता है या ऐसा कुछ तो भी। तो हमने क्या बोला, इरिगेशन ने ये प्रॉब्लम भी सॉल्व कर दी फार्मर्स की कि वो थ्रू आउट द ईयर, सबसे पहले तो थ्रू आउट द ईयर उनको वाटर अवेलेबल होगा, प्लस अब ऑप्शंस बढ़ जाएंगे कि आप अलग-अलग तरह की क्रॉप्स कल्टीवेट कर पाओगे। रिस्ट्रिक्शन नहीं रहेगा कि पानी कम है तो ऐसी क्रॉप जिनको कम पानी की रिक्वायरमेंट होती है हम सिर्फ उन्हीं को ग्रो करें, या ऐसी क्रॉप जो केवल रेनी सीजन में ही कल्टीवेट की जा सकती हैं। अब क्या है, throughout the year water available है, अब जो क्रॉप्स आप चाहो कल्टीवेट कर सकते हो। तो इरिगेशन के बहुत सारे हमने आज बेनिफिट्स देखे हैं। एक बार हम इसे रीड आउट कर लेते हैं। Most agriculture in India is rainfed, यानी कि इंडिया में बहुत सारा एग्रीकल्चर ऐसे है, ऐसा है जो कि रेन वाटर पे डिपेंडेंट होता है। Poor monsoon cause crop failure, obviously बात है रेन वाटर कहाँ से आएगा, मानसून से ही आएगा। और कई बार हमने देखा है कि सुना है कि मानसून कमजोर पड़ गया जिसकी वजह से फसल बर्बाद हो गई। Ensuring that the crops get water at the right stages during their growing season can increase the expected yields of any crop. भाई जिस स्टेज पे क्रॉप प्लांट्स को वाटर की रिक्वायरमेंट होगी या है, अगर उस टाइम पे उनको वाटर सप्लाई प्रॉपर नहीं हुआ तो ऑब्वियस सी बात है उनकी ग्रोथ पे तो इम्पैक्ट आएगा ही। ग्रोथ पे इम्पैक्ट आएगा यानी कि प्रोडक्शन इन्फ्लुएंस हो जाएगा, यील्ड इन्फ्लुएंस हो जाएगी। तो यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं, इरिगेशन क्या करता है, क्रॉप प्लांट्स को उनकी प्रॉपर स्टेज में, जिस भी स्टेज में वाटर की रिक्वायरमेंट है, जितनी भी रिक्वायरमेंट है, उन सबको फुलफिल करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, एक्सपेक्टेड यील्ड जो होगी वो क्रॉप की वो बढ़ जाएगी। इसके अलावा therefore many measures are used to bring more and more agricultural land under irrigation. Aim क्या है, ज्यादा से ज्यादा एग्रीकल्चरल लैंड को इरिगेशन प्रैक्टिस जो हम करते हैं उसके अंदर कवर किया जाए। क्यों? क्योंकि ज्यादा से ज्यादा खेतों में, अ, पूरे throughout the year water supply होगा तो ऑब्वियसली बात है प्रोडक्शन बढ़ेगा। India has a wide variety of water resources and a highly varied climate. India के पास वाटर रिजर्वॉयर्स बहुत तरीके के हैं, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, और क्लाइमेटिक कंडीशंस भी वेरी करती हैं इंडिया में। Several different kinds of irrigation systems are adopted to supply water to agricultural lands depending on the kinds of water reservoirs available. अब पर्टिकुलर रीजन में किस तरह का वाटर रिजर्वॉयर है उस पर डिपेंड करता है कि इरिगेशन वहां पे किस तरह की होगी। हमें पता है कि इंडिया में वाटर रिजर्वॉयर्स की काफ़ी बड़ी वैरायटी है। इंडिया में क्लाइमेटिक कंडीशंस भी बहुत ज़्यादा वेरी करती हैं। एक पर्टिकुलर रीजन में किस तरह का वाटर रिजर्वॉयर है उस पर उस पर डिपेंड करेगा कि इरिगेशन कैसा होने वाला है। ठीक है, तो अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ लिया उसका हम करते हैं एक क्विक रिकैप। इरिगेशन के लिए हमने बोला कि ये एक ऐसी प्रोसेस होती है जहां पे क्रॉप प्लांट्स को वाटर को, अ, सप्लाई किया जाता है। कब होता है? जब रेन वाटर सफिशिएंट नहीं होता है क्रॉप प्लांट्स की वाटर रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करने के लिए। और हमें पता है कि most agriculture in India is rain fed.
या हम बोल सकते हैं कि मोस्ट ऑफ द एग्रीकल्चर जो है रेन वाटर पे ही डिपेंड करता है प्रोडक्शन के लिए, राइट। अब इसके बाद में हम बोलते हैं कि जो पुअर मानसून्स होते हैं, अगर ठीक से बारिश नहीं हुई है तो ऑब्वियसली बात है क्रॉप फेलियर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वाटर रिक्वायरमेंट्स फुलफिल नहीं हो पाएंगी क्रॉप प्लांट्स की। वाटर एक बेसिक नेसेसिटी है सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स की, इंक्लूडिंग प्लांट्स। क्यों? सीड जर्मिनेशन के लिए, रूट और शूट की ग्रोथ के लिए, न्यूट्रिएंट्स को अब्जॉर्ब करने के लिए, plus water supply throughout the year जो वाटर सप्लाई होती है वो फार्मर्स को हेल्प करती है कि वो थ्रू आउट द ईयर कल्टीवेशन कर सकें और उनके पास क्रॉप कल्टीवेशन के ऑप्शंस भी बढ़ जाते हैं। कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं रह जाती कि एक पर्टिकुलर क्रॉप ही आप ग्रो कर पाओगे, जितनी चाहे उतनी क्रॉप कल्टीवेट कर सकते हैं। इसके अलावा क्या होता है, सॉइल का जो ऑर्गेनिक कंटेंट है, या हम बोलें कि सॉइल फर्टाइल हो जाती है। क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा इरिगेशन क्या होता है, एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें कि वाटर सप्लाई किया जाता है क्रॉप प्लांट्स को अलग अलग तरीकों से। ये वाटर आ कहाँ से रहा है? हमारे पास इंडिया में बहुत ज़्यादा वेराइटीज हैं वाटर रिजर्वॉयर्स की, और इन्हीं वाटर रिजर्वॉयर से पानी जो है एग्रीकल्चरल लैंड है वहाँ पे पहुँचाया जाता है। एग्जाम्पल हमने लिया रिवर से। रिवर से हमें पता है कि उसमें वाटर भी होता है प्लस उसमें सिल्ट भी होती है। तो जैसे ही रिवर रिजर्वॉयर से पानी लेके आया गया एग्रीकल्चर लैंड में, पानी के साथ साथ आई सिल्ट, सिल्ट जैसे ही एग्रीकल्चरल लैंड की सॉइल के साथ मिक्स हुई, सिल्ट के प्रेजेंस के कारण एग्रीकल्चरल लैंड की सॉइल हो गई फर्टाइल, उसका ह्यूमस कंटेंट बढ़ गया, तो सॉइल कैसी हो गई, फर्टाइल हो गई। इतना क्लियर है आपको? तो इरिगेशन के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं और अलग-अलग वाटर रिजर्वॉयर्स जो हमारे पास अवेलेबल हैं इंडिया में, उनके थ्रू वाटर सप्लाई किया जाता है। एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, जैसे कि ये है फ्लड मेथड, अलग-अलग तरह के मेथड होते हैं, ये एग्जाम्पल्स हैं। अपकमिंग वीडियोस में हम इन सभी जो अलग-अलग मेथड्स होते हैं इरिगेशन के उनको डिस्कस करेंगे। ये है कैनाल सिस्टम और ये है स्प्रिंकलर सिस्टम। स्प्रिंकलर सिस्टम काफ़ी कॉमन होता है, वाटर को स्प्रे किया जाता है, स्प्रिंकल किया जाता है पूरे खेतों में, ठीक है। छोटे-छोटे नोजल्स लगे होते हैं और इन्हीं नोजल्स की हेल्प से पानी जो है स्प्रिंकल होता है। यहाँ हम बोलते हैं कि कैनाल सिस्टम है, कैनाल्स के थ्रू वाटर सप्लाई किया जाता है, ठीक है। Next Video में या अपकमिंग वीडियोस में हम इन सभी सिस्टम को और डिटेल में पढ़ेंगे। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस Video में हम पढ़ने वाले हैं different means of irrigation. Previous video में हमने बात करी थी इरिगेशन की कि भाई इरिगेशन क्या होता है और क्या उसका सिग्निफिकेंस है, क्यों परफॉर्म किया जाता है। अब इस Video में हम बात करेंगे कि इरिगेशन परफॉर्म कैसे होता है, यानी कि water supply different agricultural land में होती कैसे है। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक मीन्स ऑफ इरिगेशन के साथ।
ऑब्वियस सी बात है, पानी सप्लाई करना है एग्रीकल्चरल लैंड में हमारी क्रॉप प्लांट्स को, ठीक है। अब हमें पता है कि इंडिया में variety of water reservoirs available हैं, है ना, प्रीवियस वीडियोस में हमने बात करी है। लेकिन क्या सभी वाटर रिजर्वायर से पानी उठा करके हम एग्रीकल्चरल लैंड तक ले जा सकते हैं? नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। एग्जाम्पल हम देखते हैं, ओशियंस। ओशियंस हमें पता है कि लार्जेस्ट वाटर रिजर्वायर है हमारी अर्थ में। अलग-अलग तरह के ओशियंस प्रेजेंट हैं, ओशियंस में काफ़ी सारा पानी भी है। तो एक काम कर सकते हैं ना, ओशियंस का पानी ला करके हम एग्रीकल्चरल लैंड तक सप्लाई कर देते हैं। लेकिन हमें ये भी पता है कि ओशियंस जो होते हैं, ओशन वाटर काफ़ी ज़्यादा मरीन होता है। मरीन यानी कि सॉल्ट कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा हो जाएगा। अब जब आप इस हाई सेलिनिटी वाले यानी कि हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन वाले वाटर को एग्रीकल्चरल लैंड तक लेके जाओगे और क्रॉप प्लांट्स को दोगे तो क्रॉप प्लांट्स सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि इतना ज़्यादा सॉल्ट कंसंट्रेशन प्लांट्स अब्जॉर्ब ही नहीं कर पाएंगे। सॉल्ट को रिक्वायर, प्लांट को रिक्वायरमेंट होती ही नहीं है इतने सारे सॉल्ट कंसंट्रेशन की। तो क्या होगा, नेचुरली आप जैसे ही हाई सेलिनिटी वाला, हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन वाला पानी लेकर के आओगे क्रॉप प्लांट्स तक, क्रॉप प्लांट्स क्या हो जाएंगी, डेड हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि इतना ज़्यादा सॉल्ट कंसंट्रेशन वो अब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगी। तो क्या हुआ, तो जो मेजर रिजर्वायर था, वाटर रिजर्वायर था हमारे अर्थ पे, ओशन, वहां से पानी नहीं आ पाया। ये एक मेजर रिस्ट्रिक्शन है इरिगेशन की। क्यों? क्योंकि सभी वाटर रिजर्वायर से पानी हम लेके नहीं आ पाते। हॉट वाटर स्ट्रीम्स जो होती हैं, वहाँ हम बोलते हैं कि पानी का टेम्परेचर इतना ज़्यादा होता है कि वैसा का वैसा पानी अगर एग्रीकल्चरल लैंड पर लेकर आ गए क्रॉप प्लांट्स तक, तो क्रॉप प्लांट्स तो बिल्कुल मर ही जाएंगे। क्यों? इतने हाई टेम्परेचर की उनको आदत नहीं होती है। तो ये हुई एक मेजर रिस्ट्रिक्शन। यानी कि हम बोल सकते हैं कि जब एग्रीकल्चरल लैंड में इरिगेशन की बात आती है तो हमारे पास सिर्फ एक ही सोर्स रह जाता है, वो होता है fresh water sources. Fresh water resources, सिर्फ यही ऐसे सोर्सेज हैं जहां से हम इरिगेशन के लिए पानी ऑब्टेन कर सकते हैं। इनमें से भी दो कॉमनली यूज किए जाते हैं, एक होता है रिवर्स और एक है ground water. Most commonly use होने वाले जो फ्रेश वाटर रिजर्वायर्स हैं वो कौन से हैं? रिवर्स हैं और हमारे ग्राउंड वाटर हैं। इनके अलावा भी कुछ फ्रेश वाटर सोर्सेज होते हैं जहां से वाटर ऑब्टेन किया जा सकता है इरिगेशन के लिए, लेकिन चीफली हम इन्हीं दोनों फ्रेश वाटर रिसोर्सेज को यूज कर सकते हैं। फ्रेश वाटर रिसोर्सेज को यूज क्यों कर रहे हैं? क्योंकि एक मेजर रिस्ट्रिक्शन है प्लांट्स के साथ कि हाई कॉन्सेंट्रेशन जो वाटर होता है जैसे कि ओशंस वगैरह का पानी, वो हम यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि प्लांट्स इतनी ज़्यादा एक्सट्रीम कॉन्सेंट्रेशन को अब्जॉर्ब नहीं कर सकते हैं। इतना क्लियर है? तो मेजर रिस्ट्रिक्शन क्या है कि फ्रेश वाटर रिसोर्सेज से ही इरिगेशन का पानी लाना है, और वो कौन से दो मेन फ्रेश वाटर रिसोर्सेज होते हैं? ग्राउंड वाटर्स एंड रिवर्स। इतना क्लियर है आपको? अब फर्स्ट मेथड देखते हैं इरिगेशन का, जो कि है वेल्स, कुएं। ऑब्वियस सी बात है, कुएं कहाँ प्रेजेंट होते हैं? जहां पे एक्सप्लॉइटेबल ग्राउंड वाटर प्रेजेंट होता है। एक्सप्लॉइटेबल का मतलब क्या होता है? एक ऐसा सोर्स जिसको आप खर्च कर सकते हो और वो रीप्लेनिश भी होता जाता है, मतलब कि वो एग्जॉस्ट नहीं होगा। मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि वो कभी नहीं होगा, कई बार ऐसी स्टेज आती है जहाँ पे ग्राउंड वाटर भी एग्जॉस्ट हो जाता है। क्यों हो जाता है? जब ओवर एक्सप्लॉइटेशन हो जाता है, जब ज़रूरत से ज़्यादा, उसकी कैपेसिटी से ज़्यादा किसी भी चीज़ को आप यूज़ करोगे तो वो कभी ना कभी तो वो चीज़ ख़त्म हो ही जाएगी। सिमिलरली ग्राउंड वाटर के साथ भी होता है। ग्राउंड वाटर जहाँ पे एक्सप्लॉइटेबल होता है वहाँ पे जो कुएं हैं, वेल्स हैं, वहाँ पे कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं। अब कुएं भी दो टाइप के होते हैं, एक हम बात करते हैं किसकी, डग वेल की, और एक है ट्यूबवेल। और हम ये भी बोल सकते हैं कि ट्यूबवेल डग वेल का ही एक एडवांस्ड फॉर्म होता है। सबसे पहले तो कुएं कहाँ प्रेजेंट होंगे? जहां पे एक्सप्लॉइटेबल ग्राउंड वाटर प्रेजेंट होगा। ऐसा एरिया जहां पे ग्राउंड वाटर हम एक्सप्लॉइट भी कर सकते हैं, खर्च भी कर सकते हैं और वो रीप्लेनिश भी हो जाएगा, कंप्लीटली एग्जॉस्ट नहीं होगा जहां पे ग्राउंड वाटर, वहीं पे कुएं कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं। और इसके अलावा वाटर बियरिंग स्ट्रेटा, इसको आप लिख लीजिएगा वाटर बियरिंग स्ट्रेटा। हमें पता है कि अर्थ की डिफरेंट लेयर्स होती हैं, इन डिफरेंट लेयर्स में वाटर भी प्रेजेंट होता है। जब हम ग्राउंड वाटर की बात करें तो ग्राउंड वाटर है क्या? अर्थ की जो डिफरेंट लेयर्स होती हैं उन एक में लेयर में प्रेजेंट होता है ग्राउंड वाटर, ठीक है ना, पानी प्रेजेंट होता है और ग्राउंड में प्रेजेंट है, नीचे प्रेजेंट है, इसलिए इसको हम कहते हैं ग्राउंड वाटर। तो अर्थ की ऐसी लेयर जहां पे वाटर प्रेजेंट होता है, वाटर बेयर करता है, उसी को हम क्या कहते हैं, वाटर बेयरिंग स्ट्रेटा। और वहीं पे जो डिफरेंट टाइप के वेल्स होते हैं, चाहे वो डग वेल हो चाहे वो ट्यूब वेल हो, वहां पे कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं। बेसिकली जो डग वेल होता है वो ग्राउंड वाटर का जो ग्राउंड वाटर टेबल जो होती है उसके नीचे बनाए जाते हैं। बेसिकली डग वेल जो है ना छोटे छोटे गड्ढों के समान होते हैं, छोटे नहीं बड़े भी हो सकते हैं, गड्ढों के समान होते हैं। और ये कहाँ बनते हैं? ग्राउंड वाटर टेबल के नीचे बनाए जाते हैं, ठीक है। क्या होगा, ग्राउंड वाटर से ये धीरे धीरे भरते जाते हैं और इनमें जब पानी आ जाता है फिर इसको ऊपर जो है ऑब्टेन कर लिया जाता है। इतना क्लियर है? वहीं अगर हम बात करते हैं ट्यूबवेल की, ट्यूबवेल क्या होता है? ट्यूबवेल में हम बोलते हैं कि एडवांस फॉर्म है। अब यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी मोटर पंप्स का यूज कर सकते हैं वाटर के अपटेक के लिए। इसीलिए हम बोलते हैं जब हम इलेक्ट्रिसिटी का यूज कर रहे हैं, पंप्स वगैरह का, मोटर पंप्स वगैरह का यूज कर रहे हैं, तो हम अर्थ की डीपर लेयर में भी जा सकते हैं। तो ट्यूबवेल्स क्या होते हैं? ट्यूबवेल्स एडवांस फॉर्म होते हैं डगवेल्स का, जहाँ पे हम बोलते हैं कि मोटर पंप्स वगैरह का यूज किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी का यूज किया जाता है वाटर को लिफ्ट करने के लिए, है ना। और इसीलिए ट्यूबवेल डग वेल से ज्यादा डीप होते हैं, डीपर लेयर तक चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पे इलेक्ट्रिसिटी है वाटर को पंप करने के लिए। इतना क्लियर है? तो हमने क्या पढ़ा? फर्स्ट मीन हमने देखा वेल्स, जो कि कहाँ प्रेजेंट होता है, कहाँ पे कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं, जहाँ पे कि एक्सप्लॉइटेबल ग्राउंड वाटर प्रेजेंट होता है, प्लस अर्थ की जो वाटर बेयरिंग स्ट्रेटा होता है, अर्थ की ऐसी लेयर जहाँ पे वाटर प्रेजेंट है वहां पे ये बनाए जाते हैं। दो टाइप के होते हैं, dug well and tubewell. Dug well हम बोलते हैं कि छोटे छोटे पिट्स होते हैं, गड्ढों के समान होते हैं, और कहाँ बनाए जाते हैं? ग्राउंड वाटर टेबल के नीचे इनका बेस प्रेजेंट होता है। ग्राउंड वाटर से ये धीरे धीरे भरते जाते हैं और जब इनमें पानी आ जाता है तो पानी को लिफ्ट कर लिया जाता है, ऑब्टेन कर लिया जाता है। वहीं ट्यूबवेल की अगर हम बात करें तो ये एडवांस फॉर्म होते हैं डगवेल के, जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी मोटर पंप्स का यूज करके अर्थ की जो डीपर लेयर है वहां से पानी को पंप कर सकते हैं, लिफ्ट कर सकते हैं। इतना क्लियर है? तो फर्स्ट मीन आपको समझ में आ गया वेल्स। सेकेंड पे हम जाएंगे कैनाल्स। कैनाल्स क्या होते हैं? जैसे कि हमने बात करी है कि फ्रेश वाटर रिजर्वायर्स ही इरिगेशन पर्पस के लिए यूज हो सकते हैं। तो कैनाल्स क्या होते हैं? कैनाल्स एक ऐसा इरिगेशन सिस्टम होता है जहां पे एक या एक से ज्यादा water reservoir, fresh water reservoir, most commonly rivers का यूज किया जाता है कैनाल सिस्टम में। वहां से क्या होता है कि एक मेन कैनाल निकलती है, ठीक है, ये रिवर है, यहाँ से क्या निकलेगी, एक मेन कैनाल निकलेगी और इस कैनाल में क्या प्रेजेंट होगा, रेन वाटर प्रेजेंट होगा। और ये मेजर कैनाल क्या करेगी, अलग अलग छोटी छोटी कैनाल्स में जाकर के डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगी। इन्हें हम क्या कहते हैं, डिस्ट्रीब्यूटरीज कहते हैं। फर्दर ये जो बड़ी बड़ी डिस्ट्रीब्यूटरीज हैं ये और छोटी डिस्ट्रीब्यूटरीज में डिवाइड होती जाएंगी और अल्टीमेटली हम बोलेंगे कि एग्रीकल्चरल लैंड को ये कैनाल्स वाटर सप्लाई करेंगी। बेसिकली कैनाल सिस्टम जो होता है वो एक नेटवर्क बना देता है। एक बड़ी कैनाल, उससे फिर छोटी छोटी कई सारी कैनाल्स निकली, उनसे भी छोटी छोटी कैनाल्स निकली और फर्दर वो जाकर के डिस्ट्रीब्यूटरीज में कन्वर्ट हो जाएंगी और एग्रीकल्चरल लैंड को वाटर सप्लाई करेंगी। This is actually this is usually an elaborate and extensive irrigation system. काफी बड़ा सिस्टम होता है, एक नेटवर्क बना देता है। System canals receive water from one or more reservoirs और फ्रॉम रिवर्स।
The main canal is divided into branch canals having further distributaries to irrigate fields. ठीक है, एक बड़ी कैनाल निकलेगी रिवर से, फिर वो अलग-अलग, अ, फर्दर छोटी-छोटी कैनाल्स में डिवाइड हो जाएगी, ये छोटी-छोटी कैनाल और छोटी कैनाल्स में डिवाइड होती जाएँगी, डिस्ट्रीब्यूटरीज बनाती जाएँगी और यही डिस्ट्रीब्यूटरीज जाकर के एग्रीकल्चरल लैंड को वाटर सप्लाई करेगी। इतना क्लियर है। कई बार ऐसा होता है कि कैनाल सिस्टम जो है वो इतना अच्छा होता नहीं है, ठीक है। In the areas where canal flow is insufficient or irregular due to inadequate reservoir release, the lift system, या हम बोल सकते हैं कि river lift system is more rational. जब कैनाल सिस्टम इनएडिक्वेट होता है या वाटर रिजर्वायर का जो रिलीज है वो इनसफिशिएंट होता है, उस टाइम पे क्या यूज किया जाता है? रिवर लिफ्ट सिस्टम यूज किया जाता है। यहाँ पे क्या होता है, डायरेक्टली रिवर से पानी लिफ्ट कर लिया जाता है और एग्रीकल्चरल लैंड को प्रोवाइड कर दिया जाता है। कैनाल सिस्टम में हम देख रहे थे कि बहुत सारी कैनाल्स के through river water agricultural land तक जा रहा था, लेकिन कई बार क्या होता है कि इस तरह का कैनाल सिस्टम बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं होता है, इनएडिक्वेट होता है, जो वाटर रिजर्वायर रिलीज है वो इनसफिशिएंट होता है। उस टाइम पे क्या परफॉर्म करते हैं, रिवर लिफ्ट सिस्टम करते हैं, जहाँ पे डायरेक्टली जो रिवर वाटर है वहां से पानी लिफ्ट किया जाता है और एग्रीकल्चरल लैंड तक पहुंचाया जाता है। Water is directly drawn from the rivers for supplementing irrigation in areas close to rivers. इतना क्लियर है? अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ा है? वेल्स पढ़ा है, फिर हमने कैनाल सिस्टम पढ़ा, और जब कैनाल सिस्टम इनएडिक्वेट हो, इनसफिशिएंट हो, तो फिर यूज किया जाता है river lift system. Next method क्या है भाई? नेक्स्ट मेथड में हम बोलते हैं कि टैंक्स, टैंक्स बनाए जाते हैं। जैसे कि हमारे घरों में भी कई बार आपने देखा होगा कि ओवरहेड टैंक होता है या ग्राउंड लेवल के नीचे टैंक्स होते हैं। ये टैंक्स करते क्या हैं? पानी स्टोर करते हैं, है ना। बोरवेल होती है हमारे घर में, बोरवेल से ओवरहेड टैंक तक, जैसे कि ये घर है और ये हमारी बोरवेल है। बोरवेल क्या करती है, जो ग्राउंड वाटर है उसको क्या करेगी, अ, उसका अपटेक करेगी, लिफ्ट करेगी और कहाँ पहुंचाएगी, घरों के ऊपर जो ओवरहेड टैंक लगे होते हैं, इस ओवरहेड टैंक में पाइप के थ्रू क्या करती है बोरवेल्स, पानी लिफ्ट करती हैं, है ना। तो टैंक का क्या काम होता है, टैंक का काम होता है पानी को स्टोर करना। इसी तरह के टैंक्स इरिगेशन में भी यूज किए जाते हैं। These are small storage reservoirs which intercept, store the runoff of small catchment areas. Small catchment areas की जो, अ, बहता हुआ पानी होता है, रन ऑफ वाटर होता है, उसको पकड़ेगा और उसको स्टोर कर लेगा, ठीक है। इसे हम कहते हैं टैंक सिस्टम।
और ये इरिगेशन के लिए यूज होता है। जैसे कि हमारे घरों में जो बोरवेल्स प्रेजेंट होती हैं वो ग्राउंड वाटर को लिफ्ट करके कहाँ पहुंचाती हैं, ओवरहेड टैंक तक। ओवरहेड टैंक क्या करता है, पानी स्टोर करता है और वेरियस पाइपलाइंस के थ्रू फिर घर में पानी की सप्लाई होती है। उसी तरह से जो कैचमेंट एरियाज का जो रन ऑफ वाटर होता है उनको ये टैंक्स क्या करती हैं, उनको पकड़ती हैं और उनको स्टोर कर लेती हैं और यही टैंक का पानी फिर खेतों में यूज किया जाता है इरिगेशन पर्पस के लिए, राइट। अब नेक्स्ट मीन्स क्या है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग। भाई रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो है एक हॉट टॉपिक आ चुका है, बन चुका है हमारे लिए। क्यों? क्योंकि you know pollution इतना ज़्यादा हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग और इतनी सारी चीज़ें चल रही हैं एक साथ हमारे बायोस्फीयर में, जिसकी वजह से काफ़ी सारी जो हमने साइकिल पढ़ी है, वाटर साइकिल पढ़ी है, वो सब डिस्टर्ब होती जा रही हैं। जितनी एवरेज रेनफॉल होनी चाहिए उतनी नहीं होती है। तो क्या होगा, ड्रॉट तो आएंगे ही, सूखा तो पड़ेगा ही। उसको प्रिवेंट करने के लिए एक बहुत अच्छा मेथड है रेन वाटर हार्वेस्टिंग। कई बार ऐसा होता है कि लगातार दो तीन साल तक, एक पर्टिकुलर एरिया की मैं बात कर रही हूँ, लगातार दो तीन साल तक खूब अच्छी बारिश हुई और फिर आगे आने वाले पाँच छः सालों में बिल्कुल बारिश नहीं हुई। तो क्या किया जाता है, जो पहले तीन चार साल में जो अच्छी बारिश हुई है उस बारिश के पानी को क्या कर लो, स्टोर कर लो। तो आगे आने वाले सालों में जब बारिश कम हो रही है या नहीं हो रही है तो उस पानी को तब आप यूज कर सकते हो। इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड होता है rain water harvesting. Rain water harvesting को आजकल सजेस्ट किया जाता है कि लोग अपने घरों में भी करें। अकेले इरिगेशन या एग्रीकल्चरल लैंड तक ही जो है ना ये लिमिटेड ना रहे, लोग घरों में भी रेन वाटर हार्वेस्टिंग करें। क्या किया जाता है कि जैसे घर की जो छतें होती हैं, छतों पे बहुत सारा पानी जो है जब बारिश होती है वो स्टोर हो जाता है। और कई बार आपने देखा होगा कि एक ड्रेनेज पाइप लगा होता है, जितना भी छत पे पानी आ रहा है वो पूरा का पूरा नीचे बह जाता है। तो भाई बात क्या है, बात यह है कि उस रन ऑफ वाटर को स्टोर करना है। तो क्या किया जाता है, जो छत से पानी वाटर जो पाइप है वो नीचे लेके आ रहा है, उस पानी को बिल्डिंग से हटा रहा है, छत से हटा रहा है, उस पाइप को क्या करते हैं भाई, उसको ग्राउंड के नीचे डाल देते हैं। जिससे क्या होगा कि छत में जो भी पानी होगा, छत से जो भी पानी आ रहा होगा वो नीचे चला जाएगा ग्राउंड में, और ग्राउंड वाटर जो है वो उसका उसका लेवल बढ़ जाएगा, ग्राउंड वाटर टेबल इंक्रीज हो जाएगी। कंसेप्ट इतना सा ही है कि बारिश का पानी जो आ रहा है घर की छतों पे वो वेस्ट ना हो, यूं ही उसको सड़कों पे ना बहाया जाए, उसका पाइप जो है आप डाल लो ग्राउंड के नीचे, ताकि जो भी पानी छत पे इकट्ठा हो रहा हो वो नीचे आ जाए, ग्राउंड के नीचे आ जाए और ग्राउंड वाटर का लेवल बढ़ जाए। ठीक है, इरिगेशन भी, इरिगेशन पर्पस में भी कुछ ऐसा ही होता है। Fresh initiatives for increasing the water available for agriculture includes rain water harvesting and watershed management.
ठीक है, क्या होगा, छतों से पानी ऐसा जो है बड़े बड़े टैंक्स बनाकर भी किया जाता है। टैंक के ऊपर जो उसका जो सरफेस होगा वहां पे रेन वाटर कलेक्ट होगा, उस रेन वाटर को फर्दर क्या किया जाता है, नीचे ग्राउंड पे ही एक टैंक बनाया जाता है, उस टैंक में पानी डाल दिया जाता है और फिर धीरे से उसको पंप कर लिया जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो टैंक्स बने हैं ग्राउंड के नीचे, ये ग्राउंड वाटर का लेवल बढ़ा रहे हैं और हमें पता है कि ग्राउंड वाटर को लिफ्ट करने के लिए, पंप करने के लिए हम ट्यूबवेल्स बनाते हैं, डग वेल्स बनाते हैं। ठीक है, तो हमने क्या किया, इरिगेशन पर्पस के लिए रेन वाटर को कलेक्ट किया, ग्राउंड के नीचे टैंक बनाया, उसमें स्टोर किया और ये वाटर कहाँ जाएगा, फिर ग्राउंड वाटर के साथ मिक्स हो जाएगा, उसका लेवल बढ़ा देगा। इसके अलावा स्मॉल चेक डैम्स भी बनाए जाते हैं। ठीक है, स्मॉल चेक डैम्स भी बनाए जाते हैं। मुद्दा क्या होता है, कई बार हमने देखा है कि बारिश इतनी तेज हुई कि सॉइल इरोजन हो गया, यानी कि बारिश अपने साथ जो ह्यूमस है, जो अपर मोस्ट लेयर होती है सॉइल की, उसको बहा करके ले गई। तो क्या हुआ, सॉइल इनफर्टाइल हो गई, उसका ह्यूमन ह्यूमस कंटेंट चला गया। तो इस तरह के छोटे छोटे चेक डैम्स बनाए जाते हैं, जिसके कारण क्या है कि जो भी बारिश का पानी है उसको एक जगह इकट्ठा कर लें। वाटर हार्वेस्टिंग में हम ग्राउंड के नीचे स्टोर कर रहे थे, लेकिन जब हम बात करते हैं चेक डैम्स की, तो उनको ग्राउंड के नीचे स्टोर नहीं किया जाता है, ऊपर ग्राउंड पर ही जो है ना स्टोर किया जाता है उस रेन वाटर को। इससे क्या होगा कि जो फ्लो होता है रेन वाटर का, उसकी इंटेंसिटी थोड़ी कम हो जाएगी, सॉइल इरोजन और फ्लड्स जैसे केसेस देखने को, इंसिडेंट्स देखने को नहीं मिलते हैं, राइट। तो छोटे छोटे चेक डैम्स बना करके और रेन वाटर हार्वेस्टिंग परफॉर्म करके इरिगेशन प्रैक्टिसेस को हम इम्प्रूव कर सकते हैं, राइट। तो अभी तक इस वीडियो में हमने क्या क्या देखा उसको हम करते हैं जल्दी से एक रिविजन। सबसे पहले हमने स्टार्ट किया था वेल्स के साथ। तो भाई जहां पे एक्सप्लॉइटेबल रेन वाटर प्रेजेंट होगा वहां पे वेल्स डेवलप किए जाते हैं, कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं। दो टाइप के होते हैं, dug wells and tube wells. Dug wells हम बोलते हैं, अच्छा ये डेवलप, ये कहाँ कंस्ट्रक्ट करते हैं, जो वाटर बियरिंग स्ट्रेटा होता है अर्थ का, वहां पे ये बनाए जाते हैं, राइट। इसके अलावा डगवेल्स के लिए हम बोलते हैं कि जो ग्राउंड वाटर टेबल होती है उसके नीचे डगवेल्स का बेस होता है। इसी ग्राउंड वाटर से धीरे धीरे जो डगवेल है पिट्स के समान होता है, गड्ढों के समान होता है, ग्राउंड वाटर से धीरे धीरे भरता जाता है और ऊपर से हम पानी उसका लेते जाते हैं। ट्यूबवेल क्या है, इसके एडवांस्ड फॉर्म है, इलेक्ट्रिक मोटर पंप्स वगैरह यूज किए जाते हैं, जिसकी वजह से पानी जो इसकी जो ट्यूब्स होती हैं वो अर्थ की डीपर लेयर में भी पेनिट्रेट कर सकती हैं और वहां से भी वाटर अब्जॉर्ब कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसका जो अपटेक है वो ईजी हो गया है इलेक्ट्रिसिटी से। इतना क्लियर है आप सबको। नेक्स्ट क्या था? नेक्स्ट था कैनाल्स। तो यहाँ पे काफ़ी बड़ा नेटवर्क बन जाता है।
जो रिवर्स होती है वहाँ से एक मेजर कैनाल निकलती है। ये मेजर कैनाल फर्दर छोटी छोटी कैनाल्स में डिस्ट्रीब्यूट होंगी। ये छोटी कैनाल्स फर्दर और छोटी कैनाल्स में डिवाइड होती जाएंगी और डिस्ट्रीब्यूटरीज फॉर्म करेंगी और यही डिस्ट्रीब्यूटरीज एग्रीकल्चरल लैंड में जाकर के वाटर सप्लाई करेंगे। तो एक काफ़ी बड़ा एक्सटेंसिव नेटवर्क होता है कैनाल्स का, राइट। कई बार ऐसा होता है कि जो कैनाल नेटवर्क बना है वो इनएडिक्वेट होता है या जो नेचुरल जो फ्रेश वाटर रिजर्वायर है उसकी रिलीज इनसफिशिएंट होती है। तो उस केस में क्या परफॉर्म किया जाता है? रिवर लिफ्ट सिस्टम परफॉर्म किया जाता है, जहाँ पे हम बोलते हैं कि डायरेक्ट नदियों का पानी एग्रीकल्चरल लैंड तक पहुंचाया जाता है। इसके अलावा टैंक्स, टैंक्स क्या करते हैं? पानी को स्टोर करने का काम करते हैं। जो कैचमेंट एरियाज में जो रन ऑफ वाटर होता है उसको पकड़ेंगे, स्टोर करेंगे और इसी स्टोर स्टोर्ड पानी को फिर एग्रीकल्चरल लैंड तक पहुंचाया जाता है। नेक्स्ट क्या है? रेन वाटर हार्वेस्टिंग। तो इसमें हम बोलते हैं कि भाई छतों पे जो पानी आता है, बारिश का पानी आता है, उसको ग्राउंड में नीचे बने एक टैंक में जाकर के स्टोर कर दो पाइप के थ्रू, और यही जो टैंक है ये ग्राउंड वाटर के साथ जाकर के मिक्स हो जाएगा और ग्राउंड वाटर का सरफेस जो लेवल है वो बढ़ जाएगा। स्मॉल चेक डैम्स बनाए जाते हैं बारिश के पानी को रोकने के लिए। इससे क्या होगा, दो चीज़ें होंगी, एक तो जो रेन वाटर के फ्लो की जो इंटेंसिटी होगी वो कम हो जाएगी, सॉइल इरोजन, फ्लड्स जैसे इंसिडेंट्स देखने को नहीं मिलेंगे, राइट। और क्या होगा, इरिगेशन के लिए भी पानी स्टोर हो जाएगा, राइट। तो ये कुछ तरीके हैं जिससे कि इरिगेशन परफॉर्म हो सकता है। तो इसी के साथ हमने अपना जो सेकेंड कंस्टिट्यूएंट था क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट का, वो भी हमने कंप्लीट कर लिया था। प्रीवियस वीडियोस में हमने बात करी थी मैन्योर्स और फर्टिलाइजर्स की, यानी कि न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट की, फर्स्ट कंस्टिट्यूएंट की। इस वीडियो में हमने सेकंड कंस्टिट्यूएंट जो है उसका इरिगेशन वो भी कर लिया है कंप्लीट। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करते हैं थर्ड कंस्टिट्यूएंट की, जो कि है cropping pattern. कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में जरूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के सभी नोट्स आपको अवेलेबल है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं थर्ड टाइप का cropping pattern जो कि है क्रॉप रोटेशन। प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी कि cropping pattern क्या होता है और दो टाइप के हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा था मिक्स्ड क्रॉपिंग और मिक्स्ड क्रॉपिंग को ही हमने इम्प्रूव बन कर दिया तो वो बन गया इंटरक्रॉपिंग। आज हम बात करते हैं एक और टाइप के cropping pattern की जो कि है crop rotation. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक क्रॉप रोटेशन के साथ। भाई जब हम बात कर रहे हैं मिक्स्ड क्रॉपिंग की और इंटरक्रॉपिंग की, तो फार्मर्स ने ये आइडिया तो बहुत अच्छा लगाया कि एक साथ दो तीन टाइप की क्रॉप को कल्टीवेट करेंगे तो फायदा ही फायदा होगा, मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी हो जाएगी। प्लस हम बोलते हैं कि जो क्रॉप्स के जो फेलियर का जो चांसेस है, जो रिस्क है, वो भी काफ़ी हद तक हम बोलते हैं कि रिड्यूस हो जाएंगे। लेकिन क्या होगा, जितने जल्दी जल्दी आप किसी पर्टिकुलर लैंड पे क्रॉप ग्रो करोगे कंटिन्यूसली लगातार, अगर इरिगेशन सप्लाई बहुत अच्छी है तो फार्मर्स पूरे साल जो है क्रॉप कल्टीवेशन कर सकते हैं, और अगर उतनी अच्छी नहीं भी है तो कम से कम साल के छः महीने सिक्स मंथ्स में तो वो कल्टीवेशन कर ही लेंगे मिनिमम, है ना। तो क्या होगा, जब आप कंटिन्यूसली सेम एग्रीकल्चरल लैंड पे कंटिन्यूसली क्रॉप्स को कल्टीवेट करोगे तो एक ऐसी स्टेज आएगी जहाँ पे सॉइल में जो न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हैं वो डिप्लीट होते जाएंगे, खर्च होते जाएंगे, है ना। प्लस हम बोलते हैं कि डिसीजेस और जो अलग अलग तरह के इंसेक्ट और पेस्ट प्लांट्स पे अटैक करते हैं उनके केसेस, उनके इंसिडेंसेस भी बढ़ते जाएंगे। तो मिक्स क्रॉपिंग और इंटरक्रॉपिंग में अलग अलग क्रॉप्स को साथ में ग्रो करने का जो आइडिया था वो तो बहुत अच्छा था, लेकिन मेजर ड्रॉबैक क्या था कि न्यूट्रिएंट्स डिप्लीट हो रहे थे सॉइल से, प्लस हम बोलते हैं कि बहुत सारे डिसीजेस और पेस्ट अटैक के केसेस, इंसिडेंसेस बढ़ रहे थे। अब ये जो दो ड्रॉबैक्स हैं इनको ओवरकम करने के लिए आया cropping pattern. cropping pattern में क्या बोला, the growing of different crops on a piece of land in a pre-planned succession. Pre-planned word को कर लो हाईलाइट क्योंकि की पॉइंट है ये क्रॉप रोटेशन की डेफिनेशन का, is known as crop rotation. क्या करना है, दो टाइप, दो ये जो डिफरेंट टाइप के क्रॉप्स कल्टीवेट कर रहे थे सेम पीस ऑफ लैंड में, वो आइडिया तो बेस्ट है, उसको हम चेंज नहीं करेंगे, लेकिन वो करेंगे कैसे, प्री प्लान्ड सक्सेशन में, सोच समझ के एक के बाद एक। सक्सेशन का मतलब क्या होता है, एक के बाद एक करना, ठीक है। तो सोचा समझा हुआ सक्सेशन में एक के बाद एक अलग अलग क्रॉप्स को कल्टीवेट करेंगे, ठीक है। Depending upon the duration, crop rotation is done for different crops combination. Crop rotation का, कल्टीवेशन का ड्यूरेशन कितना होने वाला है, एक साल, दो साल या तीन साल, उसके बेसिस पे जो अलग अलग क्रॉप्स के हम कॉम्बिनेशन बनाते हैं, पेयर बनाते हैं, वो वेरी करेंगे। If crop rotation is done properly then two और three crops can be grown in a year with good harvest. अगर प्रॉपरली करी गई है क्रॉप रोटेशन तो एक साल में दो या तीन क्रॉप्स अच्छी हार्वेस्ट के साथ कल्टीवेट फार्मर्स कर पाएंगे। इतना क्लियर है आप सबको? Next point, continuous cropping in the same fields of land many years result in depletion of nutrients. ऐसा नहीं है कि एक साल में जो है ना न्यूट्रिएंट्स सारे डिप्लीट हो गए, क्योंकि फार्मर्स फर्टिलाइजर्स और मैन्योर्स वगैरह तो ऐड कर ही रहे हैं कंटिन्यूसली। कई सालों तक अगर लगातार क्रॉपिंग करी गई है, कल्टीवेशन किया गया है, तो न्यूट्रिएंट लॉस तो होगा ही होगा। Mostly legumes are included in crop rotation to increase the soil fertility. अब जैसे हमने बताया था कि प्री प्लान्ड सक्सेशन में करना है, एक के बाद एक ग्रो करना है आपको, ठीक है। जैसे कि आप ये प्रीवियस एक इमेज देखिए, क्या हो रहा है यहाँ पे, पूरा जो एग्रीकल्चरल लैंड है उसको टोटल छह पाँच एरिया, पाँच सेक्शंस में डिवाइड किया गया है। यहाँ पे भी same agricultural piece of land पे अलग अलग क्रॉप्स कल्टीवेट किए जा रहे हैं, है ना, लेकिन थोड़ा सा पैटर्न चेंज हो गया है। पैटर्न क्या हो गया है, अब अलग अलग सेक्शंस में ये सभी क्रॉप्स ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। और ये जो सेक्शन है ना, ये इंटरचेंज हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल वीट अभी अगर ए सेक्शन में ग्रो कर रहा है तो नेक्स्ट टाइम ये ग्रो करेगा बी सेक्शन में। इस तरह से ये चेंज होता जाएगा, राइट। सबसे पहले हम क्या करते हैं क्रॉप रोटेशन में, क्योंकि हमें सॉइल की फर्टिलिटी इंप्रूव करनी है, क्योंकि कंटिन्यूस कई सालों तक अगर कल्टीवेशन करेंगे तो सॉइल फर्टिलिटी कम हो जाएगी। इसके लिए सबसे ज़रूरी क्या होता है, लेग्यूम्स को यूज़ करना, ठीक है। लेग्यूम्स बोले जाते हैं, हम ऑलरेडी नाइट्रोजन साइकिल में पढ़ चुके हैं कि लेग्यूम्स क्या करते हैं, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर देते हैं नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स में, क्योंकि इनके पास प्रेजेंट होते हैं नाइट्रो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया। इतना क्लियर है आपको? तो ये क्या करेंगे, नाइट्रोजन को उनके ऑक्साइड्स में कन्वर्ट कर देंगे, जिसकी हेल्प से नाइट्रोजन को जो प्लांट्स हैं वो अब्जॉर्ब कर लेंगे, और एक बार अब्जॉर्ब कर लिया तो फिर उनसे प्रोटीन्स भी बन जाएँगे, और वो प्रोटीन चेन हर्बीवोर्स और कार्निवोर्स तक जो है चलेगी, राइट। तो क्या किया, लेग्यूम्स क्या करते हैं, किसी ना किसी तरह से अपने नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया की हेल्प से सॉइल को फर्टाइल बनाते हैं। तो जब भी हम बात करते हैं क्रॉप रोटेशन की, तो हमेशा क्या होता है कि लेग्यूम्स को, ठीक है, लेग्यूम्स को 100% कल्टीवेट कराया जाता ही है। क्यों? क्योंकि ये सॉइल्स की फर्टिलिटी बढ़ा देते हैं। क्या किया है, same agricultural piece of land में अलग अलग सेक्शंस में डिवाइड करा गया है, हर एक सेक्शन में अलग अलग क्रॉप यहाँ पे कल्टीवेट की जा रही है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, रोटेशन में कल्टीवेशन किया जाता है। कैसे समझते हैं इस रोटेशन को, इधर देखिए, ये एक आपको दूसरी इमेज दिख रही है जहाँ पे देखो, यहाँ पे तीन साल का चल रहा है क्रॉप रोटेशन, ठीक है। यहाँ पे हमने बोला ईयर वन, फर्स्ट ईयर में क्या हो रहा है, सबसे पहले आपने बेड वन में क्या उगाया था, टमाटो। बेड टू में क्या किया, लेग्यूम। लेग्यूम हमने बोला कि क्रॉप रोटेशन में 100% इंक्लूड करते हैं क्योंकि ये सॉइल को फर्टाइल बनाते हैं। फिर बेड थ्री में आपने क्या किया, कैरेट को ग्रो किया। Bed one, bed two, bed three क्या है, जो अलग अलग सेक्शंस हमने डिवाइड करे हैं ना एग्रीकल्चरल लैंड के, ये वो हैं। इसके बाद में फर्स्ट ईयर में आपने इस तरह से आपको कुछ cropping pattern रहा, सेकेंड ईयर में ये cropping pattern चेंज हो गया। अब क्या हुआ, बेड वन में जहाँ पे अभी टमाटो ग्रो हो रहा था वहाँ पे अब ग्रो होगा कैरेट। फिर जहाँ पे लेग्यूम, क्योंकि लेग्यूम ने क्या कर दिया, सॉइल को फर्टाइल कर दिया, तो बेड टू हो गया क्या, फर्टाइल। तो अब इसके बाद में यहाँ पे क्या आ जाएगा, टमाटो आ जाएगा, क्योंकि टमाटो में हम बोलते हैं कि हाई मेंटेनेंस चाहिए होती है, तो हमेशा लेग्यूम का बेसिकली हम यूज कब करते हैं, पहले करते हैं जब लेग्यूम के बाद में हाई मेंटेनेंस क्रॉप जैसे कि वीट, राइस वगैरह, मेज वगैरह हो गया, जिनको मेंटेनेंस की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, न्यूट्रिएंट्स की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, उनको हम लेग्यूम्स के बाद प्लांट करते हैं। लेग्यूम ने बेड टू को बना दिया फर्टाइल, अब वहाँ पे आ गया टमाटो। अब कहाँ चला गया लेग्यूम? बेड थ्री में चला गया। बेड थ्री में क्या करेगा वो? वहाँ की सॉइल फर्टाइल करेगा। ये हो गया सेकेंड ईयर का पैटर्न। थर्ड ईयर का पैटर्न क्या हुआ? थर्ड ईयर में हम बोलते हैं कि अब लेग्यूम ने बेड थ्री को मेंटेन कर दिया, सॉइल को फर्टाइल बना दिया, अब वहां पे टमाटो शिफ्ट कर जाएगा। और अभी तक उसने बेड वन को फर्टाइल नहीं किया था, तो बेड वन में आ गया लेग्यूम, बेड टू में आ गया कैरेट और बेड थ्री में टमाटो तो आ ही गया है। तो शिफ्ट होता जा रहा है हर एक साल में, है ना। पहले साल में bed one, bed two, bed three ने अल, में अलग अलग क्रॉप्स ने जगह ली थी, बेड टू में पोजीशंस चेंज हो गई, शिफ्ट हो गई, बेड थ्री में फिर से चेंज हो गई। बेसिकली मुद्दा क्या है कि जो लेग्यूम है उसने तीन साल हमने क्रॉपिंग करी है, कल्टीवेशन किया है, और तीनों साल में उसने जो तीन हमने अलग अलग सेक्शंस और बेड बनाए थे एग्रीकल्चरल लैंड के, उन तीनों सेक्शंस को उसने हर साल जाकर के क्या किया है, फर्टाइल बनाया है, ठीक है, सॉइल को फर्टाइल बनाया, जिसके कारण क्या हो रहा है, उस फर्टाइल सॉइल पे उसके ऊपर कोई हाई मेंटेनेंस क्रॉप हम कल्टीवेट कर पा रहे हैं। इतना क्लियर है आपको? इसी को हम कहते हैं क्या, crop rotation. Thus dependence on fertilizers decreases, क्योंकि हमें पता है कि बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर्स तो यूज़ कर नहीं सकते हैं क्योंकि उनसे सॉइल पोल्यूशन होता है, वाटर पोल्यूशन होता है। तो इससे क्या हो रहा है, लेग्यूम्स जो कि नेचुरली सॉइल को फर्टाइल बना रहे हैं, तो फर्टिलाइजर्स पे डिपेंडेंस कम होती जा रही है। This also promotes prevention from diseases and insect pests, ठीक है। Mostly legumes are included in crop rotation to increase the soil fertility, और लेग्यूम्स को ग्रो करने के बाद जो हाई मेंटेनेंस क्रॉप्स होते हैं जैसे कि वीट, राइस वगैरह, वो फिर वहाँ पे कल्टीवेट करे जा सकते हैं। इतना क्लियर है? तो यही है हमारा क्रॉप रोटेशन। क्रॉप रोटेशन में अभी तक हमने जो जो पढ़ा है उसका हम करते हैं एक क्विक रिकैप। हमने देखा कि भाई मिक्स्ड और इंटरक्रॉपिंग से बहुत अच्छा आइडिया था क्रॉप्स को साथ में कल्टीवेट करने का, लेकिन मेजर ड्रॉबैक ये आ रहे थे कि न्यूट्रिएंट डिप्लीट हो रहे थे, और हम बोलते हैं कि डिसीज और इंसेक्ट के अटैक का जो चांसेस है, जो रिस्क है, वो भी काफ़ी बढ़ रहा था। उसको ओवरकम करने के लिए आया cropping crop rotation. Crop rotation में हमने बोला कि यहाँ पे भी दो या दो से ज़्यादा क्रॉप्स को एक साथ कल्टीवेट किया जाता है, लेकिन प्री प्लान्ड सक्सेशन में एक के बाद एक करा जाता है, ठीक है। फिर हम बोलते हैं कि कि ड्यूरेशन क्या होने वाला है कल्टीवेशन का, उसके बेसिस पे अलग-अलग क्रॉप्स के जो कॉम्बिनेशन है वो बनाए जाते हैं। Next, if crop rotation is done properly, अगर प्रॉपरली किया गया है तो एक साल में दो या तीन क्रॉप्स अच्छी हार्वेस्ट के साथ कल्टीवेट किए जा सकते हैं। इसमें क्या होता है, क्रॉप रोटेशन में सबसे पहले तो लेग्यूम लिया जाता है, लेग्यूम को लिया ही जाता है, क्यों? क्योंकि लेग्यूम्स क्या करते हैं, नेचुरली सॉइल को फर्टिलाइज करते हैं। एक बार आपने किसी एक सेक्शन में एग्रीकल्चर लैंड के लेग्यूम ग्रो कर दिया, उसके बाद में आप कोई हाई मेंटेनेंस वाला क्रॉप प्लांट लगा सकते हो, जैसे कि वीट हो गया, राइस हो गया, मेज हो गया, एक्सेट्रा, ठीक है। फिर इसके बाद में आ, हमने बोला कि इससे क्या होगा, फर्टिलाइजर्स पे के ऊपर हमारी जो डिपेंडेंस होगी वो कम हो जाएगी, क्योंकि नेचुरली लेग्यूम्स हैं सॉइल को फर्टिलाइ फर्टाइल करने के लिए। और इसकी हेल्प से हम बोलते हैं कि डिसीज और इन इंसेक्ट का जो आ, उनसे भी हमें प्रिवेंशन मिलेगी, जो अटैक होगा उनसे प्रिवेंशन मिलेगी। एग्जाम्पल हमने लिया था क्रॉप रोटेशन का, तीन साल हम कल्टीवेशन कर रहे हैं, year one, year two, year three. Year one में हमने देखा था कि लेग्यूम जो है बेड टू को फर्टाइल कर रहा था। सेकेंड ईयर में क्या हुआ, बेड टू पे आ गया टमाटो और वो शिफ्ट हो गया नेक्स्ट बेड पे। और थर्ड ईयर में क्या हुआ, फिर से वो शिफ्ट हो गया दूसरे बेड पे, थर्ड बेड पे, और उसकी जगह आ गया टमाटो। इस तरह से क्या हो रहा है, सभी बेड्स को जो लेग्यूम प्लांट है वो तीन साल में फर्टाइल कर रहा है। इतना क्लियर है? तो इसी के साथ हमारा जो थर्ड कंस्टिट्यूएंट है क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट का, वो होता है फिनिश। हमने सबसे पहले स्टार्ट किया था न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट के साथ, जिसमें हमने मैन्योर्स और फर्टिलाइजर्स का सिग्निफिकेंस देखा था। फिर हमने पढ़ा था इरिगेशन। इरिगेशन में हमने देखा था कि किस तरह से अलग अलग मीन्स से जो नेचुरल वाटर रिजर्वायर हैं, या अगर हम बोलें कि पर्टिकुलरली जो फ्रेश वाटर रिजर्वायर्स है वहाँ से पानी एग्रीकल्चरल लैंड तक सप्लाई हो रहा था। इसके बाद में आया cropping pattern. cropping pattern भी हमने तीन टाइप के देखे हैं, mixed, intercropping and crop rotation. इन सबसे क्या हो रहा है, जो क्रॉप का जो प्रोडक्शन है, कल्टीवेशन का जो प्रोडक्शन है वो इम्प्रूव हो रहा है, मैनेज हो रहा है। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा जो सेकेंड जो सेकेंड एक्टिविटी है क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट की, वो भी हमने कर ली है कवर। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे थर्ड मैनेजमेंट प्रैक्टिस की, जो हम पूरा जिस एम के साथ चल रहे हैं कि हमें इंक्रीजिंग पॉपुलेशन की इंक्रीजिंग एवर इंक्रीजिंग डिमांड को फुलफिल करने के लिए यील्ड बना बढ़ानी है, प्रोडक्शन बढ़ानी है, उसका थर्ड मेजर ये जो एम है पूरा, उसकी थर्ड मेजर ऑब्जेक्टिव या एक्टिविटी क्या होगी, ये हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं सेकेंड टाइप की cropping pattern जो कि है इंटरक्रॉपिंग। प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी मिक्स्ड क्रॉपिंग की, अब हम पढ़ेंगे एक और टाइप की cropping pattern जो कि है intercropping. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक इंटरक्रॉपिंग के साथ। अब भाई इंटरक्रॉपिंग क्या है, क्या ये मिक्स्ड क्रॉपिंग से सिमिलर है? So the answer is yes, mixed cropping से ये काफ़ी हद तक सिमिलर है। इनफैक्ट ये मिक्स्ड क्रॉपिंग की भी एक एडवांस्ड फॉर्म है। क्यों? इसमें कई तरह की एडवांसमेंट देखने को मिलती है। हम ये बोल सकते हैं कि किसी तरह से क्रॉप फेलियर के रिस्क को रिड्यूस करने के लिए, मिनिमाइज करने के लिए जो फार्मर्स हैं उन्हें जो है ना एक आइडिया लगाया था, क्यों ना एक साथ दो टाइप की क्रॉप्स को कल्टीवेट किया जाए।
उनका ये आइडिया हो गया सक्सेसफुल, है ना। तो उनने सोचा कि हाँ ये आइडिया सही है, एक साथ दो टाइप की क्रॉप्स को हमने कल्टीवेट किया जिससे कि क्रॉप फेलियर का रिस्क हमने कई हद तक मिनिमाइज कर लिया। अब उनने क्या सोचा कि इसी को हमें अब इम्प्रूव करना है। तो इसी के साथ हम बोलते हैं कि जो मिक्स क्रॉपिंग है वो एक इम्प्रूव्ड या एडवांस्ड फॉर्म होती है, इंटरक्रॉपिंग एक इम्प्रूव्ड या एक एडवांस फॉर्म होती है मिक्स्ड क्रॉपिंग। यानी कि मिक्स्ड फार्मिंग में आपने क्या किया है, मिक्स्ड क्रॉपिंग में आपने इंप्रूवमेंट करी है और इंप्रूवमेंट से ही बना है क्या, इंटरक्रॉपिंग। अब इसमें क्या होता है, इसमें भी दो या दो से ज़्यादा क्रॉप्स को साइमल्टेनियसली ग्रो किया जाता है सेम फील्ड में, लेकिन एक डेफिनेट पैटर्न में। जैसा कि मैंने आपको बोला कि आपको इंटरक्रॉपिंग में काफ़ी सारे एडवांसमेंट मिलने वाले हैं, इसीलिए हमने बोला कि ये एडवांस एडवांस्ड फॉर्म है मिक्स क्रॉपिंग का। ठीक है, अभी तक हमने बात करी थी मिक्स क्रॉपिंग में कि उसमें भी दो या दो से ज़्यादा क्रॉप्स को हम साइमल्टेनियसली ग्रो कर रहे थे, लेकिन हमने कभी भी पैटर्न को मेंशन नहीं किया। लेकिन इंटरक्रॉपिंग में हम बोलते हैं कि भाई डेफिनेट पैटर्न में होता है। डेफिनेट पैटर्न कैसा होगा, one is to one, one is to two, one is to three and so on. यानी कि वन इज टू वन का मतलब क्या है पैटर्न का, कि एक लेयर रहेगी, मतलब डिफरेंट रोज में क्रॉप को कल्टीवेट किया जाता है। एक रो रहेगी मेन क्रॉप की, ठीक है, और दूसरी रो उसके अगल बगल हो सकती है दूसरी क्रॉप की, इंटरक्रॉप की। फिर दूसरा पैटर्न क्या है, एक रो रहेगी, मेन रो रहेगी आपके मेजर क्रॉप की और दो लेयर हो सकती है इंटरक्रॉप की। तो इस तरह से डिफरेंट रोज में क्रॉप्स को कल्टीवेट किया जाता है, दो या दो से ज़्यादा क्रॉप्स को। वहीं जब हमने मिक्स क्रॉपिंग देखी थी तो वहाँ पे हमने बोला था कि साइमल्टेनियसली ग्रो तो कर रहे हैं लेकिन कोई डेफिनेट पैटर्न नहीं था, इस तरह का रेशियो हमने वहाँ पे नहीं पढ़ा था। ऐसा क्यों हो रहा था, क्योंकि सोइंग के टाइम पे, मिक्स क्रॉपिंग के टाइम पे क्या हुआ कि फार्मर्स ने सीड्स को मिला दिया एक साथ। जैसे कि हमने वीट और ग्राम का एग्जाम्पल लिया था, तो वीट और ग्राम दोनों के बीजों को, सीड्स को मिला दिया और इसके बाद में सोइंग प्रोसेस करी। लेकिन इंटरक्रॉपिंग में उनको लगा कि एक काम करते हैं, अब अलग-अलग, जैसे कि वीट के जो सीड्स हैं उनको अलग रखते हैं और जो ग्राम है उनके सीड्स अलग रखते हैं। तो अलग-अलग सीड्स उनने रखे बिफोर सोइंग और इसके बाद में सोइंग करी, ठीक है, बुआई करी, जिसके कारण क्या हुआ, डिफरेंट रोज में, अलग-अलग रोज में, अलग-अलग रेशियो में वो क्रॉप्स को कल्टीवेट कर पाए। तो ये फर्स्ट टाइप की एडवांसमेंट हो गई। फर्स्ट इंप्रूवमेंट उनने क्या दिखाया कि सोइंग के पहले सीड्स को मिक्स नहीं किया, इससे क्या हुआ, डिफरेंट क्रॉप्स को डिफरेंट रेशियोज में कल्टीवेट कर पाए, डेफिनेट रोज में कल्टीवेशन हो पाया, राइट। अब क्या है, increases productivity per unit area. देखो मिक्स क्रॉपिंग में हमने बोला था कि आ, सबसे पहले तो क्रॉप फेलियर के रिड्यूस का जो रिस्क है उसको कम करना था। तो मिक्स्ड क्रॉपिंग का, जो मिक्स्ड क्रॉपिंग थी उसका मेन एम ऑब्जेक्टिव क्या था, किसी तरह से क्रॉप्स को, फसल को बर्बाद होने से बचाना है। अब उनने क्या लगाया दिमाग कि हाँ मिक्स्ड क्रॉपिंग करने से किसी तरह से फसल तो बच गई बर्बाद होने से। अब क्या उनने बोला कि अब हमें मैक्सिमम बेनिफिट चाहिए है, अब हमें यील्ड भी बढ़ानी है। तो जो इंटरक्रॉपिंग है उसमें सेकेंड एडवांसमेंट क्या हुई कि इसका ऑब्जेक्टिव थोड़ा चेंज हो गया। अभी तक फार्मर्स बात कर रहे थे कि किसी तरह से फसल बर्बाद ना हो, तो अब जब उनने मिक्स क्रॉपिंग को सक्सेसफुल बना लिया, जब उन्होंने इंटरक्रॉपिंग को इनोवेट किया तो उन्होंने क्या बोला, अब इसका ऑब्जेक्टिव, इसका एम थोड़ा सा चेंज करते हैं, क्रॉप्स तो अब फेल नहीं हो रही है, अब क्या करना है, अब हमें प्रोडक्टिविटी पर यूनिट एरिया बढ़ाना है। ऑब्वियस सी बात है, एग्रीकल्चरल लैंड का जो एरिया है वो हम बढ़ा नहीं रहे हैं, सेम पीस ऑफ लैंड पे ही अलग अलग टाइप्स की क्रॉप्स को कल्टीवेट कर रहे हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो रही है। जैसे कि हमने इरिगेशन पढ़ा था, second constituent of crop production management का, उसमें हमने देखा था कि इरिगेशन से एक किसान through out the year cultivation कर सकता है क्रॉप्स की। लेकिन कई बार क्या होता है कि इरिगेशन सप्लाई भी उतनी सफिशिएंट नहीं होती, इनएडिक्वेट होती है। कैसे? नदियों से पानी ले रहे हैं, अगर नदियां ही सूख जाएंगी तो फिर पानी कहाँ से आएगा, कैसे इरिगेशन हो जाएगा, हो पाएगा, है ना। तो क्या होता है, इरिगेशन भी इनएडिक्वेट होता है। मानो एक पर्टिकुलर एरिया है, वहाँ पे हमने देखा कि साल में जब बारिश होती है दो महीने, तो दो महीने वहाँ पे जो है ना पानी की अवेलेबिलिटी होती है। आपने इरिगेशन किया, इरिगेशन से क्या हुआ, चार महीने पानी और रह गया, तो टोटल हो गए सिक्स मंथ्स। सिक्स मंथ्स तक एक पर्टिकुलर रीजन में पानी की अवेलेबिलिटी है, है ना, यानी कि सिक्स मंथ्स तक फार्मर वहाँ पे कल्टीवेशन कर सकते हैं। अब अगर एक ही टाइप की क्रॉप का कल्टीवेशन किया तो क्या होगा, प्रोडक्टिविटी जितनी क्रॉप, अगर उसने फर्टिलाइजर वगैरह डाले होंगे, एडवांस टेक्निक्स वगैरह यूज़ करी होगी, प्रॉपर टेक केयर करी होगी, तो प्रोडक्टिविटी तो अच्छी होगी, लेकिन क्या होगा, बहुत ज़्यादा बेनिफिट उसको नहीं मिलने वाला। अगर इन छः महीनों में उसने एक क्रॉप के साथ दूसरी क्रॉप को भी, अगर गेहूं की खेती कर रहा है उसके साथ में अगर आ, मक्के की भी खेती साथ में कर ली तो क्या होगा, गेहूं का भी प्रोडक्शन होगा, साथ साथ में मक्के का भी प्रोडक्शन होगा, तो बेनिफिट हो गया डबल, है ना। तो क्या होता है, इरिगेशन सप्लाई जब आ, बहुत सारे रीजन्स में इनएडिक्वेट होती है तो वहाँ पे जो इंटरक्रॉपिंग है हमारी वो बहुत एडवांटेजेस होती है। इससे क्या होता है, प्रोडक्टिविटी पर यूनिट एरिया क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। सेम पीस ऑफ लैंड में आपने गेहूं का भी प्रोडक्शन कर लिया और मेज का भी प्रोडक्शन कर लिया, मक्के का भी कर लिया। इतना क्लियर है आपको? अब a few rows of one crop alternate with a few rows of second crop. For example, जो हमने मिक्स क्रॉपिंग में पेयर बनाए थे अलग अलग क्रॉप्स के, उन पेयर्स को हम इंटरक्रॉपिंग में भी यूज कर सकते हैं। इसके अलावा सोयाबीन प्लस मेज, ठीक है, बाजरा जिसे हम कहते हैं मिलेट है ये, और लोबिया, कॉमनली उसे हम कहते हैं लोबिया, और उसका नाम क्या है एक्चुअली में काउपी। तो इनके भी पेयर्स को हम इंटरक्रॉपिंग में यूज कर सकते हैं। तो फर्स्ट एडवांसमेंट क्या हुई थी? फर्स्ट एडवांसमेंट हुई थी कि यहाँ पे क्रॉप्स को एक डेफिनेट पैटर्न में रोज में अरेंज कर रहे थे, कल्टीवेट कर रहे थे। दूसरे एडवांसमेंट क्या हुई? एम बदल गया। एम क्या हो गया? प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है पर यूनिट एरिया। और क्या एडवांसमेंट होते हैं इंटरक्रॉपिंग में? अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब दो टाइप के क्रॉप्स को आप साइमल्टेनियसली ग्रो कर रहे हो तो वो क्रॉप्स ऐसी रैंडमली आप किसी क्रॉप को चूज नहीं कर सकते हो, पेयर नहीं बना सकते हो। ऐसी क्रॉप्स लेना है जो कि आपस में कम्पीट ना करें न्यूट्रिएंट्स वगैरह के लिए, है ना। या फिर हम बोल सकते हैं कि जो अलग अलग क्रॉप्स हमने ली हैं उनकी न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स भी अलग अलग हो। न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स अलग अलग होंगी। फॉर एग्जाम्पल दो टाइप की हमने क्रॉप ली है, क्रॉप ए और क्रॉप बी, ठीक है। क्रॉप ए को कैल्शियम की रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है, और जो क्रॉप बी है उसको किस न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है? फॉर एग्जाम्पल सोडियम की। तो ए को चाहिए है ज़्यादा कैल्शियम और बी को चाहिए है ज़्यादा पोटेशियम। तो ये अपनी अलग अलग जो न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट है उसके बेसिस से न्यूट्रिएंट्स का अब्जॉर्प्शन करेंगे। तो क्या होगा, इस तरह से ये लोग कम्पीट नहीं करेंगे, है ना, एक दूसरे के लिए। इसकी रिक्वायरमेंट अलग है, इसकी अलग है। इसको सॉइल से कैल्शियम ज़्यादा चाहिए तो कैल्शियम लेगा, पोटेशियम को डिस्टर्ब नहीं करेगा। क्रॉप बी को पोटेशियम ज़्यादा चाहिए है तो ये कैल्शियम का कंसंट्रेशन दूसरी वाली क्रॉप के लिए डिस्टर्ब नहीं करेगा। तो हमने क्या देखा कि ऐसी क्रॉप्स लेनी है जिनकी न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स हो अलग अलग, ताकि वो एक दूसरे को कम्पीट ना करें, और इस तरह से जो भी न्यूट्रिएंट्स अवेलेबल हैं सॉइल में उनका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन होगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे एक और एग्जाम्पल मैं लेती हूँ, मेरे पास है, है एक क्रॉप ए और दूसरी है बी, दोनों को कैल्शियम बहुत ज़्यादा चाहिए है, है ना। तो क्या होगा, सबसे पहले तो ये एक दूसरे के साथ कम्पीट करेंगी, प्लस सॉइल में और भी तो अलग अलग तरह के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, उनको तो ज़्यादा अब्जॉर्ब करने वाला है ही नहीं। क्या होगा, कैल्शियम की ही, कैल्शियम का अब्जॉर्प्शन करते जाएंगे, कैल्शियम की ही कमी होती जाएगी, बाकी जो न्यूट्रिएंट्स हैं उनका यूटिलाइजेशन कुछ नहीं होने वाला। तो ऐसी क्रॉप्स लेनी है जो कि एक दूसरे से न्यूट्रिएंट्स सनलाइट वाटर के लिए कम्पीट ना करें। ऐसा कैसे हो सकता है जब उन क्रॉप्स की न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट ही अलग अलग होगी। इससे क्या होगा, जो भी न्यूट्रिएंट सॉइल में प्रेजेंट है, अवेलेबल है, उनका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन हो जाएगा। इतना क्लियर है। ये हो गई थर्ड तरह की एडवांसमेंट। अब फोर्थ क्या है, हमें पता है कि अलग-अलग रिक्वायरमेंट्स वाले, न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट वाले हम, अ, क्रॉप्स ले रहे हैं। हमें पता है कि फार्मर्स फर्टिलाइजर्स भी यूज़ करते हैं और हर्बिसाइड्स वगैरह भी यूज़ करते हैं। फर्टिलाइजर्स क्यों यूज़ करेंगे? सॉइल को फर्टाइल बनाने के लिए, जो भी न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स है क्रॉप प्लांट्स की उनको फुलफिल करने के लिए। और हर्बिसाइड्स क्यों करते हैं? जो भी पेस्ट वगैरह, अ, उन पे आकर के अटैक कर रहे हैं क्रॉप प्लांट्स पे, उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए, ताकि कोई इन्फेक्शन या डिसीज ना हो। हमने बोला क्रॉप, अ, क्रॉप प्लांट ए है, क्रॉप प्लांट बी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने बोला फॉर एग्जाम्पल इसकी रिक्वायरमेंट क्या थी, ए, कैल, अ, क्रॉप ए की कैल्शियम और इसकी थी पोटेशियम, ठीक है। हमने बोला कि हमें पता है कि फ-, अ, क्रॉप प्लांट ए को कैल्शियम ज़्यादा चाहिए, तो इसके लिए हम कौन सा फर्टिलाइजर डालेंगे जिसमें कैल्शियम कंटेंट ज़्यादा होगा, और बी को पोटेशियम ज़्यादा चाहिए है तो इसमें फर्टिलाइजर हम कौन सा डालेंगे जिसमें, अ, पोटेशियम ज़्यादा होगा। क्योंकि हमने सोइंग के टाइम पे सीड्स की मिक्सिंग नहीं करी थी, इसलिए हमारे जो क्रॉप प्लांट्स हैं वो अलग-अलग रोज में कल्टीवेट हमने किए हैं। तो अब जब फर्टिलाइजर्स डालने होंगे तो हमें पता है कि हमारी क्रॉप ए कहाँ है, क्रॉप बी कहाँ है, क्रॉप ए की रिक्वायरमेंट क्या है, क्रॉप बी की रिक्वायरमेंट क्या है, उसके बेसिस पे हम अलग-अलग टाइप के फर्टिलाइजर्स डाल देंगे और हमें पता भी है कि कहाँ हमें किस टाइप का फर्टिलाइजर डालना है। तो ये भी हो गई एक तरह की एडवांसमेंट। प्लस हमने बोला कि अलग-अलग क्रॉप पे अलग-अलग पैथोजन आकर के, अ, उनको इन्फेक्ट करते हैं, उनको अटैक करते हैं, ठीक है। जरूरी सपोज ये एक क्रॉप है, इस पे आकर के किसी बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया प्रोन है, इस पे सबसे पहले आकर के बैक्टीरिया डिस्ट्रॉय करता है क्रॉप ए प्लांट पे। और वही है हमारे पास क्रॉप बी प्लांट जिस पे हम बोलते हैं कि आकर के अटैक करता है वायरस। अब जब पेस्टिसाइड्स और हर्बिसाइड्स डालने की बारी आएगी तो आपको पता है कि आपकी क्रॉप ए और क्रॉप बी कहाँ ग्रो कर रही है। क्रॉप ए पे आपने बोला बैक्टीरिया सबसे पहले आकर अटैक करेगा, तो आपने पेस्टिसाइड्स या हर्बिसाइड्स भी उसी की तरह के डाल दिए। और आपको पता है कि क्रॉप बी पे कौन सा, अ, पैथोजन आकर अटैक कर रहा है, वायरस कर रहा है, तो आपने पेस्टिसाइड्स या हर्बिसाइड भी उसी तरह के डाले किस पे, क्रॉप बी प्लांट पे, ठीक है। तो फर्दर आप देख रहे हो कि इंप्रूवमेंट दिखती ही जा रही है। यही चीजें हैं मिक्स, अ, इंटरक्रॉपिंग में, ठीक है। पूरी हमने इंटरक्रॉपिंग डिस्कस कर ली है। अब जो लिखा है वो हम पढ़ लेते हैं एक बार। Intercropping is growing two और more crop simultaneously on the same field, uh, same field in a definite patterns. Rows में होता है one ratio two, one ratio three इस रेशियो में। फिर increases productivity per unit area, aim change हो गया। फिर इसके बाद में, अ, जो एग्जाम्पल्स हमने लिए थे, अ, इंटरक्रॉपिंग में, वही हम मिक्स क्रॉपिंग में भी ले सकते हैं। इसके अलावा बाजरा, काउपी, मेज और सोयाबीन भी ले सकते हैं। The crops are selected such that their nutrient requirements are different. These, this ensures maximum utilization of the nutrients supplied and also prevents pests and diseases from spreading to all the plants belonging to one crop in a field. This way, both crops can give better returns. ठीक है, अच्छा, अब एक और मेन चीज़ है, हमने अलग-अलग तरह की क्रॉप ग्रो करी हैं और हमने ये भी पढ़ा है कि अलग-अलग क्रॉप प्लांट्स का मैच्योरेशन पीरियड अलग होता है। मैच्योरेशन पीरियड मतलब क्या, एक सर्टेन ग्रोथ के बाद हार्वेस्टिंग के लिए जब वो रेडी हो जाती हैं, सोइंग से लेकर के हार्वेस्टिंग तक का जो पीरियड होता है उसे हम कहते हैं मैच्योरेशन पीरियड। अब हमने अलग-अलग क्रॉप को ग्रो किया है, कल्टीवेट किया है सेम पीस ऑफ लैंड में, उनका मैच्योरेशन पीरियड क्या है, अलग-अलग है, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे कि क्रॉप ए और क्रॉप बी का एग्जाम्पल हमने लिया था, क्रॉप ए का मैच्योरेशन पीरियड है कम, वो दो महीने में ही पक गई, उसकी हार्वेस्टिंग आपने कर ली। बी चार महीने में पकती है, उसकी हार्वेस्टिंग आपने दो महीने और बाद और कर ली। यानी कि अलग-अलग ग्रो करने से, डेफिनेट पैटर्न में ग्रो करने से क्या होगा, हार्वेस्टिंग ईजी हो जाएगी, क्योंकि सभी क्रॉप, अ, प्लांट्स जो होती है उनका मैच्योरेशन पीरियड अलग-अलग होता है, ठीक है। तो आपने क्या किया, हार्वेस्टिंग आपने अलग-अलग टाइम पे कर ली, इजी हो गई हार्वेस्टिंग। प्लस आपने बोला क्या कि हार्वेस्टिंग के बाद जब आप उसको बेचने जाओगे, है ना, तो उनका मार्केटिंग और कंज्यूमिंग पीरियड भी होगा क्या, अलग-अलग, अलग-अलग टाइम पे आप उनकी मार्केटिंग कर पाओगे और लोग भी उसको अलग-अलग, अ, तरह से कंज्यूम कर पाएंगे, ठीक है। तो ये और एडवांसमेंट इंप्रूवमेंट हो गया। मिक्स क्रॉपिंग में क्या होता था कि एक साथ ग्रो कर रहे थे, जिसकी वजह से, अ, जो हार्वेस्टिंग और जो थ्रेशिंग होती है ना वो काफ़ी डिफिकल्ट हो जाती है, लेकिन यहाँ पे चीज़ें आसान हो गई हैं और यहाँ पे हम बोलते हैं कि the produce of each crop can be marketed and consumed separately. इतना क्लियर है आपको? सिंस द सीड, इसको आप कर लो मैच्योरिटी, ठीक है। Since the seed maturity periods of these crops vary, the different crops can be harvested and threshold threshed separated, ठीक है। इतना क्लियर है आपको? तो इस वीडियो में हमने पूरी बात कर ली है इंटरक्रॉपिंग की और हमने देखा है कि इंटरक्रॉपिंग मिक्स्ड क्रॉपिंग से कितनी ज़्यादा एडवांस्ड है और इम्प्रूव्ड है, राइट। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करते हैं, एक करेंगे एक और टाइप की, अ, cropping pattern की, ठीक है। इस वीडियो के लिए इतना ही। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं थर्ड टाइप का cropping pattern जो कि है क्रॉप रोटेशन। प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी कि cropping pattern क्या होता है और दो टाइप के हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा था मिक्स्ड क्रॉपिंग और मिक्स्ड क्रॉपिंग को ही हमने इम्प्रूव बन कर दिया तो वो बन गया इंटरक्रॉपिंग। आज हम बात करते हैं एक और टाइप के cropping pattern की जो कि है crop rotation. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक क्रॉप रोटेशन के साथ। भाई जब हम बात कर रहे हैं मिक्स्ड क्रॉपिंग की और इंटरक्रॉपिंग की, तो फार्मर्स ने ये आइडिया तो बहुत अच्छा लगाया कि एक साथ दो तीन टाइप की क्रॉप को कल्टीवेट करेंगे तो फ़ायदा ही फ़ायदा होगा, मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी हो जाएगी। प्लस हम बोलते हैं कि डिस-, अ, जो, अ, क्रॉप्स के जो फेलियर का जो चांसेस है, जो रिस्क है, वो भी काफ़ी हद तक हम बोलते हैं कि रिड्यूस हो जाएंगे। लेकिन क्या होगा, जितने जल्दी जल्दी आप किसी पर्टिकुलर लैंड पे क्रॉप ग्रो करोगे कंटिन्यूसली लगातार, अगर इरिगेशन सप्लाई बहुत अच्छी है तो फार्मर्स पूरे साल जो है क्रॉप कल्टीवेशन कर सकते हैं, और अगर उतनी अच्छी नहीं भी है तो कम से कम साल के छः महीने, सिक्स मंथ्स में तो वो कल्टीवेशन कर ही लेंगे मिनिमम, है ना। तो क्या होगा, जब आप कंटिन्यूसली सेम एग्रीकल्चरल लैंड पे कंटिन्यूसली क्रॉप्स को कल्टीवेट करोगे तो एक ऐसी स्टेज आएगी जहाँ पे सॉइल में जो न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हैं वो डिप्लीट होते जाएंगे, खर्च होते जाएंगे, है ना। प्लस हम बोलते हैं कि डिसीजेस और जो अलग-अलग तरह के इंसेक्ट और पेस्ट प्लांट्स पे अटैक करते हैं उनके केसेस, उनके इंसिडेंसेस भी बढ़ते जाएंगे। तो मिक्स क्रॉपिंग और इंटरक्रॉपिंग में अलग-अलग क्रॉप्स को साथ में ग्रो करने का जो आइडिया था वो तो बहुत अच्छा था, लेकिन मेजर ड्रॉबैक क्या था कि न्यूट्रिएंट्स डिप्लीट हो रहे थे सॉइल से, प्लस हम बोलते हैं कि बहुत सारे डिसीजेस और पेस्ट अटैक के केसेस, इंसिडेंसेस बढ़ रहे थे। अब ये जो दो ड्रॉबैक्स हैं इनको ओवरकम करने के लिए आया cropping pattern. cropping pattern में क्या बोला, the growing of different crops on a piece of land in a pre-planned succession. Pre-planned word को कर लो हाईलाइट क्योंकि की पॉइंट है ये क्रॉप रोटेशन की डेफिनेशन का, is known as crop rotation. क्या करना है, दो टाइप, दो ये जो डिफरेंट टाइप के क्रॉप्स कल्टीवेट कर रहे थे सेम पीस ऑफ लैंड में, वो आइडिया तो बेस्ट है, उसको हम चेंज नहीं करेंगे, लेकिन वो करेंगे कैसे, प्री प्लान्ड सक्सेशन में, सोच समझ के एक के बाद एक। सक्सेशन का मतलब क्या होता है, एक के बाद एक करना, ठीक है। तो सोचा समझा हुआ सक्सेशन में एक के बाद एक अलग अलग क्रॉप्स को कल्टीवेट करेंगे, ठीक है। Depending upon the duration, crop rotation is done for different crops combination. Crop rotation का, कल्टीवेशन का ड्यूरेशन कितना होने वाला है, एक साल, दो साल या तीन साल, उसके बेसिस पे जो अलग अलग क्रॉप्स के हम कॉम्बिनेशन बनाते हैं, पेयर बनाते हैं, वो वेरी करेंगे। If crop rotation is done properly then two और three crops can be grown in a year with good harvest. अगर प्रॉपरली करी गई है क्रॉप रोटेशन तो एक साल में दो या तीन क्रॉप्स अच्छी हार्वेस्ट के साथ कल्टीवेट फार्मर्स कर पाएंगे। इतना क्लियर है आप सबको? Next point, continuous cropping in the same fields of land many years result in depletion of nutrients. ऐसा नहीं है कि एक साल में जो है ना न्यूट्रिएंट्स सारे डिप्लीट हो गए, क्योंकि फार्मर्स फर्टिलाइजर्स और मैन्योर्स वगैरह तो ऐड कर ही रहे हैं कंटिन्यूसली। कई सालों तक अगर लगातार क्रॉपिंग करी गई है, कल्टीवेशन किया गया है, तो न्यूट्रिएंट लॉस तो होगा ही होगा। Mostly legumes are included in crop rotation to increase the soil fertility. अब जैसे हमने बताया था कि प्री प्लान्ड सक्सेशन में करना है, एक के बाद एक ग्रो करना है आपको, ठीक है। जैसे कि आप ये प्रीवियस एक इमेज देखिए, क्या हो रहा है यहाँ पे, पूरा जो एग्रीकल्चरल लैंड है उसको टोटल छह पाँच एरिया, पाँच सेक्शंस में डिवाइड किया गया है। यहाँ पे भी same agricultural piece of land पे अलग अलग क्रॉप्स कल्टीवेट किए जा रहे हैं, है ना, लेकिन थोड़ा सा पैटर्न चेंज हो गया है। पैटर्न क्या हो गया है, अब अलग अलग सेक्शंस में ये सभी क्रॉप्स ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। और ये जो सेक्शन है ना, ये इंटरचेंज हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल वीट अभी अगर ए सेक्शन में ग्रो कर रहा है तो नेक्स्ट टाइम ये ग्रो करेगा बी सेक्शन में। इस तरह से ये चेंज होता जाएगा, राइट। सबसे पहले हम क्या करते हैं क्रॉप रोटेशन में, क्योंकि हमें सॉइल की फर्टिलिटी इंप्रूव करनी है, क्योंकि कंटिन्यूअस कई सालों तक अगर कल्टीवेशन करेंगे तो सॉइल फर्टिलिटी कम हो जाएगी। इसके लिए सबसे ज़रूरी क्या होता है, लेग्यूम्स को यूज़ करना, ठीक है। लेग्यूम्स बोले जाते हैं, हम ऑलरेडी नाइट्रोजन साइकिल में पढ़ चुके हैं कि लेग्यूम्स क्या करते हैं, एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को कन्वर्ट कर देते हैं नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स में, क्योंकि इनके पास प्रेजेंट होते हैं नाइट्रो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया। इतना क्लियर है आपको? तो ये क्या करेंगे, नाइट्रोजन को उनके ऑक्साइड्स में कन्वर्ट कर देंगे, जिसकी हेल्प से नाइट्रोजन को जो प्लांट्स हैं वो अब्जॉर्ब कर लेंगे, और एक बार अब्जॉर्ब कर लिया तो फिर उनसे प्रोटीन्स भी बन जाएँगे, और वो प्रोटीन चेन हर्बीवोर्स और कार्निवोर्स तक जो है चलेगी, राइट। तो क्या किया, लेग्यूम्स क्या करते हैं, किसी ना किसी तरह से अपने नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया की हेल्प से सॉइल को फर्टाइल बनाते हैं। तो जब भी हम बात करते हैं क्रॉप रोटेशन की, तो हमेशा क्या होता है कि लेग्यूम्स को, ठीक है, लेग्यूम्स को 100% कल्टीवेट कराया जाता ही है। क्यों? क्योंकि ये सॉइल्स की फर्टिलिटी बढ़ा देते हैं। क्या किया है, same agricultural piece of land में अलग अलग सेक्शंस में डिवाइड करा गया है, हर एक सेक्शन में अलग अलग क्रॉप यहाँ पे कल्टीवेट की जा रही है, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है, रोटेशन में कल्टीवेशन किया जाता है। कैसे समझते हैं इस रोटेशन को, इधर देखिए, ये एक आपको दूसरी इमेज दिख रही है जहाँ पे देखो, यहाँ पे तीन साल का चल रहा है क्रॉप रोटेशन, ठीक है। यहाँ पे हमने बोला ईयर वन, फर्स्ट ईयर में क्या हो रहा है, सबसे पहले आपने बेड वन में क्या उगाया था, टमाटो। बेड टू में क्या किया, लेग्यूम। लेग्यूम हमने बोला कि क्रॉप रोटेशन में 100% इंक्लूड करते हैं क्योंकि ये सॉइल को फर्टाइल बनाते हैं। फिर बेड थ्री में आपने क्या किया, कैरेट को ग्रो किया। Bed one, bed two, bed three क्या है, जो अलग अलग सेक्शंस हमने डिवाइड करे हैं ना एग्रीकल्चरल लैंड के, ये वो हैं। इसके बाद में फर्स्ट ईयर में आपने इस तरह से आपको कुछ cropping pattern रहा, सेकेंड ईयर में ये cropping pattern चेंज हो गया। अब क्या हुआ, बेड वन में जहाँ पे अभी टमाटो ग्रो हो रहा था वहां पे अब ग्रो होगा कैरेट। फिर जहाँ पे लेग्यूम, क्योंकि लेग्यूम ने क्या कर दिया, सॉइल को फर्टाइल कर दिया, तो बेड टू हो गया क्या, फर्टाइल। तो अब इसके बाद में यहाँ पे क्या आ जाएगा, टमाटो आ जाएगा, क्योंकि टमाटो में हम बोलते हैं कि हाई मेंटेनेंस चाहिए होती है। तो हमेशा लेग्यूम का बेसिकली हम यूज़ कब करते हैं, पहले करते हैं जब लेग्यूम के बाद में हाई मेंटेनेंस क्रॉप जैसे कि वीट, राइस वगैरह, मेज वगैरह हो गया, जिनको मेंटेनेंस की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, न्यूट्रिएंट्स की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, उनको हम लेग्यूम्स के बाद प्लांट करते हैं। लेग्यूम ने बेड टू को बना दिया फर्टाइल, अब वहाँ पे आ गया टमाटो। अब कहाँ चला गया लेग्यूम? बेड थ्री में चला गया। बेड थ्री में क्या करेगा वो, वहाँ की सॉइल फर्टाइल करेगा। ये हो गया सेकेंड ईयर का पैटर्न। थर्ड ईयर का पैटर्न क्या हुआ? थर्ड ईयर में हम बोलते हैं कि अब लेग्यूम ने बेड थ्री को मेंटेन कर दिया, सॉइल को फर्टाइल बना दिया, अब वहां पे टमाटो शिफ्ट कर जाएगा। और अभी तक उसने बेड वन को फर्टाइल नहीं किया था, तो बेड वन में आ गया लेग्यूम, बेड टू में आ गया कैरेट और बेड थ्री में टमाटो तो आ ही गया है। तो शिफ्ट होता जा रहा है हर एक साल में, है ना। पहले साल में bed one, bed two, bed three ने अल, में अलग अलग क्रॉप्स ने जगह ली थी, बेड टू में पोजीशंस चेंज हो गई, शिफ्ट हो गई, बेड थ्री में फिर से चेंज हो गई। बेसिकली मुद्दा क्या है कि जो लेग्यूम है उसने तीन साल हमने क्रॉपिंग करी है, कल्टीवेशन किया है, और तीनों साल में उसने जो तीन हमने अलग अलग सेक्शंस और बेड बनाए थे एग्रीकल्चरल लैंड के, उन तीनों सेक्शंस को उसने हर साल जाकर के क्या किया है, फर्टाइल बनाया है, ठीक है, सॉइल को फर्टाइल बनाया, जिसके कारण क्या हो रहा है, उस फर्टाइल सॉइल पे उसके ऊपर कोई हाई मेंटेनेंस क्रॉप हम कल्टीवेट कर पा रहे हैं। इतना क्लियर है आपको? इसी को हम कहते हैं क्या, crop rotation. Thus dependence on fertilizers decreases, क्योंकि हमें पता है कि बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर्स तो यूज़ कर नहीं सकते हैं क्योंकि उनसे सॉइल पोल्यूशन होता है, वाटर पोल्यूशन होता है। तो इससे क्या हो रहा है, लेग्यूम्स जो कि नेचुरली सॉइल को फर्टाइल बना रहे हैं, तो फर्टिलाइजर्स पे डिपेंडेंस कम होती जा रही है। This also promotes prevention from diseases and insect pests, ठीक है। Mostly legumes are included in crop rotation to increase the soil fertility, और लेग्यूम्स को ग्रो करने के बाद जो हाई मेंटेनेंस क्रॉप्स होते हैं जैसे कि वीट, राइस वगैरह, वो फिर वहाँ पे कल्टीवेट करे जा सकते हैं। इतना क्लियर है? तो यही है हमारा क्रॉप रोटेशन। क्रॉप रोटेशन में अभी तक हमने जो जो पढ़ा है उसका हम करते हैं एक क्विक रिकैप। हमने देखा कि भाई मिक्स्ड और इंटरक्रॉपिंग से बहुत अच्छा आइडिया था क्रॉप्स को साथ में कल्टीवेट करने का, लेकिन मेजर ड्रॉबैक ये आ रहे थे कि न्यूट्रिएंट डिप्लीट हो रहे थे, और हम बोलते हैं कि डिसीज और इंसेक्ट के अटैक का जो चांसेस है, जो रिस्क है, वो भी काफ़ी बढ़ रहा था। उसको ओवरकम करने के लिए आया cropping ro-, crop rotation. Crop rotation में हमने बोला कि यहाँ पे भी दो या दो से ज़्यादा क्रॉप्स को एक साथ कल्टीवेट किया जाता है, लेकिन प्री प्लान्ड सक्सेशन में एक के बाद एक करा जाता है, ठीक है। फिर हम बोलते हैं कि, कि ड्यूरेशन क्या होने वाला है कल्टीवेशन का, उसके बेसिस पे अलग-अलग क्रॉप्स के जो कॉम्बिनेशन है वो बनाए जाते हैं। Next, if crop rotation is done properly, अगर प्रॉपरली किया गया है तो एक साल में दो या तीन क्रॉप्स अच्छी हार्वेस्ट के साथ कल्टीवेट किए जा सकते हैं। इसमें क्या होता है, क्रॉप रोटेशन में सबसे पहले तो लेग्यूम लिया जाता है, लेग्यूम को लिया ही जाता है। क्यों? क्योंकि लेग्यूम्स क्या करते हैं, नेचुरली सॉइल को फर्टिलाइज करते हैं। एक बार आपने किसी एक सेक्शन में एग्रीकल्चर लैंड के लेग्यूम ग्रो कर दिया, उसके बाद में आप कोई हाई मेंटेनेंस वाला क्रॉप प्लांट लगा सकते हो, जैसे कि वीट हो गया, राइस हो गया, मेज हो गया, एक्सेट्रा। ठीक है, फिर इसके बाद में आ, हमने बोला कि इससे क्या होगा, फर्टिलाइजर्स पे के ऊपर हमारी जो डिपेंडेंस होगी वो कम हो जाएगी, क्योंकि नेचुरली लेग्यूम्स हैं सॉइल को फर्टिलाइ फर्टाइल करने के लिए। और इसकी हेल्प से हम बोलते हैं कि डिसीज और इन इंसेक्ट का जो आ, उनसे भी हमें प्रिवेंशन मिलेगी, जो अटैक होगा उनसे प्रिवेंशन मिलेगी। एग्जाम्पल हमने लिया था क्रॉप रोटेशन का, तीन साल हम कल्टीवेशन कर रहे हैं, year one, year two, year three. Year one में हमने देखा था कि लेग्यूम जो है बेड टू को फर्टाइल कर रहा था। सेकेंड ईयर में क्या हुआ, बेड टू पे आ गया टमाटो और वो शिफ्ट हो गया नेक्स्ट बेड पे। और थर्ड ईयर में क्या हुआ, फिर से वो शिफ्ट हो गया दूसरे बेड पे, थर्ड बेड पे, और उसकी जगह आ गया टमाटो। इस तरह से क्या हो रहा है, सभी बेड्स को जो लेग्यूम प्लांट है वो तीन साल में फर्टाइल कर रहा है। इतना क्लियर है? तो इसी के साथ हमारा जो थर्ड कंस्टिट्यूएंट है क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट का, वो होता है फिनिश। हमने सबसे पहले स्टार्ट किया था न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट के साथ, जिसमें हमने मैन्योर्स और फर्टिलाइजर्स का सिग्निफिकेंस देखा था। फिर हमने पढ़ा था एक इरिगेशन। इरिगेशन में हमने देखा था कि किस तरह से अलग अलग मीन्स से जो नेचुरल वाटर रिजर्वायर हैं, या अगर हम बोलें कि पर्टिकुलरली जो फ्रेश वाटर रिजर्वायर्स है, वहाँ से पानी एग्रीकल्चरल लैंड तक सप्लाई हो रहा था। इसके बाद में आया cropping pattern. cropping pattern भी हमने तीन टाइप के देखे हैं, mixed, intercropping and crop rotation. इन सबसे क्या हो रहा है, जो क्रॉप का जो प्रोडक्शन है, कल्टीवेशन का जो प्रोडक्शन है वो इम्प्रूव हो रहा है, मैनेज हो रहा है। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा जो सेकेंड जो सेकेंड एक्टिविटी है क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट की, वो भी हमने कर ली है कवर। अब नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे थर्ड मैनेजमेंट प्रैक्टिस की, जो हम पूरा जिस एम के साथ चल रहे हैं कि हमें इंक्रीजिंग पॉपुलेशन की इंक्रीजिंग एवर इंक्रीजिंग डिमांड को फुलफिल करने के लिए यील्ड बढ़ा बढ़ानी है, प्रोडक्शन बढ़ानी है, उसका थर्ड मेजर ये जो एम है पूरा, उसकी थर्ड मेजर ऑब्जेक्टिव या एक्टिविटी क्या होगी, ये हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं crop protection management. Previous videos में हमने कवर किया है क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट को, यानी कि किस तरह से क्रॉप प्रोडक्शन को मैनेज कर सकते हैं, वो हमने प्रीवियस वीडियोस में देखा।
अब हम बात करते हैं कि क्रॉप्स को प्रोटेक्ट कैसे करें, राइट? प्रोटेक्ट किससे करना है वो सब आज हम कवर करेंगे इस वीडियो में। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट के साथ। मैनेजमेंट मतलब क्या? किसी भी चीज़ को मैनेज करना। क्या मैनेज कर रहे हैं? क्रॉप प्रोटेक्शन को। प्रोटेक्शन किससे चाहिए है क्रॉप्स को? तो बहुत सारे इंसेक्ट से, पेस्ट से, डिसीजेस से, इन्फेक्शन से, प्लस वीड से। डिसीजेस पता है, इन्फेक्शंस पता है, पेस्ट पता है, इंसेक्ट्स पता है, लेकिन अब ये वीड्स क्या होते हैं? तो भाई वीड्स अनवांटेड प्लांट्स होते हैं जो कि हमारे जो डिजायरेबल क्रॉप्स हैं उनके साथ में ग्रो कर जाते हैं और ग्रो तो करेंगे ही। और हमें पता है किसी भी तरह के प्लांट को ग्रो करने के लिए न्यूट्रिएंट्स चाहिए है, सनलाइट चाहिए है, वाटर चाहिए है। तो क्या करेंगी, जो हमारी डिजायरेबल क्रॉप्स हैं जब इनके साथ ग्रो करती हैं अनवांटेड क्रॉप, अनवांटेड क्रॉप्स या फिर वीड्स के साथ, तो वो वीड्स इनडिजायरेबल क्रॉप्स के साथ कंपीट करते हैं। और हमें पता है कॉम्पिटिटर्स तो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए है। तो वीड्स इसीलिए इनको हम क्या कहते हैं, अनवांटेड प्लांट्स कहते हैं, जिनको हमने कल्टीवेट नहीं किया है, हमने ग्रो नहीं किया है, अपने आप आकर के हमारी डिजायरेबल क्रॉप के साथ ग्रो होने लगे हैं और ना सिर्फ ग्रो होने लगे हैं, उनके साथ कॉम्पीट भी करते हैं सनलाइट के लिए, वाटर के लिए और न्यूट्रिएंट्स के लिए, राइट। तो field crops are infested by a large number of weeds, insect, pests and diseases. हमें पता है कि अलग-अलग तरह के इंसेक्ट पेस्ट होते हैं और वो अलग-अलग तरह के डिसीज और इन्फेक्शंस कॉज करेंगे। तो मेजरली क्रॉप को खतरा किससे होता है? वीड्स से होता है, इंसेक्ट पेस्ट से होता है और डिसीजेस से होता है। इसके अलावा if weeds and pests are not controlled at the appropriate time, then they can damage the crops uh, so much that most of the crop is lost. अगर उनको सही टाइम पे कंट्रोल नहीं किया गया उनके इंक्रीजिंग नंबर को, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि पूरी की पूरी फसल ही बर्बाद हो जाती है। अच्छा, एक चीज़ और है, यहाँ पे हमने इंसेक्ट पेस्ट्स और डिसीजेस को अलग-अलग क्यों नाम दिया है? हम बोलते हैं कि इंसेक्ट ही तो डिसीज कॉज करते हैं, इन्फेक्शन कॉज करते हैं, तो फिर इनको हमने अलग-अलग कैटेगरीज में क्यों रखा कि भाई क्रॉप्स को खतरा है वीड से, इंसेक्ट पेस्ट से और डिसीजेस से? वो इसलिए कि कुछ इंसेक्ट पेस्ट ऐसे भी होते हैं जो कि प्लांट में किसी तरह का डिसीज कॉज नहीं करेंगे। वो क्या करेंगे, उनकी जो जैसे पत्तियां हैं, पत्तियों को खा लेंगे, जो फूल हैं उनको खा लेंगे। इससे क्या होगा, क्रॉप डैमेज हो रही है, क्रॉप में किसी तरह का डिसीज नहीं है। आप ये नहीं बोलोगे कि ये डिसीज्ड क्रॉप है, आप क्या बोलोगे, इस पे किसी पर्टिकुलर पेस्ट या इंसेक्ट का अटैक हो गया है जो कि इसकी जो भी पार्ट्स हैं क्रॉप के, चाहे वो रूट हो, चाहे वो लीव्स हो, चाहे वो फ्लावर्स हो, उनको डैमेज कर रहे हैं। इसीलिए हमने तीनों को अलग-अलग रखा है, ठीक है। बहुत सारे जैसे कि वायरस, बैक्टीरिया, ऐसे कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि इन्फेक्शंस और डिसीज कॉज करते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि पत्तियों का रंग जो है लाइट ग्रीन से डार्क ग्रीन से ब्लैक होने लगता है, उसको हम कहते हैं कि पत्तियाँ सड़ रही हैं, वो रॉटन, उस रॉटन लीव्स हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि हमें एक्चुअली वो माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म दिखेंगे नहीं, बैक्टीरिया वायरस हमको दिखेंगे नहीं, लेकिन क्या होगा, पत्तियों का शेप कैसा रहेगा, इनिशियली इंटैक्ट रहेगा, ठीक है। धीरे धीरे क्या होगा, पत्तियां जो है वो उनका कलर चेंज होता जाएगा। इसके बाद में आपने देखा है कि लीव्स में बहुत सारी वेन्स होती हैं, मिडरिब होती है, है ना, और मिडरिब के बीच में काफ़ी सारे ग्रीन कलर भी प्रेजेंट होता है। धीरे धीरे क्या होगा, जब इसमें किसी तरह का इन्फेक्शन होगा या डिसीज होगा, इन पत्तियों का सबसे पहले तो कलर चेंज हो जाएगा, ग्रीन से ब्लैक हो जाएंगी। इसके बाद में क्या होगा, कई बार ऐसा देखोगे कि सिर्फ पत्तियों का आपको मिडरिब दिखेंगी और वेन्स दिखेंगी, मतलब जो बीच में जो ग्रीन कलर होता है इनके, वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि वो डैमेज हो जाता है, सड़ने लगता है और आ, उसकी रॉटिंग होती है, रॉटिंग के कारण वो निकलता जाता है। तो आपको आ, जो लीफ है वो पत्ती जो है आपको एक सीव जैसी दिखेगी, छन्नी जैसे दिखेगी, बहुत सारे आपको एक आउटलाइन दिखेगी, मार्जिन दिखेगी लीव्स की, और उसमें वेन्स देखेंगे और मिडरिब दिखेंगी। उसमें क्या हुआ, उसमें हम बोल सकते हैं कि क्रॉप कैसी है, वो लीफ कैसी है, डिसीज है, उसमें किसी तरह का इन्फेक्शन या डैमेज डिसीज हुआ है। आप अगर हमने बोला कि एक पत्ती है, कई बार आपने देखा होगा कि कुछ पत्तियां होती हैं उनको कीड़े आकर के खा जाते हैं, ठीक है, तो उनका जो शेप है वो कुछ इस तरह का बन जाएगा, है ना, कटी हुई रहती है। ये डिसीज्ड नहीं होंगी, इनको हम बोलेंगे डैमेज लीव्स हैं। डैमेज कौन कॉज करके गया है, इंसेक्ट और पेस्ट। इसलिए हमने इन तीनों को अलग अलग रखा है कि क्रॉप प्लांट को डिसीजेस से भी खतरा है, इंसेक्ट पेस्ट से भी खतरा है जो कि उनके पार्ट्स को डैमेज करते हैं, और उनको खतरा है वीड से। इतना क्लियर है। Next point, if weeds and pest अगर आपने टाइम पे कंट्रोल नहीं किया तो कभी कभी पूरी क्रॉप ही जो है ना, जो पूरी फसल है वो ही बर्बाद हो जाती है। Weeds are unwanted plants in the cultivated field, और वो कम्पीट करते हैं जो डिजायरेबल क्रॉप्स हैं उनके साथ फूड, स्पेस और लाइट के लिए। जगह भी ले लेते हैं उनकी, लाइट भी ले लेते हैं, न्यूट्रिएंट्स और वाटर तो लेंगे ही लेंगे, क्योंकि वो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, प्लांट है, उनको भी ग्रोथ के लिए न्यूट्रिएंट्स और वाटर तो चाहिए ही है, ठीक है। वो क्या करते हैं, weeds take up the nutrients and reduce the growth of the crop, ठीक है। जो डिजायरेबल क्रॉप है उसकी जगह भी छीन लेते हैं, कम्पीट करते हैं और क्या करेंगे, उनकी ग्रोथ को भी रिड्यूस कर देते हैं। अब आपकी एनसीईआरटी में कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं वीड्स के, जैसे कि ये है ज़ैंथियम है, गोखरू जिसको हम कहते हैं, ये आपको पिक्चर दिख रही है, इस तरह का देखने को मिलता है। इसके बाद में ये है पार्थेनियम। पार्थेनियम को हम क्या कहते हैं, गाजर घास भी कहते हैं। कई बार आप देखोगे जो गार्डन वगैरह होते हैं वहाँ पे घास के साथ साथ ये जिसमें कि वाइट फूल होते हैं छोटे छोटे से, वो भी जो है ना निकल आते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, पार्थेनियम, जो कि क्या है, गाजर घास, वो क्या है, एक टाइप का वीड है। इसके अलावा हम बोलते हैं कि मोटा वगैरह, ये भी आपको कई बार कॉमनली देखने को मिलता है। इतना क्लियर है? तो ये वीड्स क्या है, अनवांटेड प्लांट्स हैं जो कि बाकी जो डिजायरेबल क्रॉप है उसके साथ उसकी ग्रोथ में कम्पीट करता है, लैंड के लिए, स्पेस के लिए, वाटर के लिए, न्यूट्रिएंट्स के लिए और सनलाइट के लिए। अब therefore removal of weeds from cultivated fields during the early stages of crop grow is essential for a good harvest. जैसे कि हमने बोला अगर सही टाइम पे उनको हटाया नहीं गया, उनकी ग्रोथ को कंट्रोल नहीं किया तो पूरी क्रॉप बर्बाद हो जाएगी, ठीक है। तो सही टाइम पे इनिशियल पीरियड में ही उन अनवांटेड प्लांट्स को, वीड्स को हटा दोगे तो ही अच्छा रहेगा। अगर वो ग्रो कर जाएंगे तो जो डिजायरेबल क्रॉप है उनके साथ तो बेवजह का कंपटीशन हो जाएगा। तो अर्ली स्टेजेस में ही उन वीड्स को हटा देना ज़रूरी होता है। Generally insect pest attack the plants in three ways. अब जो हम इंसेक्ट पेस्ट की बात कर रहे थे वो तीन तरीके से प्लांट पे अटैक करते हैं। कौन कौन से भैया? They cut the root, stem and leaf. जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कई बार आपको पत्तियों में आपको दिखेगा कि पत्तियां जो है ना इनकम्प्लीट होती हैं, टूटी हुई रहती हैं। वो कौन तोड़ता है? उनको आके तोड़ते हैं इंसेक्ट्स और पेस्ट, ठीक है। आपको यहाँ पे एक डायग्राम भी दिख रहा होगा, एक फ्लावर है, रूट्स है, उसकी स्टेम है और लीव्स हैं, और यहाँ पे आपको ब्लैक कलर के, ठीक है, ब्लैक कलर के आपको इंसेक्ट दिखेंगे, ये इस तरह के छोटे छोटे। ये क्या करते हैं, ये अलग अलग रूट्स में जाकर के डैमेज करेंगे रूट्स को, फ्लावर्स में जाकर के डैमेज करेंगे फ्लावर्स को, स्टेम में जाकर के स्टेम को डैमेज करेंगे, लीव्स में जाकर के लीव्स को डैमेज करेंगे। फिर they suck the cell sap from the various plants of the parts of the plants. अब कुछ इंसेक्ट पेस्ट ऐसे भी होते हैं जो कि प्लांट के अंदर जो सेल सेप होता है उसको जाकर के भी क्या कर लेंगे, डिस्ट्रॉय कर लेंगे, उसको सक कर लेंगे, ठीक है। अब सेल सेप नहीं रह जाएगा तो फिर सेल का क्या मतलब है, क्योंकि हमें पता है कि प्लांट में सेल सेप की क्या इंपॉर्टेंस होती है। इंसेक्ट पेस्ट ने जाकर के उसी को जाकर के सक कर लिया तो फिर कैसा सेल रह जाएगा। They bore into stems and fruits, stem और फ्रूट्स में क्या कर लेंगे, गड्ढा बना लेंगे, and they thus affect the health of the growth and reduce yields. जैसे कि हमने देखा है कि कई बार फ्रूट्स के अंदर भी इंसेक्ट uh, या पेस्ट वगैरह रहते हैं, वो क्या करते हैं, फ्रूट के अंदर घुस जाएंगे और उसकी क्वालिटी को डिग्रेड कर देंगे। ऑब्वियस सी बात है, जिसके अंदर इस तरह के वर्म्स, जिस भी फ्रूट के अंदर इस तरह के वर्म्स या इंसेक्ट निकलते हैं उसको हम कंज्यूम तो करेंगे ही नहीं। तो क्या कर दिया, uh, जो यील्ड आई क्रॉप प्लांट से उस, उसकी क्वालिटी को डिटोरिएट कर दिया, राइट। तो इंसेक्ट पेस्ट किस तरह से प्लांट पे अटैक करता है, कोई भी पॉसिबल तरीका वो नहीं छोड़ता है। रूट से अटैक कर लिया, स्टेम से कर लिया, लीव से कर दिया, अंदर चला गया और प्लांट के जो सेल सेप है उसको सक कर लिया। सेल सेप चला जाएगा तो फिर सेल कैसे एग्जिस्ट करेगा, वो भी सर्वाइव नहीं कर पाएगा, सेल डेड हो जाएगा। फिर फ्रूट्स और स्टेम में गड्ढे बना लेंगे, उसके अंदर चले जाएंगे और जो यील्ड है क्रॉप की उसको इन्फ्लुएंस करेंगे, उस पर अपना इम्पैक्ट डालेंगे, क्वालिटी डिटोरिएट कर देंगे। ठीक है, तो ये क्या है, आज इस वीडियो में हमने क्या-क्या देखा, जल्दी से करते हैं एक क्विक रिकैप। हमने देखा कि भाई हमने स्टार्ट किया है क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट। क्रॉप को प्रोटेक्शन किन-किन चीज़ों से चाहिए है, तीन चीज़ों से। एक उनको चाहिए है वीड्स से प्रोटेक्शन, दूसरा चाहिए है इंसेक्ट पेस्ट से और तीसरा चाहिए है डिसीजेस से। ठीक है, वीड्स क्या होते हैं, वीड्स वो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं जो कि डिजायरेबल क्रॉप के साथ ग्रो करने लगते हैं और उनको हमने कल्टीवेट नहीं किया होता है, नेचुरली वो आ जाते हैं और उनके साथ सॉइल के, वाटर के लिए, स्पेस के लिए, न्यूट्रिएंट्स के लिए, सनलाइट के लिए, फूड के लिए कम्पीट करते हैं। ठीक है, और हमें किसी भी तरह के कॉम्पिटिटर्स नहीं चाहिए हैं, इसलिए उनका अर्ली स्टेजेस में रिमूवल बहुत ज़रूरी होता है। अगर अर्ली स्टेजेस में नहीं किया है रिमूवल तो फिर हो सकता है कि पूरी की पूरी क्रॉप क्या हो जाए, बर्बाद हो जाए। ठीक है, इसके बाद में हमने बोला कि एनसीईआरटी में कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, ठीक है, आपके वीड्स के, जैसे कि पार्थेनियम वगैरह, इनको हमने देखा। नेक्स्ट पॉइंट हमने क्या पढ़ा कि जो इंसेक्ट पेस्ट होते हैं वो हर पॉसिबल वे से प्लांट को इन्फेक्ट करते हैं। रूट्स में आ जाएंगे, स्टेम्स के थ्रू अटैक करेंगे, लीव्स के थ्रू अटैक करेंगे। कई बार ऐसा होता है कि सेल सेप को ही वो सक कर लेते हैं, सेल सेप को सक करा तो सेल क्या हो जाएगा, डेड हो जाएगा। फिर इसके बाद में जो फ्रूट्स वगैरह होते हैं उनमें भी गड्ढा बना लेते हैं और वहाँ जाके रहने लगते हैं और न्यूट्रिएंट्स वहाँ से डिराइव करते हैं। इससे क्या होगा, जो फ्रूट आया है, जो यील्ड आई है क्रॉप से, उसकी क्वालिटी हो गई डिटोरिएट, अब उसको कोई नहीं खाने वाला। ठीक है, तो इस वीडियो हमने देखा कि किन किन चीज़ों से एक क्रॉप प्लांट को खतरा हो सकता है और उसका रिमूवल कितना ज़रूरी है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ जनरल वेज देखेंगे जो कि हमारी एनसीईआरटी ने हमें बताए हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे कि किस तरह से हम क्रॉप्स को प्रोटेक्ट कर सकें इस तरह के डिसीजेज, इन्फेक्शन, पेस्ट से और वीड से, राइट। अब कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में अपग्रेड करना है और इस टॉपिक के सभी नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट को। प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी कि भाई क्रॉप को किन किन चीज़ों से खतरा हो सकता है। अब आज हम बात करेंगे कि उन अनवांटेड चीज़ों को, इंसेक्ट्स को या वीड्स को रिमूव कैसे किया जाए, कैसे अपनी क्रॉप्स को प्रोटेक्ट किया जाए तरह तरह के इन्फेक्शंस और डिसीजेस से। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट के साथ। अब भाई हम पहले पढ़ चुके हैं कि किस तरह से हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक से और जेनेटिक मॉडिफिकेशन से हम अच्छी अच्छी वेराइटीज क्रॉप्स की ला सकते हैं, डिजायरेबल ट्रेड्स और कैरेक्टर वाली वेराइटीज हम ला सकते हैं। सवाल ये है कि किस तरह से क्रॉप्स को जो अनवांटेड चीज़ें हैं जैसे कि वीड्स हैं, इन्फेक्शंस हैं, डिसीजेस हैं, इंसेक्ट्स हैं, पेस्ट्स हैं, उनसे प्रोटेक्ट करना है। तो सबसे पहले तो हम एक ऐसी वैरायटी लेकर के आते हैं जो कि क्या हो, डिसीज रेजिस्टेंट हो, है ना। और हमें पता है कि हाइब्रिडाइजेशन से और जेनेटिक मॉडिफिकेशन से ये चीज़ पॉसिबल है। हम डिजायरेबल ट्रेट जो कि है डिसीज रेजिस्टेंस, वो ट्रेट हम किसी भी क्रॉप के अंदर डाल सकते हैं। तो सबसे पहले तो हमें क्या करना है, एक ऐसी वैरायटी लेके आनी है जो कि कैसी हो, डिसीज रेजिस्टेंट हो, ईजीली उसमें डिसीज कॉज ना हो पाए, कोई भी तरह का इंसेक्ट या पेस्ट आकर के उसको डैमेज ना कर पाए, ठीक है। तो फर्स्ट मेथड क्या है, एक अच्छी क्वालिटी की वैरायटी। वैरायटी कैसे आएगी, सीड्स के फॉर्म में आएगी, क्योंकि सीड्स ही ग्रो करके क्रॉप बनाते हैं, क्रॉप प्लांट बनाते हैं। तो अच्छी क्वालिटी के सीड्स, गुड क्वालिटी सीड्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी क्रॉप प्रोडक्शन के लिए, ठीक है। तो क्या करना है, एक अच्छी वैरायटी के सीड्स लेके आने हैं जिसमें जो कि कैसे हो, डिसीज रेजिस्टेंट हो, जिनसे जो क्रॉप निकले, क्रॉप प्लांट निकले, वो कैसा रहे, डिसीज रेजिस्टेंट है। और आज के टाइम पे वो इजीली पॉसिबल भी है। नेक्स्ट मेथड क्या है, देखो, these pathogens can be present in air and transmitted through soil, water and air. सवाल ये आता है कि पैथोजेंस आ कहाँ से रहे हैं, तो हम बोलते हैं हर कहीं होते हैं, एयर में होते हैं, लैंड में होते हैं, सॉइल में होते हैं। जैसे हम ह्यूमन बींग्स को अलग अलग तरीके से आकर के पैथोजेंस अटैक कर रहे थे। हमने देखा था कि एटमॉस्फेयर से भी, एयर से भी जो हम इनहेल करते हैं ऑक्सीजन, उसके साथ भी कुछ पैथोजेंस हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में चले जाते हैं। इसके अलावा फूड पॉइजनिंग के केसेस देखने को मिलते हैं, जब गंदे खाने, जो हमारा खाना है उसको पैथोजेंस कंटेमिनेट कर देते हैं और वो कंटेमिनेटेड खाना जब हम कंज्यूम करते हैं तो वो पैथोजेंस हमारी बॉडी में एंटर कर जाते हैं। कंटेमिनेटेड वाटर के थ्रू भी कई सारे इन्फेक्शंस, वाटर बॉर्न डिसीजेस देखने को हमें मिले थे। तो सिमिलरली जैसे हम ह्यूमन बींग्स के लिए पैथोजेंस हर जगह प्रेजेंट होते हैं, खाने में, पीने में, है ना, और आ, हम बोलते हैं कि एयर में भी प्रेजेंट होते हैं। सिमिलरली प्लांट्स के लिए भी जो पैथोजेंस हैं वो कहाँ प्रेजेंट होते हैं, सॉइल में प्रेजेंट होंगे, वाटर में प्रेजेंट होंगे और एयर में प्रेजेंट होंगे। इसके अलावा weeds, insects and diseases can be controlled by various method. First method तो हमने डिस्कस कर लिया कि एक अच्छी क्वालिटी के सीड्स लेके आओ जिनसे कैसे क्रॉप प्लांट्स निकले, डिसीज रेजिस्टेंट क्रॉप प्लांट्स निकले। One of the most commonly used method is the use of pesticides. अब देखो, जो हम बात करें ना हाइब्रिडाइजेशन की और जेनेटिक जेनेटिक मॉडिफिकेशन की, उनसे जो न्यू वेराइटीज बनती है ना वो काफ़ी महंगी हो जाती है, है ना। तो जो लो कॉस्ट और नो कॉस्ट हमने प्रोडक्शन पढ़ा था, प्रोडक्शन प्रैक्टिसेस पढ़ा था, वो प्रैक्टिसेस परफॉर्म करने वाले फार्मर्स के लिए इतना इजी नहीं होता है हाई वैरायटी के क्रॉप प्लांट्स को ग्रो करना या उनकी सीड्स लेकर के आना, ठीक है, जो नो और low cost production practices perform करते हैं फार्मर्स। अब क्या करें, उनके लिए सबसे आसान और सबसे फीजिबल क्या होता है, पेस्टिसाइड्स को यूज कर देना। पेस्टिसाइड यूज कर दो, जितने भी पेस्ट हैं, इंसेक्ट्स हैं, वो सब डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, तो डैमेज, किसी भी तरह का डैमेज, डिसीज या इन्फेक्शन कॉज नहीं कर पाएंगे। तो मोस्ट कॉमनली यूज आज भी जेनेटिक इंजीनियरिंग के बाद भी, मॉडिफिकेशन के बाद भी बहुत सारे फार्मर्स मोस्ट कॉमनली यूज जो मेथड होता है उनके बीच में क्रॉप प्रोटेक्शन का, वो क्या है, तो हम बोलते हैं कि पेस्टिसाइड्स हैं। इतना क्लियर है। Next, these chemicals are sprayed. अच्छा, पेस्टिसाइड्स भी कौन कौन से होंगे, हर्बिसाइड्स होंगे, इंसेक्टिसाइड्स होंगे एंड फंगिसाइड्स होंगे, ठीक है। Next, these chemicals are sprayed on crop plants और use for treating seeds and soil, है ना। क्रॉप प्लांट्स पे डाल दिए जाते हैं, स्प्रे कर दिया जाता है, जिससे क्या हो, या फिर हम बोलते हैं कि सीड्स एंड सॉइल्स पे भी कई बार डाल दिया जाता है ताकि सॉइल में रहने वाले जो पैथोजेंस हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाए, और प्लांट्स के ऊपर डाल रहे हैं तो प्लांट्स के ऊपर जो पैथोजेंस हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाए। फिर excessive use of these chemicals creates problems since they can be poisonous to many plants and animal species and cause environmental pollution. सही बात है, आफ्टर ऑल हम केमिकल यूज कर रहे हैं, तभी तो आजकल बायो फर्टिलाइजर्स जो हैं, जो मैन्योर्स हैं, वो ट्रेंड कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि जो फर्टिलाइजर्स, जो केमिकल्स होते हैं, जैसे कि हर्बिसाइड्स वगैरह, है ना, जो हमने पहले भी पढ़ा है कि किस तरह से ये जो जितने भी केमिकल्स होते हैं, चाहे वो फर्टिलाइजर्स हो चाहे वो इंसेक्टिसाइड्स हो, ये सब क्या होते हैं, केमिकल्स के बने होते हैं, और ये सॉइल पोल्यूशन तो करते हैं, साथ में वाटर पोल्यूशन भी करते हैं। इसीलिए ऑर्गेनिक फार्मिंग आजकल ट्रेंड कर रही है, जहां पे हम बोलते हैं कि फर्टिलाइजर्स को सब्सटीट्यूट किया है मैन्योर्स ने, ठीक है। और इसी तरह से जो हमारे पेस्टिसाइड्स वगैरह हैं, इंसेक्टिसाइड्स वगैरह हैं, इनको भी नेचुरल ऑल्टरनेटिव ने सब्सटीट्यूट किया है। अब यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं कि ये केमिकल्स जो हैं वाटर पोल्यूशन भी करते हैं और सॉइल पोल्यूशन भी करते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि ज़रूरत से ज़्यादा जब केमिकल्स डाल देते हैं तो जो सॉइल में रहने वाले जो इम्पॉर्टेंट, जो डिज़ायरेबल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो भी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। इससे क्या होगा, सॉइल फर्टाइल नहीं हो पाएगी। तो ये क्या हुआ, ये तो उल्टा हो गया। कहाँ तो हम सिर्फ इंसेक्ट और पेस्ट को मार रहे थे, लेकिन वो केमिकल्स किसी को डिफ्रेंशिएट करके नहीं मारते हैं। उनके लिए सभी जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, चाहे वो इंसेक्ट हो चाहे वो इंपॉर्टेंट माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो, सबको वो डिस्ट्रॉय कर देते हैं, ठीक है। इसीलिए हम बोलते हैं कि एक्यूरेट क्वांटिटी में जब आप पेस्टिसाइड यूज़ करोगे तभी वो यूजफुल होंगे, अदरवाइज वो पोल्यूशन कॉज करेंगे और जो लिविंग, जो डिजायरेबल लिविंग ऑर्गेनिजम्स हमारी सॉइल में, जो बैक्टीरिया है, अर्थवर्म है, उनको डिस्ट्रॉय कर देंगे, ठीक है। अब आई बात समझ में कि हम क्यों अलग-अलग तरह के पेस्टिसाइड्स और केमिकल्स को अवॉइड करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, हालांकि ये मोस्ट कॉमनली यूज मेथड है, लेकिन फिर भी आ, हम, हमारी कोशिश यही है, ऑर्गेनिक फार्मिंग की कोशिश यही है कि किसी तरह से केमिकल्स के ऊपर जो डिपेंडेंस है फार्मिंग की वो कम हो जाए। Weeds, weed control methods also include mechanical removal. Herbicides आप डाल रहे हैं, हर्बिसाइड से जो अनवांटेड प्लांट्स हैं यानी कि जो वीड्स हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। अब हम बोल रहे हैं कि केमिकल्स पे डिपेंडेंस कम करनी है, तो हम बोलते हैं कि वीड्स जो है ना वो मैकेनिकली भी रिमूव हो सकते हैं, ठीक है, मैकेनिकल भी हम रिमूव कर सकते हैं। Preventive methods such as proper seed bed preparation, timely sowing of crops, intercropping and crop rotation also help in weed control. Chemicals पे डिपेंडेंस कम करनी है तो बाकी काम तो करने पड़ेंगे। जैसे हमने बोला कि मैकेनिक अगर वीड्स आ गए हैं मैकेनिकली उनको हटाओ, ठीक है। फिर इसके बाद में हमने बोला इंटरक्रॉपिंग और क्रॉप रोटेशन भी कर सकते हैं। इससे क्या होगा, एक तो हमारी सॉइल जो है वो फर्टाइल होती जाएगी, इसके साथ ही साथ हम बोलते हैं कि डिसीज और पेस्ट का जो अटैक होगा वो भी उसके चांसेस भी कम हो जाएंगे। Some other preventive measures against pest are the use of resistant varieties जो हम बात कर रहे थे, and summer plugging in which fields are plugged deep in summers to destroy weeds and pest. कई बार ऐसा होता है कि मैकेनिकल पुलर से जब हम प्लग करते हैं ना वीड्स को, तो उनके जो शूट वगैरह है, लीव्स हैं, जो भी हैं वो बाहर आ जाते हैं, रूट्स जो हैं वो नीचे ही चली जाती हैं। तो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, सबसे पहले तो डिसीज रेजिस्टेंट वेराइटीज जो हमने बात करी थी, लेकिन वो क्या होता है कई सारे फार्मर्स के लिए वो आ, उतना ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो वो फिर ऑब्वियस सी बात है जब वो हाई वेराइटीज़ लेके नहीं आ पाएंगे तो केमिकल्स पे उनकी डिपेंडेंस बढ़ जाएगी। अब केमिकल्स के लिए भी उन पे प्रेशर बन रहा है कि ज़्यादा केमिकल्स यूज़ नहीं करने हैं, तो क्या होगा वो दूसरे मेथड अडॉप्ट करेंगे। यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं कि समर में प्लगिंग करो, जिसकी वजह से क्या होता है which fields are plugged deeply, ठीक है, अंदर तक सॉइल को जो है ना खोदा जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है वीड्स की जो रूट्स होती हैं जो बाहर नहीं आई हैं प्लकिंग के थ्रू वो भी निकल आती है, क्योंकि हमें पता है कि अगर रूट्स नहीं गई हैं तो प्लांट्स रीग्रो कर पाएगा, है ना। तो क्या करना है, रूट्स ही हटा देंगे तो फिर प्लांट फिर से कैसे ग्रो करेगा। प्लस कुछ पेस्ट ऐसे भी होते हैं जो कि सॉइल की डीपर लेयर्स में जाकर के रहते हैं, जो कि रूट्स को अफेक्ट करते हैं। जैसे हमने पढ़ा था प्रीवियस Video में कि जो डिफरेंट पैथोजेंस होते हैं वो रूट्स, स्टेम्स और लीव्स कोई भी पॉसिबल तरीका नहीं छोड़ते हैं प्लांट को इन्फेक्ट करने का। तो रूट्स में भी जो है ना इन्फेक्शन कॉज करेंगे। रूट्स में कैसे करेंगे, सॉइल की डीपर लेयर्स में जाकर के रहेंगे और फिर रूट्स को इन्फेक्ट करेंगे, कंटेमिनेट करेंगे। तो क्या करना है, समर्स में जो है ना डीप प्लगिंग करनी, जिसकी वजह से वीड्स की जो रूट्स हैं प्लस हम बोलते हैं कि जो पेस्ट डीपर लेयर्स में रह रहे हैं सॉइल की, वो सब हो जाएंगे डिस्ट्रॉय। तो ये हमने कुछ जनरल मेथड्स पढ़े हैं जो हमारी एनसीईआरटी ने हमें बताए हैं, उनको हमने डिस्कस किया है कि किस तरह से अलग-अलग तरीके से हम क्रॉप्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं डिसीजेस से, इंसेक्ट पेस्ट से और वीड से। इतना क्लियर है? आई होप जो भी हमने चीज़ें पढ़ी हैं वो आपको क्लियर हो गई हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा कि अच्छी वैरायटी वाले डिसीज रेजिस्टेंट वाले क्रॉप प्लांट्स को जो है कल्टीवेट करें, लेकिन बहुत सारे फार्मर्स के लिए ये इकोनॉमिकल नहीं होता है, तो वो शिफ्ट कर जाते हैं केमिकल्स के यूज़ पर। केमिकल्स में हम बोलते हैं पेस्टिसाइड यूज़ करेंगे और हर्बिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स, फंगिसाइड्स, इनका क्या होगा, बहुत ज़्यादा यूटिलाइजेशन, बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे हाई अमाउंट में, तो जो सभी जो डिजायरेबल लिविंग ऑर्गेनिज्म है सॉइल में वो भी डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, तो सॉइल क्या होगी, इनफर्टाइल हो जाएगी। इसके अलावा बारिश पानी, बारिश का पानी आएगा और वो इन सभी केमिकल्स को बहा करके ले जाएगा वाटर रिजर्वायर में, और वाटर रिजर्वायर भी हो जाएगा कंटेमिनेट, वहाँ हो जाएगा पोल्यूशन। तो केमिकल्स पे, केमिकल के ऊपर जो डिपेंडेंस है कल्टीवेशन की वो भी कम करनी है। इसके लिए क्या कर सकते हैं, जो वीड्स हुए हैं उनको मैकेनिकली पुल करो। कई बार ऐसा होता है कि मैकेनिकल पुलिंग से रूट्स जो हैं वो सॉइल के अंदर ही रह जाती हैं, और कुछ पैथोजेंस ऐसे भी होते हैं जो कि सॉइल के डीपर लेयर्स में जाकर के रहते हैं और रूट्स को डिसीज कॉज करते हैं। ऐसे में क्या करना है, समर प्लगिंग करनी है, डीप प्लगिंग करनी है, जिसकी वजह से क्या होगा, जो डीपर लेयर में जो रूट्स प्रेजेंट है वीड्स की और जो पेस्ट प्रेजेंट है वो सब ऊपर आ जाएंगे और आप ऊपर से उनको डिस्ट्रॉय कर पाओगे। ठीक है, तो ये हमने कर लिया एक क्विक रिविजन जो भी हमने इस टॉपिक में आज इस वीडियो में हमने पढ़ा। तो इसी के साथ क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट हमारा होता है फिनिश, राइट। तो जितनी भी हमने जो तीन बेसिक चीज़ें देखी थी, जैसे कि आज हमने देखा क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट, उसके पहले हमने क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट देखा था, फिर हमने क्रॉप वैरायटी मैनेजमेंट देखा था। ये सभी जो तीन मेजर प्रैक्टिसेस हैं किसी भी क्रॉप कल्टीवेशन की यील्ड को इम्प्रूव करने की या प्रोडक्शन को इम्प्रूव करने की, वो सब हमने कवर कर ली है, राइट। अब नेक्स्ट वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे एक और नया टॉपिक जो हमें इस चैप्टर में कवर करना है। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं storage of food grains. Previous videos में हमने देखा था कि क्रॉप प्रोडक्शन की यील्ड को बढ़ाने के लिए फार्मर्स बहुत सारी एक्टिविटीज़ परफॉर्म करते हैं। उन सभी एक्टिविटीज़ को हमने तीन ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड किया गया था। फर्स्ट हमने देखा था क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट, कि किस तरह से वैरायटी को इम्प्रूव किया जाना चाहिए। फिर इसके बाद में क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट पढ़ा था कि जो क्रॉप प्रोड्यूस की गई है उसको कैसे मैनेज करें। और फिर लास्टली हमने पढ़ा था क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट, जो प्रोडक्शन किया गया है क्रॉप्स का उसको प्रोटेक्ट कैसे करें। उसी के कंटिन्यूएशन में एक और छोटा सा टॉपिक दिया गया है आपकी एनसीईआरटी में, जो कि है स्टोरेज ऑफ फूड ग्रेन्स। आज इस वीडियो में हम उसी को कवर करेंगे। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic storage of food grains के साथ। देखो, बहुत सारी क्रॉप्स ऐसी होती हैं जिनको साल में सिर्फ एक ही बार हार्वेस्ट किया जा सकता है, क्योंकि उनका मैच्योरेशन पीरियड ही कुछ ऐसा होता है कि वो साल में एक ही बार मैच्योरिटी देती हैं और उसी के बाद उसको हार्वेस्ट किया जाता है। यानी कि वो साल में हमको केवल एक ही सीज़न में अवेलेबल होंगी, या हम बोल सकते हैं कि साल में कुछ ही मंथ्स में अवेलेबल होंगी। अब इस तरह की सीजनल क्रॉप्स को अगर हम चाहते हैं कि थ्रू आउट द ईयर, यानी कि साल भर हमें सीजनल क्रॉप्स इस तरह की हमें मिले, इसके लिए क्या करना पड़ता है, इन सभी फूड ग्रेन्स को स्टोर करना पड़ता है, है ना। एक बार हार्वेस्ट किया, अभी तक तो हम बात कर रहे थे कि किस तरह से प्रोडक्शन यील्ड को बढ़ाया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस हों, तो आपने ज़्यादा फूड ग्रेन्स तो प्रोड्यूस कर लिया, लेकिन क्या होगा अगर आपने एक साथ कंज्यूमर्स के पास, कंज्यूमर्स मतलब कि हम कंज्यूमर्स के पास भेज दिया, कंज्यूमर्स क्या करते हैं, जब जैसी जैसी उनको रिक्वायरमेंट होती है जिस क्वांटिटी में, वो उसी क्वांटिटी में मार्केट से लेकर के आते हैं। बहुत कम ऐसे फूड ग्रेन्स होते हैं जिनको हम साल भर के लिए स्टोर करके रखते हैं, जैसे कि वीट, गेहूं हम साल भर का भर के रख सकते हैं, लेकिन बहुत सारे फूड ग्रेन्स ऐसे भी हैं जिनको हम मार्केट से उतनी ही क्वांटिटी में लेकर के आते हैं जितनी हमें ज़रूरत होती है। अब ज़रूरत से ज़्यादा अगर मार्केट में भेज दिया गया है फूड ग्रेन्स, तो क्या होगा, फूड ग्रेन्स ख़राब होने लगेंगे। फूड ग्रेन्स ख़राब होंगे तो फार्मर्स ने इतनी सारी मेहनत करी, करी जो है, इतनी एक्टिविटीज़ प्रैक्टिस करी जो है, वैरायटी इंप्रूव करी है और प्रोडक्शन मैनेज किया है, इसके बाद में प्रोटेक्ट भी किया था क्रॉप्स को, वो सब बर्बाद हो जाएगा। इससे बचने के लिए क्या किया जाता है, मार्केट में भी जित, जित, जिस क्वांटिटी में पब्लिक से डिमांड आ रही होती है, पॉपुलेशन से डिमांड आ रही होती है, उतनी ही मार्केट में सप्लाई की जाती है। अब मार्केट में भी आपने लिमिटेड स्टॉक भेजा है, तो जो प्रोड्यूस किया है, जो हमने इतनी मेहनत से क्रॉप प्रोडक्शन की यील्ड बढ़ाई है, वो जो प्रोड्यूस्ड क्रॉप फूड ग्रेन्स हैं उनको स्टोर कहाँ किया जाता है और क्यों करा जाता है, क्योंकि वो ख़राब ना हो जाए कंज्यूमर से के पास पहुंचने तक, ठीक है। तो बेसिकली जो स्टोरेज है फूड ग्रेन्स का वो तीन लेवल्स पे होता है। सॉरी फॉर दैट, स्टोरेज जो है ग्रेन्स का वो तीन लेवल्स पे होता है। कौन कौन से होते हैं भाई? सबसे पहले आता है प्रोड्यूसर लेवल। प्रोड्यूस कौन कर रहे हैं? फार्मर्स कर रहे हैं। तो ना सिर्फ उनके ऊपर प्रोडक्शन की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, साथ ही साथ उनके पास ये बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि जो प्रोड्यूस है उसको वो स्टोर करके रखें। तो सबसे पहला जो स्टोरेज है वो प्रोड्यूसर लेवल पे होता है, फार्मर्स करते हैं उनको, ठीक है। फिर इसके बाद में होता है ट्रेडर्स लेवल। भाई क्या होता है कि फार्मर्स और गवर्नमेंट के बीच में लिंक बनाते हैं ट्रेडर्स। ये ट्रेडर्स क्या करते हैं, फार्मर से जो फूड ग्रेन्स है, जो प्रोड्यूस है, वो परचेज करते हैं, इन रिटर्न उनको पैसे दिए जाते हैं। फिर इसके बाद में ये ट्रेडर्स गवर्नमेंट तक फूड ग्रेन्स पहुंचा देते हैं। फिर गवर्नमेंट क्या करती है, अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स के थ्रू हम कंज्यूमर्स तक फूड ग्रेन्स पहुंचाती है। तो फर्स्ट स्टोरेज किसने किया?
फार्मर्स ने किया। क्यों? क्योंकि उन्हीं ने तो प्रोड्यूस किया था। इससे पहले कि ट्रेडर तक पहुंचने के पहले वो खराब हो, उसको स्टोर करने की, फूड ग्रेन्स को स्टोर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी सबसे पहले उन्हीं की होती है। फिर इसके बाद में आते हैं ट्रेडर्स। फार्मर्स ने ट्रेडर्स को फूड ग्रेन्स दे दिए। अब ट्रेडर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो किस तरह से फूड ग्रेन्स को स्टोर करके रखें। तो वो क्या करते हैं, गनी बैग्स में, इस तरह के जिसको हम बोरी कहते हैं हिंदी में, ठीक है, बोरी में, गनी बैग्स में फूड ग्रेन्स को स्टोर करके रखते हैं। फिर क्या करेंगे, ट्रेनर्स देंगे, ट्रेडर्स देंगे किसको, एफसीआई को। एफसीआई क्या होता है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। ये क्या करते हैं, फूड ग्रेन्स को अपने पास रख लेते हैं और टाइम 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 पे क्या होता है, अपने डिस्ट्रीब्यूटर्स के थ्रू मार्केट में डिस्ट्रीब्यूट करते जाते हैं। और कंज्यूमर्स हमें कहाँ से मिलेगा, हम कंज्यूमर्स को कहाँ से मिलेगा फूड ग्रेन्स, मार्केट से मिलेगा। तो ट्रेडर्स के पास से फूड ग्रेन्स कहाँ गए, एफसीआई के पास गए। एफसीआई के ऊपर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। क्यों? क्योंकि जिन जिन भी लोगों के पास फूड ग्रेन्स की सप्लाई होती जा रही है उनके ऊपर उनको स्टोर करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आती जाती है। तो ट्रेडर्स के पास से कहाँ चले गए फूड ग्रेन्स, एफसीआई के पास। एफसीआई क्या करते हैं, इनको सिलोज में स्टोर करके रखते हैं। सिलोज क्या होते हैं, बहुत बड़े, इस तरह के बहुत बड़े बड़े कंटेनर्स होते हैं और इन्हीं कंटेनर्स के अंदर फूड ग्रेन्स को स्टोर करके रखा जाता है। इतने बड़े बड़े कंटेनर्स क्यों हैं? क्योंकि भाई फूड ग्रेन्स हमने प्रोडक्शन यील्ड ही इतनी बढ़ा दी है कि फूड ग्रेन्स ज़्यादा प्रोड्यूस हुए हैं, इसलिए इस तरह के बड़े बड़े कंटेनर्स में फूड ग्रेन्स को स्टोर करके रखा जाता है। तो हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा कि भाई बहुत सारी क्रॉप्स ऐसी होती हैं जिनका प्रोडक्शन जिनकी हार्वेस्टिंग साल में एक ही बार हो सकती है क्योंकि उनका मैच्योरेशन पीरियड काफ़ी लंबा जाता है। तो हार्वेस्टिंग एक ही बार कर रहे हैं हम साल में, तो हमको पर्टिकुलर सीजन में एक साल में ही वो अवेलेबल होगी। और अगर हम चाहते हैं कि वो सीजनल क्रॉप या फूड ग्रेन हमें थ्रू आउट द ईयर पूरे साल भर हमें उसकी सप्लाई मिलती जाए, इसके लिए क्या करना पड़ता है, फूड ग्रेन्स को स्टोर करके रखना पड़ता है। और ये स्टोर कौन करते हैं, तो ये स्टोर करते हैं हम कंज्यूमर्स नहीं करेंगे, क्योंकि कंज्यूमर्स, बहुत सारे कंज्यूमर्स ऐसे भी होते हैं जो कि एक पर्टिकुलर क्वांटिटी जितनी रिक्वायर्ड होती है उनके घर में उतनी जाकर के मार्केट से लेकर के आते हैं। तो क्या होगा, जिन्होंने प्रोड्यूस किया है और जिनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है फूड ग्रेन्स को हम तक पहुंचाने की, उनके ऊपर ही रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है उन फूड ग्रेन्स को स्टोर करने की। तो हमने क्या बोला, सबसे पहले तो जिनने बनाया है, प्रोड्यूस किया है, यानी कि फार्मर्स, वो स्टोर करेंगे। नेक्स्ट हमने बोला कि फार्मर्स से जाते हैं ट्रेडर्स तक, तो ट्रेडर्स भी क्या करते हैं, गनी बैग्स में इस तरह से स्टोर करके रखते हैं। और थर्ड क्या है, एट एफसीआई लेवल यानी कि फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ये क्या करता है, बड़े बड़े सिलोज में फूड ग्रेन्स को स्टोर करके रखता है। अब सवाल ये आ रहा है कि स्टोरेज तो हमें करना है, लेकिन वो स्टोरेज कैसी होनी चाहिए?
तो सेफ्टी के साथ स्टोरेज होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि वेरियस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बैठे रहते हैं फूड ग्रेन्स को स्पॉइल करने के लिए। ना सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिजम्स, बहुत सारे एबायोटिक फैक्टर्स भी होते हैं। अब जैसे कि आप देख रहे हो कि किन किन चीज़ों से आ, हमें फूड ग्रेन्स को प्रोटेक्ट करना है, तो हमने बोला सबसे पहले आएंगे बायोटिक फैक्टर्स और फिर इसके बाद में हमारे पास आएंगे एबायोटिक फैक्टर्स। बायोटिक फैक्टर्स हमें पता है लिविंग ऑर्गेनिजम्स, उनमें कौन कौन से आएंगे? इंसेक्ट्स आएंगे, रोडेंट्स आएंगे, फंगाई आएंगे, माइट्स आएंगे और बैक्टीरिया आएंगे। ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पे एक कॉर्न एग्जाम्पल देख रहे हैं हम कॉर्न का, यहाँ पे क्या हो रहा है, वर्म का अटैक हो गया है। ऑब्वियसली बात है वर्म का अटैक होगा तो क्वालिटी तो डिटोरिएट हो ही जाएगी कॉर्न कॉर्न की। तो इस तरह का क्या कॉर्न हम कंज्यूम करेंगे, कंज्यूमर्स पसंद करेंगे लेना? बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो बायोटिक फैक्टर्स कौन कौन से हैं? सभी living organisms, bacteria, fungi, mites, insects, rodents, ये सब क्या करते हैं, जो क्रॉप्स हैं, जो फूड ग्रेन्स हैं, उनको डिस्ट्रॉय करते हैं। अभी तक जो हम पढ़ रहे थे फर्टिलाइज, पेस्टिसाइड्स, हर्बिसाइड्स का यूज, वो हम देख रहे थे कि क्रॉप प्लांट्स पे उनको स्प्रे करना पड़ रहा था। क्यों? क्योंकि कुछ बहुत सारे, एक्चुअली कुछ नहीं, बहुत सारे बायोटिक फैक्टर्स ऐसे भी होते हैं जो कि क्रॉप प्लांट्स पर ही जाकर के अटैक कर देते हैं। तो अगर इनिशियल स्टेजेस में ही बायोटिक फैक्टर्स का इन्फेक्शन आ गया क्रॉप प्लांट्स पे, तो ऑब्वियसली बात है फसल तो बर्बाद होनी ही है। तो अभी तक जो हम पढ़ रहे थे, जो हमने पढ़ा था क्रॉप प्रोटेक्शन मैनेजमेंट, उसमें हम देख रहे थे कि क्रॉप प्लांट्स में किस तरह से इन सभी बायोटिक फैक्टर से उनको हम प्रिवेंट कर सकते हैं पेस्टिसाइड्स और हर्बिसाइड्स वगैरह का यूज़ करके। लेकिन अब हम बोल रहे हैं कि क्रॉप्स को तो हमने बचा लिया, क्रॉप प्लांट्स को हमने बचा लिया, लेकिन उनसे जो प्रोड्यूस हुआ है उनको कैसे बचाया जाए, ठीक है। तो उनको कौन इन्फ्लुएंस करेगा, उनको कौन इन्फेक्ट करेगा, ये बायोटिक फैक्टर्स। इसके बाद में आते हैं एबायोटिक फैक्टर्स। भाई एबायोटिक फैक्टर्स भी उतने ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं फूड ग्रेन्स को डिटोरिएट करने के लिए जितने कि बायोटिक फैक्टर्स होते हैं। दो मेन एबायोटिक फैक्टर्स हैं, एक कौन सा है टेम्परेचर, एक है टेम्परेचर और दूसरा है हमारे पास मॉइस्चर। देखो क्या होता है कि बहुत सारे जो बैक्टीरिया होते हैं और एंजाइम्स होते हैं उनकी ग्रोथ मैक्सिमम होती है 30 टू 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे। ना कि बैक्टीरिया, बहुत सारे ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनको ग्रोथ के लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए होता है 30 से लेकर के 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के बीच में। तो ऑब्वियस सी बात है, जब हमें पता है कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ कौन से टेम्परेचर पे सबसे ज़्यादा हो रही है, तो उनको ऐसी स्टेज आने ही ना दे कि वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हमारा जो फूड ग्रेन्स है उनको डिटोरिएट कर सके, उनको अटैक कर सके। इसके लिए क्या करना पड़ता है, फूड ग्रेन्स को इस टेम्परेचर के नीचे स्टोर करके रखा जाता है। यानी कि जहां भी स्टोरेज हो रही है, जिस भी लेवल पे हो रही है, चाहे वो फार्मर्स कर रहे हो, ट्रेडर्स कर रहे हो गनी बैग्स में, या फिर एफसीआई कर रहा हो, उनको इंश्योर करना पड़ता है कि भाई 30 से 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ सबसे ज़्यादा होती है, तो उन्हें क्या करना होगा, फूड ग्रेन्स को इस टेम्परेचर के नीचे स्टोर करना होगा।
फिर वहीं अगर हम बात करें मॉइस्चर की, तो हमें पता है जब हम डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़ रहे थे प्रीवियस चैप्टर्स में, तो हमने देखा था मॉइस्ट और डैम्प कंडीशंस में बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रो करते हैं। सिमिलरली अगर फूड ग्रेन्स में जो मॉइस्चर कंटेंट है 15% बाय वेट हो, ठीक है, फूड ग्रेन्स में अगर मॉइस्चर कंटेंट कितना हो, 15% बाय वेट हो, तो वो सबसे ज़्यादा प्रोन होते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के अटैक के लिए, है ना। तो क्या करना होगा, जैसे कि हमने टेम्परेचर में देखा, हमें पता है कि 30 से 40 डिग्री सेल्सियस पे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ होगी ज़्यादा, तो अब हम जो स्टोरेज करेंगे फूड ग्रेन्स का वो इस टेम्परेचर के नीचे करेंगे। सिमिलरली हमें पता है कि 15% बाय वेट एक्चुअली जब क्रॉप्स जो फूड ग्रेन्स होते हैं जब उनको हार्वेस्ट किया जाता है उस समय उनमें मॉइस्चर कंटेंट कितना होता है, 15% बाय वेट है। और इसी 15% मॉइस्चर कंटेंट में क्या होगा, काफ़ी सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अपनी ऑप्टिमम ग्रोथ शो करेंगे। तो जैसे कि टेम्परेचर में हमने देखा था, हमें लिमिटेशन पता थी, तो हमने फूड ग्रेन्स को इस टेम्परेचर के नीचे स्टोर किया था। सिमिलरली जब हम मॉइस्चर कंटेंट की बात करेंगे तो हमें पता है कि जब फूड ग्रेन्स में अगर 15% मॉइस्चर कंटेंट होगा बाय वेट तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अटैक करेंगे। इसके लिए क्या होगा, फूड ग्रेन्स को इस मॉइस्चर कंटेंट के नीचे स्टोर किया जाता है। कितना होगा, तो ज़्यादा कम नहीं करना है, सिर्फ 14%। 14% मॉइस्चर कंटेंट अगर होगा बाय वेट फूड ग्रेन्स का तो वो बायोटिक फैक्टर्स के अटैक से बच जाएंगे, ठीक है। तो बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स दोनों ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं फूड ग्रेन्स को डिस्ट्रॉय करने के लिए, डिटोरिएट करने के लिए, राइट। तो फूड ग्रेन्स को 30 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर के नीचे स्टोर करना चाहिए और मॉइस्चर कंटेंट कितना रखना चाहिए उनका, 14% बाय वेट। थोड़ा भी अगर इंक्रीज हो गया तो फिर बायोटिक फैक्टर्स के अटैक से उनको कोई नहीं बचा सकता। अब ये क्या बोल रहे हैं कि ये जो हमने पढ़े हैं ना फैक्टर्स, बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स, ये एक्चुअली करते क्या हैं, किस तरह से डिटोरिएट करते हैं क्वालिटी को फूड ग्रेन्स की। तो सबसे पहले तो डिग्रेडेशन हो जाएगा क्वालिटी का, ऑब्वियस सी बात है। फिर इसके बाद में वेट लॉस होगा, क्यों? क्योंकि हमको पता है कि ये इस तरह के पैरासाइट्स होते हैं ना। एक्चुअली एबायोटिक फैक्टर्स क्या कर रहे हैं, बायोटिक फैक्टर्स को ही ग्रो करने के लिए सूटेबल कंडीशंस उनको प्रोवाइड कर रहे हैं कि वो फूड ग्रेन्स पे अच्छे से कंफर्टेबली फूड ग्रेन्स पे रहें, ठीक है। और ये बायोटिक फैक्टर्स क्या करेंगे, धीरे धीरे फूड ग्रेन्स को आ, खाएंगे। तो ऑब्वियस सी बात है अंदर से उसे खोखला कर देंगे तो वेट लॉस तो होगा ही फूड ग्रेन्स का, राइट। फिर इसके बाद में पुअर जर्मिनेबिलिटी, फिर डिस्कलरेशन ऑफ प्रोड्यूस, कलर भी चेंज हो जाएगा। फिर all leading to poor marketability, obvious सी बात है इन सबसे क्या होगा, मार्केटेबिलिटी कम हो जाएगी, क्वालिटी खराब कर रहे हैं, कलर में जो है ना डिसकलरेशन कॉज कर रहे हैं। यूजुअली जब हम कोई भी चीज़ खरीदने जाते हैं, किसी भी चीज़ की, चाहे वो फ्रूट हो, चाहे वो पल्सेज हो, सीरियल्स हो, उनकी जो उनका जो कलर होता है, नेचुरल कलर होता है, उसी को देख के हम उसकी क्वालिटी का अंदाज़ा लगाते हैं। अब अगर आपने, जैसे कि हमने मूंग दाल लेने हम गए हैं, तो अगर वो बहुत डार्क ग्रीन कलर की होती है तो हम उसे अच्छा मानते हैं और उसे हम खरीद लेते हैं। वहीं अगर वो येलो, पेल येलो कलर की हो गई तो क्या हम उसको मूंग दाल, उस मूंग दाल को हम कंज्यूम करना चाहेंगे? बिल्कुल नहीं करेंगे। तो कलर भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है और ये बायोटिक फैक्टर्स उसको ख़राब कर देते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद में लॉस इन वेट भी होगा, क्वालिटी भी डिटोरिएट हो जाएगी, यानी कि मार्केट प्राइस होने वाला है इन सभी फूड ग्रेन्स का कम, ठीक है। तो ये हम सबके लिए काफ़ी हार्मफुल है। इस तरह से फूड ग्रेन्स को स्टोर किया जाता है। अलग अलग हमने फैक्टर्स देखा कि स्टोर तो करना ही है तीन अलग अलग लेवल पे, फार्मर्स लेवल पे, ट्रेडर्स के लेवल पे और एफसीआई भी स्टोर करके रखता है फूड ग्रेन्स को। स्टोरेज कैसी होनी चाहिए? सेफ्टी के साथ होनी चाहिए। क्यों? वरना बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स आ जाएंगे उनको अटैक करने के लिए, और वो क्या क्या कॉज कर सकते हैं फूड ग्रेन्स में, ये भी हमने देख लिया। तो अब सवाल आता है कि कौन से ऐसे प्रिवेंटिव या कंट्रोल मेजर्स हैं जिनसे हम बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स को प्रिवेंट कर सकते हैं कि वो भाई हमारे फूड ग्रेन्स को अटैक ना करें। तो क्या होंगे प्रिवेंटिव एंड कंट्रोल मेजर्स, ये हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, किस तरह से हम इन सभी बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स को दूर रख सकते हैं अपने फूड ग्रेन से। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के सभी नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कुछ प्रिवेंटिव एंड कंट्रोल मेजर्स जिनसे कि हम अपने फूड ग्रेन्स को बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स के इन्फेक्शन से या उनके अटैक से प्रिवेंट कर सकें। प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी स्टोरेज ऑफ फूड ग्रेन्स की कि किस तरह से अलग अलग लेवल्स पे फूड ग्रेन्स स्टोर होते हैं, प्लस स्टोरेज तो हो रही है लेकिन स्टोरेज भी कैसी होगी, सेफ्टी के साथ होगी। क्यों? क्योंकि बहुत सारे बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स बैठे रहते हैं उनको अटैक करने के लिए। अब उस अटैक से कैसे बचाएं ये हम आज पढ़ेंगे इस वीडियो में। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic preventive and control measures के साथ। अब कुछ स्टेप्स हैं जिनको फूड स्टोरेज के पहले परफॉर्म किया जाता है। सबसे पहली स्टेप कौन सी है? ड्राइंग है। अब भैया प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी है कि हार्वेस्टिंग के टाइम पे जो क्रॉप्स या जो फूड ग्रेन्स ऑब्टेन होते हैं उस टाइम पे उनका मॉइस्चर कंटेंट कितना होता है, तो हम बोलेंगे 15%। And you know what, 15% by weight. ये 15% भी क्या है, लोअर लिमिट है, यानी कि मिनिमम इतना मॉइस्चर कंटेंट तो होता ही है। तो फिर मैक्सिमम क्या होगा, तो हम बोलेंगे 35% बाय वेट। ठीक है, मॉइस्चर कंटेंट कितना होगा फूड ग्रेन्स का, तो हम बोलते हैं कि हार्वेस्टिंग के दौरान कितना होता है, 15% से लेकर के 35% बाय वेट तक जाता है। और फिर इसके बाद में हमने ये भी पढ़ा था कि भाई इतने मॉइस्चर कंटेंट में बायोटिक फैक्टर्स बड़े ही मजे के साथ सर्वाइव कर जाते हैं, ग्रो कर जाएंगे। तो हमने क्या पढ़ा था, मॉइस्चर कंटेंट कर दो कम, जिससे क्या होगा, ऑर्गेनिजम्स वहाँ पे, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वहाँ पे ग्रो ही ना कर पाए। तो भाई हमने मॉइस्चर कंटेंट रिड्यूस करके कितना कर दिया, 14% बाय वेट। 14% बाय वेट भी क्या है, तो ये है, हम इसे भी हम बोलते हैं ये है अपर लिमिट। ठीक है, एक्चुअली हम ये लोअर लिमिट है। At least 14% by weight moisture content तो होना ही चाहिए फूड ग्रेन्स का। इससे अगर कम कर दोगे तो और अच्छी बात है। Minimum 14% by weight moisture content होना चाहिए, तभी फूड ग्रेन्स जो बायोटिक फैक्टर्स है, डिफरेंट बायोटिक फैक्टर्स, उनके अटैक से बचेंगे। तो अब इतना मॉइस्चर कंटेंट यानी कि 15 से 35 से लेकर के 14% तक मॉइस्चर कंटेंट कैसे हो सकता है, तो उसकी पहली स्टेप होती है ड्राइंग। ड्राइंग में किया जाता है, देखो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, डिफरेंट फूड ग्रेन्स को प्लास्टिक की शीट्स पे या फिर सीमेंटेड फ्लोर पे, क्या बोल रहे हैं हम, फूड ग्रेन्स को स्प्रेड कर देते हैं ओवर प्लास्टिक शीट्स और सीमेंटेड फ्लोर। प्लास्टिक शीट्स या सीमेंटेड फ्लोर के ऊपर इस तरह से स्प्रेड कर देते हैं और उनको सन ड्राई होने के लिए छोड़ देते हैं। भाई सन ड्राई बहुत अच्छा प्रोसीजर होता है, क्योंकि हमें पता है कि सन ड्राइड चीज़ें बहुत अच्छी तरह से ड्राई हो जाती हैं। ठीक है, पूरा मॉइस्चर कंटेंट उनका काफ़ी हद तक कम हो जाता है। तो जब फूड ग्रेन्स का की क्वांटिटी इतनी ज़्यादा होगी तो हम क्या करेंगे, उनको फार्मर्स क्या करते हैं कि उनको सीमेंटेड फ्लोर पे या प्लास्टिक शीट्स के ऊपर स्प्रेड कर देते हैं और सन ड्राई होने के लिए छोड़ देते हैं। सिंपली ग्राउंड पे क्यों नहीं सनलाइट के ऊपर नीचे हम रख रहे हैं फूड ग्रेन्स को, क्योंकि हमें पता है ग्राउंड के पास होती है मॉइस्चर। फूड ग्रेन्स को रखा है आपने सन ड्राई होने के लिए, लेकिन इसका हो गया ऑपोजिट, उन्होंने ग्राउंड से मॉइस्चर अब्जॉर्ब कर लिया। इस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए क्या करते हैं, या तो सीमेंटेड फ्लोर पे रखेंगे या फिर अगर ग्राउंड पे रखना ही है तो सबसे पहले प्लास्टिक शीट से वो कवर करेंगे ग्राउंड और उसके ऊपर फूड ग्रेन्स को स्प्रेड किया जाता है और सन ड्राई होने के लिए छोड़ देते हैं। इतना क्लियर है आप सबको? तो सबसे पहले क्या किया गया है, सबसे पहले किया गया है सन ड्राई, और फिर इसके बाद में ऐसा नहीं कि सूख गया, मॉइस्चर कंटेंट हो गया 14% या उससे कम बाय वेट, इसके बाद में तुरंत उसको जो है ना स्टोर करने के लिए रख दिया। नहीं, जब वो गर्म हो चुका है सनलाइट से तो क्या होगा, सबसे पहले उसको कूलिंग भी करेंगे। कूलिंग का मतलब ये नहीं कि उठा करके फ्रीजर में रख दिया और टेम्परेचर जो है ना काफ़ी कम कर दिया। रूम टेम्परेचर पे कूलिंग परफॉर्म की जाती है, यानी कि एक मीडियम टेम्परेचर लेके आया जाता है। क्यों? क्योंकि सन ड्राई के लिए छोड़ा था तो टेम्परेचर काफ़ी बढ़ गया है, इसलिए तो मॉइस्चर कंटेंट कम हुआ। अब क्या करेंगे, उनको कूल करेंगे, फूड ग्रेन्स को कूल करेंगे और रूम टेम्परेचर तक लेके आएंगे। इसके बाद में होती है स्टोरेज। इतना क्लियर है? कमर्शियल लेवल पे जब फूड ग्रेन्स की ड्राइंग होती है तो मैकेनिकल ड्रायर्स आते हैं, उनकी हेल्प से ड्राइंग की प्रोसेस जो है वो कंप्लीट की जाती है, अकम्प्लिश की जाती है। अदरवाइज सनलाइट तो है ही नेचुरली फूड ग्रेन्स को ड्राई करने के लिए। तो फर्स्ट स्टेप क्या हुई, हमने बोला ड्राइंग। सबसे पहले क्या किया जाता है, सीमेंटेड फ्लोर पे या फिर ग्राउंड के ऊपर प्लास्टिक शीट्स बिछा करके उनके ऊपर फूड ग्रेन्स को स्प्रेड करते हैं और सनलाइट में छोड़ देते हैं, जिससे कि मॉइस्चर कंटेंट 14% या उससे कम हो जाए। इसके बाद में कूलिंग करते हैं रूम टेम्परेचर तक और फिर उसके बाद में कर देंगे स्टोर। इतनी प्रोसेस क्लियर है आपको। इसके बाद में आती है क्लीनिंग प्रोसेस। अब हमें पता है कि फूड ग्रेन्स जो खेतों से निकल के आए हैं उसमें तरह तरह की डस्ट और डर्ट प्रेजेंट होती है, तो अलग अलग मेथड से क्या किया जाता है, क्लीनिंग की जाती है। आपने अपने घरों में भी कई बार देखा होगा कि जो गेहूं हम मार्केट से लेके आते हैं उसको अपने घरों में काफ़ी उसको धोया जाता है, धोने के बाद सन ड्राई किया जाता है, फिर रूम टेम्परेचर पे उसको ठंडा करते हैं और फिर जाकर के उसे स्टोर करेंगे। धोने से क्या होता है, जितनी भी धूल मिट्टी होती है वो सब निकल जाएगी। सिमिलरली फूड ग्रेन्स, अभी वो जो अभी हमने प्रैक्टिस करी है, क्लीनिंग प्रोसीजर किया है, वो तो हम अपने घरों में करते हैं जब हम अपने घरों में आ, वो फूड ग्रेन्स खरीद के ले आते हैं, परचेज करके ले आते हैं। लेकिन अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, उन फूड ग्रेन्स की बात कर रहे हैं जो कि अभी हम तक पहुंचे ही नहीं है। वो कहाँ है, फार्मर्स के पास ही हैं तो या ट्रेडर्स के पास है। तो सबसे पहले क्या हुआ, उनने सुखा दिया, ड्राइंग प्रोसेस कर दी। अब क्लीनिंग प्रोसेस, क्लीनिंग प्रोसेस के लिए हम बोलते हैं कि डी हस्किंग वगैरह की जाती है, हस्क लगे होते हैं उनको हटाया जाता है, कभी छोटे छोटे रॉक्स होंगे, स्टोन्स होंगे और इसके बाद में डर्ट होगी, डस्ट होगी, इन सबको रिमूव किया जाता है। क्यों? अगर रिमूव नहीं करेंगे गंदी चीज़ें तो बायोटिक फैक्टर्स का अटैक हो सकता है। कोई भी ऐसी पॉसिबल चीज़ फूड ग्रेन्स में नहीं छोड़ना है जिससे कि बायोटिक फैक्टर्स आकर के अटैक कर सके। तो इसलिए क्या करेंगे, क्लीनिंग प्रोसेस करेंगे फूड ग्रेन्स की, डीहस्किंग वगैरह करी जाती है, सभी तरह की डर्ट और डस्ट वगैरह, सॉइल वगैरह रिमूव की जाती है। इतना क्लियर है आपको? तो फर्स्ट और सेकेंड स्टेप हमने पढ़ ली। अब आगे की बात, सेफ एंड प्रॉपर स्टोरेज। देखो अभी आपने क्या किया है, जो भी आप प्रैक्टिस परफॉर्म कर रहे थे वो फूड ग्रेन्स के साथ कर रहे थे, है ना, उसको सन ड्राई कर रहे थे, उसमें से डस्ट और डर्ट वगैरह निकाल रहे थे। लेकिन जहाँ पे फूड ग्रेन्स को स्टोर किया जा रहा है वहाँ पे भी तो हमको ऐसी कंडीशंस मेंटेन करनी है कि बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स अटैक ना करें। तो कहाँ कहाँ स्टोर करे जाते हैं भाई? गोडाउन्स में स्टोर किए जाते हैं, वेयर हाउसेज में किए जाएंगे, और सिलोज जो हमने पढ़ा था, जो एफसीआई होती है वो सिलोज में स्टोर करके रखती है फूड ग्रेन्स को। तो भाई यहाँ पे भी तो हमें अप्रोप्रिएट कंडीशंस मेंटेन करनी होगी। इसीलिए हम बोलते हैं कि जहाँ पे फूड ग्रेन्स को स्टोर किया जाने वाला है, गोडाउन्स हो, वेयर हाउसेज हो, सिलोज ही क्यों ना हो, उन सबको क्लीन किया जाना चाहिए, वहाँ पे भी किसी तरह की गंदगी नहीं होनी चाहिए। इसके बाद में ड्राई किया जाना चाहिए, जैसे कि हम फूड ग्रेन्स को कर रहे थे, है ना। ड्राई क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मॉइस्चर कंटेंट हमें करना है कम। आपने फूड ग्रेन्स को तो ड्राई कर दिया, लेकिन जहाँ पे अगर आप स्टोर कर रहे हो फूड ग्रेन्स, वहाँ पे अगर आपने आ, किसी भी तरह का मॉइस्चर छोड़ दिया है तो बायोटिक फैक्टर्स तो वहाँ पे भी आ जाएंगे। तो हर स्टेप पे क्लीनिंग होनी चाहिए, ड्राइंग होनी चाहिए। तो जहाँ पे हम फूड ग्रेन्स को स्टोर कर रहे हैं वहाँ पे भी आपने क्लीनिंग करी है, ड्राइंग करी है, और इसके बाद में रिपेयरिंग भी ज़रूरी होती है। किसी तरह का, जैसे कि जैसे कि हमने बात करी थी कि वेयर हाउसेज में गनी बैग्स में स्टोर होते हैं फूड ग्रेन्स। अब अगर गनी बैग्स में किसी तरह के होल्स हुए तो बायोटिक फैक्टर्स जैसे कि रोडेंट्स वगैरह तो आसानी से उसमें घुस जाएंगे और क्या होगा, फूड ग्रेन्स को डिस्ट्रॉय कर देंगे। इस तरह की कंडीशंस नहीं आनी चाहिए। तो जहाँ भी स्टोर करे जा रही हैं चीज़ें, फूड ग्रेन्स, चाहे वो गोडाउन्स हो, वेयर हाउसेज हो, सिलोज हो, वहाँ पे भी प्रॉपर क्लीनिंग होनी चाहिए, किसी तरह की धूल मिट्टी नहीं होनी चाहिए, हाँ, जर्म फ्री होनी चाहिए चीज़ें। फिर इसके बाद में ड्राइड होनी चाहिए, मॉइस्चर कंटेंट कम रखना है, बायोटिक फैक्टर से बचाना है, तो ड्राइंग की प्रोसेस भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है। फिर हमने बोला रिपेयर भी होना चाहिए टाइम टाइम पे, चीज़ें टाइमली रिपेयरिंग बहुत ज़रूरी होती है, वरना पेस्ट वगैरह आ जाएंगे उनको अटैक करने के लिए फूड ग्रेन्स को। नेक्स्ट स्टेप क्या है? केमिकल कंट्रोल। भाई सबसे आसान आज के टाइम पे जो इतनी एडवांसमेंट हो रही है, ठीक है, उसमें हम बोलते हैं कि केमिकल कंट्रोल एक ऐसा मेथड है जिससे बहुत ही ईजिली बायोटिक फैक्टर्स को कंट्रोल किया जा सकता है। अब देखो, the pesticides solution is sprayed over the gunny bags containing food grains by using manual sprayer और मैकेनिकल स्प्रेयर। अभी तक हम पेस्टिसाइड्स का यूज कहाँ कर रहे थे? क्रॉप प्लांट्स में कर रहे थे, लेकिन सिर्फ पेस्टिसाइड्स का यूज वहीं तक लिमिटेड नहीं है। फूड ग्रेन्स को जब गोडाउन्स वगैरह में और वेयर हाउसेज में गनी बैग्स में स्टोर किया जाता है तो गनी बैग्स के ऊपर भी मैकेनिकल स्प्रेयर से या फिर हम बोलते हैं कि मैनुअल स्प्रेयर से पेस्टिसाइड्स का स्प्रे किया जाता है, ठीक है। इससे क्या होगा? इससे बेसिकली हम जो भी कर रहे हैं वो एक सूटेबल कंडीशन, एक एटमॉस्फेयर बनाने के लिए कर रहे हैं कि किसी तरह से बायोटिक फैक्टर्स ग्रो ना कर पाएँ। इसीलिए तो हमने क्या किया, जहाँ पे भी जिन भी जगहों पे वेयर हाउसेस वगैरह में स्टोरेज हो रही है उनको क्लीन किया है, ड्राई किया है। और अगर फिर भी किसी भी तरह की पॉसिबिलिटी को छोड़ा नहीं जाता, क्लीनिंग कर ली, ड्राई कर ली, रिपेयर भी कर लिया, उसके बाद भी अगर पेस्ट का अटैक हो गया फिर तो हो जाएगी गड़बड़। तो क्या करते हैं, to be on a safer side pesticides का एक स्प्रे कर देते हैं गनी बैग्स के ऊपर। फूड ग्रेन्स में नहीं डाल रहे हैं, गनी बैग्स के ऊपर डाल रहे हैं। क्यों? ताकि गनी बैग्स के थ्रू ही तो फूड, क्योंकि गनी बैग्स के अंदर हैं फूड ग्रेन्स, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जब फूड ग्रेन पे अटैक करेंगे तो गनी बैग के थ्रू ही करेंगे। गनी बैग के ऊपर डाल दिए जाते हैं पेस्टिसाइड्स की। अब जैसे ही बायोटिक फैक्टर्स आए उनको अटैक करने के लिए तो गनी बैग्स के ऊपर हैं पेस्टिसाइड्स, वो वहीं पे डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। इतना क्लियर है आपको? तो केमिकल कंट्रोल एक बहुत अच्छा तरीका होता है मेक श्योर करने के लिए कि किसी भी तरह के बायोटिक फैक्टर फूड ग्रेन्स को अटैक ना कर पाए। इसके बाद में थर्ड क्या है भाई, fumigation. Fumigation, those pesticides which can destroy insects by forming toxic fumes are called fumigants. Fumigants भी क्या होते हैं, केमिकल्स ही होते हैं, एक्चुअली पेस्टिसाइड्स होते हैं जिनकी टॉक्सिक फ्यूम्स जो पैथोजेंस हैं उनको डिस्ट्रॉय कर सकती हैं। और इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, फ्यूमिगेशन कहते हैं। कई बार आपने देखा होगा कि धुआं किया जाता है, जैसे कि ये एक लोकल प्रैक्टिस होती है कि जब मच्छरों का अटैक काफ़ी ज़्यादा होता है तो घर में लोग बोलते हैं कि काम करो, नीम का धुआं कर दो। इससे क्या होता है, नीम से निकलते हैं कुछ टॉक्सिक सब्सटेंसेस और धुएं के फॉर्म में वो पूरे घर में स्प्रेड हो जाते हैं। इससे क्या होगा, मस्किटोज मर जाएंगे, उनका अटैक नहीं हो पाएगा। इसी तरह की फ्यूमिगेशन की प्रोसेस गोडाउन, स्टोर हाउस, जो वेयर हाउसेज होते हैं, जो सिलोज होते हैं, वहाँ भी परफॉर्म की जाती है। मैंने आपको बताया ना, कोई भी पॉसिबल तरीका नहीं छोड़ना है जिससे कि पैथोजेंस या biotic factors, abiotic factors affect कर पाएँ हमारे फूड ग्रेन्स को। इसलिए क्या करते हैं, फ्यूमिगेशन, जिसको हम बोलते हैं कि धुआं पूरे में कर देते हैं। एक तरफ तो हमने पेस्टिसाइड्स भी डाल दिए हैं, पेस्टिसाइड्स का स्प्रे भी डाल दिया गनी बैग्स के ऊपर, इसके अलावा फ्यूमिगेशन भी परफॉर्म किया जाता है। फ्यूमिगेशन क्या होती है, एक ऐसी प्रोसेस होती है जहाँ पे फ्यूमिगेंट्स जो कि पेस्टिसाइड्स होते हैं उनका धुआं किया जाता है। इतना क्लियर है आपको? तो ये क्या है, कुछ प्रिवेंटिव और कंट्रोल मेजर्स हैं जिनसे कि बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स को हम फूड ग्रेन से दूर रख सकते हैं, उनके अटैक से प्रिवेंट कर सकते हैं। क्विक रिकैप कर लेते हैं। सबसे पहले ड्राइंग देखी थी, सन ड्राई किया जाता है सीमेंटेड फ्लोर पे या प्लास्टिक के शीट्स पे स्प्रेड कर देते हैं फूड ग्रेन्स को। डायरेक्ट ग्राउंड पे नहीं करेंगे, अदरवाइज फूड ग्रेन्स क्या करेंगे, मॉइस्चर अब्जॉर्ब कर लेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद में सन ड्राई होने के बाद कब तक करेंगे, जब तक कि मॉइस्चर कंटेंट फूड ग्रेन्स का 14% या उससे कम ना हो जाए। फिर रूम टेम्परेचर पे कूलिंग करेंगे और फिर स्टोर कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप क्या है, क्लीनिंग प्रोसेस। क्लीनिंग प्रोसेस में हम बोलते हैं कि बहुत सारी आ, जो अनवांटेड थिंग्स प्रेजेंट होती हैं फूड ग्रेन्स में, जैसे कि सॉइल, डर्ट, डस्ट और हस्क वगैरह, उन सबको रिमूव किया जाता है। उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? क्लीनिंग। नेक्स्ट हम बोलते हैं कि चाहे गोडाउन्स हो, चाहे वेयर हाउसेज हो, चाहे सिलोज हो, हर जगह पे क्लीनिंग ज़रूरी है, ड्राइंग ज़रूरी है और रिपेयरिंग भी ज़रूरी है। इसके बाद में आता है chemical control. Chemical control easiest way होता है, गनी बैग्स के ऊपर पेस्टिसाइड्स का स्प्रे डाल दिया जाता है, या तो मैकेनिकल स्प्रेयर से या फिर मैनुअल स्प्रेयर से। इसी तरह से फ्यूमिगेशन भी करा जाता है। फ्यूमिगेशन से भी जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के अटैक की, उन सबको डिस्ट्रॉय किया जाता है। तो आई होप अब आपको किस तरह से फूड ग्रेन्स की स्टोरेज होती है और स्टोरेज कैसी होती है, सेफ्टी के साथ होती है, ये सब आपको समझ में आ गया होगा। तो इस Video के लिए इतना ही। Next Video में हम स्टार्ट करेंगे एनिमल हस्बेंड्री, जो कि है लास्ट टॉपिक हमारे चैप्टर का, राइट। तो अब आपको क्या करना है, कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains में ज़रूर अपग्रेड कर देना है। प्लस इस टॉपिक के सभी नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस Video में हम पढ़ने वाले हैं एनिमल हस्बेंड्री। अभी एनिमल हस्बेंड्री क्या है और इनमें कौन-कौन सी टाइप की फार्मिंग्स आती हैं, ये सब आज हम पढ़ेंगे इस Video में। प्रीवियस Video में हमने बात करी थी फूड ग्रेन्स को कैसे स्टोर करें, सेफ्टी के साथ स्टोर कैसे करें, देखे थे कुछ प्रिवेंटिव एंड कंट्रोल मेजर्स। अब ये तो हमने जो भी बात करी थी ये सब प्लांट बेस्ड फूड की बात थी। आज हम बात करेंगे एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स की। Welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक एनिमल हस्बेंड्री के साथ। भाई एनिमल हस्बेंड्री क्या है, ये हमने जब चैप्टर का इंट्रोडक्शन पढ़ा था तो ही हमने देखा था कि ये होता है एक scientific management of animal livestock. Animal livestock क्या होता है? एनिमल लाइवस्टॉक का मतलब होता है source of animal foods. Animal food का सोर्स, उसी को हम कहते हैं एनिमल लाइवस्टॉक। अब एनिमल बेस्ड फूड्स कौन-कौन से हो सकते हैं, तो हमने बोला मोस्ट कॉमनली मिल्क, ठीक है। इसके बाद में हमने बोला एग्स, एग्स के बाद आए कौन से, मीट। तो ये कुछ commonly used animal based foods हैं जो कि डेली लाइफ में हम कंज्यूम करते हैं, मिल्क, एग्स एंड मीट। इन सब का सोर्स क्या है, एनिमल स्टॉक। तो इसी एनिमल स्टॉक का जो साइंटिफिक मैनेजमेंट होता है उसी को हम कहते हैं एनिमल हस्बेंड्री। अब देखो, जैसे कि हमने बात करी थी कि पॉपुलेशन कंट्री की बढ़ती जा रही है, उनकी डिमांड्स भी बढ़ती जा रही है फूड की, बेटर फूड की। तो अब क्या होगा, एक हद तक ही हम प्लांट बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स को अ, अच्छी वैरायटी के साथ उसमें इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, प्रोडक्शन की यील्ड बढ़ा सकते हैं। लेकिन क्या होगा, बहुत सी ऐसी बड़ी मेजर पॉपुलेशन ऐसी है जो कि एनिमल फूड प्रोडक्ट्स के ऊपर भी डिपेंडेंट होती है। डेली लाइफ में वो भी इस तरह के एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स खाते हैं। तो क्या होगा, डिमांड बढ़ती जा रही है। अब ज़रूरत क्या है, इस तरह के जो एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स हैं इसमें भी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत आ रही है, ठीक है। इसीलिए हम बोलते हैं आया है एनिमल हस्बेंड्री। एनिमल हस्बेंड्री क्या है, एक साइंटिफिक मैनेजमेंट है एनिमल लाइव स्टॉक का। अब मैनेजमेंट की ज़रूरत क्यों होती है ये हम आ, बहुत जल्दी अभी पढ़ने वाले हैं। देखो एनिमल हस्बेंड्री में आ, तीन बेसिक चीज़ें होती हैं, स्टेप्स होते हैं, प्रिंसिपल्स होते हैं। पहला क्या है, फीडिंग। फीडिंग क्या इंप्रूव करती है, क्वालिटी एंड क्वांटिटी। ये एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स आ कहाँ से रहे हैं, एनिमल्स में आ रहे हैं। एनिमल्स में जितनी अच्छी उनकी फीडिंग होगी, हम उन्हें जितना अच्छा खाना देंगे वो उतना अच्छा ग्रो करेंगे और उनसे मिलने वाले जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों ही अच्छी होगी। फॉर एग्जाम्पल हम बात करते हैं प्रोटीन की। कोई एक पर्टिकुलर एनिमल है, ठीक है, और उसको मैंने बहुत अच्छा उसकी डाइट में प्रोटीन दिया है। अब प्रोटीन दिया है तो क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल चिकन हमने एग्जाम्पल ले लिया, ठीक है, चिकन हमने लिया है और उसकी डाइट में काफ़ी अच्छा प्रोटीन ऐड किया गया है और हमें पता है कि सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स में प्रोटीन की क्या रिक्वायरमेंट होती है। उसकी डाइट में अच्छा सा प्रोटीन ऐड किया, वो क्या होगी, हेल्दी तरीके से ग्रो करेगी। और उनसे मिलने वाले जो प्रोडक्ट्स हैं, चिकन से हमें क्या क्या मिल सकता है, मीट मिल सकता है और एग्स मिल सकता है। तो इनसे मिलने वाले जो प्रोडक्ट्स होंगे, एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स होंगे, उनकी क्वालिटी भी अच्छी होगी। एग्स का हमें पता है कि बहुत रिच सोर्स होते हैं प्रोटीन के, तो चिकन को जितना अच्छा प्रोटीन दिया गया है वो उतने अच्छे तरीके से ग्रो करेगा और उनसे मिलने वाले जो प्रोडक्ट्स हैं एग और मीट, उनकी भी क्वालिटी अच्छी होगी और हेल्दी तरीके से ग्रो करेंगी, डिसीज नहीं कर डिसीज नहीं हो पाएंगे उनमें। इससे क्या होगा, उनसे मिलने वाले जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी क्वांटिटी भी इंप्रूव होगी। इतना क्लियर है आप सबको। इसके बाद में ब्रीडिंग। भाई जैसे कि हमने क्रॉप प्लांट्स की बात करी थी कि अलग अलग, जैसे कि हमें वैरायटी भी इंप्रूव करनी है, है ना। हमने क्रॉप वैरायटी इंप्रूवमेंट में क्या पढ़ा था कि हमें क्रॉप प्लांट्स की वैरायटी भी इंप्रूव करते जाना है साथ साथ में। इसके लिए हम क्या कर रहे थे, हाइब्रिडाइजेशन परफॉर्म करवा रहे थे और जेनेटिक मॉडिफिकेशन भी साथ में लेके आ रहे थे कि वैरायटी इंप्रूव कैसे हो। वैरायटी इंप्रूव होगी कुछ इस तरह से कि डिजायरेबल ट्रेट्स ऐड होते जाएं। एक ही वैरायटी में कई सारे जब डिजायरेबल ट्रेट आ जाएंगे तो वो वैरायटी अपने आप इंप्रूव हो जाएगी, है ना। तो हाइब्रिडाइजेशन से और जेनेटिक मॉडिफिकेशन से हमने देखा था कि किस तरह से दो अलग अलग वैरायटीज थी, सपोज ए वैरायटी थी और बी वैरायटी थी, इनकी जो प्रोजेनी आई मतलब कि जो सी वैरायटी आई उसमें दोनों ए और बी वैरायटी के ट्रेट्स सी में कंबाइंड फॉर्म में देखने को मिले। ये था क्रॉप प्लांट्स के बारे में। अब जब हम बात करेंगे एनिमल हस्बेंड्री के बारे में तो यहाँ पे भी हमें वैरायटी इंप्रूव करनी होगी। तो अगर ब्रीडिंग कैसी होगी, प्लान्ड होगी। ब्रीड, ब्रीडिंग अगर प्लान्ड होगी तो वैरायटी क्या हो जाएगी, इंप्रूव हो जाएगी। ऑब्वियस सी बात है क्वांटिटी और क्वालिटी भी इंप्रूव हो जाएंगे, है ना। अब वो प्लान्ड ब्रीडिंग कैसे करवाते हैं ये हम देखेंगे जब हम अलग अलग टाइप की फार्मिंग देखेंगे, कैटल फार्मिंग, पोल्ट्री फार्मिंग, तो आपको समझ में आएगा कि ब्रीडिंग किस तरह से प्लान्ड हो। बहुत कुछ सिमिलर होती है हाइब्रिडाइजेशन से। हाइब्रिडाइजेशन में भी हम क्या करते थे, दो अलग अलग वैरायटीज लेते थे जिसमें कि डिजायरेबल ट्रेट होते थे। जैसे कि वैरायटी ए है, इसमें डिजायरेबल ट्रेट क्या था, डिसीज रेजिस्टेंट, ठीक है, इसमें डिसीज नहीं होती थी इतने जल्दी। वही हमने देखी थी वैरायटी बी, वैरायटी बी में हमने देखा था कि फ्लेवर इनके फ्रूट्स का अच्छा है। दोनों को कंबाइन किया तो बनाई वैरायटी सी। इस वैरायटी सी में क्या था, ये डिसीज रेजिस्टेंट भी थी प्लस इनके फ्रूट्स का फ्लेवर भी अच्छा था। सिमिलरली जब हम एनिमल्स की बात करते हैं, एनिमल्स में भी क्या होगा, पेरेंट ए होगा, पेरेंट बी होगा। इनकी ब्रीडिंग से जो ऑफस्प्रिंग आएगा सी, उन दोनों में पेरेंट ए और पेरेंट बी के कैरेक्टर्स आ जाएंगे, ठीक है। ब्रीडिंग हमेशा प्लान होनी चाहिए, तभी तो जैसे कि हमने एग्जाम्पल लिया है हमने काऊ का, ठीक है, काऊ का हमने एक एग्जाम्पल दिया है। काऊ किस में आएगी भाई, कैटल फार्मिंग में आएगी। अब आपने क्या बोला कि आपने एक टाइप की कैटल ली है जिसमें कि उसका मिल्क प्रोडक्शन ज्यादा है, ठीक है, मिल्क प्रोडक्शन ज्यादा है। वहीं आपने वैरायटी बी ली है, सेकेंड टाइप की काऊ ली है, सेकेंड वैरायटी की काऊ ली है जो कि कैसी है, डिसीज रेजिस्टेंट है, ठीक है भाई। अब आपको क्या करना है, आपको एक ऐसी वैरायटी चाहिए है जिस जो कि डिसीज रेजिस्टेंट भी हो प्लस उसका मिल्क प्रोडक्शन भी ज्यादा हो। तो आप क्या करोगे, दोनों ही वैरायटीज को ब्रीड करवा दो के साथ में, जिससे कि जो ऑफस्प्रिंग बनेगी, जो सी वैरायटी आएगी, वो उसका मिल्क प्रोडक्शन भी ज्यादा होगा और वो डिसीज रेजिस्टेंट भी होगी। इसी को हम कहते हैं प्लान्ड ब्रीडिंग। सोच समझ के ब्रीडिंग करवाई गई है। तो ब्रीडिंग हमेशा कैसी होनी चाहिए, प्लान्ड ब्रीडिंग होनी चाहिए, जिससे कि एक नई वैरायटी आ जाएगी, वैरायटी भी इंप्रूव होगी और क्वांटिटी जो प्रोड्यूस, जो प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं उनसे वो भी अच्छी क्वांटिटी में मिलेंगे। इसके बाद में क्या है, डिसीज कंट्रोल। डिसीज अगर कंट्रोल किया गया है तो क्या होगा, एफिशिएंसी बढ़ेगी। किसकी एफिशिएंसी बढ़ेगी, एनिमल्स की एफिशिएंसी बढ़ेगी, क्योंकि अल्टीमेटली एनिमल्स को ही तो हमें एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स देने हैं, है ना। तो क्या होगा, अगर वो किसी भी तरह के डिसीज वगैरह से प्रोटेक्टेड रहेंगे, प्रिवेंटेड रहेंगे, तो इनकी एफिशिएंसी ज़्यादा रहेगी, ज़्यादा अच्छी तरह से मिल्क प्रोड्यूस कर पाएंगे, एग्स ले कर पाएंगे और इनका मीट भी कैसा होगा, हेल्दी होगा। इतनी चीज़ें क्लियर है। तो अब एनिमल हस्बेंड्री में जिस भी तरह की हम फार्मिंग देखेंगे उन तीनों में ये तीन बेसिक प्रिंसिपल्स हमेशा फॉलो होंगे, feeding, plant breeding and disease control. और इनसे क्या-क्या इंप्रूवमेंट होता है ये भी हमने देख लिया है। इतना क्लियर है आप सबको। नेक्स्ट, एनिमल बेस्ड फार्मिंग। अब इसमें आते कौन-कौन है भाई? कैटल्स आएंगे, गोट्स आएंगी, sheep, poultry and fish farming. ये सब किसमें आता है? एनिमल हस्बेंड्री में आता है। प्लस इसमें बी कीपिंग भी आता है। बी कीपिंग भी आप इसमें ऐड कर लीजिएगा, एनसीईआरटी में दिया गया है एनिमल हस्बेंड्री के साथ bee keeping. Next point, as the population increases and as living standards increase, the demand for milk, eggs and meat is also going up. जैसे कि हमें पता है कि पब्लिक की डिमांड बढ़ रही है, मेजर पॉपुलेशन ऐसी हो रही है जो कि नॉन वेजिटेरियन फूड यानी कि animal based milk, uh, food products पे, uh, अपनी डाइट के लिए, अपने न्यूट्रिशन के लिए डिपेंडेंट है। तो ऑब्वियस सी बात है, जहाँ जहाँ डिमांड बढ़ती जा रही है वहाँ वहाँ पे इम्प्रूवमेंट और मैनेजमेंट की रिक्वायरमेंट तो होगी ही होगी, इसीलिए तो एनिमल हस्बेंड्री आई है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Also the growing awareness of the need for human treatment of livestock has brought in new limitation in livestock farming. अब भाई लोग क्या हो रहे हैं, अवेयर भी हो रहे हैं, उन्हें पता है कि उनके लिए, उनकी हेल्थ के लिए बैलेंस्ड डाइट कितनी इंपॉर्टेंट है। तो अब उन्हें सिर्फ एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट से मतलब नहीं है, उन्हें न्यूट्रिशियस प्रोडक्ट से भी मतलब है। एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट तो वो खा ही रहे हैं, लेकिन साथ में क्या चाहते हैं कि वो न्यूट्रिशियस भी हो। न्यूट्रिशियस हो, इसके लिए लाइव स्टॉक फार्मिंग के पास एक और लिमिटेशन आ गई है अपने प्रोडक्ट्स को इम्प्रूव करने की, यानी कि उनकी न्यूट्रिटिव वैल्यू को, अ, इम्प्रूव करने की लिमिटेशन भी आ चुकी है, right. Thus livestock production also needs to be improved. इसीलिए तो इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत आ गई है। सबसे पहले तो क्वांटिटी बढ़ानी है और क्वालिटी भी बढ़ानी है, न्यूट्रिशियस बनाना है एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स को ही। अभी तक तो हम सिर्फ क्रॉप प्लांट्स में इंप्रूवमेंट दिखा रहे थे, क्यों? क्योंकि पब्लिक की डिमांड, अ, बढ़ रही थी, है ना, अवेयरनेस बढ़ रही थी। तो अवेयरनेस सिर्फ प्लांट बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स के लिए नहीं बढ़ी है, एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स के लिए भी उतनी ही बढ़ी है। इसीलिए एनिमल हस्बेंड्री आई है, जिसकी हेल्प से एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स में इम्प्रूवमेंट हो रहा है, ठीक है। तो इस वीडियो में अभी तक हमने क्या-क्या पढ़ा है जल्दी से करते हैं क्विक रिकैप। सबसे पहले हमने बोला एनिमल हस्बेंड्री होती क्या है, तो ये एक साइंटिफिक मैनेजमेंट होता है एनिमल लाइव स्टॉक का। एनिमल लाइव स्टॉक क्या होता है? एनिमल, अ, बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स का सोर्स होता है। यहीं से हमें सभी एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स मिलते हैं। कौन-कौन से? मिल्क, एग्स एंड मीट। इसके बाद में एनिमल हस्बेंड्री के तीन मेजर एस्पेक्ट्स हैं, तीन मे-, अ, मेजर प्रिंसिपल्स हैं, feeding, breeding and disease control. Feeding में क्या होगा, जितना अच्छा आप एनिमल को खाना दोगे उतना अच्छा, अ, जो उनसे जो प्रोड्यूस मिलने वाला है उसकी क्वालिटी अच्छी होगी और क्वांटिटी भी अच्छी होगी। क्वांटिटी अच्छी क्यों होने वाली है? क्योंकि एनिमल हेल्दी होगा, हेल्दी ग्रो करेगा, ठीक है, तो उनसे मिलने वाले जो प्रोडक्ट्स होंगे वो भी कैसे होंगे, हेल्दी होंगे, यानी कि क्वालिटी अच्छी होगी प्लस क्वांटिटी भी अच्छी होगी। ब्रीडिंग, ब्रीडिंग हमने बोला कि हमेशा प्लान्ड होनी चाहिए, जैसे कि हमने दो वैरायटीज हमने देखी थी कैटल्स की, एक थी डिसीज रेजिस्टेंट और दूसरी कैसी थी जिसमें कि मिल्क प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा था। तो दोनों ही वैरायटीज़ को ब्रीड कराया, तो जो तीसरी ब्रीड मिली, तीसरी वैरायटी मिली, वो डिसीज रेजिस्टेंट भी थी प्लस मिल्क प्रोडक्शन की भी कैपेसिटी ज़्यादा थी। थर्ड क्या है, डिसीज कंट्रोल। जितना ज़्यादा डिसीजेस से दूर रहेगा एनिमल, उसकी एफिशिएंसी प्रोडक्ट्स बनाने की उतनी ज़्यादा रहेगी। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है कि एनिमल हस्बेंड्री में आती क्या क्या चीज़ें हैं। कैटल फार्मिंग आएगी, इसमें पोल्ट्री फार्मिंग आएगी, फिश फार्मिंग आएगी और बी कीपिंग भी यहाँ पे आप ऐड करेंगे। इतना क्लियर है आप सबको? इसके साथ आप ऐड करेंगे बी कीपिंग। नेक्स्ट पॉइंट हमने क्या बोला था कि पॉपुलेशन की डिमांड इतनी बढ़ती जा रही है कि सब लोग अवेयर हो रहे हैं, प्लस उनकी डिमांड भी बढ़ती जा रही है। इसीलिए अवेयरनेस किस चीज़ के लिए है, न्यूट्रिशन के लिए है। वो चाहते हैं कि जो वो एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स खा रहे हैं वो हेल्दी भी हो, न्यूट्रिशियस भी हो, प्लस उनको रेगुलर सप्लाई मिलती जाए, यानी कि सप्लाई कभी बंद ना हो, क्वांटिटी भी उनको ज़्यादा चाहिए है। इसीलिए एनिमल हस्बेंड्री आई है और जो एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स हैं उसमें वो क्या करना चाह रहे हैं, इम्प्रूवमेंट करना चाह रहे हैं। तो इस Video में हमने एनिमल हस्बेंड्री पढ़ा, एनिमल हस्बेंड्री के सभी बेसिक प्रिंसिपल्स देखे। ये बेसिक तीन principle, feeding, breeding and disease control, ये सभी टाइप की फार्मिंग जो हम अपकमिंग वीडियोस में पढ़ेंगे उन सब में शामिल होगी। इतना क्लियर है आप सबको? तो इस Video में हमने एनिमल हस्बेंड्री कंप्लीट किया है। Next Video से हम स्टार्ट करेंगे कैटल फार्मिंग। कैटल फार्मिंग क्या होती है, किस तरह से फीडिंग, ब्रीडिंग और डिसीज कंट्रोल के अलग-अलग उनमें सिग्निफिकेंस होता है, ये सब हम पढ़ेंगे हमारे Next Video में। तो इस Video के लिए इतना ही। अब आपको क्या करना है, कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड कर देना है और इस टॉपिक के सभी नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस Video में हम पढ़ने वाले हैं कैटल फार्मिंग की रिक्वायरमेंट्स। प्रीवियस Video में हमने देखा था कि कैटल फार्मिंग क्या होती है और क्यों की जाती है। अब हम देखेंगे कि कैटल फार्मिंग की रिक्वायरमेंट्स क्या है। प्रीवियस Video में हमने बात करी थी एनिमल हस्बेंड्री की सेकेंड प्रोसेस के बारे में, ब्रीडिंग के बारे में, प्लांट ब्रीडिंग के बारे में। अब इस Video में हम बात करेंगे दो और प्रोसेसेस की, यानी कि feeding and disease control. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक जो कि है कैटल फार्मिंग की रिक्वायरमेंट्स। अब देखो, कैटल फार्मिंग की हमने एक रिक्वायरमेंट तो ऑलरेडी हमने कंप्लीट कर ली है, क्या है, प्लांट ब्रीडिंग। अब इस Video में हमें पढ़ना है कि फीडिंग और डिसीज कंट्रोल। फीडिंग मतलब कि कैटल्स को खाना खिलाना। अब बोल रहे हैं कि food requirements of dairy animals होता क्या है।
दो तरह की रिक्वायरमेंट होती है कैटल्स में, एक होती है मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट और एक होती है मिल्क प्रोड्यूसिंग रिक्वायरमेंट, ठीक है। एक क्या होती है मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट और एक होती है मिल्क प्रोड्यूसिंग रिक्वायरमेंट। सबसे पहले तो जो मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट है उसके लिए जो फूड प्रोवाइड किया जाता है वो क्या करता है, support the animal to live healthy life. Obvious सी बात है, एक जगह हमको कैटल से, जो कि हमने उसको अलग अलग दो टाइप के एनिमल्स में कैटल्स को डिवाइड किया था, एक को हमने बोला था मिल्च एनिमल, दूसरे को हमने बोला था ड्रॉट एनिमल, ठीक है। तो मिल्च एनिमल्स की जो फीडिंग रिक्वायरमेंट होगी, फूड रिक्वायरमेंट होगी, वो थोड़ी अलग होगी, और जो ड्रॉट एनिमल्स हैं उनकी फूड रिक्वायरमेंट या जो फीडिंग रिक्वायरमेंट है वो थोड़ी अलग होगी। क्यों? क्योंकि ड्रॉट एनिमल्स को काफ़ी ज़्यादा काम करना है, है ना, काम करना है, उनको हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ काम करना है, तो वो बीमार होना अफोर्ड नहीं कर सकते। और अगर हम बोल रहे हैं कि हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ काम करना है, मतलब कि उनको हेल्दी भी रहना है, यानी कि बीमार नहीं पड़ना और हेल्दी रहना है, ठीक है। ये क्या होती है रिक्वायरमेंट ड्रॉट एनिमल्स की। तो उनकी जो फीडिंग पैटर्न होगा, पैटर्न नहीं टाइप होगा, वो थोड़ा अलग होगा मिल्च एनिमल से। मिल्च एनिमल्स के लिए क्या फूड रिक्वायरमेंट होगा, एक तो हम बोलेंगे कि लैक्टेशन पीरियड उनका इंक्रीज हो उसके लिए, प्लस हम बोलते हैं कि उनसे हमें मिल्क ऑब्टेन करना है, तो वो मिल्क भी कैसा हो, न्यूट्रिशियस हो, उसकी क्वालिटी अच्छी हो। वो कब होगा, जब हमारी जो मिल्च एनिमल्स होंगे, मिल्च कैटल्स होंगे, वो कैसे होंगे, हेल्दी रहेंगे। यानी कि हेल्दी रहना तो दोनों ही टाइप के एनिमल्स के लिए ज़रूरी है, चाहे वो वो ड्रॉट एनिमल्स हो या वो चाहे फिर मिल्च एनिमल्स हो, तो हेल्दी रहना दोनों ही टाइप के एनिमल्स के लिए ज़रूरी है, ठीक है। सबसे पहले क्या है, मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट के लिए हम बोलते हैं कि जो फूड दिया जाता है इस रिक्वायरमेंट के लिए वो एनिमल्स को हेल्प करता है, सपोर्ट करता है एक हेल्दी लाइफ जीने में। एनिमल फीड्स में इंक्लूड क्या क्या होता है, रफेज होता है, कॉन्सेंट्रेट जैसे कि high protein and high nutrients, मतलब कि उनको बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने की ज़रूरत है ड्रॉट एनिमल्स को, तो उसके लिए हाई प्रोटीन्स और हाई न्यूट्रिएंट्स देंगे, रफेज होना चाहिए उनकी फीड्स में। इसके अलावा हम बात कर रहे हैं कि इसकी मिल्क प्रोड्यूसिंग रिक्वायरमेंट की, तो इनका फूड कैसा होना चाहिए, जो कि इनके इनका जो लैक्टेशन पीरियड है, ठीक है, ये क्या है, लैक्टेशन पीरियड, इनका जो लैक्टेशन पीरियड है उसको लंबा कर दे, ठीक है। तो सभी टाइप के जो एनिमल्स होते हैं, कैटल्स होते हैं, उनके फूड में क्या आना चाहिए, रफेज आना चाहिए, और कॉन्सेंट्रेट्स की हम बात करें तो हाई प्रोटीन और हाई न्यूट्रिएंट्स। सिर्फ जो ड्रॉट एनिमल्स है उनकी फीड के लिए नहीं, दोनों ही टाइप के एनिमल्स के लिए रफेज और हाई कॉन्सेंट्रेट्स ऑफ, मतलब कि हाई प्रोटीन और हाई न्यूट्रिएंट रिच होनी चाहिए उनका फूड, उनकी फीड। इतना क्लियर है आपको? तो एक हमने प्रोसेस की बात कर ली है एनिमल हस्बेंड्री की, फीडिंग के बारे में, ठीक है, कि फीडिंग क्यों ज़रूरी है, क्यों? क्योंकि एक तो हमें मिल्क क्वालिटी अच्छी चाहिए है, मिल्क सप्लाई भी लंबी चाहिए है। इसके अलावा ड्रॉट एनिमल से हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि वो स्ट्रांग हो, 100% एफिशिएंसी के साथ काम करें। बीमार पड़ गए, अगर अनहेल्दी हैं तो वो अपनी 100% एफिशिएंसी नहीं दिखाई, दिखाएंगे। इसके अलावा उनको काफ़ी ज़्यादा काम करना पड़ता है, काफ़ी हार्ड वर्क करना पड़ता है, ठीक है, एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ में पर्पसेस के लिए जब उनको हम यूज़ करते हैं, इसलिए उनको बहुत स्ट्रांग रहने की ज़रूरत है। अब इसके बाद में हम बात करते हैं डिसीज कंट्रोल की। भाई डिसीज कंट्रोल कैसे होगा? जैसे कि हमने चैप्टर पढ़ा था why do we fall ill का, उसमें हमने देखा था कि prevention is better than cure. इससे पहले कि आप बीमार पड़ो और ट्रीटमेंट कराना पड़े, इससे बेहतर क्या है कि हम उससे पहले प्रिवेंशन करें ताकि वो पैथोजन हमारी बॉडी में एंटर ही ना कर पाए। सेम कंडीशन कैटल्स के लिए भी फॉलो होती है। अगर वो बीमार पड़ गई तो पहला क्या होगा, उनकी एफिशिएंसी कम हो जाएगी, रिकवर होने में उनको काफ़ी टाइम लग जाएगा, ठीक है, तब तक जो एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर रहे हैं उसका क्या होगा। और अगर मिल्चिंग एनिमल्स बीमार पड़ गए तो फिर तो पूछो ही नहीं, क्यों? क्योंकि उनसे ऑब्टेन होने वाला जो मिल्क है वो भी कैसा होगा, कंटेमिनेट हो जाएगा, उसकी क्वालिटी भी पुअर हो जाएगी। तो जब तक कि मिल्चिंग एनिमल 100% रिकवर ना हो जाए तब तक हम उससे मिल्क ऑब्टेन नहीं कर पाएंगे। तो प्रोडक्शन पे भी अफेक्ट पड़ गया, ठीक है, प्लस हमें उनकी रिकवरी के लिए, उनकी ट्रीटमेंट के लिए इन्वेस्ट भी करना पड़ गया। तो ये बिल्कुल भी कॉस्ट एफिशिएंट तो है नहीं, मतलब कि कैटल्स का बीमार होना जो फार्मर्स होते हैं वो अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। तो क्या करना है, ऐसी सिचुएशन ही नहीं आने देनी है कि वो बीमार पड़े, उनका ट्रीटमेंट कराना पड़े। हमें क्या करना है, डिसीज कंट्रोल करना है। कैसे करेंगे? प्रॉपर क्लीनिंग। भाई प्रॉपर क्लीनिंग, जैसे कि आपको एक पिक्चर में भी दिख रहा होगा, हम अभी एक नॉर्मल, हाँ, हम उसकी बात कर रहे हैं कैटल फार्मिंग के थ्रू हम जो बाकी चीज़ों की फार्मिंग होती है जैसे कि पोल्ट्री फार्मिंग वगैरह, उसकी भी बात कर रहे हैं कि भाई क्लीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ऑब्वियसली बात है, वेस्ट तो सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म जनरेट करते हैं। जब हम बात कर रहे हैं कैटल्स की, कैटल्स का साइज काफ़ी बड़ा होता है, तो ऑब्वियस सी बात है उससे उनसे प्रोड्यूस होने वाला जो एक्सक्रीटा होगा वो भी काफ़ी ज़्यादा होगा। तो प्रॉपर क्लीनिंग होनी चाहिए, वरना क्या होगा, उन जैसे कि काउज है तो वो काउ डंग प्रोड्यूस करते हैं, उन काउ डंग के ऊपर बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स आकर के ग्रो करेंगे और वो ऑर्गेनिज्म कैटल्स को ही जाकर के इन्फेक्ट करेंगे। तो प्रॉपर क्लीनिंग बहुत ज़रूरी है। शेल्टर फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, प्रॉपर शेल्टर होना चाहिए। तरह तरह के हमारे इंडिया में मौसम देखने को मिलते हैं, बहुत ज़्यादा बारिश, बहुत ज़्यादा गर्मी, बहुत ज़्यादा ठंड, ठीक है। तो ह्यूमन बींग्स तो क्या करते हैं, बहुत गर्मी लगी तो जाकर के एसी में बैठ गए, ठीक है, ठंड लगी तो बहुत सारे ब्लैंकेट ओढ़ लिए, लेकिन कैटल्स के साथ तो ये हम कर नहीं सकते। तो प्रॉपर शेल्टर होना चाहिए जिसकी हेल्प से वो जो डिफरेंट वेदर क्लाइमेटिक कंडीशंस जो होती हैं उनसे अपने आप को प्रिवेंट कर पाएँ, ठीक है, कि वो बीमार ना पड़े। इसके अलावा regular brushing for dirt and hair removal. अब हमें पता है कि भाई सभी कैटल्स के पास जो है उनकी बॉडी कवर्ड होती है हेयर से, ठीक है, और हमें पता है कि हेयर शेड भी होते हैं, तो प्रॉपर ब्रशिंग की जानी चाहिए ताकि डर्ट उनके ऊपर, उनकी बॉडी के ऊपर जो भी डर्ट वगैरह प्रेजेंट हो और जो हेयर है वो भी रिमूव हो जाए, वरना क्या होगा, कंटेमिनेशन वो भी कॉज कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल हमने मिल्चिंग कर रहे हैं, हम एनिमल्स की मिल्क ऑब्टेन कर रहे हैं, अगर आपके कैटल्स ही साफ नहीं होंगे तो क्या होगा, मिल्चिंग के दौरान हो सकता है कि डर्ट और हेयर जा करके मिल्क को कंटेमिनेट कर दें, है ना। तो हमें क्या करना है, क्वालिटी भी हमें अच्छी चाहिए है मिल्क की, तो इसलिए जो जिस चीज़ से हमें मिल्क मिल रहा है, ऑब्टेन हो रहा है, उसी को हम साफ रखेंगे तो क्वालिटी भी अच्छी हो जाएगी अपने आप। फिर वेंटिलेटेड रूफ शेड्स होने चाहिए। जो हम शेल्टर की बात कर रहे हैं तो शेल्टर में कैसा होना चाहिए, प्रॉपर वेंटिलेशन प्रेजेंट होना चाहिए। भाई अच्छा खाना तो आपने दे दिया, अब आप क्लीनिंग भी अच्छी कर रहे हो, साथ ही साथ वेंटिलेशन भी प्रॉपर होना चाहिए, है ना। अच्छी हवा, प्योर ऑक्सीजन उन तक आए, वो जो कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रहे हैं वो बाहर निकल जाए। क्यों? क्योंकि एक शेल्टर में बहुत सारे कैटल्स प्रेजेंट होते हैं। ऐसा तो नहीं है कि हर एक कैटल को अलग अलग रूम दिया गया है, एक ही शेल्टर में काफी सारे कैटल्स प्रोड्यूस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर वेंटिलेशन प्रॉपर नहीं होगा तो वो सांस जो लेंगे, इनहेल करेंगे, वो प्योर एयर नहीं हो पाएगी, है ना। तो प्रॉपर वेंटिलेशन ज़रूरी है। इसके अलावा स्लोप्ड फ्लोर होना चाहिए कैटल शेड का। क्यों? क्योंकि क्या होता है कि बार बार जैसे जो कैटल्स होते हैं वो बार बार जो है वेस्ट प्रोड्यूस करते हैं, उनको कोई फिक्स्ड टाइम नहीं होता है कि भी किसी भी टाइम पे जो है ना वो वेस्ट जनरेट कर देते हैं। इससे क्या होता है कि बार बार क्लीनिंग प्रोसेस करना थोड़ा सा हेक्टिक हो जाता है। कितने बार आप जाकर के क्लीन करोगे, फार्मर्स कितने बार जाकर के क्लीन करेंगे, तो क्या होता है थोड़ी सी स्लोप जो है ना उनके शेड में बना दी जाती है, जिससे क्या होता है जो भी एक्सक्रीटा वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, जनरेट कर रहे हैं, वो अपने आप जो है नीचे आ जाए, है ना, बह जाए, जिससे क्या होगा बार बार क्लीनिंग की प्रोसेस नहीं करनी पड़ेगी। दिन में दो से तीन बार कर दिया उतना ही काफ़ी है। क्यों? क्योंकि जिस जगह पे वो रह रहे हैं, है ना, एटलीस्ट वहां पे तो गंदगी नहीं रहेगी ना, उधर से तो बह जाएगी, तो गंदगी से वो थोड़े से दूर रहेंगे, है ना। तो क्या क्या करना चाहिए, प्रॉपर क्लीनिंग होनी चाहिए, शेल्टर फैसिलिटीज होनी चाहिए। शेल्टर कैसा होना चाहिए, सबसे पहले तो फ्लोर जो है थोड़ा सा स्लोप होना चाहिए ताकि जो वेस्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं वो बह जाए, उनकी जिस जगह पे वो खड़े रहते हैं या बैठते हैं या सोते हैं वहां पे प्रेजेंट ना हो। इसके अलावा वेंटिलेशन होना चाहिए, फिर रेगुलर ब्रशिंग होनी चाहिए डर्ट और हेयर रिमूवल के लिए, वरना क्या होगा इनसे मिलने वाले प्रोडक्ट्स भी हम हो जाएंगे कंटेमिनेट। नेक्स्ट क्या है, अब ये कुछ प्रॉपर क्लीनिंग की, ठीक है, और रेगुलर ब्रशिंग की ये कुछ पिक्चर्स हैं जिससे आप रिलेट कर सकते हो कि देखो ये एक कैटल फार्म है, कैटल फार्म में आप देख रहे हो कि कितना बड़ा कैटल फार्म है, है ना, कितने सारे कैटल्स यहाँ पे प्रेजेंट हैं। आप जिस शेल्टर को आप देख रहे हो उसमें काफ़ी अच्छा सा वेंटिलेशन है, यहाँ पे भी हम देख रहे हैं कि वेंटिलेटेड रूफ शेड्स हैं, राइट। फिर इसके बाद में स्लोप्ड होना चाहिए कैटल शेड, क्यों? क्योंकि इतने सारे कैटल्स हैं, इनसे निकलने वाला वेस्ट भी काफ़ी ज़्यादा होगा। कितने बार साफ करेंगे फार्मर्स, कितने बार क्लीन करेंगे, तो क्या होगा, स्लोप्ड फ्लोर होगा, ऑटोमेटिकली थोड़ा सा पानी डालेंगे तो वो बह जाएंगे, है ना, बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा रेगुलर ब्रशिंग करनी चाहिए, प्रॉपर क्लीनिंग करनी चाहिए। इतना क्लियर है आप सबको? नेक्स्ट, अब हमें पता है कि भाई तरह तरह के डिसीजेस जो हैं कैटल्स को भी हो सकते हैं। कौन कौन पॉजिटिव एजेंट्स होते हैं तो ज़रा ये देखते हैं हम। सबसे पहले तो पैरासाइट्स होंगे, एक्सटर्नल पैरासाइट, इंटरनल पैरासाइट, और फिर हमारे बैक्टीरिया और वायरस तो प्रेजेंट ही होते हैं डिसीज कॉज करने के लिए। एक्सटर्नल पैरासाइट जो होते हैं वो स्किन पे अफेक्ट करेंगे। इंटरनल पैरासाइट कहाँ पे जाकर के अटैक करेंगे? स्टमक पे, इंटेस्टाइन पे, लिवर पे, वर्म्स, फ्लूक्स, फ्लूक्स वगैरह, ये क्या होते हैं? इंटरनल पैरासाइट्स होते हैं जो कि कैटल के अंदर उनकी स्टमक, इंटेस्टाइन और लिवर को जाकर के इन्फेक्ट करेंगे। और जो एक्सटर्नल पैरासाइट्स होते हैं वो उनकी स्किन को अफेक्ट करेंगे। फिर बैक्टीरिया और वायरस तो फिर होते ही हैं, है ना, अलग अलग तरह के डिसीज और इन्फेक्शंस कॉज करने के लिए। इन डिसीजेस से प्रिवेंट करने के लिए क्या करना चाहिए? देखो प्रिवेंशन तो हमने समझ लिया है, अब अनफॉर्चुनेटली अगर डिसीज हो गया है कैटल्स में तो क्या करना चाहिए? वैक्सीनेशन करना चाहिए। कैटल्स को छोड़ नहीं देना चाहिए कि अब वो बीमार हो गए, हमारे किसी काम के नहीं है तो छोड़ दिया। नहीं, वो बीमार हुए हैं आप ही की वजह से हुए हैं, फार्मर्स की वजह से ही हुए हैं कि उनने प्रॉपर हाइजीन सैनिटेशन मेंटेन नहीं किया, इन्फेक्शन हो गया। तो उनको ट्रीट करने की रिस्पॉन्सि ट्रीटमेंट कराने की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी किसके पास आई? तो फार्मर्स के पास आई। तो क्या होना चाहिए भाई? वैक्सीनेशन होना चाहिए। डिसीज हो गया है तो अब उसको ट्रीटमेंट भी कराओ उसका। तो वैक्सीनेशन वगैरह प्रोवाइड करी जानी चाहिए जिससे कि जो भी पैथोजेंस वगैरह उनकी बॉडी में गए हैं, इन्फेक्शन गए हैं, वो क्या हो जाए, डिस्ट्रॉय हो जाए। इतना क्लियर है आपको? तो इस वीडियो में हमने क्या क्या पढ़ लिया? हमने बेसिक रिक्वायरमेंट्स पढ़ी है कैटल फार्मिंग की। प्रीवियस वीडियो में हमने ब्रीडिंग की बात करी थी, अब हमने बात करी है फीडिंग की और डिसीज कंट्रोल की। तो क्या क्या होना चाहिए? तो सबसे पहले हमने बोला कि भाई एक बहुत अच्छी डाइट होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि उनसे हमें मिल्क मिल रहा है और एग्रीकल्चरल पर्पस के लिए भी हम उनको यूज़ कर रहे हैं। Uh, काम अगर काम की अगर बात करें तो 100% एफिशिएंसी के साथ काम करना होगा। इसके अलावा मिल्क की बात करें तो मिल्क की क्वालिटी भी अच्छी होनी चाहिए और उसकी क्वांटिटी भी अच्छी होनी चाहिए, जिसके लिए लैक्टेशन पीरियड को लंबा करना पड़ेगा, ठीक है। तो बेसिकली सभी कैटल्स की फूड रिक्वायरमेंट दो टाइप की होती है, मेंटेनेंस की रिक्वायरमेंट और एक होती है Milk producing requirement. Cattle feeds में क्या होना चाहिए? रफेज होना चाहिए और हाई कंसंट्रेशन होना चाहिए प्रोटीन्स का और न्यूट्रिएंट्स का। क्यों? क्योंकि यही सब चीज़ें उनकी लाइफ को क्या करेंगी, लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी बढ़ाती हैं, एक हेल्दी लाइफ जीने में हेल्प करती हैं, डिसीजेस को लड़ने में हेल्प करती हैं और साथ में मिल्क क्वालिटी और क्वांटिटी है ना, उसको भी इम्प्रूव करती हैं। फिर इसके बाद में हमने बोला कि भाई फीडिंग के साथ साथ डिसीज कंट्रोल करने के लिए अगर डिसीज हो गई है तो वैक्सीनेशन करा दो, और अगर उस स्टेज तक ना जाना हो तो कुछ प्रिवेंशंस कर लो। कैसे? हाइजीन और सैनिटेशन मेंटेन करके। तो क्या क्या हाइजीन और सैनिटेशन रिक्वायर होती हैं वो भी हमने इस वीडियो में कवर कर लिया है। तो इसी के साथ हमारा कैटल फार्मिंग होता है कंप्लीट। तो इस वीडियो में हमने कैटल फार्मिंग पढ़ा है। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे पोल्ट्री फार्मिंग से, राइट। अब क्या करना है हमें, कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में अपग्रेड करना है और इस टॉपिक के सभी नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे पोल्ट्री फार्मिंग के साथ। प्रीवियस वीडियो में हमने कैटल फार्मिंग कंप्लीट करी थी और अब इस वीडियो में हम एक और एनिमल हस्बेंड्री का टाइप पढ़ेंगे जो कि है poultry farming. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा नया टॉपिक पोल्ट्री फार्मिंग के साथ। अब भाई पोल्ट्री फार्मिंग हमें क्या देता है? दो चीजें देता है, एक तो हमें मिलते हैं एग्स और दूसरे क्या, चिकन मीट। जैसे कि हमने कैटल फार्मिंग में देखा था कि आ, दो चीज़ें मिल रही थी, मिल्क और उनसे हम एग्रीकल्चरल पर्पसेस के लिए भी यूज़ कर रहे थे कैटल्स को। उसके बेसिस पे हमने कैटल्स को दो कैटेगरीज में कैटेगराइज किया था, milch animals and draught animals. Poultry farming में भी यही हो रहा है। पोल्ट्री फार्मिंग में क्या मिलते हैं हमें? एग्स मिलते हैं और चिकन मीट हमें ऑब्टेन होता है। तो क्यों ना हम इन जो पोल्ट्री फार्मिंग के एनिमल्स जो हैं उनको भी दो कैटेगरीज में डिवाइड कर दें। इनको जो कि एग्स ले करते हैं उनको हम बोलते हैं लेयर्स, ठीक है। तो लेयर्स क्या होते हैं? वो पोल्ट्री एनिमल्स होते हैं जो कि हमें एग्स देंगी। इसके अलावा इन्हें हम कहते हैं ब्रॉयलर्स, ठीक है। इन्हें हमने बोला ब्रॉयलर्स। ब्रॉयलर्स क्यों बोल रहे हैं? ब्रॉयलर्स वो होते हैं जिनसे हमें चिकन मीट मिलता है। बेसिकली पोल्ट्री फार्मिंग होती क्या है? पोल्ट्री फार्मिंग हम बोलते हैं कि जो डोमेस्टिक फाउल्स होते हैं, जैसे कि हैन हो गया, ठीक है, डक हो गया, टर्की वगैरह, उन सबको रेज करना। पोल्ट्री फार्मिंग क्या होती है? जो डोमेस्टिक फाउल्स होते हैं जैसे कि हैन, डक्स एक्सेट्रा, टर्की वगैरह, उनको क्या किया जाता है? रेज किया जाता है। क्यों रेज करते हैं? एग के लिए और चिकन मीट के लिए। इतना क्लियर है आपको?
अब क्या करना है, जैसे कि हमने बात करी थी एनिमल हस्बेंड्री की, उस पर हमने देखा था कि उसकी तीन स्टेप्स होती हैं भाई, फीडिंग, ब्रीडिंग और इसके बाद में डिसीज कंट्रोल। तो इस वीडियो में हमें ये समझ में आ गया कि पोल्ट्री फार्मिंग होती क्या है, डोमेस्टिक फाउल्स जो होते हैं उनको रेज किया जाता है किस चीज़ के लिए, एग्स के लिए और चिकन मीट के लिए। इसके बेसिस पे एनिमल्स को भी हम, या एनिमल्स बोलो या बर्ड्स बोलो, बर्ड्स को हम दो कैटेगरीज में, दो टाइप की हो जाती हैं। एक हमने बोला कि एक हुई हमारी लेयर्स और दूसरे क्या हुए हमारे ब्रॉयलर्स। लेयर से क्या मिलेगा, एग, और ब्रॉयलर से मिलेगा चिकन मीट। इतना क्लियर है। अब हम बात करते हैं इनके ब्रीडिंग की। ब्रीडिंग में हमने क्या बोला कि ब्रीडिंग हमेशा प्लान्ड होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि उसका सिग्निफिकेंस ये होता है कि इससे हमें डिजायर्ड क्वालिटीज़ की स्पीशीज़ या ब्रीड मिल जाती है, जिसको हम फर्दर रेज करेंगे तो प्रोडक्शन काफ़ी अच्छा होगा। एग्जाम्पल क्या है, असील एंड लेगहॉर्न। ठीक है, अब असील के लिए हम बोलते हैं कि असील क्या है, एक इंडिजिनस ब्रीड है, और लेगहॉर्न क्या है, तो लेगहॉर्न हम बोलते हैं कि एक फॉरेन ब्रीड है। ठीक है, लेगहॉर्न क्या है, एक फॉरेन ब्रीड है, और असील क्या है, एक इंडिजिनस ब्रीड है। लेगहॉर्न क्या करता है और असील क्या करता है, तो देखो इसकी स्पेशल क्वालिटीज क्या है। सबसे पहले तो हम बोलते हैं कि देखो जो लेगहॉर्न होता है ये एग्स ले करता है ज़्यादा, मतलब एग प्रोडक्शन इसमें ज़्यादा होता है। ठीक है, और इसके बाद में जो हमारा होगा असील, असील क्या होता है, तो हम बोलते हैं कि टेम्परेचर रेजिस्टेंट होता है, यानी कि ज़्यादा temperature resistance in the sense कि काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर ये टॉलरेट कर पाता है। अब दोनों ही क्वालिटीज़ डिज़ायरेबल हैं, डिज़ायर्ड हैं। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली हम रेयर क्यों कर रहे हैं डोमेस्टिक फाउल्स को, क्योंकि एग्स चाहिए हैं। तो लेगहॉर्न ने बोल दिया कि भाई एग प्रोडक्शन इसमें ज़्यादा हो रहा है, तो ये तो हो गई फ़ायदे वाली बात। वहीं हम असील में बोल रहे हैं कि ये टेम्परेचर रेजिस्टेंट होता है, यानी कि ज़्यादा टेम्परेचर रेजिस्टेंस शो करेगा, हाई टेम्परेचर्स को टॉलरेट कर पाएगा। तो क्या होगा, दोनों को हम क्या कर देते हैं, इसकी ब्रीडिंग कराते हैं। ब्रीडिंग से जो हमें नया बर्ड या जो भी एनिमल बोलो, बर्ड बोलो, जो भी हमें मिलेगा वो क्या होगा, उनमें ये दोनों क्वालिटीज़ होंगी, यानी कि वो एग्स भी ज़्यादा प्रोडक्ट करेगा और साथ में आ, मतलब एग्स प्रोडक्शन भी ज़्यादा होगा और साथ में वो टेम्परेचर रेजिस्टेंट भी होगा। एग प्रोडक्शन तो समझ में आ गया कि हाँ भाई बेनिफिशियल है, क्योंकि जितना ज़्यादा नंबर बढ़ेगा एग्स का उतना ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, ह्यूमन बींग्स की जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल होंगी, डिमांड फुलफिल होगी। लेकिन टेम्परेचर रेजिस्टेंस का क्या सिग्निफिकेंस है भाई, हमें बर्ड्स को डिसीजेस से भी तो बचाना है ना, हमें नहीं चाहते हैं कि बर्ड्स बीमार पड़े, है ना, बीमार ना पड़े, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हाई टेम्परेचर के कारण भी बर्ड्स बीमार पड़ जाती हैं, तो हम अफोर्ड तो कर नहीं सकते ज़्यादा इनका बीमार होना। तो क्या होगा, हम कुछ ऐसी डिज़ायरेबल क्वालिटीज़ उठाते हैं अलग अलग ब्रीड से जो कि हमारे लिए होंगी फेवरेबल, और उनको हम ब्रीड कराते हैं, ब्रीडिंग कराते हैं, प्लांट ब्रीडिंग, जिससे कि जो हमारे पास न्यू बर्ड आएगी उसमें सभी डिज़ायरेबल क्वालिटीज़ हों, और इनको जब हम रेयर करेंगे तो वो हमारे लिए बेनिफिशियल हो जाएगी, प्रोडक्शन भी अच्छा देगी और साथ में ज़्यादा बीमार भी नहीं होगी, है ना। तो हमारा इन्वेस्टमेंट भी थोड़ा कम हो जाएगा। The cross breeding programs between Indian indigenous, for example Aseel, and foreign exotic, for example Leghorn, breeds for variety. Improvement are focused on to develop new varieties for the following desirable traits. अब हमें तो पता है कि वैरायटीज भी हमको लेके आनी है, है ना। यहाँ पे देखो तीन टाइप की वैरायटी हो गई। पहली वैरायटी क्या थी जो कि एग प्रोडक्शन ज़्यादा दे रही थी, दूसरी वैरायटी क्या थी जो कि टेम्परेचर रेसिस्टेंट थी, अब तीसरी वैरायटी क्या हुई जिनमें ये दोनों चीज़ें हो गई, तो वैरायटीज़ भी इंक्रीज होती जा रही हैं, ठीक है। इसके साथ ही साथ हम बोलते हैं कि इम्प्रूवमेंट क्यों करते हैं, तो फॉलोइंग डिजायरेबल ट्रेट्स के लिए करते हैं। Number and quality of chicks, obvious सी बात है, चिक्स ही, चिक्स को ही रेयर करके रेस करके क्या बनते हैं, चिकन बनते हैं, है ना। चिकन से क्या बनेगा, चिकन मीट बनेगी, या फिर हम बोलते हैं कि चिकन मीट हमें ऑब्टेन होगा या एग्स ऑब्टेन होंगे। तो क्या करना है, नंबर और क्वालिटी ऑफ चिक्स की अच्छी होनी चाहिए। नंबर अच्छा होगा तो प्रोडक्शन भी अच्छा होगा, और क्वालिटी अच्छी होगी तो हमारे लिए बेनिफिशियल हो जाएगा। Dwarf broiler parent for commercial chick production. इसके बाद में समर एडेप्टेशन कैपेसिटी होनी चाहिए, यानी कि हाई टेम्परेचर को टॉलरेंस उनकी पावर ज़्यादा होनी चाहिए, जैसे कि हम देख रहे थे असील में। इसके बाद में लो मेंटेनेंस इज रिक्वायर्ड, बहुत ज़्यादा जो कई बार ऐसा होता है कि कुछ एग्जॉटिक ब्रीड्स ऐसी होती हैं जो कि इंडियन टेम्परेचर में, क्लाइमेट में जो उनको खाना दिया जाता है उसके लिए अडप्ट नहीं हो पाती हैं, ठीक है, जिसके कारण क्या होता है उनको मेंटेन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, प्लस वो हाई मेंटेनेंस होती है जिसके कारण फार्मर्स उनको बहुत ज़्यादा ब्रीड नहीं कर पाते, रेयर नहीं कर पाते। तो ऐसी हमें ब्रीड्स चाहिए, ऐसी स्पीशीज़ चाहिए हैं जो कि हो लो मेंटेनेंस, ज़्यादा पैसे ना लगे उनको मेंटेन करने के लिए, बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग ना हो, इकोनॉमिक होनी चाहिए चीज़ें। Reduction in the size of the egg laying bird with ability to utilize more fibrous cheaper diets formulated using agricultural by products. अब भाई फार्मर्स के पास इतने पैसे तो नहीं होने वाले हैं कि वो स्पेशल फूड खरीदें आ, सभी पोल्ट्री जो डोमेस्टिक फाउल्स होती हैं उनके लिए। लार्ज क्वांटिटीज में ग्रो करी जा रही हैं तो सबके लिए अच्छा अच्छा खाना जो है अवेलेबल नहीं हो सकता, ठीक है। क्या होगा, जो एग्रीकल्चरल बाय प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस होंगे उन्हीं से जो है उनका खाना बनेगा और वो खाना जो डिफरेंट हम बोलते हैं कि एग लेइंग बर्ड्स वगैरह हैं वो उसे यूटिलाइज करें, ऐसी कैपेसिटी कैपेबिलिटी उनके पास होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि फार्मर्स अलग अलग चिकन के लिए, बर्ड के लिए खाना नहीं ला के दे सकता है, है ना। इस वजह से क्या हुआ, जो एग्रीकल्चरल बाय प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस हुए हैं उन्हीं से खाना उनका बनेगा और उस खाने को वो एग लेइंग बर्ड्स यूटिलाइज कर लें, उनके लिए वो अच्छा हो जाएगा। यानी कि सस्ती जो फाइब्रस चीपर डाइट्स होती हैं वो फार्मर्स उनको अवेलेबल करा सकते हैं। तो बर्ड्स क्या होनी चाहिए, सबसे पहले तो साइज उनका छोटा होना चाहिए और साथ ही साथ हम बोलते हैं कि चीपर डाइट्स को भी वो हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज कर सकें, ऐसी भी उनके पास एबिलिटीज़ होनी चाहिए, ठीक है। तो ये क्या है, कुछ डिजायरेबल ट्रेट्स हैं जो कि सभी पोल्ट्री फार्मर्स चाहते हैं अपनी डोमेस्टिक फाउल से। इतना क्लियर है? तो इस Video में हमने क्या क्या पढ़ लिया। सबसे पहले हमने देखा था कि भाई जो पोल्ट्री फार्मिंग होती है वो क्या होता है, डोमेस्टिक बर्ड्स जैसे कि हैन, टर्की, ठीक है, डक्स वगैरह, उनको रेयर किया जाता है। क्यों? एग्स के लिए और मीट प्रोडक्शन के लिए। उसी तरह से दो टाइप की बर्ड्स होती हैं, एक होती हैं लेयर्स, लेयर्स जो कि एग्स प्रोवाइड करती हैं, एग्स ले करती हैं, और दूसरे होते हैं ब्रॉयलर्स। ब्रॉयलर्स को रेज किया जाता है किस चीज़ के लिए, चिकन मीट के लिए। फिर इसके बाद में एनिमल हस्बेंड्री की एक स्टेप क्या थी, स्टेप थी ब्रीडिंग, प्लांट ब्रीडिंग। तो हमने भाई असील और लेगहॉर्न, लेगहॉर्न क्या है, एक एग्जॉटिक ब्रीड है, असील क्या है, एक इंडिजिनस ब्रीड है। तो दोनों के बीच में ब्रीडिंग करवाई, एक थर्ड टाइप की जो वैरायटी बनी है, ठीक है, ये दोनों वैरायटी भी थी, इनकी ब्रीडिंग से थर्ड टाइप की वैरायटी आई जिसमें कि एग प्रोडक्शन भी ज़्यादा होगा और टेम्परेचर रेजिस्टेंट भी, यानी कि हाई टेम्परेचर को टॉलरेंस पावर भी उनके पास होगी। इससे क्या हुआ, वैरायटी तो इम्प्रूव हो गई है ना, दो टाइप की वैरायटी थी और इसके बाद में इनके ब्रीडिंग से तीसरी टाइप की वैरायटी और बन गई, तो वैरायटी तो इंक्रीज हो ही रही है। फिर इसके बाद में बोला जा रहा है कि प्लांट ब्रीडिंग जो है फॉलोइंग डिजायरेबल ट्रेट्स के लिए की जाती है। कौन कौन से, क्वालिटी और नंबर चिक्स का अच्छा हो, dwarf broiler parent for commercial chick production, summer adaptation होना चाहिए, हाई टेम्परेचर को टॉलरेट करना पड़ेगा उनको। इसके बाद में हाई मेंटेनेंस नहीं होनी चाहिए कि बहुत ज़्यादा पैसे लग रहे हैं उनको मेंटेन करने के लिए। कई बार ऐसा होता है कि एग्जॉटिक ब्रीड्स कुछ ऐसी होती हैं जो कि इंडियन टेम्परेचर क्लाइमेट को और फूड को टॉलरेट नहीं कर पाती, तो उनको मेंटेन करने के लिए, रेयर करने के लिए काफ़ी पैसा खर्च करना पड़ता है। ऐसी ब्रीड्स को कल्टीवेट करने का या रेयर करने का मतलब ही क्या है, जिसमें पैसे ज़्यादा लग रहे हैं, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है, है ना। तो क्या करना चाहिए, लो मेंटेनेंस रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए। इसके अलावा एग लिंक बर्ड का साइज छोटा होना चाहिए और उनके पास एबिलिटी होनी चाहिए कि वो एग्रीकल्चरल बाय प्रोडक्ट से जो खाना बना है, ठीक है, चीपर डाइट जो है उसको यूटिलाइज कर पाए। इतना क्लियर है? तो अभी हमने इस Video में देखा कि भाई पोल्ट्री फार्मिंग होती क्या है और हमने देखा कि एनिमल हस्बेंड्री की एक स्टेप जो कि है ब्रीडिंग, वो भी हमने देखी कि ब्रीडिंग क्यों की जाती है, तो फॉलोइंग डिजायरेबल ट्रेट्स के लिए की जाती है। अब Next Video में हम बात करेंगे एनिमल हस्बेंड्री की सेकेंड और फर्स्ट और थर्ड स्टेप यानी कि फीडिंग एंड डिसीज कंट्रोल। अब क्या करना है आपको, कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में अपग्रेड करना है और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे ब्रॉयलर्स की और लेयर्स की रिक्वायरमेंट क्या होती है। प्रीवियस वीडियो में हमने स्टार्ट किया था पोल्ट्री फार्मिंग और देखा था कि पोल्ट्री फार्मिंग क्या होता है, डोमेस्टिक फाउल्स को रेज करना किस चीज़ के लिए, एग्स के लिए प्लस चिकन मीट के लिए। अब उसमें हमने एनिमल हस्बेंड्री की फर्स्ट प्रोसेस भी देखी थी, फर्स्ट स्टेप भी देखी थी प्लांट ब्रीडिंग की। इस वीडियो में हम बात करेंगे सेकेंड और थर्ड स्टेप की, जो कि है feeding and disease control. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक जो कि है किसी भी लेयर या ब्रॉयलर की रिक्वायरमेंट। अब देखो, हमें पता है कि हमें एग्स चाहिए हैं लेयर से और ब्रॉयलर से क्या चाहिए है, चिकन मीट चाहिए है। तो अब उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट क्या होने वाली है, Broiler chickens are fed with vitamin rich supplementary feed for good growth rate and better feed efficiency. जो लेयर्स होते हैं अगर उनको बहुत अच्छा फीड प्रोवाइड किया गया है तो वो फाइव मंथ्स की एज में ही एग ले करना शुरू कर देते हैं। फाइव मंथ्स की एग ले करना शुरू करेंगे कब, जब लेयर्स को बहुत अच्छा न्यूट्रिशन मिलेगा, अच्छी फीड मिलेगी। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, जो ब्रॉयलर चिकन होते हैं, ठीक है, उनको हम दे रहे हैं बहुत अच्छा विटामिन रिच सप्लीमेंट्री फीड। जब हम बात कर रहे थे इम्प्रूवमेंट की, इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत क्या है, तो हमने देखा था कि ना सिर्फ हमें क्वांटिटी इम्प्रूव करनी है बल्कि हमें क्वालिटी भी अच्छी चाहिए है और वैरायटी भी अच्छी चल रही है चाहिए है, राइट। तो वैरायटी के लिए तो हमने बोल दिया कि भाई प्लांट ब्रीडिंग कर दो, तो एक थर्ड टाइप की वैरायटी जो आपको मिलेगी, मतलब थर्ड टाइप का जो, जो भी आपकी जनरेशन होगी ब्रीडिंग से, वो एक न्यू वैरायटी फॉर्म हो जाएगी। तो वैरायटी इंप्रूव हो रही है और हमने देखा कि अलग-अलग फार्मिंग टेक्निक से हमने बोला कि प्रोडक्शन भी इंक्रीज हो रहा है, यानी कि क्वांटिटी भी इंप्रूव हो रही है। लेकिन क्वालिटी का क्या, क्वालिटी कैसे इंप्रूव होगी? तो हमने बोला कि अगर अच्छा खाना उन्हें दिया गया है प्लस उनको हमने डिजीजेस से प्रिवेंट करके रखा हुआ है और अगर अनफॉर्चुनेटली डिसीज कॉज हुए हैं तो उनका ट्रीटमेंट कराया है, तो ऑब्वियस सी बात है उनसे मिलने वाले प्रोडक्ट्स भी कैसे होंगे, अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे, न्यूट्रिशियस होंगे, यानी कि उनकी क्वालिटी भी इंप्रूव हो जाएगी। तो क्वांटिटी, क्वालिटी और वैरायटी, ये तीनों चीज़ों का इम्प्रूवमेंट किया जाता हो किया जाता है, या चाहे वो क्रॉप कल्टीवेशन हो, एग्रीकल्चर हो, या फिर वो हो एक एनिमल हस्बेंड्री। तो हम पोल्ट्री फार्मिंग में ब्रॉयलर्स की क्वालिटी को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, बहुत अच्छा विटामिन रिच सप्लीमेंट्री फीड प्रोवाइड करके। इसके अलावा care is taken to avoid mortality and to maintain feathering and carcass quality. ठीक है, क्या करना है, इनके मोर्टेलिटी रेट को भी कंट्रोल करके रखना है। फिर they are produced as broilers and sent to market for meat purposes. ठीक है, ब्रॉयलर्स को कहाँ भेज देते हैं, फिर मार्केट में भेजते हैं, जहाँ पे स्लॉटर हाउस वगैरह भेजते हैं, जहाँ पे जहाँ जिस जिधर से हमें मीट ऑब्टेन होता है। ठीक है, next, for good production of poultry birds good management practices are important, है ना। प्रैक्टिसेस कैसी होनी चाहिए, जो मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस हैं वो अच्छी होनी चाहिए, तभी प्रोडक्शन अच्छा होगा, चाहे फिर वो एग्स हो या फिर वो हो chicken meat. These include maintenance of temperature. हमने बात करी कि मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस अच्छी होनी चाहिए, तो वो कौन सी मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस हैं? These include maintenance of temperature and hygienic conditions in housing and poultry feed as well as prevention and control of disease and pest. ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कैटल फार्मिंग में। इसी जैसे कि उसमें हमने देखा था कि सैनिटेशन हाइजीन मेंटेन करनी है, सिमिलर कंडीशंस हमें पोल्ट्री फार्मिंग में भी देखने को मिलेगी। क्या कि वहाँ पे जो हम बात कर रहे थे अच्छी मेंटेनेंस प्रैक्टिसेस की, तो गुड मेंटेनेंस प्रैक्टिसेस में क्या क्या आएगा, तो हम बोलेंगे हाइजीन मेंटेन करना आएगा। ठीक है, जिस भी शेल्टर में वो रह रहे हैं, हाउस में रह रहे हैं, तो उसकी uh, अच्छी तरह से उसको उसकी साफ सफाई इंक्लूड होनी चाहिए। इसके अलावा डिसीज अगर हो गए हैं डिफरेंट पेस्ट से, तो फिर उसको या तो कंट्रोल करो और या अगर हो गए हैं तो उसका ट्रीटमेंट कराओ। इसके अलावा the housing, nutritional and environmental requirements of broilers are somewhat different from those of egg layers. क्या बोल रहे हैं, जो हाउसिंग, न्यूट्रिशनल और एनवायरमेंटल रिक्वायरमेंट्स हैं किसकी, ब्रॉयलर्स की, वो अलग होती है लेयर से। The daily food requirement for broilers is protein rich with adequate fat. हमने बोला कि ब्रॉयलर्स की रिक्वायरमेंट थोड़ी सी अलग है लेयर से। कैसे, तो ब्रॉयलर्स को क्या चाहिए है, प्रोटीन रिच डाइट चाहिए है एडिक्वेट फैट के साथ। The level of vitamin A and K is kept high in the poultry feeds. इतना क्लियर है। फिर इसके बाद में next point, poultry fowl suffer from number of diseases caused by viruses, bacteria, fungi, parasites as well as from nutritional deficiency. ऐसा नहीं है कि पैथोजेंस ही आके डिसीज कॉज करते हैं, न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसीज भी हो सकती है। इसीलिए तो ए और के विटामिन की जो परसेंटेज है, कॉन्सेंट्रेशन है, वो हम इनकी फीड में बढ़ा के रखते हैं। हाई प्रोटीन डाइट देते हैं, फैट एडिक्वेट देना पड़ता है। फिर these necessitate proper cleaning, sanitation and spraying of disinfectants at regular intervals. Proper cleaning करो, ठीक है, डिसइंफेक्टेंट्स का स्प्रे करो, इसके बाद में सैनिटेशन मेंटेन करो, रेगुलर इंटरवल्स में की जानी चाहिए। ऐसा नहीं है कि हफ्ते में एक बार करके छोड़ दिया, डेली होनी चाहिए, डेली भी रेगुलर इंटरवल्स पे होनी चाहिए। Vaccination can prevent the occurrence of infectious diseases. Vaccination भी आप कर सकते हो, ठीक है, हमें हमने पढ़ा है कि वैक्सीनेशन किस तरह से डिसीज को प्रिवेंट करने में यूज होता है, ठीक है। इसके अलावा reduce Loss of poultry during an outbreak of disease, ठीक है, किसी भी तरह का आउटब्रेक होता है किसी भी टाइप के डिसीज का, उस टाइम पे पोल्ट्री के का जो लॉस होता है उसको रिड्यूस करना कौन करता है? वैक्सीनेशन करता है। मतलब वैक्सीनेशन इन्फेक्शियस डिसीजेस से तो प्रिवेंट करता ही है किसी एक पर्टिकुलर बर्ड को, इसके अलावा का जब बहुत एक ही तरह का इन्फेक्शन या डिसीज जब बहुत सारी बर्ड्स को और फाउल्स को जो है इन्फेक्ट करता है, कॉज होता है, तो उस समय वैक्सीनेशन अपना एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। वो क्या करेगी, जो लॉस होगा पोल्ट्री का उसको रिड्यूस करेगी। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी हमने वैक्सीनेशन दे दिया है उनको, ठीक है, वो इम्यून है इस तरह के इन्फेक्शंस और डिसीजेस के लिए। इतना क्लियर है? तो ये कुछ बेसिक चीज़ें थी जो हम कैटल फार्मिंग में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, लेकिन उसी तरह की कंडीशंस और चीज़ें हमें ब्रॉयलर्स और लेयर्स के केसेस में भी देखने को मिलती है। बेसिक रिक्वायरमेंट होती है क्या? अच्छा खाना, साफ सफाई, ठीक है, अच्छा वेंटिलेशन, अच्छा शेल्टर होना चाहिए, ये सब बेसिक रिक्वायरमेंट्स है। इसीलिए जब हम एनिमल हस्बेंड्री पढ़ रहे थे उसमें हमने देखा था कि फीडिंग, ब्रीडिंग और डिसीज कंट्रोल चारों टाइप की फार्मिंग में, चाहे वो कैटल हो चाहे वो बी कीपिंग हो, है ना, सभी में रिक्वायर्ड होती है। एक बार हम करते हैं क्विक रिकैप, हमने अभी तक क्या पढ़ा है भाई? हमें पता है कि पोल्ट्री बर्ड्स जो होती है उससे हमें दो चीज़ें मिलती है, एग्स और चिकन मीट, ठीक है। उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए वैरायटी तो हमने इम्प्रूव कर दी थी प्लांट ब्रीडिंग से, क्वालिटी को को इम्प्रूव करने के लिए क्या कर सकते हैं? अच्छा खाना दें, फीडिंग पे फोकस करें, vitamin rich supplementary feed provide करें। इसके अलावा हम बोलते हैं कि आ, आ, जो मोर्टेलिटी है वो हम उनकी अवॉइड करें। फिर इसके बाद में they are produce as broilers, फिर इसके बाद में उनको भेज देते हैं कहाँ पे, स्लॉटर हाउस वगैरह में, जहाँ से हमको मीट ऑब्टेन होता है। नेक्स्ट क्या है, for good production of poultry birds management practices अच्छी होनी चाहिए। मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस क्या क्या होती हैं भाई? साफ सफाई मेंटेन करो, ठीक है, टेम्परेचर कंट्रोल करो, फिर इसके बाद में अच्छा खाना दो, डिसीज से प्रिवेंट करो, प्रिवेंट अगर नहीं हो पाए, डिसीज हो गया तो फिर क्या करो, ट्रीटमेंट कराओ। इसके अलावा हम बोलते हैं कि ब्रॉयलर्स की रिक्वायरमेंट जो होती है, न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट, वो लेयर से अलग होती है। ब्रॉयलर्स को क्या चाहिए होता है? प्रोटीन रिच डाइट चाहिए होती है जिसमें कि एडिक्वेट फैट होता है। फिर लेवल ऑफ विटामिन के और ए के हाई होते हैं पोल्ट्री फीड्स में। इसके अलावा हम बोलते हैं कि किसी भी तरह के आउटब्रेक ऑफ डिसीज में वैक्सीनेशन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, ठीक है, पोल्ट्री लॉस को वो रिड्यूस करता है और बहुत सारे इन्फेक्शियस डिसीजेस से भी पोल्ट्री बर्ड्स को प्रिवेंट करता है, ठीक है। तो ये हैं कुछ रिक्वायरमेंट्स पोल्ट्री बर्ड्स की, जो कि सभी, चाहे वो लेयर्स हों चाहे वो ब्रॉयलर्स हो, सबकी बेसिक रिक्वायरमेंट होती है। तो इसी के साथ हमारा जो पोल्ट्री फार्मिंग है टॉपिक वो होता है कंप्लीट। एनिमल हस्बेंड्री के अभी तक हमने दो दो प्रोसेस पढ़ लिए हैं, एक हमने पढ़ लिया है टाइप पढ़ लिया हमने कैटल फार्मिंग, और एक हमने पढ़ लिया पोल्ट्री फार्मिंग, है ना। अब नेक्स्ट वीडियो में हम एक और टाइप पढ़ेंगे एनिमल हस्बेंड्री का। क्या करना है आपको, कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में अपग्रेड कर देना है और इस टॉपिक के सभी नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं फिश प्रोडक्शन, या इसे हम फिश फार्मिंग भी कह सकते हैं। प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी पोल्ट्री फार्मिंग की, कि किस तरह से पोल्ट्री फार्मिंग करके हम different animal based food products obtain कर सकते हैं। इस वीडियो में हम एक और फार्मिंग पढ़ेंगे जिससे कि हमें और क्या मिलेंगे, एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स और टाइप के मिलेंगे। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक फिश प्रोडक्शन के साथ, या इसको हम फिश फार्मिंग भी कह सकते हैं। भाई फिशेस का जैसे ही नाम आता है हमारे दिमाग में एक ऐसी इमेज बनती है, एक ऐसे फूड की इमेज बनती है जो कि होता है काफ़ी हेल्दी और न्यूट्रिशियस। बिल्कुल सही भी बनी है ये इमेज। फिशेस एक्चुअली में काफ़ी हेल्दी होती हैं, न्यूट्रिशियस होती हैं। फिश से ऑब्टेन होने वाले जो फिश ऑयल्स हैं वो रिच होते हैं विटामिन ए में और डी में। फिश को माल न्यूट्रिशन को इरेडिकेट करने के लिए भी यूज किया जा सकता है। डिफरेंट अच्छी बात क्या होती है कि different varieties of fishes available हैं, ये हेल्दी भी होंगी प्लस इजीली डाइजेस्टेबल भी होंगी। मेजॉरिटी पॉपुलेशन डिपेंडेंट होती है फिश पे as their staple food. Specially coastal regions में रहने वाले लोग फिश को डेली कंज्यूम करते हैं स्टेपल फूड की तरह, राइट। तो अभी हमें क्या पढ़ना है कि इसको जो डिफरेंट वैरायटीज ऑफ फिश जो नेचुरल रिजर्वायर्स में प्रेजेंट होती है, नेचुरल वाटर रिजर्वायर्स में, उसको हम कैसे ऑब्टेन करते हैं और किस तरह से उनका यूज़ किया जाता है डिफरेंट फूड प्रोडक्ट्स बनाने के लिए। सबसे पहले तो फिश एक बहुत ही अच्छा प्लस चीप सोर्स होती है एनिमल प्रोटीन का। जैसे कि मैंने आपको बताया कि काफ़ी न्यूट्रिशियस होती है, विटामिन ए प्रेजेंट होता है, डी प्रेजेंट होता है फिश ऑयल में। इसके अलावा बहुत अच्छी सोर्स होती है फिशेस किस चीज़ की, प्रोटीन की, एनिमल प्रोटीन की। प्लस हम बोलते हैं कि ये चीप भी होंगी, यानी कि ये होंगी अफोर्डेबल, इजीली इनको अफोर्ड किया जा सकता है। इसीलिए तो हम कह रहे हैं कि माल न्यूट्रिशन को इरेडिकेट करने के लिए इसका यूज़ कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये काफ़ी अफोर्डेबल है, चीप है, इजीली जो लो इनकम ग्रुप्स होते हैं वो फिशेस को अफोर्ड कर सकते हैं। इसके बाद में अब देखो फिश प्रोडक्शन हम पढ़ेंगे।
उसमें दो टाइप की फिशेस इंक्लूड की जाती हैं। सबसे पहले होती है फिन्ड ट्रू फिशेस, यानी कि ऐसी फिशेस जिनके पास फिन्स प्रेजेंट हो, है ना, उसी को हम क्या कहते हैं, फिन्ड ट्रू फिशेस कहेंगे। इनमें कौन कौन सी आती हैं? कार्टिलेज, कार्टिलेजिनस फिशेस आती हैं और बोनी फिशेस आती हैं। कार्टिलेजिनस फिशेस हमें पता है, हमने प्रीवियस चैप्टर्स में पढ़ा है। कार्टिलेजिनस फिशेस को हम क्या कहते थे? कॉन्ड्रिक्थीज कहते थे, और बोनी फिशेस को हम क्या कहते थे? ऑस्ट्रिक्थीज कहते थे। ऐसे फिशेस जिनका एंडोस्केलेटन बना होगा किसका? कार्टिलेज का, उन्हें हम कहते हैं कार्टिलेजिनस फिशेस, और जिनका बोन से बना होता है एंडोस्केलेटन उन्हें हम कहते हैं बोनी फिशेस। तो ये फिशेस कौन सी, दोनों का-, कार्टिलेजिनस और बोनी फिशेस किसकी कैटेगरी में आती है? फिन्ड ट्रू फिशेस की कैटेगरी में आती हैं। इसके अलावा फिश प्रोडक्शन में और कौन शामिल होगा? तो शेल फिशेस इंक्लूड की जाएंगी। शेल फिशेस कौन सी होती है? जिनके बाहर एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होता है, हार्ड एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होता है। एग्जाम्पल्स कौन है इनके? प्रॉन्स हैं और मलस्क हैं। इतना क्लियर है आपको? तो फिश प्रोडक्शन में दो टाइप की फिशेस आएंगी, एक हुई शेल फिश जिनके बाहर एक्सोस्केलेटन प्रेजेंट होगा, मलस्क और प्रॉन्स उसके एग्जाम्पल हैं। इसके अलावा फिन्ड ट्रू फिशेस, इसमें की कार्टिलेजिनस एंड बोनी फिशेस दोनों ही आ जाएंगी। इतना क्लियर है आपको? अब there are two ways of obtaining fishes. Fishes को ऑब्टेन करने के दो तरीके होते हैं। कौन कौन से? एक होता है कैप्चर फिशरी और एक होता है कल्चर फिशरी। दोनों में डिफरेंस क्या है? ऑब्टेन तो हमें फिशेज ही हो रही हैं, दोनों में डिफरेंस ये है कि कैप्चर फिशरी में नाम से ही समझ में आ रहा है, कैप्चर का मतलब क्या होता है? पकड़ना। नेचुरल रिजर्वायर में जो फिशेज प्रेजेंट हैं उनको कैप्चर करना और उनको फर्दर यूज करना एनिमल बेस्ड प्रोडक्ट्स के फॉर्म में। वहीं अगर हम बात करते हैं कल्चर की, कल्चर का मतलब क्या होता है? कल्टीवेट करना। तो यहाँ पे प्रॉपरली फिशेस को कल्टीवेट किया जाता है, फिर रेयरिंग की जाती है और हार्वेस्टिंग, मतलब कि बेसिक स्टेप से शुरू किया जाता है। कैप्चर फिशरी में क्या कर रहे थे? सिंपली जो वाटर नेचुरल रिजर्वायर में, अ, प्रेजेंट थी फिशेस उनको ऑब्टेन कर लिया। लेकिन कल्चर फिशरी में क्या हुआ कि उन फिशेस को कल्टीवेट किया जाता है, ग्रो कराया जाता है, कल्टीवेट करते हैं, रेयरिंग करते हैं और फिर अल्टीमेटली जाकर के हार्वेस्टिंग करते हैं। जैसा कि हम क्रॉप प्रोडक्शन में कर रहे थे, क्रॉप प्लांट्स को ग्रो करा जाता है, कल्टीवेट किया जाता है, ठीक है, इसके बाद में मैच्योरेशन पीरियड के बाद में उनको हार्वेस्ट किया जाता है। सिमिलरली कल्चर फिशरी में भी क्या होगा, फिशेस को कल्चर करते हैं, रेयरिंग करते हैं उनकी और अल्टीमेटली हम उनकी हार्वेस्टिंग करते हैं। तो जो हमारी कल्चर फिशरी है उसको हम एक और नाम दे सकते हैं। क्या नाम हो सकता है उसका? तो हम बोलते हैं पिसीकल्चर, है ना। ये टर्म आपने हो सकता है पहले भी सुना हो। पिसीकल्चर मतलब कहाँ से आया है टर्म? पीसी आया है पाइसिस से। पाइसिस हमें पता है क्या होती हैं, फिशेस होती हैं। और कल्चर का मतलब तो हमें पता ही है क्या होता है, कल्टीवेट करना। इतना क्लियर है आपको? तो ऐसी फिशरी, कल्चर फिशरी बोल लो, जिसमें कि फिशेस को कायदे से कल्टीवेट करते हैं, रेयरिंग करते हैं और हार्वेस्टिंग करते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, पिसीकल्चर कहते हैं। इतना क्लियर है आपको? नेक्स्ट पॉइंट क्या है, जैसे कि आप यहाँ पे एक, अ, दो इमेजेस देख रहे हैं, ठीक है। ये क्या है, फिन्ड ट्रू फिशेस है, इनको ऑब्टेन किया गया है। और ये क्या है, शेल फिशेस है। शेल फिशेस की हमने डायरेक्ट डिश बना दी है। शेल फिशेस को ऑलरेडी, अ, अ, कैसे देख, अ, किस तरह की होती हैं, किस तरह की दिखती हैं, ये हम ऑलरेडी प्रीवियस चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं। तो इस वीडियो में हमने क्या, इस चैप्टर में हमने क्या किया है कि उसकी सीधे से आपको डिश बना करके दिखा दी है, राइट। अब करते हैं आगे की बात। The water sources of the fish can be either sea water or fresh water such as rivers and ponds. अब भाई फिशेस तो मरीन वाटर में भी मिलती हैं और फ्रेश वाटर में भी हो, मिलती हैं, तो ऐसा तो होगा नहीं कि, कि सिर्फ फ्रेश वाटर के फिशेस को ऑब्टेन करें, नहीं, फिशेस को हम फ्रेश वाटर और सी वाटर दोनों ही, अ, टाइप के वाटर से ऑब्टेन कर सकते हैं फिशेस को। नेक्स्ट क्या है, fishes can thus be done Uh, fishing can thus be done both by capture and culture of fish in marine and freshwater ecosystem. भाई दोनों, चाहे वो मरीन वाटर हो चाहे वो फ्रेश वाटर हो, दोनों, दोनों जगह फिशेस मिल रही हैं। और हमें पता है कि पॉपुलेशन की डिमांड भी बढ़ती जा रही है, अवेयरनेस भी बढ़ती जा रही है, तो क्या करेंगे, ऐसा तो कर नहीं सकते कि सिर्फ फ्रेश वाटर पे जो फिशेस मिल रही हैं उन्हीं को हम, आ, उनको ही हम कल्टीवेट करें, उन्हीं को हम ऑब्टेन करें, ऐसा नहीं है। जो मरीन वाटर में फिशेस मिलती हैं वो भी ईडेबल होती हैं, वो भी इक्वली हेल्दी एंड न्यूट्रिशियस होती है, तो उनको भी खाने में कोई हर्ज नहीं है। तो फ्रेश और मरीन वाटर हैबिटेट दोनों से ही फिशेस को ऑब्टेन किया जा सकता है। तो ये क्या है, एक बेसिक इंट्रोडक्शन था फिश प्रोडक्शन का। जो भी हमने इस वीडियो में पढ़ा है उसका हम करते हैं एक क्विक रिकैप। जब भी हम फिश की बात सुनेंगे तो हमारे दिमाग में एक हेल्दी फूड की इमेज आएगी और वो इमेज होगी बिल्कुल सही। क्यों? क्योंकि वाकई में फिशेस क्या होती हैं, बहुत ही हेल्दी सोर्स होती हैं एनिमल, अ, प्रोटीन का, प्लस हम बोलते हैं कि काफ़ी अफोर्डेबल भी होगी। लो इनकम ग्रुप्स भी, अ, फिशेस को अफोर्ड कर सकते हैं, खा सकते हैं। इसीलिए माल न्यूट्रिशन को इरेडिकेट करने के लिए फिशेस का यूज़ किया जाता है। फिशेस काफ़ी एनरिच्ड होती हैं विटामिन्स में, जैसे कि फिश लिवर ऑयल जो होता है उसमें विटामिन ए और डी, असेंशियल फैटी एसिड्स सब प्रेजेंट होंगे। तो फिश क्या है, एक हेल्दी फूड है। Majority population of India dependent होती है फिशेस पे। Basically majority population of India fishes को कंज्यूम करती हैं, एक अच्छा सोर्स मानती हैं एनिमल प्रोटीन का, बिल्कुल सही बात है। और बहुत से ऐसे लोग हैं, स्पेशली कोस्टल रीजन में रहने वाले लोग, जो कि फिश को as their staple food consume करते हैं ऑन द डेली बेसिस। इतना क्लियर है? यानी कि जब पॉपुलेशन बढ़ रही है तो प्रोडक्शन भी इम्प्रूव करना ही पड़ेगा। अब फिशेस जो होती हैं फिश प्रोडक्शन में दो टाइप की फिशेस इंक्लूड की जाती हैं। एक हो गई हमारी फिन्ड ट्रू फिशेस, जिसमें कि ट्रू फिन्स बेयरिंग फिशेस आती हैं, इनमें कार्टिलेजिनस एंड बोनी फिशेस इनके एग्जाम्पल हैं। इसके बाद में शेल फिशेस आती हैं जिनके ऊपर एक्सोस्केलेटन होता है, हार्ड एक्सोस्केलेटन होता है, और इसके एग्जाम्पल है प्रॉन्स एंड मलस्क। इसके अलावा दो तरह से फिश को ऑब्टेन कर सकते हैं, एक होता है कल्चर फिशरी और एक होता है कैप्चर फिशरी। कैप्चर फिशरी में नाम से समझ में आ रहा है, नेचुरल वाटर रिजर्वायर में जो फिश अवेलेबल है उनको सिंपली कैप्चर करके लाया जाता है। वहीं अगर हम बात करें कल्चर फिशरी की, तो यहाँ पे प्रॉपरली तरीके से फिशेस को कल्टीवेट करते हैं और रेयरिंग करते हैं, इसके बाद में हार्वेस्टिंग की जाती है, इसलिए इसको हम पिसिकल्चर भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, फिशेज अवेलेबल होती हैं दोनों ही फ्रेश वाटर रिजर्वायर्स में और मरीन वाटर रिजर्वायर्स में। अब पॉपुलेशन की डिमांड इतनी बढ़ती जा रही है कि हम एक टाइप के वाटर रिजर्वायर पर रिस्ट्रिक्ट नहीं रह सकते हैं। डिमांड को फुलफिल करने के लिए जहाँ जहाँ से भी हमें फिशेज नेचुरली मिल रही हैं उनको वहाँ से ऑब्टेन करना पड़ेगा, और इसमें कोई बुराई भी नहीं है। क्यों? क्योंकि मरीन वाटर और फ्रेश वाटर फिशेज दोनों ही इक्वली हेल्दी भी होती हैं और न्यूट्रिशियस भी होती हैं, इसलिए दोनों ही जगह से ऑब्टेन हम कर सकते हैं। ठीक है, अब इस Video के लिए इतना ही। नेक्स्ट Video में हम आगे पढ़ेंगे कि किस तरह से मरीन फिशरीज यानी कि मरीन वाटर में जो फिशेस मिलती हैं उनका कैसे प्रोडक्शन किया जाता है और कितनी न्यूट्रिशंस होती है, वो क्या होता है, वो सब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट Video में। तो इस Video के लिए इतना ही। ये था एक ब्रीफ आपको डिस्क्रिप्शन दिया था मैंने कि किस तरह से फिश प्रोडक्शन या पिसिकल्चर हम परफॉर्म करते हैं। क्यों? क्योंकि इससे हमें मिल रही हैं फिशेज जो कि हैं हाई एनिमल प्रोटीन का सोर्स। अब इस Video के लिए इतना ही। नेक्स्ट Video में हम मरीन फिशरीज से स्टार्ट करेंगे। करना क्या है आपको, कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में अपग्रेड कर देना है। प्लस आपको इस टॉपिक के सभी नोट्स अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस Video में हम पढ़ने वाले हैं इनलैंड फिशरीज। प्रीवियस Video में हमने देखा था कि मरीन फिशरीज क्या होती हैं, किस तरह से मरीन वाटर रिजर्वायर्स में डिफरेंट टाइप्स की मरीन फिशेज मिलती हैं और उनको कैप्चर किया जाता है या उनका कल्चर भी किया जाता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन की डिमांड बढ़ती जा रही है। पॉपुलेशन की डिमांड को फुलफिल करने के लिए जो फिश बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स हैं, जो फिशेज हैं, उनके प्रोडक्शन की यील्ड को भी बढ़ाना पड़ेगा। इसीलिए मरीन वाटर फिशेज को भी कल्टीवेट या कल्चर किया जा सकता है कैप्चर करने के अलावा भी। आज इस Video में हम बात करेंगे इनलैंड फिशरीज के बारे में। अब ये इनलैंड फिशरीज क्या होती हैं, इनका कल्चर करना पड़ता है या नहीं करना पड़ता, अगर करना पड़ता है तो कैसे करना पड़ता है, ये सब आज हम कवर करेंगे इस Video में। So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक इनलैंड फिशरीज के साथ। अब ये इनलैंड फिशरीज क्या होती हैं भाई? फ्रेश रिजर्व, फ्रेश वाटर रिजर्वायर्स में मिलने वाली जो फिशेज होती हैं उन्हीं को हम कहते हैं इनलैंड फिशरीज।
अब जैसा कि हमें पता है कि हमारे पास मरीन वाटर रिजर्वॉयर्स की कमी नहीं है, लेकिन फ्रेश वाटर रिजर्वॉयर्स की कमी तो है। मतलब क्या, जब रिजर्वॉयर्स ही कम होंगे तो उनमें एक्वेटिक लाइफ डेवलप होने वाली, उनमें एक्वेटिक लाइफ जो है वो भी कम होगी। तो जाहिर है फिशेस का जो नंबर होगा, यानी कि जो फ्रेश वाटर फिशेस का नंबर होगा वो भी होगा कम। फ्रेश वाटर रिसोर्सेज कौन-कौन से होते हैं भाई? तो हमने बोला कि कैनल्स होते हैं, इसके बाद में पॉन्ड्स होते हैं और रिजर्वॉयर्स जैसे कि रिवर्स वगैरह प्रेजेंट होती हैं। अब एक ब्रैकिश वाटर रिसोर्सेज भी होते हैं। ये ब्रैकिश वाटर रिसोर्सेज क्या होते हैं? जहाँ पे मरीन वाटर और फ्रेश वाटर कंबाइन होते हैं, मिक्स होते हैं, उन्हीं को हम कहते हैं ब्रैकिश वाटर रिसोर्सेज। एग्जाम्पल क्या है? तो हमने बोला estuaries and lagoons. Estuaries and lagoons वो वाटर रिजर्वॉयर्स हैं जहाँ पे सी वाटर और फ्रेश वाटर मिक्स होते हैं, कंबाइन होते हैं, और उन्हें हम क्या कहते हैं? ब्रैकिश वाटर रिसोर्सेज कहते हैं। इतना क्लियर है आपको? ये भी क्या करते हैं, जो ब्रैकिश वाटर रिसोर्सेज हैं ये भी अच्छे सोर्स होते हैं फिशेस के लिए, ये भी फिश रिजर्वॉयर्स की तरह काम करते हैं। Next point, while capture fishing is also done in such inland water bodies, the yield is not high. इतनी यील्ड अच्छी नहीं होती है। देखो, फ्रेश वाटर रिसोर्सेज वैसे ही कम है, और अब जैसा कि हम देख रहे हैं कि ह्यूमन बींग्स की एक्टिविटीज़ के कारण प्रीवियस वीडियो में हम बात कर चुके हैं कि किस तरह से अलग-अलग तरीके से वाटर पोल्यूशन हो रहा है। वहाँ पे भी मैंने एक ही बात आपसे बोली थी और आज भी मैं वो उस चीज़ को रिपीट करती हूँ कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण वाटर पोल्यूशन बहुत बढ़ रहा है। वाटर पोल्यूशन क्या होगा, वाटर पोल्यूशन से क्या होगा कि वाटर में रहने वाली जो एक्वेटिक लाइफ होगी वो भी सफ़र करेगी। अब चाहे वो मरीन वाटर में रह रही हो एक्वेटिक लाइफ या, या, या फिर वो फ्रेश वाटर में रह रही हो, वाटर पोल्यूशन तो दोनों ही वाटर रिजर्वॉयर्स में हो रहा है। हम ओशियंस और सीज को भी उतने ही अच्छे तरीके से गंदा कर रहे हैं जितना कि हम रिवर्स को कर रहे हैं, है ना, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, उनमें एक्वेटिक, उनमें रह रही जो एक्वेटिक लाइफ है वो सफ़र कर रही है। जब हम इनलैंड फिशरीज की बात करते हैं यानी कि फ्रेश वाटर फिशरीज की बात करते हैं, तो उनका जब कैप्चरिंग उनकी की जाती है फूड्स के लिए, ठीक है, तो क्या होता है, काफ़ी यील्ड कम होती है, क्योंकि फ्रेश वाटर रिजर्वॉयर्स वैसे ही कम है, पॉल्यूशन और हो रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, उनका नंबर कम होता जा रहा है, डिक्रीज होता जा रहा है। इससे क्या होगा, यील्ड कम हो जाएगी। Most fish production from these resources is through aquaculture. अब जब कोई चीज़ नेचुरली प्रेजेंट नहीं है तो उसे बनाना पड़ेगा। जैसे कि हमने मरीन फिशेस को भी हमने कल्चर किया था, उसी तरह से जो फ्रेश वाटर फिशेज होती हैं, इनलैंड फिशरीज होती हैं, उनको भी, उनका भी कल्चर किया जाता है और उस कल्चर को हम क्या कहते हैं, एक्वाकल्चर। एक्वाकल्चर क्या है? पिसीकल्चर का ही एक पार्ट है। पिसीकल्चर में हम क्या करते हैं कि जितनी भी फिशेस जो कि फिश प्रोडक्शन में, फिश कल्चर में शामिल होती हैं, चाहे वो मरीन वाटर हो, शेल फिशेज हो, फ्रेश वाटर फिशेज हो, सबका कल्टीवेशन किया जाता है, रेयरिंग की जाती है, हार्वेस्टिंग की जाती है। लेकिन जब पिसीकल्चर यानी कि फिश प्रोडक्शन या कल्चर स्पेसिफाई हो जाए या रिस्ट्रिक्ट हो जाए फ्रेश वाटर या इनलैंड फिशरीज के लिए, तो उसे हम क्या कहते हैं? एक्वा कल्चर कहते हैं। और जब हम मरीन वाटर फिशरीज का हम कल्चर कर रहे थे तो उसे हम क्या कह रहे थे? मैरीकल्चर कह रहे थे। तो पिसीकल्चर के दो टाइप्स हो गए, एक्वाकल्चर एंड मैरीकल्चर। इतना क्लियर है आप सबको? तो क्या कर रहे हैं, जब फिश कैप्चरिंग से यील्ड प्रॉपर नहीं हो रही है, एडिक्वेट नहीं हो रही है, इनसफिशिएंट है, तो क्या करेंगे? फिश प्रोडक्शन करेंगे। और फ्रेश वाटर इनलैंड फिशेस को का जो कल्चर होता है उसे हम क्या कहते हैं? एक्वा कल्चर कहते हैं। Next point, fish culture is sometimes done in combination with a rice crop so that fish are grown in the water in the paddy field. कई बार जिस पानी में राइस को ग्रो किया जाता है वहीं पे एक्वाकल्चर भी परफॉर्म किया जाता है। इससे क्या होगा कि फिशेस पैडी फील्ड में, पैडी फील्ड के वाटर में ग्रो करेंगी। जितना न्यूट्रिशियस पानी होगा फिशेस की हेल्थ भी उतनी ही अच्छी होगी। वाटर पोल्यूशन से हो क्या रहा था, वाटर की क्वालिटी डिटोरिएट हो रही थी, है ना। वाटर की क्वालिटी डिटोरिएट होगी, ऑक्सीजन कम होगा, न्यूट्रिएंट्स कम होंगे, तो वहां पे रह रही फिशेस भी अनहेल्दी हो जाएंगी। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, राइस फील्ड में यानी कि पैडी फील्ड में जहाँ पे राइस को ग्रो किया जाता है वहाँ पे फिशेस को कल्चर करते हैं, जिससे क्या होता है, पानी न्यूट्रिशियस हो जाएगा और जो फिशेस होंगी वो हेल्दी होंगी। Next point, more intensive fish farming can be done in composite fish culture system. अब मोस्टली जो फिश फार्मिंग की हम बात कर रहे हैं, एक्वाकल्चर की हम बात कर रहे हैं, वो इंटेंसिव भी हो सकती है। और ज़्यादा इंटेंसिव बनाने के लिए हम उसको क्या कर सकते हैं, कंपोजिट फिश कल्चर सिस्टम्स में फार्मिंग करते हैं। अब ये कंपोजिट क्यों कह रहे हैं फिश कल्चर सिस्टम को, क्योंकि यहाँ पे लोकल और एग्जॉटिक स्पीशीज जो होती हैं फिश स्पीशीज, उन दोनों को कंबाइन किया जाता है। कंपोजिट हम क्यों बोल रहे हैं फिश फिश कल्चर सिस्टम को, क्योंकि यहाँ पे लोकल स्पीशीज और एग्जॉटिक, एग्जॉटिक मतलब क्या कि जो ऐसी स्पीशीज जो कि हमारी कंट्री में डेवलप नहीं करती हैं, ग्रो नहीं करती, उनको बाहर से लेके आना पड़ता है, ठीक है। तो लोकल और एग्जॉटिक स्पीशीज जो होती है, इंपोर्टेड स्पीशीज जो होती है, उन सबको एक साथ कल्चर करा जाता है। इसीलिए इससे क्या होगा, जो फिश फार्मिंग होगी वो और इंटेंसिव हो जाएगी, और जो इंटेंसिव फिश फार्मिंग का जो कल्चर सिस्टम है उसे हम क्या कहते हैं, कॉम्पोजिट कहते हैं। अब आगे की बात, In such a system a combination of five और six fish species is used in a single fish pond. यहाँ पे क्या किया जाता है कि पाँच से छह अलग अलग फिश स्पीशीज को एक साथ फिश पॉन्ड में रखा जाता है, एक ही फिश पॉन्ड में। These species are selected so they do not compete for food among them, having different types of food habits. जैसा कि हमने डिफरेंट cropping पैटर्न्स की बात करी थी जब हम क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट देख रहे थे, है ना, उसमें हमने क्या देखा था कि अलग अलग वेराइटीज हम ले रहे थे क्रॉप्स की जिनको हम एक साथ ग्रो कर रहे थे, है ना। cropping पैटर्न्स में हमने यही देखा था। क्यों ऐसा क्यों कर रहे थे? Uh, क्योंकि हमें प्रोडक्शन की यील्ड बढ़ानी थी, लेकिन एक लिमिटेशन थी, एक रिस्ट्रिक्शन थी कि जो वैरायटीज आप अलग अलग क्रॉप्स की ले रहे हो वो ऐसी वैरायटीज होनी चाहिए कि जो एक दूसरे से कम्पीट ना करें सनलाइट के लिए, स्पेस के लिए, वाटर के लिए, फूड के लिए। अदरवाइज क्या होगा, अननेसेसरली कॉम्पिटिशन होगा, ना एक वैरायटी सर्वाइव कर पाएगी ना दूसरी वैरायटी सर्वाइव कर पाएगी, या क्योंकि हमें फूड प्रोडक्शन की यील्ड को बढ़ाना था। उल्टा क्या हो जाएगा, वैरायटीज डिस्ट्रॉय हो जाएंगी, डैमेज हो जाएंगी, प्रोडक्शन की यील्ड बढ़ने से बढ़, बढ़ तो पाएगी नहीं, कम और हो जाएगी। सिमिलर पैटर्न यहाँ पे फॉलो होता है। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं फिशेस की, तो यहाँ पे पांच से छह डिफरेंट स्पीशीज लेते हैं फिशेस की और एक ही फिश पॉन्ड में रख देते हैं, उनका कल्चर किया जाता है। प्लस हम बोलते हैं कि ये स्पीशीज कैसी होनी चाहिए, यहाँ पे भी एक रिस्ट्रिक्शन आ गई कि ये आपस में कंपीट नहीं करनी चाहिए एक दूसरे के साथ फूड के लिए, यानी कि अलग अलग फूड हैबिट्स वाली डिफरेंट स्पीशीज को लिया जाता है। As a result the food available in all the parts of the pond is used. ठीक है, उसमें भी हमने देखा था कि जितने भी न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं सॉइल में उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन होता है cropping पैटर्न्स का, ये एक एडवांटेज था। यहाँ पे भी हम क्या बोल रहे हैं, डिफरेंट फूड हैबिट्स वाली फिश स्पीशीज लेंगे, जिससे क्या होगा कि पानी में जितना भी फूड प्रेजेंट होगा वो सब यूटिलाइज हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट यूटिलाइजेशन पॉसिबल होगा। इसका बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल दिया है, देखो अगर अभी हम एक पॉन्ड बना दें, ठीक है, और इस पॉन्ड में अलग अलग लेवल्स पे खाना प्रेजेंट होता है, कुछ सरफेस पे प्रेजेंट होता है, राइट, ये हुआ सरफेस पे जो फूड प्रेजेंट है वो। इसके बाद में कुछ मिडिल जोन में भी फूड प्रेजेंट होता है। इसके अलावा हम बोलते हैं कि बॉटम लेवल पे भी, पॉन्ड के बॉटम लेवल पे भी फूड प्रेजेंट होगा। और हमें पता है कि जब भी हम किसी पॉन्ड की बात करते हैं तो वहां पे कुछ ना कुछ वीड्स तो प्रेजेंट होंगे ही। तो ये लीजिए, ये बना दिए मैंने कुछ वीड्स। अब क्या होगा, इन तीनों चारों जगह पॉन्ड्स की बेसिकली तीन लेयर्स हमने बनाई हैं, अपर जोन, मिडिल जोन और बॉटम जोन। इन तीनों जोन्स में क्या प्रेजेंट होगा? फूड प्रेजेंट होगा। अब हमें क्या करना है, हमें फिश की कुछ ऐसी स्पीशीज लेनी है जो कि इन तीनों लेयर से खाना यूटिलाइज कर ले। एग्जाम्पल क्या है? सबसे पहला है कटला। कटला ऐसी स्पीशीज होती हैं जो कि सरफेस फीडर्स होती हैं, यानी कि सरफेस पे जो खाना प्रेजेंट होगा उन्हें कौन आके खाएंगी, तो हम बोलते हैं कि कटला। इतना क्लियर है आप सबको। नेक्स्ट क्या है? Rohus feed in the middle zone of the pond. Rohus क्या करती हैं? पॉन्ड के मिडिल जोन में जो खाना होता है वो खाती हैं। फिर कौन आए? मृगल्स आई और कॉमन कार्प्स आए जो कि बॉटम फीडर्स होते हैं, यानी कि पॉन्ड के बॉटम में जो खाना प्रेजेंट होता है उसे खाते हैं। कौन? तो हमने बोला मृगल्स। ये आ गई हमारी मृगल्स और हमने बोला कार्प्स। इतना क्लियर है आपको? अब ये जो हमारी वीड्स थी इन्हें आके कौन खाएगा? इन्हें खाते हैं आकर के ग्रास कार्प्स, ठीक है। कॉमन कार्प्स क्या करेंगे? बॉटम में जो खाना प्रेजेंट होगा उसे खाएंगे, और ग्रास कार्प आकर किसको खाएंगे? ये जो वीड्स निकली हैं इनको आके खा लेंगे ग्रास कार्प। इतना क्लियर है? तो अब आप देख रहे होंगे कि इतना अच्छा एग्जाम्पल है कि पॉन्ड में डिफरेंट लेवल्स पे जहाँ पे खाना मिल रहा था उन सभी लेवल्स पे अलग-अलग स्पीशीज हमने एक साथ ग्रो करी हैं, कल्टीवेट करी हैं, और ये सभी अलग-अलग स्पीशीज जो हैं पॉन्ड के अलग-अलग लेवल से जाकर के खाना खा रही हैं। सरफेस फीडर कौन है? कटला है। बॉटम में कौन रहेगा? रोहू। और सबसे सॉरी मिडिल जोन में कौन रहेगा? रोहू। और बॉटम जोन में कौन रहेंगी? मृगल्स एंड कॉमन कार्प, और ग्रास कार्प आकर के खा लेंगी वीड्स को। इतना क्लियर है आप सबको? अब पॉइंट क्या है? This increases the fish yield from the pond. इससे क्या हो रहा है? प्रॉपर यूटिलाइजेशन हो रहा है पूरे खाने का, सभी न्यूट्रिएंट्स का जो कि पॉन्ड में अवेलेबल है। प्लस हम बोल रहे हैं कि यील्ड भी बढ़ रही है, क्योंकि क्योंकि हमें कल्चर तो करना ही है, है ना, क्योंकि पॉपुलेशन की डिमांड के कारण हम जो नेचुरली फिशेस प्रेजेंट हैं, फ्रेश वाटर फिशेस प्रेजेंट हैं वाटर रिजर्वॉयर में, उन उनको हम एक्सट्रैक्ट करते जा रहे हैं, ऑब्टेन करते जा रहे हैं। प्लस क्या हो रहा है, वाटर पॉल्यूशन से आ, वहाँ पे वो सर्वाइव नहीं कर पा रही हैं, उनका सर्वाइवल काफ़ी डिफिकल्ट हो गया है। तो अल्टीमेटली क्या हो रहा है कि number fresh fresh water fishes का कम हो रहा है, इसलिए क्या करना पड़ रहा है, उनका कल्चर करना पड़ रहा है। कल्चर में भी हमने एक कंपोजिट फिश कल्चर सिस्टम हमने अडॉप्ट किया है, जिसमें कि पाँच से छः स्पीशीज़ को हम एक साथ लेते हैं फिशेस की, ऐसी स्पीशीज़ जो कि आपस में कम्पीट ना करें एक दूसरे से खाने के लिए, अलग अलग फूड हैबिट्स वाली फिश फिश स्पीशीज़ को लिया जाता है। ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हैं। अब next point, One problem with such composite fish culture is that many of these fishes breed only during the monsoon. अब क्या हुआ, एक मेजर ड्रॉबैक ये आ गया कि जो कंपोजिट फिश कल्चर में जो हमने डिफरेंट स्पीशीज ली हैं फिशेस की, मोस्ट ऑफ द स्पीशीज ऐसी होती हैं जो कि मॉनसून के टाइम पर ही ब्रीडिंग करेंगी। अब क्या हुआ, even if fish seed is collected from the wild, it can be mixed with that of other species as well. अगर कहीं और से भी फिश सीड्स लेकर के आ गए हैं और वो हमने इस कॉम्पोजिट सिस्टम में मिला दिया है तो भी क्या होगा, बाकी जो स्पीशीज हैं उनके साथ वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगी। So a major problem in fish farming is the lack of availability of good quality seeds. Good quality seeds fish farming में नहीं मिलते हैं। एक मेजर ड्रॉबैक क्या हो गया कि बहुत सारी फिश स्पीशीज ऐसी होती हैं जो कि सिर्फ मानसून में ही ब्रीडिंग करेंगी। अगर हमने कहीं और से वाइल्ड एरिया से फिश सीड्स लेकर के आ भी गए हैं तो भी क्या होगा, वो बाकी स्पीशीज के साथ मिक्स हो जाएंगी। दूसरा ड्रॉबैक क्या है कि गुड क्वालिटी फिश सीड्स नहीं मिलते हैं फार्मिंग के लिए। To overcome this problem ways have now been worked out to breed these fishes in ponds using hormonal stimulation. अब क्या होता है भाई, हार्मोनल स्टिमुलेशन के थ्रू ब्रीडिंग कराई जाती है। जैसे कि हमने बोला कि सिर्फ ब्रीडिंग सीजन जो उनका था सिर्फ मानसून ही है, मानसून में वो ब्रीडिंग कर रही थी, लेकिन हमें क्या चाहिए है, जल्दी जल्दी फिश सीड्स चाहिए हैं। तो क्या किया जाता है, पॉन्ड में हार्मोनल स्टिमुलेशन, हार्मोन्स के अंडर में ब्रीडिंग करवाई जाएगी, हार्मोनल सिचुएशंस उनको दी जाएगी, जिससे क्या होगा, ब्रीडिंग उनकी मानसून सीजन के अलावा भी पॉसिबल है। This has ensured the supply of pure fish seeds in desired quantities. देखो क्या हो रहा था कि सिर्फ मानसून में ही most of the fish species breed कर रही थी। अब क्या हुआ, फिश सी प्रॉपरली उतनी यील्ड हो नहीं पा रही है फिशेस की, तो क्या किया, आ, हमने सोचा कि वाइल्ड से हम कुछ फिश सीड्स लेकर के आते हैं और इस पॉन्ड में डाल देते हैं, तो क्या होगा, हो सकता है कि ब्रीडिंग जल्दी हो जाए। उससे भी कुछ नहीं हुआ, वो फिश सीड्स जा करके जो दूसरे जो वाइल्ड स्पीशीज हैं वो जाकर के जो अच्छी स्पीशीज थी एग्जॉटिक और लोकल जो स्पीशीज थी फिशेस की, उनके साथ जाकर के कंबाइन हो गई। इससे क्या हुआ कि जो फिश सीड की क्वालिटी है वो खराब हो गई। तो दो मेजर ड्रॉबैक आ गए। उसको इम्प्रूव करने के लिए क्या किया गया कि ब्रीडिंग तो करवानी है लेकिन वाइल्ड जो फिश सीड्स हैं वो लेकर के नहीं आएंगे, ब्रीडिंग करवाएंगे उसी पॉन्ड के अंदर करवाएंगे। कैसे, हार्मोनल स्टिमुलेशन के साथ हार्मोन्स डालेंगे उस पॉन्ड के अंदर, जिसकी वजह से फिशेस क्या करेंगी, मानसून सीजन के अलावा भी ब्रीडिंग शो करेंगी। इससे क्या होगा, सबसे पहले तो मानसून के अलावा ब्रीडिंग हो जाएगी, प्लस बाहर से जो वाइल्ड फिश सीड्स लेकर के आ, आ रहे थे ब्रीडिंग को स्टिमुलेट कराने के लिए, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी। इससे क्या होगा, जिस पॉन्ड में आप कल्चर अपना कर रहे होंगे फिशेस का, उसमें आपको प्योर फिश सीड्स मिल जाएंगे ब्रीडिंग की हेल्प से। और वो ब्रीडिंग किसके स्टिमुलेशन में होगी, हार्मोनल स्टिमुलेशन के इन्फ्लुएंस में होगी। इतना क्लियर है आपको? ये बेसिक पॉइंट्स हैं इनलैंड फिशरीज के, जो हमारे साथ हमारी एनसीईआरटी ने डिस्कस करे हैं। इतना क्लियर है आप सबको? अब जो भी हमने पढ़ा है इस वीडियो में उसका हम करते हैं एक क्विक रिकैप। सबसे पहले हमने स्टार्ट किया था कि भाई फिश इनलैंड फिशरीज क्या होती हैं, तो फ्रेश वाटर रिसोर्सेज में जो फिशेज मिलेंगी उन्हें हम कहते हैं फ्रेश फिशेज, और उनका आ, उनको ऑब्टेन किया जाता है, ठीक है। अब कंटिन्यूसली उनके एक्सट्रैक्शन से और वाटर पॉल्यूशन से क्या हो रहा है कि उनका नंबर काफ़ी हो रहा है कम। अब नंबर कम होना हम अफोर्ड नहीं कर सकते, तो क्या करेंगे, उनका कल्चर करेंगे। और फ्रेश वाटर फिशेस के कल्चर को हम क्या कहते हैं, एक्वा कल्चर कहते हैं। और मरीन वाटर फिशेस के कल्चर को हम क्या कह रहे थे, मैरीकल्चर कह रहे थे। तो पिसी कल्चर के दो टाइप हो गए, mariculture and aquaculture. Fresh water resources कौन कौन से होते हैं भाई, पॉन्ड्स होती हैं, ठीक है, कैनाल्स होती हैं, रिवर्स होती हैं। इसके अलावा ब्रैकिश वाटर रिसोर्सेज भी होते हैं जहाँ पे सी वाटर और फ्रेश वाटर कंबाइन होता है। एग्जाम्पल क्या है उनके, एस्चुरीज एंड लेगून्स, वो भी फिशेस के रिजर्वॉयर्स की तरह काम करते हैं। अब क्या हुआ, हमें करना है एक्वाकल्चर। एक्वाकल्चर के लिए हम क्या करते हैं कि आ, कई बार ऐसा माना जाता है कि राइस फील्ड जो होती है जहाँ पे हम राइस ग्रो करते हैं वहाँ पे फिशेस को ग्रो किया जाता है। क्यों? क्योंकि पैडी फील्ड में ग्रो करेंगी वो फिशेस तो जो पानी होगा वहाँ का वो काफ़ी होगा न्यूट्रिशियस। न्यूट्रिशियस वाटर जब फिशेस लेंगी, कंज्यूम करेंगी तो वो खुद भी हेल्दी हो जाएंगी। तो बेटर हेल्थ के लिए उनको जो पैडी फील्ड होती है वहाँ पे कल्टीवेट किया जाता है। इसके अलावा इंटेंसिव को फिश फार्मिंग को और इंटेंसिव बनाने के लिए एक composite fish culture system adopt किया गया है, जहाँ पे लोकल और एग्जॉटिक स्पीशीज जो होती हैं उनको लिया जाता है, ठीक है। एक ऐसा सिस्टम जहाँ पे पाँच से छः species, different species different species fishes की ली जाती हैं और उनको कल्टीवेट कल्चर किया जाता है केवल एक ही फिश पॉन्ड में। लिमिटेशन क्या होती है कि ऐसी स्पीशीज हमें लेनी है जो कि एक दूसरे के साथ खाने के लिए compete ना करे, उनकी अलग अलग फूड हैबिटेट फूड हैबिट वाली फिश स्पीशीज लेनी चाहिए। एग्जाम्पल बहुत अच्छा दिया है। फॉर एग्जाम्पल कटलाज हमने ली है तो कटलाज क्या करेंगी, पॉन्ड के सरफेस पे जो खाना रहेगा तो उसे खाएंगी। क्यों? क्योंकि वो सरफेस फीडर्स होती हैं। इसके बाद में रोहू, रोहू क्या करती हैं, पॉन्ड के जो मिडिल जोन में खाना होगा उसे कंज्यूम करेंगी। इसके बाद में आया कॉमन कार्प्स और मिगल्स जो कि बॉटम में जो खाना होगा पॉन्ड के उसको ऑब्टेन करेंगी, उसे खाएंगी। इसके अलावा वीड्स भी होते हैं तो उसको खाने वाले ग्रास कार्प्स आ जाएंगे। इतना क्लियर है? तो जैसे कि आपने देखा तीन चार स्पीशीज यहाँ पे एक साथ एक ही पॉन्ड में रह रही हैं, लेकिन इन लोगों ने कम्पीट नहीं किया एक दूसरे के आ, के खाने के साथ, है ना। और पूरा पॉन्ड में जितना भी खाना था उसका भी उन इन सभी ने अलग अलग स्पीशीज ने हंड्रेड परसेंट यूटिलाइजेशन भी कर दिया। लेकिन एक मेजर ड्रॉबैक क्या होता है इनमें कि बहुत सारी स्पीशीज़ ऐसी होती हैं जो कि सिर्फ मानसून के टाइम पर ही ब्रीडिंग करती हैं। अब ब्रीडिंग को इनिशिएट करने के लिए क्या करते हैं कि बाहर से वाइल्ड कुछ स्पीशीज़ ले आते हैं, उन वाइल्ड स्पीशीज़ के फिश सीड्स ले आते हैं और सोचते हैं कि शायद अब ब्रीडिंग स्टिमुलेट हो जाए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। वो जो वाइल्ड वैरायटीज़ के जो फिश सीड्स आए हैं वो भी जो हमारे पास एग्जॉटिक और लोकल वैरायटीज़ थी, स्पीशीज़ थी, उनके साथ मिक्स हो जाती हैं। इससे क्या हुआ कि प्योर फिश सीड्स नहीं मिल पाते हैं। अब इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक नई टेक्निक आई जिसे हम कहते हैं हार्मोनल स्टिमुलेशन। इस हार्मोनल स्टिमुलेशन में क्या करते हैं कि जो फिश पॉन्ड है उसमें हार्मोन्स डाल देते हैं। हार्मोन्स के इन्फ्लुएंस इन्फ्लुएंस में आकर के जो स्पीशीज़ जो कि सिर्फ मानसून में ब्रीड कर रही थी वो अब बाकी सीजन में भी ब्रीड कर जाती है। इससे फ़ायदा क्या होता है कि बाहर से जो वाइल्ड वैरायटी की जो फिश सीड्स लाए गए थे पॉन्ड के अंदर वो नहीं लाने पड़ते। अब जब वाइल्ड वैरायटीज़ या स्पीशीज़ नहीं आएंगी तो पॉन्ड में जो हमने लोकल और एग्जॉटिक स्पीशीज़ ली थी उनसे क्या मिलेंगे हमको, प्योर फिश सीड्स मिलेंगे। तो दोनों प्रॉब्लम्स हो गई सॉल्व, सिर्फ किससे, हार्मोनल स्टिमुलेशन से। Is that clear? तो इसी के साथ हमारा इनलैंड फिशरीज भी होता है कंप्लीट, और इसी के साथ हमारा जो फिश कल्चर है या जो फिश प्रोडक्शन है वो भी हमने कंप्लीट कर लिया। हमने देख लिया कि किस तरह से अलग अलग वाटर रिजर्वॉयर्स में, चाहे वो मरीन हो चाहे वो फ्रेश वाटर रिजर्वॉयर हो, इन सब में अलग अलग टाइप की फिशेज मिलती हैं। ट्रू फिंड फिशेज भी मिलेंगी और शेल फिशेज भी मिलेंगी। जो हाई इकोनॉमिक वैल्यू वाली फिशेज होती हैं उनका कल्चर किया जाता है। क्यों? क्योंकि उनका मार्केट वैल्यू काफ़ी ज़्यादा रहती है, तो इकोनॉमी इंप्रूव करने के लिए उनको कल्चर किया जाता है। इसके अलावा पॉपुलेशन की इंक्रीजिंग डिमांड को फुलफिल करने के लिए भी फिशेस को कल्चर किया जाता है, चाहे वो मरीन वाटर फिशेज हो या चाहे वो फ्रेश वाटर फिशेज हो। तो अब आप आई होप कि अब आपको पूरा जो फिश प्रोडक्शन है वो पूरा क्लियर हो गया होगा। अब एनिमल हस्बेंड्री में एक और टॉपिक बचा है जो कि है बी कीपिंग, वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही। अब आपको क्या करना है, कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में अपग्रेड कर देना है और इस टॉपिक के सभी नोट्स आपको अवेलेबल है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching. Hello everyone, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बी कीपिंग। बी कीपिंग जो कि पार्ट है एनिमल हस्बेंड्री का। प्रीवियस वीडियो में हमने बात करी थी फिश फार्मिंग की, जिसे हम पिसिकल्चर भी बोलते हैं। इस वीडियो में हम एनिमल हस्बेंड्री का एक लास्ट टॉपिक है वो भी कवर करेंगे, जिसका नाम है bee keeping. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक बी कीपिंग के साथ। भाई बी कीपिंग का एक और नाम भी होता है, क्या होता है वो? एपीकल्चर। एपीकल्चर कहाँ से आया है? देखो कल्चर का मतलब तो हम सबको पता है, कल्चर का मतलब होता है किसी चीज को कल्टीवेट करना, राइट? और वहीं पे एपी वर्ड कहाँ से आया है? एपी वर्ड आया है एपिस से। एपिस का मतलब क्या होता है? बी, यानी कि बी को कल्टीवेट करने की प्रोसेस को हम कहते हैं एपीकल्चर। एपीकल्चर एक ऐसी प्रोसेस होती है जहां पे हनी बीज को उनकी रेयरिंग की जाती है, केयर किया जाता है और मैनेजमेंट किया जाता है। भाई हनी बीज को की रेयरिंग करने से, उनका कल्चर करने से हमें क्या मिलता है? हमें मिलता है honey, bee wax and other useful substances. Honey जो कि एक बहुत ही स्वीट विस्कस फ्लूइड होता है और काफ़ी ज़्यादा यूज़ भी किया जाता है, कमर्शियली भी और डोमेस्टिक पर्पस के लिए भी हनी काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। हनी बहुत ही ज़्यादा न्यूट्रिशियस होता है और हेल्दी होता है। उसमें होती है मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़, इसलिए डिफरेंट डिसीजेस जैसे कि डायरिया और किसी भी तरह का एलिमेंट्स होते हैं, लिवर एलिमेंट्स हुए या स्टमक एलिमेंट्स हुए, उन सब में हनी को यूज़ किया जाता है। कोल्ड एंड कॉफ में स्पेशली गर्म पानी में हनी की एक दो टीस्पून, अ, मिक्स करके दिया जाता है कंजेशन वगैरह को रिमूव करने के लिए। तो हनी में काफ़ी सारी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिसकी वजह से उनको मेडिसिन बनाने में यूज़ किया जाता है। इसके अलावा काफ़ी न्यूट्रिशियस होता है, बहुत सारे अमीनो एसिड्स, प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं, एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं। इसके अलावा हनी बहुत ही स्वीट होता है टेस्ट में, इसलिए इनको, अ, कन्फेक्शनरी इंडस्ट्रीज में भी यूज़ किया जाता है। केक्स और पेस्ट्रीज में आपने नॉर्मली ड्रिजल देखा होगा हनी का। इसके अलावा बहुत सारे और यूजेस भी हैं हनी के। अब जब हनी इतनी अच्छी चीज़ है तो ऑब्वियस सी बात है इसकी डिमांड भी काफ़ी ज़्यादा होगी, और इसी डिमांड को फुलफिल करने के लिए हम बोलते हैं कि आता है एपीकल्चर, राइट। तो एपीकल्चर क्या होता है? ये एक ऐसी प्रोसेस होती है जहाँ पे हनी बीज की रेयरिंग की जाती है, केयर किया जाता है और मैनेजमेंट किया जाता है। किस चीज़ के लिए? हनी के लिए, वैक्स के लिए, बी वैक्स के लिए और अदर जो यूजफुल सब्सटेंसेस होते हैं जो हमें हनी बीज से मिलते हैं उन सब के लिए। अब ये हनी कैसे बनता है? तो ये हनी बनाती हैं हमारी हनी बीज। हनी बीज कैसे बनाएंगी भाई? हनी बीज बनाती हैं इन्हें फ्लावर के नेक्टर और पोलन से, फ्लावर के पोलन ग्रेन से और नेक्टर से, जिसे हम यूजुअली हिंदी की भाषा में बोलते हैं फूलों का रस। तो हनी बीज क्या करती हैं, फूलों, अ, के अंदर जा करके उनका पोलन ग्रेन्स और उनका नेक्टर सक करती हैं। इसके बाद में उनके पास प्रेजेंट होती हैं सर्टेन ग्लैंड्स, वो ग्लैंड्स क्या बनाती हैं, अ, हनी बनाएंगी और वैक्स बनाएंगी, जिसे हम बी वैक्स भी कहते हैं। एक्चुअली जो बीहाइव हम देखते हैं यानी कि मधुमक्खी का छत्ता, उसमें तीन टाइप की हनी बीज रहती हैं। बीहाइव में हम बोलते हैं कि तीन टाइप की हनी बीज रहती हैं। एक होती है क्वीन, एक होते हैं वर्कर्स और एक होते हैं ड्रोन्स। क्वीन एक बीहाइव में केवल एक ही रहती है और इसका काम क्या होता है क्वीन का? सिर्फ एग ले करना। इसके बाद में आते हैं ड्रोन्स। ड्रोन्स का नंबर आप बोल सकते हैं कि 100 टू 200 रह सकता है एक बीहाइव में, और इनका काम क्या होता है? क्वीन के साथ ब्रीडिंग करना। क्यों? जिससे कि और हनी बीज निकलें। इसके अलावा फिर आते हैं लास्ट में वर्कर्स। वर्कर्स का नंबर बीहाइव में सबसे ज्यादा होता है। इनका काम क्या होगा? बीहाइव में जितने भी फंक्शंस परफॉर्म करने होंगे वो सब, चाहे वो लार्वा की फीडिंग हो या कोई और एक्टिविटी हो, वो सब कौन करते हैं? वर्कर बीज करते हैं। यानी कि बीहाइव में प्रेजेंट होते हैं तीन टाइप के हनी बीज। एक होती है क्वीन, क्वीन जो कि सिर्फ एग लेइंग का काम करती है, और ड्रोन्स क्या करते हैं उनके साथ ब्रीडिंग का काम करते हैं। इसके अलावा वर्कर्स बीज होती हैं, ये वर्कर बीज क्या करेंगी? बीहाइव में जितने भी टाइप के फंक्शन एक्टिविटीज चलती रहती हैं, चाहे वो लार्वा को फीड करना हो या फिर हनी बनाना हो, वैक्स बनाना हो, ये सब काम कौन करता है? वर्कर बीज करते हैं। हायर स्टैंडर्ड्स में जैसे कि आप पहुंचोगे हनी बीहाइव और हनी बीज के बारे में और डिटेल में पढ़ोगे। ये एक बेसिक नॉलेज है जो आपको इस स्टेज पे होनी चाहिए, ठीक है। तो भाई हनी कहाँ से प्रोड्यूस होता है? हनी हम बोल सकते हैं कि वर्कर बीज जाकर के जो फ्लावर के जो पोलन ग्रेन्स होते हैं और जो नेक्टर होते हैं उसको सक करेंगे। उनके पास होंगे सर्टेन ग्लैंड्स उनकी बॉडी में, जो कि क्या बनाते हैं? हनी बनाते हैं और वैक्स, बी वैक्स बनाते हैं। इतना क्लियर है आप सबको? अब देखो, honey is widely used and therefore beekeeping for making honey has become an agricultural enterprise. जैसा कि हमने डिस्कस किया है कि हनी बहुत ही यूजफुल प्रोडक्ट होता है, इसमें मेडिसिनल प्रॉपर्टीज भी होती हैं, कन्फेक्शनरी इंडस्ट्रीज में भी इनको यूज़ किया जाता है क्योंकि इनका टेस्ट काफ़ी अच्छा होता है, तो वैरायटी ऑफ पर्पस के लिए हनी को यूज़ किया जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है डिमांड भी बढ़ेगी और इसी डिमांड को फुलफिल करने के लिए बी कीपिंग एक एग्रीकल्चरल एंटरप्राइज हो चुका है। Since beekeeping needs low investments, farmers use it as an additional income generating activity. Bee keeping या एपिकल्चर जो होता है वो काफ़ी लो इन्वेस्टमेंट वाली एक्टिविटी है, बहुत ज़्यादा उसमें खर्चा नहीं करना पड़ता, बहुत ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट नहीं करना पड़ता। इसीलिए जो फार्मर्स होते हैं उसको एक एडिशनल सोर्स ऑफ इनकम मानते हैं और एक एडिशनल एक्टिविटी की तरह उसको परफॉर्म करते हैं। Next point, In addition to honey, the beehives are a source of wax which is used in various medical medicinal preparation. भाई बी वैक्स भी उतना ही इंपॉर्टेंट होता है हनी की, जो कि मेडिसिनल प्रॉपर्टीज बहुत अच्छी है, प्लस उसका टेस्ट ऐसा है कि उसको कन्फेक्शनरी इंडस्ट्रीज में भी हम यूज कर लेते हैं। बी वैक्स जो होता है वो भी काफी यूजफुल सब्सटेंस होता है। हनी बीज के पास प्रेजेंट होती हैं वैक्स ग्लैंड्स जो कि बी वैक्स बनाती हैं। कैंडल्स वगैरह में जो बनती हैं वो बी वैक्स से बनती हैं। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एपीकल्चर से हमें सिर्फ एक ही प्रोडक्ट मिल रहा हो, हनी भी मिल रहा है और बी वैक्स वगैरह भी मिल रहा है। तो इसको परफॉर्म करना काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल हो जाता है फार्मर्स के लिए। एक तो इन्वेस्टमेंट भी कम है, ऊपर से प्रोडक्ट्स काफ़ी ज़्यादा मिल रहे हैं और अच्छी क्वालिटी के मिल रहे हैं, इसीलिए ये काफ़ी अच्छा सोर्स हो जाता है फार्मर्स की इनकम के लिए। Next point, the local varieties of bees used for commercial honey productions are Apis cerana indica. अब कुछ वेराइटीज हैं बीज की जिनको कमर्शियली कल्चर किया जाता है कमर्शियली हनी प्रोडक्शन के लिए। कौन कौन सी है? एपिस सेरेना इंडिका, कॉमनली इसको हम इंडियन बी भी कहते हैं। इसके अलावा एपिस डॉर्सेटा जिसको हम रॉक बी कहते हैं, देन एपिस फ्लोरे जिसको हम लिटिल बी भी कहते हैं। तो ये तीन most commonly use honey bee की वेराइटीज हैं जिनको हनी के कमर्शियल प्रोडक्शन के लिए यूज किया जाता है। An Italian bee variety Apis mellifera has also been brought in to increase yield of honey. ये जो एपिस मेलीफेरा होती है, एक तो इनका जो हनी प्रोडक्शन की जो कैपेसिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, ठीक है, और ये एक एग्जॉटिक वेराइटी है, लेकिन ये काफ़ी डेंजरस भी होती है, इसका अटैक काफ़ी डेंजरस होता है। Next point, this is the variety यानी कि Apis mellifera commonly used for commercial production of honey. The Italian bees have high honey collection capacity. They sting somewhat less. They stay in a given beehive for long periods and breed very well. ये किसकी बात चल रही है? इटालियन बीज की बात चल रही है कि जो भी उनको बीहाइव दिया जाता है उन उनमें ये काफ़ी लंबे समय तक रहती हैं और ब्रीड भी अच्छी तरह से करेंगी। ब्रीडिंग अच्छी कर, अच्छी तरह से करेंगे मतलब क्या, नए बीज निकलेंगी और ज़्यादा हनी और वैक्स प्रोडक्शन होगा। Next point, for commercial honey production bee farms और एपियरीज आर स्टेब्लिश्ड. अब नॉर्मली आपने मधुमक्खी का छत्ता बी हाइव्स देखे होंगे पेड़ों पे या घर की छतों पे, ऑफिस की छतों पे, लेकिन जब हम बात करते हैं एपीकल्चर की तो स्पेशली बी हाइव्स यानी कि हनी प्रोडक्शन के लिए स्पेशली क्या बनाए जाते हैं, बी फार्म्स बनाए जाते हैं। जैसे कैटल्स को ब्रीड करने के लिए कैटल फार्म्स बना रहे थे, सिमिलरली हनी को ऑब्टेन करने के लिए कमर्शियल लेवल पर प्रोडक्शन करने के लिए हनी बीज के लिए भी क्या किया जाता है, बी फार्म्स जिनको हम एपियरीज कहते हैं उनको स्टेब्लिश किया जाता है, ठीक है। Next point, the value और quality of honey depends upon the pasturage और the flowers available to the bees for nectar and pollen collection. Obviously बात है, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हनी किस चीज़ से बनता है, हनी बनता है फूलों के नेक्टर और पोलन ग्रेन से। तो ऑब्वियसली बात है हनी की क्वालिटी किस पे डिपेंड करेगी, जो उनको फूल दिए जाएंगे।
फूल मतलब कि जो उनके पास नेक्टर और पोलन ग्रेन्स आएगा, अच्छी क्वालिटी के अगर पोलन ग्रेन्स या नेक्टर आएंगे तो अच्छी क्वालिटी का हनी बनेगा, पुअर क्वालिटी के पोलन ग्रेन्स और नेक्टर आएंगे तो पुअर क्वालिटी का हनी बनेगा, ठीक है। Next point, in addition to adequate quantity of pasturage, the kind of flowers available will determine the taste of honey. भाई ना सिर्फ क्वालिटी बल्कि टेस्ट भी डिपेंड करता है कि किस तरह की उनको फ्लावर्स दिए गए हैं। उन फ्लावर्स के पास क्या होगा, उन फ्लावर्स के पास होते हैं, अ, नेक्टर्स और पोलन ग्रेन्स। इतना क्लियर है आप सबको? तो ये क्या है, honey, bee production, bee farming, यहाँ उसको हम कह सकते हैं एपिकल्चर। ये टॉपिक हमारी एनसीईआरटी में एनिमल हस्बेंड्री का एक लास्ट टॉपिक है, उसको भी हमने कवर किया है। अब जल्दी से जो भी हमने इस वीडियो में पढ़ा है उसका हम करते हैं क्विक रिकैप। भाई हनी जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्लूइड होता है, काफ़ी विस्कस होता है। विस्कस मतलब कि इसके कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक होती है, ठीक है, वाटर की तरह नहीं होता, बहुत फ्लोई नहीं होता है। तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट विस्कस फ्लूइड होता है, स्वीट होता है टेस्ट में, इसलिए काफ़ी ज़्यादा कन्फेक्शनरी इंडस्ट्रीज में यूज़ किया जाता है केक्स और पेस्ट्रीज को बनाने के लिए। इसके अलावा इसके पास होती है बहुत सारी medicinal properties. Cold and cough को, अ, में हम बोलते हैं कि कंजेशन रिलीज करने के लिए इसको दिया जाता है, बच्चों में डायरिया और लिवर डिसीजेस के टाइम पे इसको दिया जाता है, ठीक है। तो काफ़ी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी होती है। तो हनी का जो, अ, यूज़ है वो काफ़ी ज़्यादा है, मल्टीपर्पज़ होता है हनी, इसलिए इसका प्रोडक्शन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि पॉपुलेशन से डिमांड हनी की काफ़ी होती है ज़्यादा, ठीक है। तो इसी कमर्शियल प्रोडक्शन ऑफ हनी को हम क्या कहते हैं, एपीकल्चर कहते हैं। एपी कहाँ से आया है, एपिस, एपिस से मतलब क्या होता है, बी, और कल्चर का मतलब हमें पता है कल्टीवेट करना। तो एपीकल्चर एक ऐसी प्रोसेस होती है जहाँ पे हनी बीज को रेयरिंग की जाती है, उनका केयर किया जाता है और मैनेजमेंट किया जाता है। किन किन चीज़ों के लिए, हनी के लिए, वैक्स के लिए, बी वैक्स के लिए और अदर यूजफुल सब्सटेंसेस के लिए। इतना क्लियर है आप सबको? नेक्स्ट पॉइंट, हनी ऑब्टेन कहाँ से करते हैं हनी बीज? तो फ्लावर के जो नेक्टर्स होते हैं, उनके जो पोलन ग्रेन्स होते हैं, उनसे ऑब्टेन किया जाता है। हनी की क्वालिटी और उसका टेस्ट डिपेंड करता है कि कौन से टाइप का फ्लावर दिया है, यानी कि किस टाइप के पोलन ग्रेन्स और नेक्टर उनको अवेलेबल है। हनी बीज जो होते हैं वो पोलन ग्रेन्स और नेक्टर सक कर लेते हैं, सकिंग टाइप माउथ पार्ट्स होते हैं उनके पास, और उनके पास अलग-अलग ग्लैंड्स होती हैं, वैक्स ग्लैंड्स होती हैं, जिसकी वजह से वो हनी बीज और वैक्स, हनी बीज जो है हनी बनाते हैं और वैक्स बनाते हैं। इतना क्लियर है आप सबको? नेक्स्ट पॉइंट मैंने आपको क्या बताया था कि हाँ, जो बी हाइव होता है, मधुमक्खी का छत्ता, उसमें तीन तरह की हनी बीज देखने को मिलती हैं। एक होती है क्वीन, एक होती है ड्रोन्स और एक होते हैं वर्कर्स। क्वीन एक ही होती है और उनका काम होता है एग ले करना। ड्रोन्स, ड्रोन्स का नंबर हंड्रेड, वन फिफ्टी टू two hundred के बीच में रहता है और इनका का, क्या काम होगा, क्वीन के साथ ब्रीडिंग करना सिर्फ। और इसके बाद में थर्ड, अ, कैटेगरी आती है हनी बीज की, वर्कर्स। वर्कर बीज जो होती हैं वो बी हाइव का सारा काम करती हैं। बी हाइव में जैसे कि आपने स्ट्रक्चर देखा होगा, इस तरह के छोटे-छोटे हेक्सागोनल रूम्स प्रेजेंट होते हैं। इन रूम्स को बनाने का काम भी वर्कर बीज का होता है। जो लार्वे प्रोड्यूस होते हैं ब्रीडिंग से, उनकी फीडिंग का काम भी, अ, वर्कर बीज का ही होता है, ठीक है। जो भी बी हाइव में डिफरेंट एक्टिविटीज चलती रहती हैं, चाहे वो हनी का प्रोडक्शन हो, वैक्स का प्रोडक्शन हो, सब कुछ कौन करते हैं? वर्कर बीज ही करते हैं। तो ऑब्वियसली बात है इनका नंबर भी बी हाइव में as compare to queen and drones सबसे ज्यादा होता है, राइट। अब कुछ कॉमन वेराइटीज जो कि हनी के कमर्शियल प्रोडक्शन में यूज की जाती हैं, उनका नाम क्या क्या है? एपिस सेरेना इंडिका, जिसको हम कहते हैं इंडियन बी। फिर आता है एपिस डॉर्सेटा, जिसे हम कहते हैं rock bee, and third one is Apis florea, जिसको हम कहते हैं लिटिल बी। इसके अलावा एक इटालियन वेराइटी है एपिस मेलिफेरा, जिसको यूज किया, इसकी, अ, हनी प्रोडक्शन की कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है और ये काफ़ी डेंजरस भी होती है। नेक्स्ट पॉइंट, इटालियन बीज जो होती हैं वो उनके पास हनी कलेक्शन की कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। ये लंबे समय तक जो भी उनको बीहाइव प्रोवाइड किया गया है उसमें वो रहती हैं और ब्रीडिंग भी काफ़ी अच्छे से करती हैं, ठीक है। स्पेशली जब हनी का कमर्शियल लेवल पे प्रोडक्शन किया जाता है उसके लिए बी फार्म्स बनाए जाते हैं या एपियरीज बनाई जाती हैं। ये आपको इस तरह से जो थोड़े से बॉक्स दिख रहे हैं, रेक्टेंगुलर बॉक्स दिख रहे हैं, ये क्या है? ये सब है एपियरीज, ठीक है। ये पूरे क्या है? ये बी फार्म है और इन्हीं बॉक्सेस के अंदर हम बोलते हैं कि बी हाइव्स बनाए जाते हैं और, अ, हनी प्रोडक्शन होता है यहाँ पे और वैक्स प्रोडक्शन होता है। इतनी सारी चीज़ें आपको क्लियर हैं। तो इसी के साथ हमारा बी फार्मिंग या फिर हम बोलते हैं कि एपिकल्चर होता है कंप्लीट, और इसी के साथ में हमारा चैप्टर भी होता है complete, improvement in food resources. ये हमने स्टार्ट किया था, बहुत सारी हमने चीज़ें देखी हैं भाई, पॉपुलेशन की बढ़ती डिमांड को फुलफिल करने के लिए किस तरह से एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स और प्लांट बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स में इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, ये हमने देखा। इसके अलावा कई सारी चीज़ें हमने देखी कि इंप्रूवमेंट कैसे हो सकता है। सबसे पहले वैरायटी को इंप्रूव किया जा सकता है, प्लांट, क्रॉप प्लांट्स की वैरायटी हम इंप्रूव कर से, कर सकते हैं हाइब्रिडाइजेशन से और जेनेटिक मॉडिफिकेशन से। इसके बाद में प्रोडक्शन को कैसे मैनेज करना है, अब जो क्रॉप प्लांट से प्रोड्यूस हुआ है उनको प्रोटेक्ट कैसे करना है, ये भी हमने देखा। फिर हमने बात करी थी स्टोरेज ऑफ फूड ग्रेन्स के बारे में कि फार्मर्स से कंज्यूमर्स तक, हम कंज्यूमर्स तक पहुंचने से पहले जिन जिन लोगों के पास हमारे, अ, फूड ग्रेन्स प्रेजेंट होते हैं उन सबके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है उनको प्रॉपरली सेफ्टी के साथ स्टोर करना। तो स्टोरेज कैसे की जाती है वो भी हमने पढ़ा। फिर हमने पढ़ा एनिमल हस्बेंड्री कि भाई जो एनिमल लाइवस्टॉक है जहाँ से हमको एनिमल बेस्ड फूड प्रोडक्ट्स मिलते हैं, मीट, एग्स और मिल्क, उनमें किस तरह से इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है वो भी हमने देखा। अलग अलग टाइप की फार्मिंग देखी है, कैटल फार्मिंग देखी है, पोल्ट्री फार्मिंग देखी है। प्रीवियस वीडियो में हमने फिश फार्मिंग भी देखी है और अभी हमने बी कीपिंग भी देख ली। तो इस तरह से अलग अलग food resources में किस तरह से इम्प्रूवमेंट करना है, करना भी है तो क्यों करना है, ये सब हमने इस चैप्टर में कवर किया। I hope आपके सारे डाउट्स अब क्लियर हो गए हों और ये चैप्टर भी आपको समझ में आ गया हो। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains डॉट कॉम पर। Thank you for watching.